तो डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट, आज का जो वीडियो है आप सभी class 10 Sanskrit Manika board exam वाले स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी ठंडा बढ़ गया है और ठंडा में गर्मी बढ़ाने हम लोग आ चुके हैं। तो आज के इस पूरे लेक्चर में ये जो आपका MANIKA BOOK है, ठीक है, ओरिजिनल MANIKA BOOK, तो इस MANIKA BOOK में जितने भी चैप्टर सीबीएसई बोर्ड में आपको पढ़ने हैं, चैप्टर नंबर 1 से लेकर 9 तक, और बाकी जो 10, 11, 12 जो चैप्टर है वो बोर्ड में नहीं आएगा, 9 तक ही आपको पढ़ना है अरुणाचल प्रदेश वाला चैप्टर तक। तो पूरा आज के इस वीडियो में 1 चैप्टर से लेके लास्ट चैप्टर तक आपको एकदम बढ़िया ढंग से पढ़ा देंगे, ठीक है। और वो भी कोई समरी वगैरह नहीं, एक एक लाइन एक्सप्लेन करेंगे, एक एक वर्ड के साथ आपको बताएंगे, ठीक। ऐसा इसलिए ताकि आप जितना मजबूती से चैप्टर को पढ़ेंगे उतना ही अच्छा आपका प्रश्न निर्माण होगा, उतना ही अच्छा आपका क्वेश्चन आंसर हो जाएगा और उतना ही अच्छा आपका उचित अर्थ, कथा क्रमानुसार, ठीक है, सब बेहतर हो जाएगा, ठीक। तो पूरा आज का जो वीडियो है कंप्लीट पैकेज होने वाला है। तो कॉपी पेन उठा लीजिए, सामने में MANIKA BOOK रख लीजिए, पेंसिल है हाथ में रख लीजिए और चलिए स्टार्ट करते हैं पढ़ना। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे वांग्मयम तपः से और एक बार ही लास्ट तक अरुणाचल प्रदेश वाले चैप्टर तक पढ़, पढ़ते पढ़ते खत्म कर देंगे इस लेक्चर को। तो चलिए करते हैं स्टार्ट।
करते हैं MANIKA BOOK को। तो आज जो चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 1 है, उस चैप्टर नंबर 1 से ही स्टार्ट करेंगे। तो चैप्टर नंबर 1 का नाम है वांग्मयम तपः। तो वांग्मयम तपः का मतलब होता है, वांग्मयम तपः का मतलब होता है, क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है वाणी की तपस्या। यानी कि आप जो है इस चैप्टर में वाणी की तपस्या के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि वाणी का क्या महत्व है, वाणी यानी बोली आखिर में होता क्या है। बहुत शानदार चैप्टर है और एकदम जीरो लेवल से आपको पढ़ाएंगे, इसके लिए कोई भी टेंशन नहीं लेना है। तो करते हैं चैप्टर को स्टार्ट, और संस्कृत आपका है तो बिल्कुल भी चिंता ना करें, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपके MANIKA BOOK में क्या है कि ये जो बुक है ये इस बार से ही सीबीएसई में आया है, तो ज्यादा घबराना नहीं है। ये ओल्ड बुक है, ये ग्रंथों से लिया गया सारा चीज इसमें भरा होगा, चाहे महाभारत से ले लीजिए या बहुत अपने जो ऋषि मुनि हुए उनके ग्रंथ यानी कि उनके किताब से इसमें सारा कहानी श्लोक सब दिया गया हुआ है। तो हर एक चैप्टर के स्टार्टिंग में छात्र यानी स्टूडेंट और टीचर का बातचीत होता है और फिर जाके चैप्टर शुरुआत होता है, ठीक। तो आप कहेंगे सर बातचीत को छोड़ दिया जाए, बिल्कुल नहीं छोड़ना है, क्योंकि इसी से चैप्टर का पता चलता है कि थीम क्या है, और हो सकता है बोर्ड एग्जाम में इसमें से भी क्वेश्चन आंसर पैसेज देके पूछ ले, तो काफी जरूरी है। तो आज पहला लेक्चर है तो बहुत सारा चीज जो है बता रहे हैं।
तो चैप्टर की कहानी जो है वह स्टार्ट होती है। तो आचार्य के सामने लिखा हुआ ये, इसका मतलब ये हो गया कि आचार्य ये बात बोलते हैं। ठीक, आचार्य बोलते हैं कि प्रिय छात्रा, तो प्रिय चा छात्रा का मतलब हो गया प्रिय छात्र। ठीक, आजकल तो नया नया भाषा आ गया, हे ब्रो, हे ब्रो, आई ब्रो। पहले क्या था, अच्छा सलीका वाला भाषा था, इसके बारे में ही आप पढ़ेंगे। तो आचार्य बोलते हैं प्रिय छात्र पठिता अस्माभि ऋग्वेदस्य मंत्रा, यानी कहने का मतलब है कि आचार्य बोलते हैं कि हम अस्माभि का मतलब हुआ हम सभी ने, पठिता यानी कि पढ़ा। तो भाई क्या पढ़ा, तो ऋग्वेदस्य यानी कि ऋग्वेद का मंत्र हमने पढ़ा। तो आप कहेंगे सर हमने कहाँ पढ़ा, तो चैप्टर के स्टार्टिंग में ऋग्वेद का मंत्र दिया हुआ है, वो आप पढ़ लेंगे, उससे क्वेश्चन नहीं आने वाला है, चैप्टर यहीं से स्टार्ट है। तो आचार्य बोलते हैं कि प्रिय छात्र हमने ऋग्वेद का मंत्र पढ़ा। ज्ञाते किम, ज्ञाते का मतलब हो गया जानते हो, किम का मतलब क्या, जानते हो क्या, ऋग्वेदस्तु, ऋग्वेद जो है वह विश्व साहित्य, विश्व साहित्य का मतलब हो गया कि पूरा जो वर्ल्ड का लिटरेचर है, लिटरेचर का मतलब ये हो गया कि कोई जैसे इंग्लिश लिटरेचर मतलब इंग्लिश का डिटेल, हिंदी लिटरेचर मतलब हिंदी का डिटेल, संस्कृत लिटरेचर मतलब संस्कृत का डिटेल, लेकिन पूरा वर्ल्ड के लिटरेचर में ऋग्वेद जो है वो क्या है, आदिम आलेख है। तो आदिम का मतलब होता है आदमी नहीं, आदिम का मतलब होता है सर्वप्रथम, यानी सबसे पुराना, सबसे पहला जो लिटरेचर में ग्रंथ था वह क्या था, तो ऋग्वेद था। ये जान के आपको बहुत खुशी होगी। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि ये ग्रंथ है, वो ग्रंथ है, इंग्लिश लिटरेचर का शेक्सपियर का एक नोवेल है, 500 साल पुराना इंग्लिश का एक नोवेल है, लेकिन पूरे दुनिया में, पूरे दुनिया में अपना जो देश का ऋग्वेद है उससे पहले कोई भी ग्रंथ नहीं लिखा गया था। ये बहुत गर्व की बात है। तो वो तो संस्कृत में है, इसका मतलब संस्कृत ही सबसे पुरानी भाषा है और इसी से लेकर सभी भाषा बनाई गई है। ये आपको अब धीरे-धीरे पता चल रहा होगा। तो पहले वाला में कोई दिक्कत? नो सर। उसके बाद गुरुजी बोलते हैं कि सर्व, अ, सर्व नहीं, माफ कीजिएगा, गुरुजी बोलते हैं कि सार्वकालिका सार्वभौमिका च अस्य उपदेशा, यानी गुरुजी का कहना है कि सार्वकालिका, तो सार्वकालिका का मतलब क्या हो गया, सभी कालों में, यानी कि आज से 5000 साल पहले, आज से 5000 साल बाद और अभी, हर एक समय में ये। और सार्वभौमिका, सार्वभौमिका का मतलब हो गया कि सभी भूमि के लिए, सभी जगह के लिए। ये नहीं कि ऋग्वेद भारत का है तो भारत के लिए ही, पाकिस्तान हो, चाइना हो, जापान हो, कोई भी देश हो, इंग्लैंड हो, कोई भी देश हो, ऋग्वेद का जो उपदेश है वह उसके लिए क्या है, बहुत ज्यादा कारगर है, बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। ये कौन बोलते हैं, गुरुजी बोलते हैं। सर ऋग्वेद क्या होता है, तो ऋग्वेद जो है अपने यहाँ का एक ग्रंथ है, सर्वप्रथम दुनिया का वो ग्रंथ है। ठीक, अगर आपको इसके बारे में पढ़ना होगा तो आप डिटेल में यूट्यूब पे भी पढ़ सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, बताइएगा तो हम कभी बता देंगे आपको। फिर छात्रा बोलते हैं कि आम मतलब हाँ, तथैव कथितम, इसीलिए तथैव का मतलब इसीलिए कथितम कहा गया है, संग छध्वम संबद्धध्वम यानी कि साथ चलो और साथ बोलो, यानी ऋग्वेद हमें यह सिखाता है कि हमें हमेशा साथ साथ रहना चाहिए। उसके बाद आचार्य कहते हैं कि साधु, साधु का मतलब ये नहीं कि साधु, साधु का मतलब हुआ अच्छा, वेरी गुड। जो आज टीचर क्या बोलते हैं, what is your name, oh name ये वेरी गुड बेटा, you stand up, oh good good good. तो वही जो है संस्कृत की भाषा में साधु बोलते हैं, साधु। जानाति किम, गुरुजी कहते हैं जानाति किम, जानाति का मतलब हो गया, जानंती का मतलब हो गया जानते हो, किम मतलब क्या, भवंता वाचा महत्वम, क्या तुम लोग वाचा का महत्वम जानते हो, यानी कि नहीं नहीं तुम लोग नहीं, भवंता, भवंता का मतलब हुआ आप, ठीक है। तो आपको ये पता होगा, आज स्कूल में सभी टीचर बच्चों को तुम बोलते हैं, ठीक है सीनियर है तो बोले, लेकिन ग्रंथ ये बताता है कि हमें जो छात्र है उनको भी हमेशा आपसे संबोधित करना चाहिए और उनको भी एक बड़े की तरह आदर देना चाहिए, ठीक। और आप हमको देखिएगा, अपना तारीफ नहीं कर रहे लेकिन कभी भी एक दो बार, एक दो बार भी नहीं, कभी भी आप देखिएगा लीजिएगा, आपको सम्मान के साथ ही बोलते हैं कि नहीं जी सर। आप लोग कमेंट करते, कमेंट करते सर ये पीडीएफ दे दो, नहीं ऐसे नहीं बोलिए, दे दीजिए, दे दीजिएगा, ठीक। ये भाषा है अपना, इसको बनाए के रखना है, ठीक। तो गुरुजी बोलते हैं भवंता आप लोग वाचा महत्वम, यानी कि वाणी का महत्व जानते हैं कि वाणी का क्या इंपॉर्टेंस है। सुमेधा नाम की छात्रा बोलती है कि अहम वदानी, यानी अहम मतलब मैं, वदानी मतलब बोलती हूँ, वाण्य का समलम अंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते। कहने का मतलब यह है कि वाण्य का यानी कि एक वाणी जो है वो पुरुष को क्या करती है, तो अलंकृत करती है। यानी कहने का मतलब यह है, इस लाइन का मतलब यह है कि कोई भी आप, कोई भी दुनिया का क्या है, पुरुषम है, यानी कोई भी पुरुष है, पुरुष कहने का मतलब कोई भी व्यक्ति यहाँ पर है, अगर वो सूट बूट पहन के आ गया, ऐसे बाल उल कटा के आ गया और ऐसे यहाँ पे कपड़ा है, यहाँ पे फटा हुआ है और कहेगा कि हम ये हैंडसम है, तो नहीं बेटा, ऋग्वेद के अनुसार हैंडसम वही है जिस जो संस, संस्कृत है, यानी जो संस्कार पूर्वक वाणी धारण करता है, यानी संस्कृत बोलता है। मतलब यहाँ पे ये नहीं कहने का मतलब, उस समय तो संस्कृत चलता था, यहाँ पर इस लाइन का मॉडर्न जमाना में मतलब ये है कि वही व्यक्ति, वही पुरुष जो है वो क्या है, यहाँ पर स्मार्ट है, जो अच्छी वाणी बोलता है, जिसका जो वाणी है वो क्या है, अच्छा है। मॉडर्न जमाना के हिसाब से ये आपको समझना है। उसके बाद आचार्य कहते हैं कि शोभनम यानी कि बहुत अच्छा, विद्यावाताम वाची सरस्वती विराजते, क्या तुम सभी, क्या आप सभी जानते हैं कि विद्यावाताम यानी कि जो विद्वान हैं, जो ज्ञानी लोग हैं, उनके वाची यानी कि उनके वाणी में सरस्वती विराजते, माँ सरस्वती विराजती है। यानी कि जो भी विद्वान लोग हैं, हम अपना आप को नहीं कर रहे हैं, मतलब जो भी महा महा विद्वान लोग हैं, नेता उता को उसमें इंक्लूड नहीं करना है, जो भी बड़े बड़े ज्ञानी लोग हैं, ठीक है, संत लोग हैं, उनके वाणी में यानी कि वाची में माँ सरस्वती का विराज, माँ सरस्वती वाणी में रहती है। इदमेव शिक्षयति अयम पाठ वांगमयम तप, और इदमेव शिक्षयति यही शिक्षा हमें, अयम मतलब यह, पाठ यानी कि चैप्टर, वांगमयम तप ये वाणी की तपस्या चैप्टर हमें क्या देती है, ये बात सिखाती है। ठीक है, तो ये तो था बेसिक इंट्रोडक्शन, कोई भी दिक्कत यहाँ पे आपको नहीं हुआ होगा। ठीक, आपको मजा भी आया होगा। अब जो है फिर जो है कभी-कभी बीच में आके इस वीडियो को दोबारा आप देख लेंगे। अभी तो आगे बढ़ रहे हैं, एक चीज बताते हैं। देखिए एक मार्केट में आपको अभी तो ये इस साल नहीं आया है, इसलिए मार्केट में इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन वाला बुक आपको नहीं मिलेगा, लेकिन मिल भी जाए तो उसको मत लीजिएगा। उससे क्या होगा कि अभी के लिए तो बड़ा अच्छा अच्छा आपको समझ में आ जाएगा, एकदम मन खुश है कि हाँ हाँ ये ये कहानी है। बोर्ड में जाएंगे आपका लुटिया वहीं पर डूब जाएगा। ठीक है, तो हिंदी वाला जो हेल्प बुक रहता है उससे कभी मत पढ़िए, ओरिजिनल बुक से पढ़िए। सीबीएसई के वेबसाइट पर इसको डाउनलोड कीजिए, नहीं है तो ऐप पे दे दिए हैं, डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक, स्कूल में भी बहुत सारे टीचर को देखते हैं कि यहाँ पर हिंदी वाला बुक नीचे रखे, ऋग्वेद का मंत्र है, ए, फिर ऋग्वेद का मंत्र है सर, इसका मतलब बता दीजिए तो विश्व साहित्य वर्ल्ड लिटरेचर। तो ऐसा काम नहीं करना है, वो हिंदी देख के पढ़ना रहता तो आप खुद नहीं पढ़ लेते तो वीडियो में क्यों आते। तो एकदम ओरिजिनल जो है उस बुक से पढ़ना है। और टीचर भी आए उनको कहिए कि सर ओरिजिनल बुक से पढ़ाइए, कोई दिक्कत नहीं है, मजा आता है। नहीं तो हिंदी देख के तो कोई भी इसका बता देगा, ओरिजिनल से बताए तब तो ठीक। तो ये कोई हम अपना यहाँ पे तारीफ नहीं कर रहे कि सर आप ओरिजिनल से बता रहे हैं तो आप ग्रेट है, बाकी सब बाल लिटिल लेट है, नहीं। फिर हम भी अगर हिंदी देख के पढ़ाने लगे, ऐसे तो हम पढ़ाते नहीं है ना पढ़ाएंगे, तो इससे क्या होगा कि आपको भी अभी खुशी मिलेगी, समझ में आ जाएगा, लेकिन एग्जाम में मदद नहीं मिलेगा क्योंकि वर्ड सभी नहीं आप पढ़े रहेंगे। तो हमेशा संस्कृत से पढ़िए ताकि आपका हर क्वेश्चन बने। अब देखिए श्लोक का जो है स्टार्ट हो जाता है। तो पिछला जो आपको एक चैप्टर पढ़ाए थे सेमूसी वाले भैया दीदी को, तो उसमें शब्दार्थ लिखना भूल गए थे, मतलब बाद में बोले थे, दे दिए थे बाद में, लेकिन आप लोग कहे सर भूल गए भूल गए। तो आज हम पहली से लिख दिए कि कोई ऐसा शिकायत ना हो कि सर आप भूल गए, पहली से लिख दिए, पीडीएफ रहेगा, उसमें शब्दार्थ भी रहेगा। उसी ऐप में जो पीडीएफ दिए वहीं से पीडीएफ उठा लिए, तो शब्दार्थ वहां पे अपलोड है, देख लीजिएगा। अब चलिए देखिए पहला श्लोक क्या कहता है समझिए। सबसे पहले आपको वर्ड मीनिंग बताते हैं। देखिए शारदा का मतलब होता है मां सरस्वती, ये आप लोग को पता भी होगा, लेकिन हम लिख दिए कि किसी को अगर दिक्कत होगा तो समझ लीजिएगा। शारदा का मतलब हो गया मां सरस्वती, यानी कि मां सरस्वती माता। शारद का मतलब होता है शरद ऋतु। अंभोज का मतलब होता है कमल, ये हिंदी में भी आता है। वदन का मतलब होता है मुख, और सन्निधिम का मतलब होता है निकट, यानी कि पास। अब ये श्लोक क्या कहता है इसका मतलब समझिए। पहले श्लोक पढ़ने और पढ़ाने का मजा कब आएगा, ठीक है, बाबू सोना के साथ जाने का मजा कब आएगा, जब उसमें पिज्जा जुड़ जाएगा, ठीक है। अब पिज्जा जुड़ जाएगा तो मजा आएगा। तो पहले श्लोक को अच्छे से रीडिंग देंगे हम दोनों, ठीक है। लाइट कट गया, चलिए कोई दिक्कत नहीं। पहले श्लोक को जो है हम दोनों अच्छे से रीडिंग देते हैं। अब रीडिंग देते हैं फिर उसका एक्सप्लेनेशन समझते हैं तो ज्यादा अच्छा लगेगा। तो श्लोक कहता है कि शारदा शारदाम भोज वदना वदनाम भुजे सर्वदा सर्वदा अस्माकम सन्निधिम सन्निधिम क्रिया। अब समझिए इसका मतलब क्या हो गया। शारदा का मतलब हो गया मां सरस्वती, ठीक है, कोई दिक्कत नो सर।
शारद का मतलब हो गया शरद ऋतु, ठीक। अंबोज का मतलब हो गया अभी आपको बताया कमल, और वदना का मतलब हो गया मुख। यहां पर भी बदनाम बजे का मतलब हो गया मुख, आपको बताते हैं अभी रुकिए। ये पहला लाइन का मतलब ये है कि इसमें मां सरस्वती से प्रार्थना किया जा रहा है, ठीक है, मां सरस्वती से प्रार्थना किया जा रहा है। सर क्या प्रार्थना किया जा रहा है आपको बताते हैं, दूसरा पेन बदल के देखिए, श्लोक को ध्यान से समझिएगा, मीनिंग, मीनिंग इधर उधर लिखा रहता है। शारदा, हे मां सरस्वती, शारदा का मतलब क्या हो गया, हे मां सरस्वती। उसके बाद दूसरे शब्द में मां सरस्वती का तारीफ किया जा रहा है, कैसे सर बताइए। तो शारद का मतलब क्या हो गया, शरद ऋतु। अंबोज का मतलब क्या हो गया, कमल, और वदना का मतलब हो गया मुख। तो आप देखेंगे कि शरद ऋतु में जो कमल खिलता है उसका जो मुंह रहता है, कमल आप देखते हैं ना, अभी तो हमको फोटो बनाने उतना बेहतर नहीं आता है। शरद ऋतु में जो कमल खिलता है पानी में, ठीक, शरद ऋतु में, स्प्रिंग सीजन ना बोलते हैं इंग्लिश में, जी सर, तो उसका कमल का जो मुख होता है वो सबसे खूबसूरत होता है। चाहे किसी महीना का कमल आप देख लीजिए, और शरद ऋतु का जो कमल रहता है उसका मुख सबसे खूबसूरत होता है। तो वही मां शारदा यानी मां सरस्वती की तारीफ करते में लिखा गया कि हे, हे, हे शरद ऋतु के कमल के मुख समान वाली मां सरस्वती, यानी कहा गया कि हे मां सरस्वती आप कैसी हो, तो शरद ऋतु में जो कमल खिलता है उसका जो मुख होता है, मुंह होता है, ठीक आप उसी तरीके से सुंदर है। मतलब यहाँ पे किसी का हम लोग एड्रेस करते हैं, किसी को संबोधित करते हैं तो उसका तारीफ करते हैं ना, जी सर। तो मां सरस्वती का तारीफ किया गया है कि हे मां सरस्वती, शरद ऋतु के कमल के मुख जैसी मां सरस्वती, वदनाम बुझे, यानी कि वदनाम बुझे का मतलब हो गया हमारे मुख कमल में। तो मुख कमल का मतलब यहां पर यह बताना चाह रहा है, ये जो मुख कमल हुआ, ये मुख कमल हुआ, ठीक है, ये मुख कमल हुआ, मुंह हुआ, इसमें सर्वदा, अब मां सरस्वती की फिर तारीफ की गई है, फिर कंपाइल करके पढ़ाएंगे, टेंशन नहीं लीजिए। सर्वदा का मतलब यहां पर हो गया, सर्वदा का मतलब हो गया सब कुछ देने वाली, सब कुछ देने वाली। अब आप कहेंगे कि सर क्यों यूज किया गया मां सरस्वती के लिए सब कुछ देने वाली? तो मां सरस्वती आपको सब कुछ दे देती है। अगर सरस्वती है आपके हाथ में तो सब कुछ है, सरस्वती है तो आपके पास पैसा है, आईआईटी जाएंगे पैकेज लगेगा 50 लाख, पैसा आ गया तो दुर्गा माता भी आ गई, पैसा आ गया तो आप शक्तिशाली हो गए। तो सब कुछ कौन दे रही है? सरस्वती माता दे रही है। सर्वदा अस्माकम, अब इस सर्वदा का मतलब हो गया हमेशा, सदा। सदा अस्माकम का मतलब हो गया हमारे, अस्माकम विद्यालय यानी हमारे। सन्निधिम, सन्निधिम का मतलब हो गया बताइए निकट। सन्निधिम, इस सन्निधिम का मतलब हो गया अच्छी निधियों, अच्छी निधियां का मतलब हो गया, निधि का मतलब हो गया कोष, खजाना। अच्छे खजाना का क्या करे तो क्रियात करे, मतलब कि हमारे अच्छे खजाना का क्रियात करे। अब ये कहना क्या चाहता है इस श्लोक को समझिए फिर से।
डिटेल में इसलिए समझा रहे हैं, अन्वय में भी आएगा, बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आंसर भी इसी पे से आ सकता है, क्योंकि हर साल जब बुक बदलता है सीबीएसई में हमेशा का है दो साल तीन साल पे बुक बदलना, तो पहला चैप्टर का पहला श्लोक दाब देता है, ठीक। तो काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए ज्यादा इसका पोस्टमार्टम कर रहे हैं। तो इससे ये कहा गया है कि हे, इससे ये कहा गया है कि हे शरद ऋतु के मुख कमल जैसी मां सरस्वती, हमारे मुख कमल में, यानी कि हमारा जो ये मुख कमल है इसमें सर्वदा यानी सब कुछ देने वाली मां सरस्वती, हमेशा उस मुख कमल में सन्निधिम आप निकट रहिए और अच्छी निधियों का क्रियात कीजिए। मतलब आप हमेशा निकट रहिए। अब सरस्वती आपके मुंह में आ गई, वो कहते हैं ना कि ये, ये जो कह देता है हो जाता है, क्योंकि इसके मुख में सरस्वती माता विराजमान है, ठीक। तो वही कहा गया कि हे माँ, आप हमारे मुख में विराजमान हो जाइए और हमेशा अच्छी अच्छी चीज़ों का हमारे अंदर क्रियात कीजिए। मतलब हमको ऐसा बना के रखिए ताकि हम एक अच्छा भाषा बोले, एक अच्छा व्यवहार करें। ये इस श्लोक में कहा गया है, ठीक है। तो ये श्लोक में माँ सरस्वती से प्रार्थना किया गया है, उनकी तारीफ में दो चीज कहा गया है, एक तो शारदा अम्भोज बदना, ठीक, इसका मतलब ये हो गया, इस संधि में टूटेगा, ये संधि में आपको पढ़ा चुके हैं, अभी चल रहा है तो देखिएगा। शरद शरद ऋतु के कमल के मुख समान वाली और सर्वदा मतलब सब कुछ देने वाली। हे माँ सरस्वती, हमारे मुख कमल में आप विराजिए और अच्छी निधियों का क्या कीजिए, क्रियात कीजिए। ये हो गया पहला श्लोक का मतलब। अब दूसरा श्लोक क्या है वो आपको बताते हैं, पहले शब्दार्थ देख लीजिए। तब का मतलब होता है आपका, भारती का मतलब माँ सरस्वती, अपूर्व का मतलब अनोखा और विद्यते का मतलब होता है। अब देखिए ये श्लोक का मतलब क्या है, ध्यान से समझिए। कहा गया है कि भारती, भारती का मतलब मां सरस्वती, तो सर पीछे से मतलब पढ़ रहे हैं। हाँ, श्लोक में, श्लोक का मॉडर्न फॉर्म अगर हम आपसे पूछे तो आप कहेंगे क्या है, तो श्लोक को ही मॉडर्न भाषा में क्या कहा जाता है, शायरी कहा जाता है। जी सर, तो शायरी में देखते हैं अलग अलग मतलब निकलता है। आजकल इंस्टाग्राम पे शायरी सब चलता है, तुम मुझे देखती हो नदियां बह जाती है, समुंदर भी नाचता है, ठीक है, ऐसा ऐसा शायरी रहता है, तो उसका मतलब कुछ और रहता है, कहीं से मतलब उठा के, ठीक। तो श्लोक में भी वही है, ठीक, ठीक है। उम्मीदों का किरण कहाँ जाएगा, बाबू सोना जहां जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार का शायरी। तो यहां पर कहा गया कि भारती यानी हे मां सरस्वती, तो यानी कि आपका है, क्या है, तो अपूर्व है। अपूर्व का मतलब होता है अनोखा है। क्या, तो ये जो कोष है, कोपी कोश्यम, यानी कोई जो आपका जो ये कोष है ये निश्चित तौर पे क्या है, तो अनोखा है। एक बार और समझिए, कहा गया है कि भारती यानी कि मां सरस्वती, तो यानी कि आपका विद्यते है, मां सरस्वती आपका है, क्या है भैया, तो अपूर्व है, यानी कि अपूर्व का मतलब होता है अनोखा। क्या, तो कोश्यम यानी कि कोष, यानी कहा गया है कि हे मां सरस्वती आपका जो ये विद्या का कोष है ये बहुत ही अनोखा है, अनोखा है ही। अगर मान लीजिए कि आपके पास एक लाख रुपए रहे, अब विद्या आपके पास रहे, वो फिर उस सेंस में विद्या नहीं, विद्या का मतलब हो गया पढ़ाई, पढ़ाई आपके पास रहे, नॉलेज रहे, तो आप किसको लेंगे? नॉलेज को लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि नॉलेज है तो वो 1 लाख 10 लाख बन जाएगा, ठीक। तो आप कहेगा सर ये तो किताबी बात है, एक्चुअली में ये है, नॉलेज से ही बाबू आज कोई पैसा कमा रहा है। आप कहेंगे कि सर वो तो पांचवा पास है, इतना बड़ा स्टार्टअप खोल दिया, तो उसके अंदर वो स्टार्टअप खोलने का नॉलेज था, भले एकेडमिक नॉलेज पढ़ाई लिखाई का नहीं था, नॉलेज था तब तो इतना बड़ा स्टार्टअप खोल दिया, वो भी नॉलेज माँ सरस्वती का ही देन है। तो माँ सरस्वती का जो ये कोष है ये क्या है? एक अनोखा कोष है। व्यय तो वृद्धि मायाति, यानी कि व्यय करेंगे, व्यय तो का मतलब हो गया व्यय करना, व्यय करने से क्या होता है? तो बुद्धि मायाति, यानी कि बुद्धि बढ़ता है। क्या बता रहे हैं देखिए, हाँ अब जो है आगे क्या लिखा हुआ है ध्यान से देखिए यहां पर। तो निश्चित ही मां सरस्वती का जो ये कोष है ये क्या है? अनोखा है। व्यय तो वृद्धि मायाति, ठीक, व्यय तो वृद्धि मायाति, यानी कि व्यय तो यानी कि व्यय करने से, खर्च करने से निश्चित तौर पर ही वृद्धि होती है। अब आप कहेंगे सर कैसे? जैसे आपके पास 5 लाख रुपए रहे, ठीक है, लक्ष्मी माँ का आशीर्वाद आप पर है, लेकिन आप उसको खर्च करते जाइए वो घट जाएगा, ठीक। आपके पास शक्ति रहे, ठीक है, शक्ति रहे, मारिए दो चार फैट आप थक जाएंगे, बॉलिंग कराते कराते थक जाएंगे। लेकिन आप देखेंगे ये जो है सरस्वती माँ का कोष, ये अनोखा है, इसको जितना व्यय कीजिएगा उतना ज्यादा आपका वृद्धि होगा, जितना संचय कीजिएगा उतना ज्यादा आपका क्या होगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्षय मायाति, क्षय मायाति यानी कि घट जाता है, कैसे? तो संचयाति यानी कि संचय करने से, कहीं एकत्र करने से। अब आप कहेंगे सर कैसे? तो जैसे मान लीजिए कि ये नॉलेज आप ले लिए, ये श्लोक ले लिए, दो को क्लास में पक, कान पकड़ के ये बात एक्सप्लेन कर दीजिए तो ये आपका मजबूत हो जाएगा। अब जैसे देखिए ये श्लोक आपको पढ़ाएं, अब ये फिर जो है ये श्लोक पढ़ाएंगे ऑफलाइन में हो, चाहे आप सभी का जो वो प्रो बैच चल रहा है जिसमें पर्सनली हम आपको पढ़ाते हैं, पूरा संस्कृत अच्छे से कंप्लीट करा देते हैं, उसमें भी पढ़ाएंगे, ठीक। तो उसमें तो बहुत बार सबको ये श्लोक का मतलब बताएंगे, जो जितना बार पूछेगा जब ज्वाइन करेगा तो कोई टेंशन है नहीं। तो इससे क्या हुआ कि 10 बार 20 बार हमको रटा गया, तो हम व्यय कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं, एक, एक श्लोक आपको बता दिए तो अभी व्यय न कर दिए, जी सर 1 रुपया आपको दे दिए तो, तो व्यय हो गया, खर्च हो गया। अब रुपया खर्च करने से घाटा, लेकिन ये ज्ञान खर्च करने से बढ़ा। अब श्लोक हमको कंठस्थ याद हो गया कि हाँ अपूर्वा कोपी कोश्यम विद्यते तब भारती, और व्ययतो वृद्धि मयाति क्षय मयाति संचार, यानी कि क्षय आप अगर संचय करेंगे तो ये आपका घट जाएगा। चलिए तीसरा श्लोक क्या कहता है देखिए, तीसरा श्लोक कहता है, हाँ इसमें देखिए, इसमें आपको राग का मतलब पता होना चाहिए, मोह माया, ये सब मोह माया है, ठीक है। ये अंजलि प्रीति सुनीति ईता प्रीता गीता, ये सब मोह माया है, पढ़ाई ही असली माया है। माया, इसमें भी माया। चलिए चक्षु, चक्षु का मतलब हो गया नेत्र, ठीक है, नेत्र, तेरे नयना दगा बाजरे। तो ये श्लोक जो है तीसरा कहता है कि नास्ति विद्या समम चक्षु, विद्या समम का मतलब क्या हो गया? समम का मतलब होता है समान, इक्वल। यानी कहा गया है कि विद्या के समान कोई चक्षु नहीं है, कोई आंख नहीं है, विद्या ही आंख है, यानी कि नॉलेज, स्टडी ही क्या है, आंख है, उसके अलावा कुछ भी आंख नहीं है। सर क्या बेवकूफ जैसा बात करते हैं। हाँ, अब मान लीजिए कि जो व्यक्ति संस्कृत नहीं पढ़ा हो, पढ़ भी नहीं सकता है, मान लीजिए, अब उसके सामने हम अगर ऐसे लिखें तो उसके पास तो आंख है। गहराई में समझिए, फिलोसफिकल होइए, शायरी बोलते हैं इंस्टाग्राम का तो उसमें एकदम फिलोसफी में चले जाते हैं। हाँ समझिए, अब आंख है, अब पढ़िए नहीं पा रहे, तब किस काम का आंख? मान लीजिए कोई अंधा को यहां रख दे, अब तो वो तो निश्चित तौर पे नहीं पढ़ पाएगा, क्या लिखा है रे, क्या लिखा है। आ कोई आंख वाला को रख दे, उसको संस्कृत नहीं आ रहा है, वो पढ़ पाएगा? नहीं पढ़ पाएगा। तो एक्चुअली में उसके पास आंख रहने का कोई मतलब है नहीं है। तो विद्या है तभी आपके पास आंख है। जैसे मान लीजिए कि अगर हम ऐसे उर्दू लिख दें, अभी उर्दू में आपका नाम लिख दिए, ठीक है, उर्दू में, अब पढ़ के बताइए क्या है, पढ़ के बताइए क्या है, नहीं है, क्योंकि उर्दू का विद्या नहीं है, तो आंख आपके पास है भी, फिर भी नहीं पढ़ पा रहे, तो विद्या के समान कोई भी आंख नहीं। नास्ति सत्य समम तप, और कोई व्यक्ति कहता है कि हम सबसे बड़ा तपस्या वाले हैं, तपस्या कर सकते हैं, तो सत्य के समान कोई भी तप नहीं है। हमेशा सत्य बोलिए, आप भी कभी झूठ बोलते हैं, हम भी कभी झूठ बोलते हैं, ठीक है। तो तब कोई कह, कह, कहता है कि हम तपस्वी हैं, ठीक, तो वो तपस्वी का मतलब वो नहीं हो गया कि पुराने जमाने में करते थे वो तो साधु संत बहुत ईमानदार होते थे। मान लीजिए कि अभी आप कहें कि नहीं हम पांच बरस एकदम भगवान केदारनाथ जी के पास जाके बैठ जाएंगे, हिमालय में बैठ जाएंगे, तपस्या करेंगे, नहीं, असली तपस्या वेद ऋग्वेद ये कहता है कि जो सत्य बोलता है वही तप है, क्योंकि इससे बहुत परेशानी होती है, ठीक है। तो असली तपस्या ये है, सत्य समान, सत्य के समान कोई भी तप नहीं है, ठीक। ये सब सिर्फ ज्ञान की बातें हैं, इसको जिंदगी में जितना हो सके उतना उतारना है, ठीक है। चलिए, नास्ति राग समम दुखा, और राग, राग का मतलब होता है मोह माया, मोह और माया के समान कोई भी दुनिया में दुख नहीं है। आज दुनिया में हर व्यक्ति दुखी है क्योंकि उसके अंदर कुछ ना कुछ मोह माया है, हर चीज का मोह माया है। ईता मिल गई तो प्रीता का मोह माया, प्रीता मिल गई तो श्रीता का मोह माया, ठीक। मोटरसाइकिल मिल गया तो कार हो जाता, कार हो गया तो ट्रक हो जाता, ट्रक हो जाता तो बस हो जाता, बस हो गया तो भूतनी के पूरा बस स्टैंड हो जाता, बस स्टैंड हो गया तो ट्रक ट्रेन हो जाता, फ्लाइट जेट सब हो जाता। तो सब मोह माया में लगा है, तो वो दुखी रहता है, बस हो जाता, बस, अरे कार खरीद लिया चलो वो कार हो जाता, तो दुखी होता है, है तो भी दुखी, ठीक है। चलिए, नास्ति त्याग समम सुखम, और अगर आप चाहते हैं कि आप सुखी रहें तो त्याग कर दीजिए, सब कुछ का त्याग कर दीजिए। त्याग के समान कोई भी सुख नहीं है। आपको भी अगर इच्छा है कि हाँ सर हम त्याग करना चाहते हैं, तो सारा धन दौलत हमारे नाम कर दीजिए, हम स्वीकार कर लेंगे, आप चल जाइएगा अनशन पे, एकदम सुख मिलेगा, ठीक। तो मजाक कर रहे हैं, लेकिन त्याग के समान कोई भी सुख नहीं है। अगर कोई व्यक्ति चाहता है कि वो सुखी हो तो उसको त्याग करना चाहिए, ठीक। चलिए, अब आगे चलते हैं। देखिए ये जो श्लोक है ये आजकल के सभी लोगों के लिए है और ये श्लोक आजकल के आदमियों में रहना चाहिए। देखिए ये जो पिछला श्लोक था बाबू, ये हम नहीं कह रहे कि ये सब में रहना चाहिए, कम से कम विद्या वाला श्लोक आप अपने अंदर रखिए, ठीक। सत्य हो सके उतना बोलिए, त्याग जितना हो सके चीजों का हो सके दूसरा का मदद कीजिए, हो सके तो जितना, मोह माया नहीं रखिए, नहीं तो इसी से आप दुखी होंगे, ठीक। लेकिन ये जो श्लोक है ये सबके लिए, इसमें एकदम आप लोग इस श्लोक को जिंदगी में उतारिए लीजिएगा। ये कहता है कि न तथा शीतल सलिलम न चंदन रसो न शीतला छाया प्रहलादयति च पुरुषम यथा मधुर भाषिणी वाणी। यानी कि ये श्लोक कहता है कि जो मधुर भाषिणी वाणी है, मधुर भाषिणी का मतलब क्या हो गया, मधुर हो, सुरीला हो। सुरीला का मतलब ये नहीं कि अरिजीत सिंह लता मंगेशकर हो, मधुर हो, अच्छा हो। कोई कोई बोलता है तो सुनने का मन करता है कि थोड़ा देर और रुकते हैं, ठीक। कोई कोई क्लासे में टीचर आते हैं तो कितना मजा आता है, अरे सर पाँच मिनट और पढ़ाते, पाँच मिनट और पढ़ाते। और कोई कोई आते हैं इतना ना कड़वा मन मन कर, जल्दी जाए, जल्दी पीरियड बीते, अरे घड़ी क्यों स्लो हो गया, ठीक। तो कहा गया है कि मधुर भाषिणी वाणी, यानी कि वाणी जो है मधुर भाषिणी होनी चाहिए। अब समझिए, कहा गया है कि मधुर भाषिणी वाणी यथा ही पुरुषम प्रहलादयति, यानी कि कोई भी पुरुष है, पुरुष कहने का मतलब यहाँ पे ये नहीं कि महिलाओं के लिए ही नहीं है, लड़की लोग के लिए नहीं है, पुरुषम का मतलब सबको संबोधित किया जा रहा है कि कोई भी व्यक्ति को मधुर भाषिणी वाणी ही क्या करती है, तो प्रहलादयति करती है, यानी कि अलंकृत करती है, उसको अच्छा बनाती है, ठीक। जितना मधुर भाषिणी वाणी एक आदमी को अच्छा बना सकती है, उतना शीतल सलीलम ठंडा जल से नहीं अच्छा लगेगा, चंदन का रस भी अच्छा नहीं लगेगा और शीतल छाया भी अच्छा नहीं लगेगा। ये वाला चीज ये श्लोक कहता है। एक बार और बताते, देखिए आप कहीं भी जाते हैं तो आपसे कोई उल्टा सुल्टा बात कर देता है तो आप सोचते हैं कैसा है, तो वही कहा गया कि कोई भी व्यक्ति अगर मधुर बोलता है किसी भी व्यक्ति के साथ, जैसे मान लीजिए कि आप ही एक आदमी हैं, ठीक, और ये एक दूसरा आदमी है, ठीक है, ये दूसरा, ये पहला आप हैं और ये किसी के कोई व्यक्ति है, कहीं कोई जिला का ले लीजिए, ठीक है, के कुमार इसका नाम ले लेते हैं, के कुमार, ठीक। अब ये जो के कुमार है, अब के कुमार को एकदम प्यास लगा हुआ है, ठीक है, एकदम गहरा प्यास। उसके बाद के कुमार को एकदम गर्मी लग रहा है, जैसे अभी देखिए पंखा उंखा नहीं चल रहा है, ठीक है, देखिए तो कितना गर्मी लग रहा है, तो एकदम गर्म गर्म हो चुके हैं, गर्म हो चुके हैं, ठीक है। जैसे तो आप गर्मी लग रहा है तो क्या इसको शीतल छाया अगर हम दे दें, ठंडा ठंडा छाया पेड़ का, तो इसको अच्छा लगेगा? तो आप कहेंगे सर आप पगला हैं कि इसको तो एकदम अच्छा लगेगा। अब प्यास लगा हुआ है तो इसको ठंडा जल दे दे तो अच्छा लगेगा? अच्छा लगेगा। कौन देगा? मान लीजिए आप इसको दे रहे हैं, शीतल छाया दे रहे हैं, आप अपना पेड़ के नीचे इसको जगह दे रहे हैं, या आप इसको शीत, शीतल सलीलम यानी कि शीतल सलीलम यानी कि ठंडा पानी दे रहे हैं। लेकिन आप इससे मधुर भाषणी होकर थोड़ा देर बात ही कर लेंगे तो ये इसको ज़्यादा ठंडक पहुंचाएगा और ज़्यादा अच्छा लगेगा इसको। इसलिए कहा गया है कि एक पुरुष को मधुर भाषणी वाणी जितना अलंक ये करती है, आनंदित करती है, अलंकृत करती है, जो भी आप समझिए, अच्छा बनाते उतना शीतल छाया का भी महत्व नहीं है और न शीतल ठंडा जल का महत्व है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब चलिए अब पांचवा श्लोक पे चलते हैं। देखिए शुश्रूषा का मतलब क्या होता है? सुनने की इच्छा। धीगुना का मतलब होता है बुद्धि, ऊहा पोहा का मतलब होता है तर्क वितर्क करना, और अर्थ विज्ञानम का मतलब होता है अर्थ मतलब समझना। ध्यान से देखिए, ठीक, ये आपके लिए लिख दिए हैं, लिखने में भी टाइम जाता है, लिख दिया, आप समझिए, फिर से बताएंगे। देखिए अगर कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति चाहता है कि बुद्धिमान हो, कैसे पता चलेगा कि वो बुद्धिमान है? तो ये जो गुण अभी आपको बताएंगे, आठ गुण है, आठ गुण अगर आप फॉलो करते हैं, आठ गुण आपके अंदर रहता है तो आप क्या है, बुद्धिमान है। तो सर अगर ये नहीं रहा तो बुद्धिमान नहीं है। अभी भी आप बुद्धिमान हैं, अभी तक आपको ज्ञान नहीं ना था, अब ये ज्ञान लीजिए और इस पे काम कीजिए, बुद्धिमान आप फुल प्रूफ बुद्धिमान हो जाएंगे। ठीक है, चलिए कैसे होंगे सर बताइए, बुद्धिमान कीजिए हमको। तो शुश्रूषा, शुश्रूषा, शुश्रूषा का मतलब होता है सुनने की इच्छा रखना। अगर मान लीजिए कि आप किसी चीज को सीखने आए हैं तो सबसे पहले क्लास में शुश्रूषा होना होगा, आपको सुनने की इच्छा रखना होगा। ठीक है, अब इच्छा हो गई तो श्रवणम यानी कि सुनना होगा। ऐसा नहीं है कि क्लास में ऐसे सुन रहे हैं अब मन कहीं और लगा हुआ है, उसको अच्छे ढंग से सुनिए। अब सुन लिए तो चैव ग्रहणम, अब उसको अपने अंदर ग्रहण कीजिए, उसको अपने अंदर घोलिए। और धारणम यानी कि अब उसको अपने अंदर रिटेन कीजिए यानी कि लागू कीजिए। ठीक, तो सबसे पहले सुनने की इच्छा, ठीक है, उसके बाद सुनना, इच्छा है तो सुनेंगे, उसके बाद उसको ग्रहण करना और फिर धारण करना। तो सर ये ग्रहण करना मतलब लेना, धारण करना, ये तो एक ही चीज है। नहीं, अगर मान लीजिए हम आपको कहें कि डेली, अगर मान लीजिए आप अभी आए कि सर पढ़ाई कैसे पाँच घंटा डेली करें, तो हम उस पर अभी ज्ञान देंगे, तो आपके अंदर सुनने की इच्छा है, ठीक है, अब ज्ञान आप सुन लिए कि ये करना है, अब उसको अपने अंदर ग्रहण तो किए कि हाँ सर बोले कि मन लगाकर सब बाबू सोना इंस्टा रील त्याग के पाँच घंटा बैठना है, बैठ जाएंगे। अब ग्रहण कर चुके हैं आप, मतलब समझ चुके हैं, लेकिन धारणम, उसका धारण तभी, धारणम यानी धारण तभी होगा जब आप उसको डेली लाइफ में लाएंगे। तथा ऊहा पोहा अर्थ विज्ञानम, ये संधि होकर टूटेगा। देखिए पोहा नहीं है, ऊहा पोहा, यहाँ पे आपको अ प्लस आ वाला जो संधि सिखाए हैं वो वाला होगा, लेकिन उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। ऊहा पोहा का, ऊहा पोहा का मतलब होता है तर्क वितर्क करना, यानी कि लॉजिक लगाना, ठीक है, लॉजिक लगाना, तर्क वितर्क करना कि हाँ सर बोले हैं कि इंस्टा रील को त्याग दो, क्या सर सही बोले हैं या गलत बोले हैं? नहीं, सही बोले हैं। फिर उसका अर्थ विज्ञानम, उसका मतलब जानना कि हाँ सर इंस्टा रील बोले हैं मत देखो तो सही बोले हैं, क्या ये सही है? हाँ, इसीलिए बोले हैं ताकि हमारा फायदा हो, ठीक है। तत्व ज्ञानम, फिर उसका ज्ञान समझना कि एक्चुअली में ये क्या है, यही बुद्धि के क्या है तो गुण है, यही बुद्धि के क्या है गुण है। तो जोड़ लीजिए कितना गुण, एक गुण, दो गुण, तीन गुण, चार गुण, ठीक है, वह पुहा पांच गुण और अर्थ विज्ञानम छः सात, ठीक, उहा पुहा तर्क वितर्क आठ गुण यहाँ पर ये आपको बुद्धि के हो गया। अब जो है आगे चलते हैं। अब देखिए यह जो श्लोक है ये उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है जो पढ़, पढ़, पढ़ते हैं, जो क्या करते हैं, उससे दिमाग घूमता है। अब ये जो छठा नंबर श्लोक है ये आप सभी के लिए जरूरी है जो व्यक्ति चाहते हैं कि अच्छे रीडर बने। तो ऋग्वेद में रीडर के बारे में क्या बताया गया है सुनिए कि रीडर कौन होगा, असली रीडर। तो ऋग्वेद में कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति पाठक है, पाठक का मतलब हो गया रीडर है, पढ़ता है किसी चीज को, तो समझिए क्या होना चाहिए। पाठका गुना, पाठक के क्या गुण है? तो पहला गुण है कि माधुर्यम अक्षर व्यक्ति, यानी कि जो व्यक्ति पढ़ता है उसके अंदर मधुरता होनी चाहिए। अब मधुरता का ये मतलब नहीं हो गया कि उसका ऐसे आ, थोड़ा चमड़ा काट ले तो एकदम मीठा होना चाहिए। मधुरता का मतलब हो गया कौन माधुर्यम नहीं हुआ, ठीक है, मधुरता नहीं हुआ, तो मधुरता होना चाहिए। उसके बाद अक्षर व्यक्ति होना चाहिए, यानी कि अक्षरों को ठीक ठीक से पढ़े, ये नहीं कि आए ऐसे माधुर्य पद छेद सुसौरा, ऐसे नहीं, अक्षर व्यक्ति उस अक्षरों को ठीक ठीक से पढ़े। उसके बाद पद छेदस्तु, पदों का अच्छे ढंग से विच्छेद करे। देखिए विच्छेद जो बना हुआ है ये संधि हो जाएगा, तुकागम वाला संधि जो आपको पढ़ा है वो वाला, ठीक है, क्वेश्चन आएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। पदों, पद का मतलब हो गया शब्द, शब्द का अच्छे ढंग से विच्छेद करे। सर इसका मतलब क्या? तो जैसे देखिए माधुर्यम अक्षर व्यक्ति, तो माधुर्यम और तो नहीं लिखा हुआ है, लेकिन हम समझ गए हुए हैं कि यहाँ पे अक्षर व्यक्ति वही संधि में सिखाए, म हलंत में अ जुड़ गया तो यहाँ पर वहां से बोल रहे हैं, ठीक। तो कहने का मतलब है कि शब्द को अच्छे ढंग से तोड़ के पढ़े। जैसे मान लीजिए कि आपका नाम राहुल कुमार है, मेरा फेवरेट स्टूडेंट राहुल कुमार। अब मान लीजिए कि हम इसको अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, पद को छेद, पद छेदस्तु, यानी कि पद को, शब्द को तोड़ तोड़ के, तो राहुल कुमार पढ़ेंगे। अब मान लीजिए हम यहाँ अगर मान लीजिए ऐसे ही लिखा गया हो तो हम पढ़ते राहु लकुमार, लकुमार, तो ये पद का अच्छे ढंग से विच्छेद हुआ नहीं हुआ। यानी कहने का मतलब है जहां जहां पे स्टॉप होना है वहां पे अच्छे ढंग से स्टॉप हो, अच्छे से तोड़ के पढ़े। उसके बाद सुस्वर, स्वर भी उसके अंदर सुस्वर यानी कि स्वर रहना चाहिए, सुस्वर रहना चाहिए, यानी कि अच्छा लय होना चाहिए, स्वर होना चाहिए, अच्छा स्वर होना चाहिए। स्वर अच्छा होने का मतलब ये है कि ये नहीं कि लता मंगेशकर जी होना चाहिए, अरिजीत सिंह होना चाहिए। स्वर अच्छा का मतलब है कि किस संदर्भ में, यानी कि किस लिए हम इस श्लोक को पढ़ रहे हैं, उस स्वर में पढ़ना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ये श्लोक अभी आपको हम पढ़ा रहे हैं तो हम क्लास में क्या पढ़ रहे हैं, माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पद छेदस्तु सुस्वर। अब मान लीजिए यही श्लोक को अगर पूजा पाठ में पढ़ाना हो तो फिर यहाँ पे अलग स्टाइल हो जाएगा, तब वहां ऐसे बोलेंगे, आप देखते होंगे दुर्गा पूजा हो या कहीं भी हो तो उसमें कोई भी पूजा हो तो उसमें कैसे होता है, होम होता है घर में, आपके घर में होता है, हमारे घर में भी होता है, तो उसमें क्या होता है, जैसे ऐसे अगर पढ़ना तो माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पद छेदस्तु सुस्वर धैर्यम लय समर्थम च सडेते पाठ का गुना जल, तो ये एक पूजा पाठ का लय हुआ, तो वो स्वर आपके अंदर सुस्वर रहना चाहिए। उसके बाद धैर्यम होना चाहिए, धैर्य आपके अंदर होना चाहिए। ये नहीं कि पूजा पाठ में भी तो आजकल तो फंक्शने बदल गया, सीधा सीधा एकदम फकरे पर जा रहा है, आधा छोड़े आधा पड़े, वैसा नहीं। अब मंत्र मधुर में तो, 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 एक दिन में दस जगह पूजा कराना तो, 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 वैसा नहीं। धैर्य होना चाहिए, फिर लय होना चाहिए, इसको अच्छे से। माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पद छेदस्तु सुस्वर धैर्यम लय समर्थम च सडेते पाठ का गुना जल। अब अब कोई फास्ट मोड में है तो माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पद छेदस्तु सुस्वर धैर्यम लय तो, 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 पाठ का गुण जल, तो ये ये धैर्य न, न धैर्य है न लय है, तो फिर ये पाठक का गुण ही नहीं है। तो यही बताया गया है कि छह पाठक का क्या है, गुण है, ठीक। तो कोई बुरा नहीं मानना है, ठीक। कोई अगर ऐसे कराते हैं पूजा वूजा, बुरा नहीं मानिए, जो यहाँ लिखा हुआ है वो हम बता रहे हैं, हम तो माध्यम है। अगर यहाँ पे लिखा होगा कि टीचर को सब पाँच पाँच सौ रुपया दे दे, तो हम वो भी बताएंगे कि पाँच पाँच सौ रुपया टीचर को देना है, तो कि कोई ये ना समझे सर लालची हो गए, जो लिखा है सो बता रहे। तो यही लिखा गया है कि व्यक्ति मधुर होना चाहिए, मधुर बात अक्षर व्यक्ति यानी अक्षरों को पढ़े, अच्छे से विच्छेद करे, सुस्वर उसके अंदर होना चाहिए, धैर्य भी होना चाहिए, लय भी होना चाहिए। यही पाठक के क्या है, तो छह गुण है, ठीक है। चलिए, तो अच्छे ढंग से रहना चाहिए। सर पूजा पाठ वाला पढ़ के बता दीजिए। अभी एक बच्चा बोला क्लास में जब ऑफलाइन में पढ़ाए तो दो सर दो बार और पढ़िए, एक बार आप लोग का भी हो सकता है डिमांड हो, सब तो ये भगवान के ही बच्चे हैं। माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पदछेदस्तु सुस्वर धैर्यम लय समर्थम च सड़ते पाठक गुण का गुण, ऐसे नहीं, आराम से, धैर्यम है तो धैर्य से पढ़ना, ठीक, ऐसे पढ़िए, एक बार और पढ़िए, ये श्लोक काफी इंपॉर्टेंट है, याद ही हो जाएगा। माधुर्यम अक्षर व्यक्ति पदछेदस्तु सुस्वर धैर्यम लय समर्थम च सड़ेते पाठ का गुना, गुना गुना गुण है, गुना क्यों है, बहुवचन है, बहुत सारे गुण है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब है चलिए, पादम का मतलब होता है चौथा भाग, वन फोर्थ, चतुर्थांश। आदते का मतलब होता है ग्रहण करना, टेक। स्वमेध्याय का मतलब होता है खुद से, ठीक है। अब ये चीज समझिए, ये श्लोक कहता है कि आचार्यात पादम अदत्ते पादम शिष्य स्वमेध्या कालेन पादम अदत्ते पादम सब्रह्मचारा भी चारी भी। ये क्या श्लोक कहता है? ये कहता है कि पादम आदत्ते, तो समझिए पादम का मतलब क्या बताया, one four, one by four, यानी कि चौथा भाग। किसी चीज को हम चार भाग करें, जैसे एक पूरी आपकी मम्मी दी आलू की, आपके स्कूल में चार लड़के थे, चार लड़के पूरी चार भाग करके बांट लिए, तो कोई भी चौथा भाग आप ले लीजिए। आदते का मतलब होता है ग्रहण करना, तो हम यहाँ पर पादम आदते का मतलब ये कह सकते हैं कि चौथा भाग ग्रहण करना, यानी कि one, one by four taken, यानी कि वन बाई फोर टेकन करना, लेना, ठीक है। गिवन मतलब देना, टेकन मतलब लेना। हम लोग तो टेकन वाले लोग हैं, गिवन वाले भी हैं। चलिए, तो कहा गया है ये जो है विद्या के बारे में कहा गया है, और ये एकदम सही लाइन कहा गया है, ठीक। ये मॉडर्न जमाना में बहुत उपयोगी है। कहा गया है कि कोई भी चीज पढ़ाई हो रहा है या कोई भी चीज हो रहा है तो उसका अगर हम चार भाग करते हैं तो बच्चा एक भाग ही अपने टीचर से सीखता है, ठीक है। एक भाग जो है शिष्य जो है, यानी कि जो स्टूडेंट है वो स्वमेध्याय यानी कि अपने खुद से, यानी कि सेल्फ स्टडी से सीखते हैं। और एक भाग कालीन पादम दत्ते, यानी कालीन का मतलब हो गया समय के साथ सीखते हैं, पादम दत्ते का मतलब हो गया चौथा भाग ग्रहण करना, यानी चौथा भाग सीखते हैं। और पादम स्वब्रह्मचारी भी, और एक जो भाग बच जाता है वह अपने स्वब्रह्मचारी भी, यानी कि अपने जो सहपाठी हैं उनसे सीखते हैं। अब इसको एक बार और समझिए, ये श्लोक ये बताता है, ये श्लोक जो है ये बताता है, ये श्लोक ये बताता है कि अगर कोई भी मान लीजिए कि नॉलेज है, जैसे मान लीजिए कि ये मणिका चैप्टर का पार्ट वन ही है, इसको पार्ट वन ले लीजिए। जैसे मान लीजिए कि ये पार्ट पार्ट वन मतलब ये पूरा जो चैप्टर वन है, चैप्टर वन का मान लीजिए ये चैप्टर वन का नॉलेज हुआ। अब इसको चार भाग में हम बांटते हैं, ठीक, चार भाग में कि हाँ इतना सीखना है तो इसका चार भाग लगाते हैं।
तो पहला भाग जो है वो आप अपने टीचर से सीखते हैं, यानी कि शिक्षक से सीखते हैं, यानी कि आप हमसे पढ़ रहे हैं तो हमसे सीखें, या कोई भी टीचर से आप पढ़ रहे हैं। फिर इसका जो अगला भाग होता है, दूसरा पार्ट, यह आप अपने सेल्फ स्टडी से सीखते हैं, स्व अध्याय से, यानी कि सेल्फ स्टडी से। आप अभी वीडियो के बाद खुद से पढ़ेंगे, उसमें सीखेंगे। उसके बाद तीसरा जो भाग होता है ये काल के साथ आप सीखते हैं। काल के मतलब ये हो गया, काल नहीं बोलेंगे ज़्यादा, ये शुद्ध हो गया और अच्छा भी नहीं लग रहा है काल। समय के साथ सीखते हैं। सर कैसे? जैसे अभी बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं आ रही होंगी या कुछ चीज़ें आप पढ़ के भूल जा रहे होंगे, लेकिन आप देखेंगे कि जैसे ही आपका बोर्ड एग्जाम आएगा ये अचानक आपको सारा चीज़ फटाफट समझ में आने लगेगा। क्यों? क्योंकि समय आपका आ गया, धीरे धीरे समय के साथ आप सीख जाएंगे। और चौथा जो पार्ट है वह अपने आप दोस्तों की मदद से सीखेंगे, फ्रेंड की मदद से। तो कोई भी बच्चा का रिजल्ट आता है संस्कृत में 100 आउट ऑफ 100 हर साल आता है, तो सभी कहते हैं सर आपकी वजह से आया। तो हम यही श्लोक का ज्ञान लेते हैं, सिर्फ पढ़ाने के लिए नहीं कि पढ़ा रहे हैं, असली मतलब में समझते हैं। उसमें एक बाई चार पार्ट ही टीचर सिखाएं, बाकी आप खुद से मेहनत करके सीखें, दोस्तों से मदद लेके सीखें और समय के साथ सीखें, ठीक है। तो सबका इसमें क्रेडिट है, यही बात बताता है और यही रियलिटी है। कोई टीचर आपको 100% नहीं सिखा सकता, टीचर ये वन बाई फोर्थ सिखा सकता है, उसके बाद आधा वन बाई फोर आप सेल्फ स्टडी से, वन बाई फोर समय के अकॉर्डिंग अपने आप आ जाता है, और वन बाई फोर अपने फ्रेंड से सीख सकते हैं, ठीक है। तो अभी के ज़माना में तो जितना भी टीचर है, लगभग टीचर तो टीचर भी हैं, आपके दोस्त भी हैं, तो इसलिए ज़्यादा आप लोग सीख पाते हैं, ठीक। तो दोस्त भी हम ही, टीचर भी हम ही, लेकिन सर बोलना है, ठीक है, ये नहीं कि दोस्त समझ लेना है। चलिए, ये तो इसी तरह हुआ। अब जो है कि <laughs> अब जो है ये श्लोक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अंतिम श्लोक जो है अब आपको पढ़ाते हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो अंतिम श्लोक हो गया, मतलब रेल बस स्टैंड आ चुका है, ठीक। कहीं से आप बस में चढ़ते हैं, बस से उतरने वाले रहते हैं, तो अफसोस होता रहता है काहे उतर रहे हैं, ठीक है। और गाना बजता रहता है बस में, जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता था, पता नहीं वो लड़की मुझसे प्यार करती थी कि नहीं, क्या किसी और से करती थी, ठीक है, ठीक। या दिल ये जाने जिगर मुझ पे तू प्यार किया है, प्यार किया है रे बहुत प्यार किया है, ठीक। चलिए, सबका अपना अपना मजा है। चलिए आगे बढ़िए। तो कहा गया है अनु, अनु का मतलब कोई यहाँ पे ये ना समझ ले कि अनु, अनु का मतलब हो गया अनु मलिक, नहीं, अनु का मतलब हो गया न, ठीक है। तो देखिए ना का मतलब है no, no, no acceptation. Are you accept Anu Malik in the show? No, Anu no. द्वैकरम यानी कि उत्तेजित करना, ठीक है। तो अनुद्वय करना, क्या लिखा हुआ है, उजला पे फोक्सन मारता है तो कभी कभी आंख चिलमिला जाता है, ठीक है। अनुद्वेग करम वाक्यम सत्यम प्रिय हितम च यत, हमको ऐसा वाक्य नहीं बोलना चाहिए। अनु का मतलब नहीं, और द्वय गरम, द्वय गरम का मतलब चना गरम नहीं, द्वय गरम का मतलब हो गया द्वय ग करम का मतलब हो गया उत्तेजित करना। मतलब ऐसा वाक्य नहीं बोलिए, अनु मतलब नहीं बोलिए जिससे कोई भड़क जाए, ठीक है, जिससे फैटम फैटी का चांस आ जाए। जैसे मान लीजिए कि आप किसी के सामने, जैसे आज क्या है यूट्यूब पे कोई बॉडी बिल्डर है, उसको भी कमेंट में गाली दे दिया, लेकिन उसके सामने नहीं देना है, ये ज्ञान है, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो वैसा वाक्य नहीं बोलना चाहिए जिससे फैटम फैटी का चांस हो, मारपीट हो जाए, ठीक। जैसे वो अब इंडियन आइडल में पूछ दिया, Anu Malik, are you, are you जज Anu, want to जज Anu Malik, yes there is a melodious man, माँ सरस्वती का कृपा है इन पे, आई आई एक्सेप्ट इट, ठीक। अगर मान लीजिए वहाँ पे बोले ये तो भूतनी वाला को ना गाने आता, ना नहाने आता, ना खाने आता, तो फिर फैटम फैटी हो, कहीं उतर के फैट मारे, दो फैट आप भी मारिएगा, ठीक, कहीं बुढ़वा का लग उग गया तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो वैसा वाक्य नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। चलिए अब एक दो होंगे सर अनु मलिक को आप ऐसे बोले, अनु मलिक कोई काम आया नहीं, हम काम आ रहा है तो ऐसे ऐसी होता है, ठीक है। चलिए तो वाक्यम कैसा बोलना चाहिए, तो सत्यम प्रिय हितम, जो सत्य वाक्य हो और सबके लिए क्या हो, प्रिय हो, सबके हित में हो। अब सत्य है तो टीचर है तो क्लास में कौन ने ये बेंच डेस्क तोड़ा है, सर ये मोहित ने तोड़ा है और राकेश ने उसका समर्थन किया है, तो सत्य तो है लेकिन वो प्रिय हितम नहीं है। अगर बच्चा बेंच डेस्क तोड़ ही दिया तो क्या कसूर है वह बालक, क्योंकि इतना पैसा तो वो पाँच हजार का महीना लेता है, नया बेंच डेस्क आ जाए, ठीक। तो प्रिय हितम हो यानी सबके हित की बात हो, वैसा ही वाणी बोलना चाहिए। फिर स्व अध्याय और अभ्यासनम, यानी कि उसका अध्ययन करना चाहिए, यानी जितना ज्ञान अभी आपको दिए हैं उसका अध्ययन कीजिए, उसका अभ्यास कीजिए, जितना होता है अपने अंदर लीजिए, यही आपके लिए क्या है, तपस्या है। और चैव वांग्मयम तप उच्यते, और इसी को हम लोग क्या कहेंगे, तो वांग्मयम तप, वांग्मयम तप कहेंगे, यानी कि वाणी की तपस्या कहेंगे, यानी कि ठीक है वाणी की तपस्या कहेंगे। तो सर कैसे वाणी की तपस्या, तो आप जो है किसी के सामने कोई उत्तेजित करने वाला वाक्य नहीं बोलिए, कोई चार फैट देवो करे, महाशय दो फैट कल और लगा देंगे, तो ये तपस्या ही नहीं हुआ, अंदर में कंट्रोल कर रहे हैं गुस्सा, ठीक। तो ये सारा चीज है, इसका नॉलेज लीजिए, किताब का नॉलेज लीजिए, लेकिन एक्चुअली में देखिएगा तो ये जरूरत है आजकल। जैसे आजकल कोई लय सुर स्वर नहीं है बाबू, आजकल पते नहीं चल रहा कौन की, अबे यार वो क्या, वो अरे अच्छा अच्छा तू मणिका पढ़ा चुका है, अच्छा अच्छा, तो आज कमेंट में आता है तू मणिका पढ़ा चुका है भाई, भाई कि पढ़ाने वाला है, ये कौन ये सुस्वर है, ये अच्छा स्वर नहीं, इसको संभालिए, ठीक है। ऐसा नहीं किया कि आयुष सर इसका विरोध कर रहे, विरोध नहीं कर रहे, जो लिखा हुआ बता रहे। अब मान लीजिए हम ही ऐसे पढ़ाने लगे, अबे सुन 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 सुन, अगला श्लोक देख, ये क्या लिखा हुआ है, ये छोड़, ये हटा, ये देख, फिर इस भाषा में हम पढ़ाते हैं तो आपको अच्छा लगेगा, जो ऐसा कमेंट में लिखते हैं हमारे लिए नहीं किसी टीचर के लिए। अब हम बोलते हैं अच्छा सुन, तू कभी भी ये वाक्य मत, वाक्य छोड़िए यार, तू कभी भी वर्ड नहीं बोलेगा जिससे किसी के उत्तेजित हो जाए, यानी कोई मारने लगे यार, अगर मार दिया ना भाई ने गंदा वाला काट लिया यार, एक बच्चा बोल, वो प्रिय मतलब सबके लिए हित में होना चाहिए, बॉडी के लिए यार, अपना जो सारा बॉडी लोग है ना सबका भला होना चाहिए, ऐसा वाक्य तेरे को बोलना है। अच्छा, और तू उसका सेल्फ अभ्यास करता रहना, यानी यही वाणी है, यही मतलब यही आवाज है, इसी को बना के रखना है। उसके बाद तेरे अंदर मधुरता होने चाहिए, ये पद का मतलब बातें को अच्छे से बोल रहा है, ठीक है, हर जगह पे लेरा लेरा लगाना, लेरा हो जाएगा। उसके बाद तेरे अंदर सुनने की भी रहनी चाहिए, और तू सुन, सु, पहले तो यार तू सुनता ही नहीं है, पहले तू सुन उसको, फिर अपने अंदर लेने का, और फिर उसका ये, ये क्या करने का, उसका फिर ऐसी तैसी करने का, अर्थ विज्ञान करने का, और फिर उसका रियलिटी जानने का, यही बुद्धि है, क्या है यही बुद्धि है, बुद्धि। ओके ओके चलिए। और ये तुम सुन सुन सुन, जैसे ये मधुर भाषणी तू बोलेगा ना, मतलब तू अच्छा भाषा बोलेगा तो कोई व्यक्ति, कोई आदमी बोलेगा अगर शीतला छाया मिले, एसी मिले, उसको मना कर देगा, ठीक है भाई, तो अपनी ये सब करना है, ये सब भाषा नहीं बोलना है, ठीक है, तो इसको अच्छे ढंग से बोलना है। अब बताइए, ये आजकल जो ये भाषा चला है, हम इसका विरोध नहीं करते हम तो, लेकिन क्या आप बताइए ये भाषा ठीक है? इस तरीके से आपको बोले, आपको बोले तो आपको मजा आया? तो आप कहेंगे नहीं सर बिल्कुल नहीं आया, ठीक है सर आप जैसे हो ऐसी पढ़ाई, तो फिर आप भी क्यों बदलते हैं? ये कहाँ का भाषा आ गया है जिसका ना कोई ग्रामर है ना कुछ है। तो अच्छे ढंग से बोलिए, ठीक है, अच्छी भाषा का इस्तेमाल करें, ये चैप्टर कहता है, ठीक। तो जैसा भाषा आपको पसंद है वैसा भाषा आप बोले, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अच्छा बोलेंगे तो अच्छा रहेगा, आपका भी दस लोग पहचानेगा आपको, ठीक। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हाँ अब चलिए, अब लास्ट में आगे बढ़ते हैं और आपके लिए ये है, तो जितना भी पीडीएफ है वो आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, कोई बुरा नहीं मानिएगा, जनरल जो बात है इसी तरीके से बताएं। पीडीएफ जो है एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, पीडीएफ नोट्स को वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आप किसी को बुरा लग गया हो तो आपको एक चीज़ बताते हैं, देखिए एक चीज़ आपको बताते हैं, ये जो भाषा भी हम बोले हैं तो हमारे एक रिश्तेदार थे, ठीक है, तो वो जेई का एग्ज़ाम क्लियर किए। उस समय तो एक ही इंजीनियरिंग एग्जाम होता था, all India engineering interest entrance exam, ठीक है, ए आई ट्रिपल ई कहते थे, यस सर। तो उनका हो गया आई I T Patna में एडमिशन, ठीक। अब देखिए कहने को तो बिहार में है, ऐसा ही भाषा वो सीख लिए थे, ठीक। तो उनको हीरो कंपनी में जॉब लगा, समझे। तो ऐसा ही भाषा बोल दिए, ये इंजन को रखने का, उसको ऊपर फेंक देने का। कंपनी उनको निकाला और दो लाख का फाइन ठोक दिया, तो ये नुकसान हो गया। यही चैप्टर आपको सिखाता है कि ऐसा भाषा नहीं बोलना चाहिए। उसके बाद अगर आप आगे चल के यूपीएससी देना चाहते हैं, आईएएस वगैरह देना चाहते हैं, तो फिर ऐसा भाषा आप वाला भाषा अभी से ही सीखिए जैसे हम लोग बोलते हैं, ठीक। नहीं तो फिर वो हल्क वो पकड़ लेगा वहाँ चुटकी में, वहाँ बुजुर्ग से बैठा रहता है बहुत तेज तरह, वो पकड़ लेगा, अरे ये तो वो वाला स्टाइल वाला भाषा है, ये तो यूपीएससी में क्या आ गया, ये तो छपरी आयोग में जाए, छपरी लोक सेवा आयोग, सीपीएससी में, ठीक। तो तुरंत आपको कर देगा बाहर, तो सारा मेहनत बर्बाद। तो ये जो है आपको बर्बाद करने के लिए आया, सीरियस बोल रहे, तो कभी भी बर्बाद मत होइए, अच्छा भाषा का प्रयोग कीजिए। और जितने भी टीचर हैं उनको भी बताते हैं कि वो भी जो हैं, क्योंकि बहुत सारे टीचर भी यहाँ पे वीडियो देखेंगे तो उनको बताते हैं कि वांग्मयम तपा के अनुसार, यानी कि जो हमारा संस्कृति है, जो हमारा ऋग्वेद है, वो हमें सिखाता है कि कोई भी बच्चा से भवंत यानी कि आप में बात करना है। तो आप लोग भी क्लास में बच्चों से उस तरीके से रूड बिहेवियर नहीं करेंगे और सभी बच्चों को आज से आप कहकर आप बुलाएंगे, ठीक है। ये ऋग्वेद कहता है। और जो संस्कृत के टीचर है तो उनको तो बुलाना ही चाहिए। तो हमेशा क्या कहना है बच्चों को, आप कहना है, ठीक है। तो चलिए पहला चैप्टर था, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना है, बाबू सोना के साथ शेयर करना है और मोहल्ले वाले अंकल जी के साथ भी शेयर करना है जो क्रिकेट का बॉल नहीं देते हैं, और जो टीचर बोलते हैं उनके साथ भी शेयर कर देना है, ठीक है। तो चलिए ये पहला चैप्टर था तो थोड़ा मस्ती उस्ती हो गई, मस्ती का दौर चलता रहेगा, पढ़ाई भी होती रहेगी, मस्ती भी होती रहेगी। तो तब तक के लिए नमस्कार।
पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है नास्ति त्याग समम सुखम। इसका मतलब होता है कि त्याग के समान कोई भी सुख नहीं है, यानी कि जीवन में सबसे बड़ा सुख क्या है तो वो है त्याग, यानी किसी भी चीज का त्याग कर देना। एक बात आप अपने दिमाग में हमेशा बैठा के रखिएगा कि MANIKA BOOK आपको पढ़ना है तो MANIKA BOOK में जितने भी संस्कृत के शब्द लिखे हुए हैं वो थोड़े से टफ है, यानी थोड़े से कठिन है, और बुक पर ही आपका पूरा मार्क्स डिपेंड करता है। ग्रामर तो पढ़ना ही है, लेकिन जितना बेहतर आपका बुक हो जाएगा उतना ही बेहतर ऑटोमेटिक ग्रामर आपका हो जाएगा। तो बिल्कुल भी चिंता नहीं कीजिए, आराम से जैसे जैसे चैप्टर पढ़ा रहे हैं उसको समझिए। पेंसिल से अभी लेक्चर पढ़ा रहे हैं तो पेंसिल से आपके पास बुक होगा, उसमें अंडरलाइन करते रहिए, ठीक है, और बार-बार उसको हमेशा पढ़ते रहिएगा, ठीक। चलिए, और कोई दिक्कत होगा तो हम आपके साथ हैं और आराम आराम से आपका कोर्स हो जाएगा, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। ये कहानी जो है स्टार्ट होती है ठीक पहले चैप्टर की तरह बातचीत से। बातचीत कहने का मतलब है कि वही छात्र के बीच बातचीत हो रहा है और गुरुओं के बीच बातचीत हो रहा है, ठीक। इसमें मेन जो कहानी है वो थोड़ा देर बाद आपको बताएंगे।
कहानी है कि राजीव जो है वो कहता है कि हे सोम, सोम मित्र है, पश्य एतत् चित्रम, सोम पश्य देखो, एतत् मतलब यह चित्रम यानी यह चित्र को देखो। राजीव क्या बोलता है सोम को कि यह चित्र को देखो। फिर सोम बोलता है अतीव सुंदरम। अतीव सुंदरम का मतलब क्या हो गया? बहुत ही सुंदर है, ठीक है, चित्र देख के। फिर शोभा बोलती है कि एतत् यह, तू मतलब तो, अजंता गृहानाम चित्रम प्रतीयते। एतत् मतलब यह, तू मतलब तो, अजंता की गुफाओं का चित्रम यानी चित्र, प्रतीयते यानी प्रतीत हो रहा है। यानी कि राजीव ने सोम से बोला कि ये चित्र को देखो, सोम बोला बहुत सुंदर है। उसी बीच में शोभा जो है बोली कि यह जो चित्र है अजंता की गुफाएं जो है वैसा चित्र प्रतीत हो रहा है। इस पर राजीव बोलता है, क्योंकि राजीव ही चित्र को दिखाता रहता है, तो राजीव बोलता है आम, हाँ महाराष्ट्र प्रदेश से स्थिता एता अजंता गृहा एव। हाँ आम मतलब यहाँ पे हो गया हाँ, ये महाराष्ट्र स्टेट में स्थित यानी महाराष्ट्र स्टेट में है क्या, तो एता मतलब यह अजंता की गुफा ही है, एव ही है, आपने सही बोला। फिर इस पे सौरभ बोलता है कि अहो, मतलब जैसे आप ही का दोस्त कोई कहानी सुना रहा है तो आप लोग नहीं बोलते ओ अच्छा, तो उसी तरीके से सौरभ बोलता है अहो दृष्टुम अत्र तु अनेकानि जातक चित्राणि उटट इंगितानि संति। कहने का मतलब यह है कि अहो मतलब वही उच्च संबोधन हुआ, द्रष्टुम देखो, अत्र मतलब यहाँ पे, तू मतलब तो, अनेकानि मतलब अनेक, जातक चित्रानी है, यहाँ पे तो बहुत सारे जातक चित्रानी है यानी जातक का चित्र है। अब आप कहेंगे कि सर जातक चित्र का मतलब क्या हुआ, तो जातक का मतलब हुआ भगवान महात्मा बुद्ध से रिलेटेड फोटो। अच्छा सर, और यहाँ पे उट्टट इंगितानी का मतलब हो गया कि नक्काशी किया हुआ। तो आपको पता होगा कि गुफाओं में जो चित्र होता है वो तो कोई मतलब कि गुफा में जो चित्र होता है वो तो कोई पेंटिंग नहीं रहता है जी सर, वो क्या रहता है तो वो गुफा के दीवार पे ही नक्काशी किया रहता है, पत्थरों को तोड़ तोड़ के घिस घिस के बनाया जाता है, वही सौरभ बोलता है। फिर देविका बोलती है कि जातकम किम भवती। देविका को पता नहीं तो देविका बोलती है कि जातकम किम भवती, यानी जातकम का मतलब हो गया यही जातक, किम मतलब क्या, भवती मतलब है, यानी जातक क्या है। तो राजीव बोलता है कि अहम न जाने, अहम मतलब मैं, न मतलब न, जाने मतलब जाने, यानी मैं नहीं जानता हूं। आचार्यम प्रश्याम, आचार्य से पूछते हैं यानी गुरुजी से पूछते हैं। तत्र गत्वा यानी गुरुजी के पास जाकर, सर यहाँ पे तो गुरुजी के पास जाकर नहीं लिखा हुआ है, तो तत्र गत्वा तत्र गत्वा का मत, गत्वा का मतलब हुआ वहां जाकर, तो निश्चित तौर पे अभी पूछना है तो गुरुजी के पास ही जाएगा ये। छात्रा बोलती है कि गुरुवर जातकम किम भवति, हे गुरु जातक क्या होता है? तो आचार्य बोलते हैं कि जातकम अर्थात जन्म। तो आचार्य बोलते हैं कि जातकम का मतलब होता है बेटा जन्म, ठीक है, बॉर्न। जातक माला इति नामे पुस्तके भगवता बुद्धस्य पूर्व जन्म विविधा कथा संति। फिर गुरुजी बोलते हैं कि एक जातक माला किताब है, जातक माला इति नाम नहीं है, इसका मतलब हो गया नाम। जातक माला नाम की एक क्या है तो पुस्तक है, जिसमें भगवत यानी भगवान, बुद्धस्य यानी भगवान बुद्ध के पूर्व जन्म यानी कि पिछले जन्म के विविधा यानी कि बहुत सारी क्या है तो कथा है, यानी बहुत सारी कथाएं हैं। यहाँ पे अस्ति नहीं लिखा हुआ है, संति लिखा हुआ है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी कथाएं हैं, बहुवचन इसलिए संति। एक कथा रहती तो अस्ति और दो रहता तो सत, ठीक है। चलिए एतासु परिहिताय, गुरुजी आगे बोलते हैं कि एतासु परिहिताय सर्वशवम त्यक्त्वयम इत इत्येव शिक्षितम। और एतासु परिहिताय का मतलब क्या हो गया? परिहिताय का मतलब हो गया दूसरे के हित के लिए। गुरुजी बोलते हैं कि एतासु मतलब इसमें दूसरे के हित के लिए सर्व स्वयं यानी कि सब कुछ, त्यक्त्वयम यानी कि त्याग देने का क्या मिलता है तो इनमें शिक्षा मिलता है। एतादृशम मतलब इसमें का एकाम यानी एक कथाम यानी कहानी, कथयामी मैं अभी तुमको इसमें का एक कहानी जो है सुनाता हूँ, किसका तो जातक माला किताब का। तो उस पे छात्रा बोलती है कि एवं मतलब अगर आप ही को कोई टीचर कहे कि चलो अब कहानी सुनाता हूँ, मस्ती कराता हूँ, आप लोग कहेंगे हाँ हाँ सर बहुत बढ़िया, तो वही बोलती है। फिर बोलती है वयम एतादृशम कथाम श्रोतुम उत्सुका, यानी वयम मतलब हम लोग, एतादृशम मतलब यह, कथा मतलब कहानी, श्रोतुम उत्सुका यानी कि श्रोतुम मतलब सुनने के लिए, और जो सुनते हैं उन्हें क्या कहते हैं श्रोता। उत्सुकता का मत, उत्सुका का मतलब हो गया ये कहानी सुनने के लिए हम लोग क्या है तो बहुत ज़्यादा उत्सुक हैं, क्या है तो बहुत ज़्यादा उत्सुक हैं। अब जो है कहानी यहाँ तक पहुंची, अब आगे चलते हैं। अब जो है आचार्य बोलते हैं कि श्रूयताम तावत बौद्धाचार्यस्य आर्यशूरस्य जातक मालाया शिवी जात का आधारित ऐसा कथा, यानी कि श्रूयताम तावत, चलो सुनाता हूँ। बौद्धाचार्यस्य, तो देखिए यहाँ पे बौद्ध और आचार्यस्य जो है मिल के बन गया बौद्धाचार्यस्य, तो इसका मतलब हो गया बौद्धों के आचार्य, यानी कि जैसे धर्म गुरु होते हैं ना हर धर्म में, तो वही बौद्ध धर्म के कोई आचार्य हैं जिनका नाम है आर्यशूरस्य जातक मालाया। और ये जो जातक माला पुस्तक है इसके राइटर भी आर्यशूरस्य हैं, जिसमें सीबी जातक, सीबी जातक मतलब एक समुदाय हो गया, अभी आपको आगे और डिटेल में पता चलेगा। आधारित मतलब उस पर डिपेंड ही ऐसी एक कथा है जो गुरुवर जो है बच्चों को सुना रहे हैं। गुरुवर कहते हैं कि अथ एकदा भगवान बोधिसत्व बहुजन्म बहुजन्म अर्जित पुण्यफल शिवी नाम राजा अभवत।
गुरुजी कहते हैं कि अथ एकदा यानी कि एक बार भगवान बोधिसत्व बहु जन्म यानी बहुत जन्म के अर्जित पुण्य फल यानी बहुत जन्म से उन्होंने पुण्य फल अर्जित किया था, ठीक है, अच्छे कर्म का फल ही था कि अगले एक जन्म में सीबी नाम राजा अब्बत, एक सीबियों के राजा हुए। कौन? भगवान बोधिसत्व, महात्मा बुद्ध की कहानी, ठीक। अब आप तो ये समझ गए कि बहुत जन्म के पुण्य फल को एक जगह अर्जित करने के बाद वो सीबी के राजा हुए। तो सीबी क्या है? तो सीबी एक समझिए एक ग्रुप समुदाय कहते हैं ना कि ये बिहार के राजा हुए उस टाइप से, ठीक है, ग्रुप है, ठीक है, नागा पीपुल के राजा हुए तो एक टाइप के ग्रुप है, उसके राजा हुए। राजा होना भी बहुत बड़ी बात होता है, बहुत ही बड़ी बात होता है, बहुत पुण्य करता है तभी राजा बनता है। स बाल्यात एव वृद्धोपसेवी विनयशील शास्त्र प्रांगत च आसीत। सह बाल्यात, स का मतलब हुआ वह, बाल्यात यानी बचपन से, ए मतलब ही, वृद्धोपसेवी यानी कि वृद्धों की सेवा में, विनयशील यानी शांत और शास्त्र में पारंगत थे। जन कल्याण कर्मेशु यानी कि जनता के कल्याण के लिए रत मतलब बिजी, अशो पुत्रवत प्रजा पालियत समा, वो हमेशा बिजी रहते थे और प्रजा को पालते थे जैसे उनका प्रजा क्या हो तो पुत्रवत हो, उनका कोई संतान हो। करुणाए करुण करुणय औदार्य दिश द सद्गुणोपेत सनगरस्य समन्त धन्य धान्य समृद्धा दानशाला आकार्यत। आराम से समझिए, करुणा पड़े महाराज, सद्गुणों से भरपूर, उन्होंने क्या किया तो नगर से यानी पूरे नगर में धन्य धान से समृद्धि यानी कि दानशाला बनवा दी, यानी गरीबों के लिए कल्याण घर कह सकते हैं। कल्याण घर शब्द मतलब हुआ, कल्याण घर तो नहीं बोलेंगे, मतलब दानशाला धर्मशाला टाइप का नहीं होता जहाँ से जो आपको जरूरत है ले जाइए, उस टाइप के दानशाला उन्होंने बना दी। तर तत्र अर्थी नाम समूह, अर्थी नाम का मतलब हुआ याचको, याचको का मतलब हुआ जो भिक्षु भिखारियों का समूह। अन्नपान वसन रजत सुवर्णाधिकानी अभिष्टानी वस्तु प्राप्य संतुष्ट अभवत। तो इसका मतलब क्या हुआ, तत्र अर्थी नाम समूह, तो वहां पे अर्थी नाम का मतलब हुआ याचको यानी कि जो भिक्षु भिखार है उनका समूह जो है। अन्न पान, अन्न पान का मतलब होता है, पान का मतलब पान नहीं, अन्न पान का मतलब खाने पीने की जो चीजें हैं, वसन मतलब वस्त्र, रजत मतलब चांदी, सुपर्णाधिकानी स्वर्ण मुद्राएं, सभी वस्तु वहां से प्राप्त करके वह क्या होते थे, संतुष्ट होते थे। राज्ञ यानी कि राजा के दानशीलताम यानी कि दान को देखकर अकार्ण्य देशांतरे भयोपि जनातम देशमायंती सम, और राजा के दानशीलता को देखकर सुनकर अन्य देश के जो भी जन थे, जना, जना का मतलब बहुवचन हो गया यहाँ पे, यानी बहुत सारे लोग भी इस देश में आने लगे।
उसके बाद आगे है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अभी आपको हमने क्या बताया कि अथ कदाचित दानशालासु विचरण स राजा बहुधन लाभेन संतुष्टानाम अर्थीनाम विरल संख्यायाम विलोक्य अचिंत्यतमम आर्थिन तु धन लाभ लाभ मात्रेन संतोषम भजन्ते। ठीक है, ये तो एकदम पूजा पाठ में इसी तरीके से होता है, ए तानी गंध पुष्प दीप धूप तांबुल जथाभाग। जी सर, ठीक है, तो जब भी पूजा पाठ हो वहां बैठिएगा और सीखिएगा कि किस तरीके से होता है। जी सर, हमको तो सर पढ़ाई करना है, चलिए पढ़ाई कीजिए, अच्छी बात है, पूजा पाठ भी कीजिए। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि यहाँ पर बताया गया है कि अथ कदाचित, तो कदा, कदाचित मतलब अथ कदाचित मतलब ऐसे ही दानशालेसु यानी कि जो दानशाला था उसमें विचरण करते हैं कौन, तो राजा। अब राजा जो है घूमते हुए देखते हैं कि बहुधन लाभेन यानी बहुत धन से लाभान्वित, ये शुद्ध हिंदी हो गया। इसका मतलब हो गया कि मान लीजिए किसी को एक्सेस धन दे देना, ठीक है, तो एक्सेस किसी को दे दीजिएगा तो आज की दुनिया में संतुष्ट लोग नहीं होता, पहले हो जाता था। अगर किसी को दो रोटी है तो दो रोटी लिया खुश। तो बहुत धन के लाभ से संतुष्ट हो गए कौन, तो अर्थी नाम यानी कि जो याचक है, भिक्षु भिखार है, वो संतुष्ट हो चुके हैं। और उनकी जो विरल संख्या है वो क्या हो गई है, तो अब विलुक, विलोक के हो गई है। यानी कि समझिए इसका कहने का मतलब क्या है, अब एक बार में समझाते हैं। राजा ऐसे ही दानशाला में घूमने आए, विचरण करने आए, तो देखे कि जो हम धन बांट रहे हैं तो उससे पाकर लोग संतुष्ट हो गए। अब उनकी जो संख्या वो विलोक के हो गई है, मतलब अब घट चुकी है, न के बराबर हो चुकी है। अचिंत्यतमम आर्थिना तु धन लाभेन मात्र मात्रेन संतोषम भजन्ते। इस पे राजा बोलते हैं कि मेरे जो आर्थी अर्थिना है, ठीक है, अर्थिंग नहीं अर्थिना मतलब जो याचक है, जो भिक्षु भिखार है, वह क्या है, तो बड़े मतलब कि अनोखे हैं, धन के लाभ से ही वो क्या हो जा रहे हैं, संतोष मतलब उनको मिल जा रहा है। ठीक, तो राजा साहब बोले कि अरे धन के लाभ से ही जो भिक्षु भिखार है वो संतुष्ट हो जा रहे हैं। ठीक, राजा साहब का मन था कि कोई राजपाट भी उनका मांग ले, वो भी वो दान कर देंगे। नूनम ते दानवीरा सौभाग्यशाली न यान याचका शरीरस्य अंगानी अपि याचन्ते। फिर राजा कहते हैं नूनम, नूनम का मतलब होता है निश्चय ही, निश्चय ही ते मतलब वह दानवीर, वह दानवीर सौभाग्यशाली होगा जिसका याचका यानी कि जिसका जो वो मांगने वाला भिक्षु भिखार गरीब लोग है, वह शरीर का अंग भी मांग लेगा, मतलब और वो राजा जो अगर शरीर का अंग भी अपना दान कर देता है, जिसको शरीर से कोई मोह माया नहीं है, तो वो जो है क्या मतलब होगा, सौभाग्यशाली होगा। यानी जो महात्मा बुद्ध थे, या, यानी जिनको बोधिसत्व कहा गया है, ये भगवान बोधिसत्व इतने महान राजा थे कि धन का तो दान करते ही थे, साथ में हमेशा शरीर के अंग दान करने के लिए भी हमेशा क्या रहते थे, आ, मतलब उत्सुक रहते थे। कोई अगर उनसे अपना आंख मान ले, अभी आगे आपको कहानी बताएंगे, तो वो भी देने के लिए वो तैयार रहते थे। एवं राज्ञेषु गात्रेष्वपि निरासक्तिं विज्ञाय सकलम ब्राह्मंडम ब्राह्मंडम ब्रह्मांडम, ठीक है, अच्छे से पढ़िए, नहीं कहता संपूर्ण ब्रह्मांड में वही है, व्याकुलम संजातम। अब समझिए क्या हुआ, जैसे ही राजा ने ये बातें कही, ठीक है, तो राजा ने क्या बात कही कि स्वपेशु गात गात्रे स्वपि, यानी कि गात्रे स्वपि का मतलब हुआ कि अंगों के प्रति भी उनकी कोई भी ये जो थी नहीं थी, मतलब कोई भी उनकी मतलब निराशक्ति नहीं थी, यानी कोई भी उनको अपने अंग से लगाव नहीं था कि ये मेरा आंख है, ये मेरा कान है। अगर कोई आंख भी मांगे तो राजा देने के लिए उत्सुक रहते थे। विज्ञा, विज्ञा का मतलब हुआ जानकर, यह जानकर सकलम ब्रह्मांडम यानी कि पूरा का पूरा जो ब्रह्मांड है, ठीक है, धरती पताल आकाश सब, वो क्या हो गया, व्याकुल हो गया। मतलब कि यह सुनकर मतलब, मतलब कोई राजा ऐसा ऐलान करे तो अचंभित तो रहेगा ही सब, वही यहाँ पर कहानी है। अब इसको सुनकर सुनिए आगे क्या होता है। रागी एवं विचारियति, यानी कि राजा के विचार को विचारी, रागी एवं विचारियति सती तस्य दानशीलताम परीक्षितुम देवाधिपति शक्र। समझिए, राजा के इसी विचार को जैसे ही सुना गया किनके द्वारा, देवाधिपति शक्र द्वारा। तो शक्र का मतलब हुआ भगवान इंद्र, तो देवाधिपति इसलिए कहा गया क्योंकि इंद्र भगवान को देवों का राजा कहा जाता था, ठीक है, देवों के देव तो महादेव भगवान है, इंद्र भगवान को देवों का राजा कहा जाता था। तो जैसी देवाधिपति इंद्र जी ने सुना कि ये जो है इतना बड़ा दानवीर महाराज आ गए हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचे परीक्षा इनका लेता हूं, तो परीक्षितुम यानी परीक्षा लेने के उन्होंने सोचे। कौन? इंद्र भगवान ने। नेत्रहीन याचकस्य रूपम धारयित्वा तत्पुरतः अवदत हे राजन। और परीक्षा लेने के लिए क्या किया इंद्र भगवान ने, तो नेत्रहीन याचक, याचकस्य यानी कि नेत्रहीन मतलब ऐसा भिक्षु भिखार बन के आए कि उनके पास आंख नहीं है, ठीक है, वो दिखा के आए कि उनके पास आंख नहीं है। रूपम यानी बिना आंख के आदमी कैसा रहता है वैसा रूप धारण कर कर इंद्र आए परीक्षा लेने और बोलते हे राजा, भवता दान वीरताम आकर्ण्य आशा आशान्वित भवत समीपम आगोत्स्मीन। उन्होंने बोला कि भवता दानवीरताम यानी कि भवता मतलब आपका दानवीरता को सुनकर, आकर्ण मतलब सुनकर, आशा आसान्वित यानी कि आशा लेकर भरोसा लेकर, भव भवत्य समीपम यानी कि आपके समीप, आगोत्स्मीन यानी कि आपके समीप, आपके समीप नहीं आपके समीप प्रस्तुत हुआ हूं, ठीक है। फिर इंद्र जी बोलते हैं कि इंद्र भगवान की देवा मतलब इनको बोलते हैं महाराज, रवि शशि तारा मंडल भूषितम जगत एतत् कथमीव पश्येम चक्षुहीन। हे हे महाराज, रवि, शशि और तारा, मतलब ये जो संसार है पूरा, पृथ्वी है, सूर्य है, सब बात वो बोलते हैं, ये जो मंडल है पूरा का पूरा इतना ज्यादा क्या है, तो सजया सबरा हुआ है, और ये जो जगत है कितना खूबसूरत है, लेकिन मैं इसको देखने में क्या हूँ, पश्चिम असमर्थ, मतलब मैं इसको नहीं देख सकता हूँ क्योंकि मैं क्या हूँ, चक्षुहीन हूँ, मेरे पास कोई भी आंख नहीं है। ठीक है, तो जैसे ही इंद्र भगवान जो है महात्मा बुद्ध जी के, भगवान बुद्ध के पास आए, यानी बोधिसत्व जी के, जिनका यहाँ पे कहानी में बोधिसत्व नाम है महात्मा बुद्ध जी का, तो उनके पास आए, तो जैसे ही भगवान इंद्र ने आंख मांगे, मतलब आंख तो अभी मांगे नहीं थे, बस उन्होंने कहा था कि चक्षुहीन हूं, संसार को नहीं देख सकता हूं। अब कहा गया है कि समझदार के लिए इशारा ही काफी है। जैसे आप लोग किसी चीज को मांगते हैं तो दस रंग का बहाना पापा के सामने किए तो दस रुपया पर आपको दिए, तो उसी तरीके से यहाँ पे कुछ था। तो इस पे राजा बोलते हैं, ठीक है, राजा मतलब बोधिसत्व, भगवान बोधिसत्व महात्मा बुद्ध। राजा बोलते हैं, राजा उवाच, यानी राजा बोलते हैं कि भगवान मतलब हे स्वामी, भवन मनोर्थम पुरीत्वा आत्मानम अनुगृहीतम कर्तुम इच्छामि। देखिए कितना बड़ा बात बोले। उन्होंने बोला कि आप मतलब आपकी इच्छा को पूरा कर कर मैं अपने आप को अनुग्रहित करना चाहता हूं, मैं तो मैं अपने आप को धन्य मानूंगा आपका अगर इच्छा पूरा करता हूं तो। देखिए आज के जमाने में ऐसा होगा नहीं होगा, ठीक है। तो यहां पर ये <laughs> ये नहीं कि राजा दान दे रहे थे कोई चीज तो ओवर स्मार्ट बन रहे थे, ठीक है। आजकल के जमाने में अगर राजा जो है, आजकल का राजा कौन है, एमपी, विधायक, मंत्री, संतरी, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, उसे अगर आंख मांगने चल जाइए, ठीक है, आंख तो छोड़िए, सौ पचास रुपया मांगने चल जाइए तो आपको कहूँ जेल उल करवा देगा, ठीक है। सब पगला सब हो गया, ठीक, सब नेता का वही हाल है, किसका तारीफ बुराई नहीं है। तो उस समय सोचिए कि जो राजा थे वो क्या बोले कि एक तो सामान भी दे रहा है, ऊपर से कह रहा है कि हम मतलब हम धन्य है स्वामी कि आप हमसे आंख ले रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो <coughs> आदिस्त्याम किम करवानी, मतलब वो राजा बोलते हैं कि आदेश कीजिए क्या करना है। विप्र, विप्र का मतलब हुआ ब्राह्मण देवता, यानी कि भगवान इंद्र के लिए यूज किया गया। उन्होंने कहा अकथ्यत यदि भगवान प्रीत, ठीक है, इंद्र भगवान बोलते हैं कि यदि भगवान प्रीत, यदि भगवान का मतलब आप, प्रीता का मतलब प्रीता कुमकुम भाव की नहीं, प्रीता का मतलब प्रसन्न, यदि आप प्रसन्न हैं तदा त्वत एकस्य चक्षुष दानम इच्छामि येन मम लोक यात्रा निर्बाधा भवेत्। उसके बाद इंद्र भगवान ने बोला कि अगर महाराज आप प्रसन्न हैं, खुश हैं, तो आप क्या कीजिए कि एक आंख जो है, ठीक है, हमको दे दीजिए, ठीक है, देना है तो दीजिए जन्म जन्म का साथ, ये नहीं एक आंख जो है हमको दे दीजिए, ठीक है, दान दे दीजिए दान में, यही मेरी इच्छा है, ताकि मेरी जो ये लोक यात्रा है, मतलब ये जीवन की यात्रा है, ये क्या हो जाए, इसमें निर्बाधा आ जाए, मतलब कि बिना बाधा से ये खत्म हो जाए। अब आदमी के पास आंख ही नहीं रहेगा तो ये जीवन जीने का क्या मकसद, ठीक है। चलिए, तत्श्रुत्वा मतलब यह सुनकर राजा अचिंत्यत, यानी कि राजा जो है वो सोचते हैं कि लोके चक्षुष दानम दुष्कर्मे, यानी कि इसी लोक में, मतलब इस संसार में चक्षु दानम यानी कि आंख दान करना, ये तो बहुत बड़ा दान है, ठीक है, ये तो बहुत बड़ा दान है। जैसे अगर किसी अंबानी के पास आप चले जाइए, अगर उसके कनपट्टी पे मान लीजिए भगवान का बंदूक लगा हुआ है कि कोई आदमी सामने आए इसको दान देना ही है, तो आंख बाद में देगा, पहले आपको पूरा संपत्ति देगा अगर देना होगा तो, तब आंख देगा लास्ट में। समझ रहे हैं हम क्या कह रहे हैं कि आंख का जो वैल्यू है सारा संपत्ति से भी ज्यादा है, समझ रहे हैं बात को जी सर। तो उसी पे राजा सोचते हैं कि आंख दान करना ये तो मतलब बड़ा मतलब अजीब बात है, मतलब ये तो काफी टफ काम है, और होता रहा था इनका परीक्षा। नूनम निश्चय ही ईदृशम दानम इच्छन अयम याचक के नापी प्रेरित सयात। इसी पे राजा सोचते हैं कि नूनम निश्चय ही यह जो दान की इच्छा लिए हुए ये जो कोई याचक आया है, भिक्षु भिखार आया है, ये किन्नापी यानी ये केन मतलब किसी से भी क्या है तो लग रहा है प्रेरित होकर आया है, मतलब नहीं कोई मान लीजिए राजा अनाउंस किया कि आज से सारे बाबू सोना के लिए पार्क फ्री होगा, ठीक, मॉडर्न राजा का यही होगा। तो मान लीजिए कि कोई वहां पे टेस्टिंग करने आया कि हमको जीवन भर का टिकट दे दीजिए, तो आप कहेंगे ओ कोई इसको लग रहा है मोटिवेशन वीडियो देख के आया, मोटिवेट कर दिया। वही राजा को लगा कि इनको जो है ये भिक्षु को कोई जरूर जो है किसी से प्रेरित है, मतलब वही सोच विचार कर रहे थे। फिर वो कहते हैं कि भवतु न, भवतु नाम किम बहु चिंतेन, मतलब क्या इसमें चिंता करे, छोड़ो, देना है तो दे देते हैं। तो कहानी यहां तक पहुंची। अब इस पे राजा जो है इति विचारे, मतलब यह विचार कर कर राजा आभासत, यानी राजा जो है वो बोले, ठीक है, क्या बोले क्या बोले, अब मिलकर क्या बोले। तो राजा बोलते हैं कि भो मित्र, मतलब हे मित्र, किम केन चक्षुषा, तुम एक चक्षु की बात क्यों कर रहे हो, अहम भवते चक्षु द्वयमेव प्रक्ष्यामि इति, मैं तुझे आपको जो हूं दोनों चक्षु दान कर दूंगा, ठीक है, ये राजा बोलते हैं। अगर मॉडर्न राजा, आजकल के राजा जो हैं, मंत्री संतरी एमपी विधायक, अगर वो बोलते हैं चक्षु दान का, तो समझ लीजिए कि वो अपना दान नहीं करेंगे, बगल वाला का जो है दान करेंगे, ठीक है। तो राजा जो है ये अपना दान करने की बात कर रहे थे, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जो है ये जो समझिए कहा थे, हाँ, ये तो आपको बता दिए कि यह विचार कर कर राजा जो है दोनों चक्षु देने की बात करते हैं। अब जो है आज के लिए इतना ही रहने दीजिए, क्योंकि इसमें जो है वर्ड सब टफ है तो आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं हो, ठीक। तो आधा कल आधा आज पढ़िए, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन आंसर देंगे तो उसको कीजिएगा। एक बार कहानी जो है और बता देते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि भगवान बोधिसत्व बहुत जन्मों के पुण्य करने के बाद शिवी नाम मतलब शिवियों के राजा हुए, बहुत दानी पुरुष थे, जैसा कि आप अभी पढ़े, हमेशा गरीबों को दान देते थे। एक बार दानशाला में ऐसी घूमने गए तो वो देखे कि लोग आना ही बंद कर दिए, तो उन लोग उनको लगा कि मतलब कि सौभाग्यशाली दानवीर वो होंगे जो अपना अंग शरीर का दान कर देते हैं। तो यह सुनकर इंद्र जो है मतलब पूरा ब्रह्मांड जो है पागल हो गया कि अरे कैसा राजा आ गया भाई, इतना दानवीर, दानवीर कर्ण के तरह। तो फिर इंद्र भगवान सोचे कि चलो परीक्षा ले लेते हैं, ठीक है। तो परीक्षा लेने के लिए वह अंधा बन के आए, तो राजा से आंख मांग रहे, तो राजा ने दोनों आंख देने का अभी प्रॉमिस की है, मतलब दोनों आंख भगवान बोधिसत्व जो है देने का बोल दिए। अब आगे की कहानी है, राजा से आंख मांगने आए थे और राजा ने निश्चय किए थे कि वो अपनी आंख जो है दान में देंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस चीज़ों को विचार करते हुए फिर राजा बोलते हैं कि भो मित्र, हे मित्र, किमे केन चक्षुषा, किम किमे केन मतलब एक ही क्यों चक्षु यानी कि आंख, अहम भवते चक्षु द्वयमेव प्रयच्छामि इति, मैं अपनी दोनों आंख तुम्हें दूंगा। अब कहानी आगे बढ़ता है। कहानी में क्या है कि राज्ञ यानी कि राजा के नेत्रदानार्थ, नेत्रदानार्थम का मतलब आंख दान करने के निश्चय में यानी निश्चय को देखते हुए ज्ञात्वा यानी कि जानकर, यानी कि जब राजा ने कहा कि वो अपने आंखों को दान देंगे तो इसको जानकर जो अमात्या है, अमात्या का मतलब हो गया मंत्री, वो क्या हो गया तो विस्नाना हो गया, मतलब बहुत ज़्यादा दुखी हो गया। वृत्वा अबदत्त महाराज, और कहने लगा कि ये क्या निर्णय है महाराज, अलम एतावता दुस्साहसेन, मतलब कि ऐसा दुस्साहस मत करिए महाराज। प्रभुतम, प्रभुतम का मतलब हुआ बहुत अधिक, क्या दे दीजिए इसको, धन में दे दीजिए, दियताम यानी दे दीजिए। यानी कि जैसे ही राजा यानी कि भगवान बोधिसत्व जी ने कहा कि हम दोनों आंख देंगे, इस पे जो है मंत्री आ, मतलब कि दुखी हो गया और उन्होंने कहा कि ऐसा दुस्साहस मत कीजिए महाराज, बहुत ज़्यादा इसको धन दे दीजिए और विदा कर दीजिए। और एक गरीब है मान लीजिए उसको आंख दे दे या कोई धन दे दे तो वो तो चाहेगा कि धन ही, मतलब मतलब कहने का मतलब ये है कि मंत्री ये चाह रहा था कि इसको बहुत धन संपदा दे के विदा कर देते हैं। अथ स राजा तान अवदत, इसी पे राजा जो है वो बोलते हैं। अब आगे चलते हैं तो राजा जो है बोलते हैं, क्या बोलते हैं समझिए। राजा बोलते हैं कि दास्यमिति प्रतिज्ञाय यो योन्यथा कुर्ते मन कार्पण्य अनिश्चित मते कसयात पापतरस्त ठीक है, समझिए, तत, ठीक, यहाँ पे विसर्ग का जो है स वाला जो पढ़ाए थे वो हुआ है। यानी राजा कहते हैं कि दास्यामी, ठीक है, दास्यम, यहाँ पे इति जो है इसमें लगा हुआ है, ठीक। तो राजा कहते हैं कि दूंगा, ऐसा, इति मतलब ऐसा, प्रतिज्ञा करके, यो मतलब यो हनी सिंह नहीं, जो अन्यथा यानी कि बदल देता है, कुर्ते मन यानी अपने मन को बदल देता है। कार्प्यान निश्चय, कार्प्यान यानी कि सॉरी कार्पण्य यानी कि कंजूसी, फिर समझाएंगे, चिंता नहीं कीजिए। कंजूसी अनिश्चित मते यानी कि फिर कंजूसी के कारण क्या करता है, बातचीत को मत उसका बार बार मति बदलता रहता है। कसयात मतलब उससे जो बड़ा है, पापत्र अस्ततः यानी कि उससे यहाँ पे जो है विसर्ग का स हुआ है, ठीक, तो इसको नहीं पढ़ेंगे। पापत्र यहाँ पे ततः है, इसका मतलब क्या हो गया कि उससे अधिक कोई भी पापी नहीं होता है। एक दो बार और समझिए, अभी तो तोड़ तोड़ के समझाए, पूरा मतलब समझिए। राजा का कहना था कि ऐसे व्यक्ति जो दान का मन बना लेते हैं और बाद में अपना मन चेंज कर देते हैं, कंजूसी के कारण वो उससे बड़ा पापी नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि आप यह प्लान बनाए कि दस रुपये आज दान देंगे, लेकिन जब आप दान देने जा रहे हैं तो आप सोच रहे हैं अरे दस रुपये का है दे, पाँच रुपये में ही काम चला लेते हैं, ठीक है, तो वो, वो कंजूसी हुआ और उसका जो है बहुत बड़ा पाप चढ़ता है। इसी पे राजा कहते हैं कि दास्यम यानी कि मैं जो दूंगा क्या, इति प्रतिज्ञा यानी कि जो प्रतिज्ञा किया हूँ। उसके बाद राजा कहते हैं कि राजा कहते हैं कि नाहम स्वर्गम न, न मोक्षम वा काम्य, नाहम स्वर्गम यानी न ही स्वर्ग, न मोक्षम न मोक्ष की कामना है, किंतु आर्तता नाम परित्राणाय एवं में निश्चय। लेकिन जो दुखी, दुखी लोग हैं, जो असहाय लोग हैं, जो मतलब गरीब लोग हैं, उनका कल्याण करना और उनका मतलब कि काम में आना, रक्षा करना ही मेरा क्या है, तो निश्चय है। अस्य, अस्य याचा याच्या वृथा मा अस्तु इत्युक्त कत्वा स राजा। अब समझिए, अब जैसे ही ये बात राजा कहें तो मंत्री जो है वो शांत हो चुका है। अस्य, अस्य ध्यान से टूट तोड़ तोड़ के समझिए तभी अच्छा लगेगा। अस्य याचना यानी कि उसकी जो मांग थी वृथा माई, वृथा का मतलब आपको अब्बे में पढ़ाएंगे होता है बेकार, बेकार न जाए। और इत्युक्त्वा मतलब यह क, यह कहकर सह राजा वैधोक्त विधि नाम यानी कि जो वैद्य मतलब हुआ डॉक्टर, तो आज एम बी बी एस हो गया, उस समय तो वैद्य होते थे, आयुर्वेदिक काल था जी सर। तो वैद्य के बताए हुए विधि से नीलोत्पलम, नीलोत्पलम यानी नीलोत्पलम इव एकम चक्षु यानी जैसे कमल को तोड़ते हैं बड़े आसानी से उन्होंने एक अपने आँख को सैन्य यानी कि धीरे से, अक्षतम यानी कि बिना घायल किए हुए, ठीक है, उत्पाट्य यानी कि निकाल के, प्रीत्या यानी कि प्रेम से, याचकाय समर्पितवान याचक को समर्पित कर दिए। अब एक बार और समझिए, अभी वर्ड जो है तोड़ तोड़ के समझाएंगे तो फिर जो है आपको अच्छे ढंग से समझ में आता है, फिर कहानी बताएंगे तो और अच्छे ढंग से आएगा। तो राजा कहते हैं कि इसकी मांग जो है बेकार नहीं जाए। इस ऐसे कहते ही राजा क्या करते हैं, तो वैद्य विधि से यानी कि जो डॉक्टर का सजेशन होता है उसके थ्रू अपने आँखों को आसानी से निकाल कर प्रेम पूर्वक जो है क्या करते हैं, याचक को समर्पित कर देते हैं। दान का मतलब हो गया कि सीधे लेके हाँ लो, ले ले। समर्पित मतलब हो गया एकदम खुशी मन से समर्पित करते हैं, जैसे मानो वह आँख जो है उसी का हो, ये राजा का न हो। नीलोत्पलम ईब का मतलब हो गया कि जैसे कमल को हम लोग तोड़ते हैं, फूल को आप कितना बेहतर ढंग से आसानी से तोड़ लेते हो, इसे राजा ने क्या किया, अपना आँख जो है निकाल के उसको दे दिए। ठीक है, चलिए। स अपि तत्र नेत्र यथास्थानम अस्थापयत, और स मतलब वो यानी कि भगवान इंद्र जो थे वो भी उस नेत्र को क्या किए, तो आंखों में फिट कर लिए। वो तो अंधा बन गया थे तो आंख ली और अपने आंखों में फिट कर लिए। तो तो महिपाल द्वितीयम नेत्रमपि शयने निष्कास्य तस्मै, और तभी क्या महिपाल का मतलब हो गया राजा, तभी राजा ने क्या किए, तो अपने दूसरे आंखों को भी धीरे से निकाल कर तस्मै अयच्छत उन्हें दे दिया। अब आगे चलते हैं, तो अथ विस्मित शक्र अचिंत्यत, तो वही आपको जो बताया कि अथ मतलब यह देखकर विस्मित यानी कि चकित आश्चर्यचकित रह गए कौन, तो भगवान इंद्र, और सोचने लगे अहो धृति अहो सत्वम अहो सत्व हितै अहो अहो सत्व हितै सीता, यानी कि इंद्र भगवान ने क्या कहा समझिए। उन्होंने कहा कि अहो धृति, इसका मतलब समझिए, धृति का मतलब हो गया धैर्य। उन्होंने कहा कि कितना धैर्य है, आज के ज़माने में क्या है, कोई अपना एक नाखून भी नहीं देता है, उन्होंने राजा ने क्या दिया, आँख दिया। तो उन्होंने कहा कि इसके लिए पेशेंस जरूरी है, कितना धैर्य है। अहो सत्वम, और कितना सत्वम यानी कि मानसिक बल है, ठीक है, मानसिक बल है, ठीक। आप देखते हैं कि आ, क्या कहते हैं कि मेंटल मेंटली कितना स्ट्रांग है राजा। आज लोग जो है एक बोतल खून देने में डर जाते हैं, इन्होंने आंख दे दिए, यानी कि मेंटली स्ट्रांग है। अहो सत्व, सत्व का मतलब हो गया लोग, प्राणी, जी आदमी। हित सीता यानी कि भलाई की इच्छा, इसके इनके अंदर लोगों की भलाई की इच्छा कितना ज़्यादा है। नायम चिरम परिकलेशम अनुभवितुम अहर्ति, ध्यान से समझिए इसका मतलब क्या हुआ। नायम चिरम यानी भगवान इंद्र बोलते हैं बहुत समय तक, परिकलेशम यानी कि कष्ट, अनुभवितुम यानी कि इनको अनुभव कर नहीं होना चाहिए, ठीक है। यानी कि भगवान इंद्र कहते हैं कि मैं प्रयास करूंगा, अब कुछ ऐसा चमत्कार करूंगा इस बेचारे को बहुत समय तक कष्ट नहीं होना चाहिए। तो भगवान इंद्र इसलिए बोलते हैं कि जैसा कि आप जानते हैं किसी भी चीज़ जैसे आँख निकाले तो वहाँ पे आँख निकालेंगे तो जगह खाली हो गया तो उसमें घाव हो जाता है ना, तो कष्ट देगा कि नहीं देगा यह सर। अतः परितिस्य चक्षुस्य पुनः प्रत्यारोपणाय इति, और भगवान इंद्र कहते हैं कि अतः यानी कि अब मैं क्या करूंगा, तो इनके चक्षुस्य मतलब कि इनकी आंखों के प्रत्यारोपणा यानी कि ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांट जो बोलते हैं इंग्लिश में, उसकी क्या करूँगा, तो कोशिश करूँगा, ठीक है। कतिपय दिने वरण विरोपणे जाते एकदा राजा सरोवरस्य समीपे विहरति सम। कतिपय दिन यानी कि बहुत दिन बाद, व्रण विरोपणे, व्रण का मतलब हो गया वो जो घाव जो बन गया था वह भर जाने के बाद, तो आपको पता है कि कोई भी आपका हाथ कट जाए, पैर कट जाए तो थोड़े दिन बाद भर जाता है। एकदा एक बार राजा सरोवर के समीप क्या कह कर रहे थे, तो विहरति समय यानी कि घूम रहे थे, विचरण कर रहे थे। तदा तस्य पुरतः पुनः देवराज शक्र उपस्थिति, और वहाँ पे तदा तभी फिर से क्या हुआ, पुनः देवराज इंद्र जो है, शक्र उन्हीं को बोला जाता है, उपस्थित हुए। वृत्वा तस्य त्याग वृत्तिम प्रशंसनम अवदत, और वो सबसे पहले क्या किए तो उनके राजा के त्याग और सम की जो है प्रशंसा उन्होंने की, और उन्होंने बोला कि शक्रो अस्मिन देवेंद्र त्वत समीपम उपागत। तोड़ तोड़ के पढ़िए, देखिए यहाँ पे शक्रो अस्मि यानी कि मैं क्या हूँ, तो इंद्र हूँ, देवेंद्र हूँ, तो देवों के राजा हैं इसलिए उनको देवेंद्र भी कहा गया है। त्वत यानी कि तुम्हारे, समीप यानी कि सामने, उपागत यानी कि उपस्थित हूँ। व वरम वृणस्व राजर्षि, तुम क्या करो, तुम मुझसे मांग करो, कोई वर मांगो, कोई वरदान मांगो। अब जैसे ही भगवान इंद्र ने कहा कि हे राजा वरदान मांगो, एवं उत एवं उक्तेन यानी कि ये बातें सुनकर राजा बोलते हैं कि राज्ञ नेत्रार्थम प्रार्थयते, यानी कि राजा जो है नेत्र के लिए, अपने आंखों के लिए प्रार्थना करते हैं। सती शक्रस्य प्रभावेन आत्मन सत्य पुण्य बलेन च तस्य प्रथमम एकः चक्षु प्रतिष्ठम अभवत। और शक्रस्य प्रभावेन यानी कि भगवान इंद्र के प्रभाव से और उनके सत्य बल से जो भगवान इंद्र कह मतलब कि जो राजा का सत्य पुण्य कर्म रहता है उसके बल पे और भगवान इंद्र के प्रभाव से सबसे पहले एक आंख जो है राजा का आ जाता है और फिर दूसरा आंख भी आ जाता है। भूय प्रीता यानी कि जो भगवान इंद्र है वह प्रीता यानी भूय मतलब हुआ फिर प्रीत यानी कि प्रसन्न होकर शक्र यानी कि भगवान इंद्र वरम अयच्छत वो वरदान देते हैं, ठीक है। तो राजा जो है वरदान में कोई बस आँख ऐसी तरह बोलते हैं, अंधा क्या मांगे, एक आँख मांगे, आँख तो मिल ही जाता है। फिर भगवान इंद्र वरदान देते हैं कि सत्य योजन प्रयत्नम शैला शैलानाम पारम च द्रष्टुम समर्थ भविति। हे हे राजा, राजन, हे राजा, ये जो आँख है ये कोई मामूली आँख नहीं है, ये क्या है, तो सत्य योजन प्रयत्नम, यहाँ से कितना योजन, सौ योजन तुम देख सकते हो इस आँख से, ठीक है। सौ योजन जो है बहुत मतलब बड़ा हुआ, मान लीजिए यहाँ से दिल्ली देखने की बात हो गई, बिहार से दिल्ली, ठीक, इतना देख सकते हो। शैलानाम पारम, तुम पहाड़ों के आर पार देख सकते हो। च द्रष्टुम समर्थ भव इति, यानी कि तुम देखने में क्या हो, समर्थ हो। इत्युक्त्वा शक्र तत्रैव अंतर्हित अभवत्, और यह कहकर शक्र जो है भगवान इंद्र तत्रैव यानी कि वहाँ से अंतर्हित यानी कि क्या हो जाते हैं, विलुप्त हो जाते हैं, अदृश्य हो जाते हैं। अतः सत्यमेव उक्तम, इसलिए कहा गया है कि धनस्य निसार लघु, यानी कि ऐसा धन का क्या है, तो निसार लघु यानी कि महत्वहीन धन है। ससारो यानी कि जो यद दियते लोकहितो न मुखेन। अब समझिए इसका अच्छे से मतलब क्या हुआ, ठीक, तोड़ तोड़ के तो संस्कृत में क्या होता है, इस शब्द का यहाँ, इस शब्द का यहाँ लिखा रहता है। कहा गया कि ऐसा धन का कोई महत्व नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, और कोई महत्वपूर्ण कार्य में अगर न दिया जाए लोक कल्याण में, मान लीजिए कि आप करोड़ों रुपया कमा रहे हैं और एक रुपया भी आप लोग के कल्याण में दान नहीं कर रहे हैं, तो ऐसा धन का कोई महत्व नहीं है। निधानता नाम यति ही दिय दीयमानम आदियमानम निधनय कनिष्ठम, और कहा गया है कि अगर हम छोटा छोटा भी धन देंगे, ठीक है, ऐसा नहीं है कि एक एक आदमी को एक एक करोड़ देना है, दो दो रुपया भी देंगे तो क्या बन जाएगा, निधानता नाम, यानी कि वो एक बहुत बड़ा कोष बन जाएगा, ठीक है, और इससे क्या होगा, सबका भला होगा, नहीं तो क्या होगा, आपका जो धन है वह लॉस्ट कर जाएगा, नष्ट कर जाएगा। तो यही कहानी था। इस कहानी से आपने देखा कि कैसे भगवान बोधिसत्व के यहाँ पर त्याग का बताया गया है। तो इन्हीं के तरह आप सभी को भी त्यागी बनना है। अब जो है।
तो चलिए स्टूडेंट, अब अगले चैप्टर में बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपका पढ़ाई लिखाई एकदम सब बढ़िया ढंग से चल रहा है यूट्यूब पे, और आप लोग का अगर डिमांड रहेगा तो इस चैप्टर के यानी सभी चैप्टर के जितने भी क्वेश्चन आंसर होते हैं वो भी प्रैक्टिस जो है करा देंगे। तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और वो हो सके तो अब तो एग्जाम टाइम आ गया है तो लाइव ही करा देंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि फ्री सैंपल पेपर भी अब आना शुरू हो जाएगा, ठीक, एक दो दिन में आना शुरू हो जाएगा। और इस वीडियो को आप थोड़े दिन बाद देख रहे हैं तो आ भी गया होगा, ऐप में जाके चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। और उसी सैंपल पेपर को आप बनाइएगा, क्यों? क्योंकि वही सैंपल पेपर बेस्ट है, क्योंकि खुद से वो बनाए है, वो कोई भी कंपनी का नहीं है। और आप जानते हैं कि सभी टीचर जो है कंपनी का प्रचार करते हैं, तो प्रचार वाला हमारे पास भी आता है, तो हम नहीं करते हैं प्रचार, क्योंकि कोई भी कंपनी का संस्कृत का सैंपल पेपर ठीक नहीं होता है। इसलिए नहीं करते कि अभी आपको बता दें उस कंपनी से पैसा लेकर और आप एग्जाम देने जाए उसमें से कुछ आपको हेल्प ही ना मिले, तो ये तो धोखाधड़ी हो गया। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप जैसा कि जानते हैं कि इतना बड़ा बड़ा वीडियो बनाने के लिए या क्लास चलाने के लिए दो तीन लोग रखना पड़ता है, जिसको टीम बोलते हैं यूट्यूब के भाषा में, और बहुत सारा इक्विपमेंट खरीदना पड़ता है, जैसे कैमरा है, लैपटॉप है, तभी जाके जो है क्लास चल पाता है। तो उतना ज़्यादा आप जानते हैं कि फंडिंग वगैरह तो हम लोग के पास बिल्कुल नहीं है, क्योंकि कोई भी फंडिंग कंपनी इधर फंड नहीं देता है। वो सबका अपना ही डिमांड है जो हम कभी पूरा नहीं कर सकते। वो सब कहते हैं कि यूट्यूब से सारा वीडियो डिलीट कर दीजिए, सिर्फ आप जो है हमारे ऐप पे पढ़ाइए। तो वो सब तो होने वाला नहीं है हमसे, क्योंकि हम तो सबका कल्याण में इंटरेस्ट रखते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आप सभी को एक यूपीआई आईडी दे रहे हैं अपना, इसमें थोड़ा-थोड़ा जो है आप सभी सहयोग करें, जितना आपको यथाशक्ति तथा भक्ति, जितना आपको लगे कि हाँ थोड़ा-थोड़ा सा चैनल को सहयोग कर देना चाहिए ताकि चैनल ठीक से चल पाए, ठीक है। आप लोग ही यहाँ के क्या है, इन्वेस्टर है, ठीक। तो जो भी हो थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे इन्वेस्ट आप लोग भी कर दीजिए, जितना आपको लगे। मिनिमम सौ रुपया सभी स्टूडेंट यहाँ पर दे दीजिएगा, ठीक है। और भगवान का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। और ऐसा नहीं कि कोई आपसे ये लिया जा रहा है तो हम ये लेके कोई इंदिरा बिंद्रा की तरह उड़ने वाले हैं। ये सब आप थोड़ा-थोड़ा मदद कर दीजिएगा तो उससे क्या होगा कि थोड़ा जो ज़रूरत का सामान सब है, जैसे आपको पता है, जैसे full Sanskrit in one video देना है तो बड़ा लंबा वीडियो है, तो उसके लिए एक अच्छा लैपटॉप चाहिए, फिर ऑपरेटर सबको सैलरी वगैरह देना रहता है, तो थोड़ा दे दीजिएगा तो उन सब का भी हेल्प हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा जितना हो सके, थोड़ा ही, कोई करोड़ों अरबों नहीं देना है, जितना आपका यथाशक्ति हो यहाँ पर ज़रूर आप सभी सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। तो आप सभी को जितना लगे आप यहाँ पर सपोर्ट कीजिएगा। हाँ, ध्यान रखिएगा कि जब इसी यूपीआई आईडी पे दीजिएगा, थोड़ा सा बड़ा है लेकिन इसको अच्छे से देख के, ये ना कि कहीं दूसरे जगह आप सपोर्ट भेज दे। आप डालिएगा कहीं पे भी ये यूपीआई आईडी तो आपको आयुष कुमार लिखता हुआ दिखेगा, जो हमारा नाम है उसी पे दीजिएगा। M A S T E R S A H A B at the rate B A R O D A M P A Y, ठीक है। ये U P I I D है, ठीक। और QR CODE भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे जो भी बन पड़े सहयोग कीजिएगा, ठीक। और सैंपल पेपर भी खुद का बना के एक दो दिन में आपको देने ही वाले, हर साल देते, इस साल भी देंगे। आप इस वीडियो को लेट देख रहे होंगे तो आप देख लीजिएगा, ऐप पे चेकआउट कर लीजिएगा, सैंपल पेपर मिल भी गया होगा, ठीक है। कोई भी बाहर से मार्केट से नहीं खरीदिएगा, ठीक। वो फ्री ऑफ कॉस्ट खुद का बनाते और आपको देते ताकि आपका बेहतर तैयारी हो जाए, ठीक। तो यहाँ थोड़ा सा जितना बन पड़े सहयोग जरूर करें ताकि चैनल अच्छे ढंग से चल सके, ठीक। क्योंकि कोई भी हम लोग के पास न फंडिंग है और न ही कोई उतना पैसा है कि थोड़ा सा इक्विपमेंट खरीद पाए। और बात रहा यूट्यूब का, तो यूट्यूब से भी वो सब ब्लॉगर व्लॉगर को पैसा आता है, टीचर वगैरह को कुछ नहीं आता है, ठीक, क्योंकि आपको पता है कि सब क्वालिटी रिकॉर्डेड वीडियो डालते हैं यूट्यूब पे, तो लगभग स्टूडेंट वो डाउनलोड करके ही देख लेते हैं ताकि ऐड ना चले। ठीक है, अच्छी बात है, आप पढ़ाई कर रहे हो वही बहुत बड़ी बात है। तो यूट्यूब से भी कुछ नहीं आता है, वही दो चार महीने पे आठ हज़ार नौ हज़ार आ गया, ठीक है, एक साल का ज़्यादा से ज़्यादा उनतीस हज़ार रुपया आता होगा Master Sahab में, ठीक, तो उससे नहीं बन पा रहा है, ठीक है, ठीक। और अकेले जो है हम सारा काम नहीं कर पा रहे क्योंकि पढ़ाई भी कराना है और बहुत सारा, जैसा कि आप जानते हो टेक्निकल फंक्शन है, पीडीएफ अरेंजमेंट है, तो बहुत सारा काम होता है, उसके लिए एक दो लोग रखना ही पड़ता है हर जगह, ठीक, तो उन सबको देना रहता है। तो जितना बन पड़े आप इसमें सहयोग जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब अगले चैप्टर में चलते हैं, और जैसा कि आप जान रहे हैं कि इस क्लास में पूरा का पूरा चैप्टर आपका होने वाला है, तो आप बिल्कुल टेंशन ले लीजिए, चैप्टर पढ़िए, फिर इससे जो जो क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड में आएगा उसका भी वीडियो है, इसे ही हम डाल देंगे, तो एकदम आपका चैप्टर में भी फुल मार्क्स आएगा, चिंता नहीं करना है। इस बार ही ये MANIKA BOOK आया है, ठीक है, तो इस बार आया है तो इसका लेक्चर भी नहीं आपको यूट्यूब पे मिलेगा, ठीक है, ऑफलाइन में तो कोई टीचर पढ़ाना भी नहीं चाह रहा है, तो आप घबराइए नहीं, इसीलिए पहले बुक को ही स्टार्ट किए कि ग्रामर का तो ग्रामर का भी डालेंगे लेक्चर, लेकिन ग्रामर का तो पहले से भी अवेलेबल है, बुक का नहीं, इसलिए पहले बुक से ही स्टार्ट किए। तो चलिए अब अगले चैप्टर में बढ़ते हैं।
तीसरा चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है रमणीय ही सृष्टि ऐसा, यानी कि इसका मतलब हुआ कि यह जो सृष्टि है यह निश्चित ही क्या है, तो रमणीय है, यानी कि बहुत ज़्यादा अच्छी है, सुंदर है और खूबसूरत है, ठीक। इसी के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। क्लास नाइन्थ में क्या था स्टूडेंट, संस्कृत में आपको दो बुक पढ़ने का ऑप्शन मिलता था, सेमुसी बुक या मणिका बुक। तो हो सकता है कि आप क्लास नाइन्थ में मणिका पढ़े हो या सेमुसी पढ़े हो, या आप में से सभी स्टूडेंट मणिका ही पढ़े होंगे। लेकिन टेंथ में क्या होता था, एक ही बुक होता था, सेमुसी बुक, मणिका नहीं होता था, ठीक। तो मणिका जो है इस बार से आया है, तो पहला ही बोर्ड एग्जाम आप लोग देने जा रहे हैं, ठीक है, मणिका पे। नहीं तो बहुत समय पहले, पाँच छः साल पहले चलता था, बीच में हट चुका था, ओनली टेंथ में सेमुसी बुक रहता था, लेकिन इस बार मणिका भी है। तो आपके स्कूल में अगर नाइन्थ में मणिका होता होगा तो टेंथ में भी मणिका ही दिया गया है। तो ये मत समझिए कि ये कोई पुराना चीज़ है, ये बिल्कुल आपके लिए नया है। तो नया कहने का मतलब ये है कि इसको अच्छे ढंग से पढ़िएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन सब है, आप पहली बार बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे, ठीक, तो समझ सकते हैं आपकी थोड़ा सा बुक को जो है एकदम गहराई में पढ़ना जरूरी है। और एक बात जान लीजिए, बुक जितना बेहतर आपका हो जाएगा MANIKA BOOK, उतना ही बेहतर आपका ग्रामर भी हो जाएगा, क्वेश्चन आंसर भी हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। इसलिए बुक को अच्छे ढंग से पढ़ना है, उसको कंप्लीट करना है, ठीक। ऐसे तो हम सब आपका वन बाई वन करा देंगे, बिल्कुल चिंता आप नहीं कीजिएगा। तो तीसरा चैप्टर जो है उसको स्टार्ट करते हैं। तो यह जो एक चैप्टर है ये एक नाटक वाला चैप्टर है, यानी कि नाटक के अंश है। जैसा कि आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि क्लास टेन संस्कृत बुक है उसको तीन भाग में बांटा जाता है, यानी डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स। पहला हो गया पद्यांश वाला, जिसमें पद्यांश कहने का मतलब है जितना भी श्लोक वाला चैप्टर है। दूसरा हो गया आपका गद्यांश यानी स्टोरी वाला चैप्टर जो पिछले चैप्टर में पढ़े थे आप। और तीसरा होता है नाटक्यांश यानी नाटक वाला चैप्टर। तो इसमें भी देखेंगे कि एक नाटक वाला कहानी इसमें दिया गया है। तो देखिए कहानी मतलब नाटक की शुरुआत कैसे होती है। सबसे पहले तो चैप्टर का मतलब आप समझ गए, रमणीय ही सृष्टि ऐसा मतलब यह जो सृष्टि है यानी कि ये जो संसार है यह निश्चित ही क्या है तो रमणीय है, यानी कि बहुत खूबसूरत है, सुंदर है और ऐसा कोई भी यूनिक चीज़ और नहीं है। ठीक है, क्योंकि समझ लीजिए सृष्टि कितना इम्पोर्टेंट है, अगर धरती ही ना रहे तो सारा कुछ आज हम लोग देख रहे हैं पढ़ रहे हैं सब नहीं हो पाएगा, समझ रहे हैं कि नहीं। तो नाटक का शुरुआत कैसे होता है, तो आपको पता है कि जब कोई भी नाटक वाला स्टार्ट होता है कहानी तो इसका मतलब ये अभी समझ लीजिए रियल में नाटक चल ही रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे कहता है कि विद्यालयस्य प्रांगणे रंगमंच। तो विद्यालयस्य यानी कि विद्यालय के प्रांगणे, प्रांगणे मतलब हो गया कंपाउंड में एक क्या है तो रंगमंच है, यानी कि एक स्टेज बना हुआ है। कैसे आप लोगों के स्कूल का एनुअल फंक्शन का एक स्टेज बना रहता है जी सर, तो कैसे उस पर आ आप लोग आ, आ थोड़ी देर बाद आके आके कितना अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं जी सर। तो समझ लीजिए नाटक हो रहा है तो कहीं ना कहीं रंगमंच पे ही होगा, मतलब रंगमंच कहने का मतलब यह है कि कोई ना कोई स्टेज पे ही होगा जी सर। तो विद्यालय के प्रांगण में क्या है तो रंगमंच है यानी कि स्टेज है। नट नटी च प्रविष्ट, और नट और नटी जो है प्रवेश करते हैं। तो नट नटी का मतलब यहाँ पर यह हो गया कि आप नट नटी का मतलब ये समझ सकते हैं कि कैसे एनुअल फंक्शन में स्टेज रहता है और जो भी परफॉर्मर होते हैं, क्या बोलते हैं आप उसको इंग्लिश में, परफॉर्मर, यस सर। तो जो भी डांस करने वाले हैं या कुछ कॉमेडी करने वाले हैं तो उनका कैसे मंच पे आगमन होता है यानी कैसे वो स्टेज पे आते हैं, तो वही चीज़ लिखा गया हुआ। नट का मतलब पुल्लिंग हुआ, नटी मतलब स्त्रीलिंग। नट नटी जो है क्या करते हैं, परिविष्ट यानी कि प्रवेश करते हैं। उभव, उभव का मतलब होता है दोनों, ठीक है, कहीं भी उभव लिखा होगा तो दोनों होगा। करौ वधवा नमः सर्वेभ्य, यानी करौ वधवा का मतलब हो गया हाथ जोड़कर नमः नमस्कार करते हैं, सर्वेभ्य यानी कि सभी को। तो जो एंकर रहता है, आपके स्कूल में एनुअल फंक्शन होता होगा तो आप में से कोई स्टूडेंट वहाँ पे एंकर बनते होंगे, तो आप लोग क्या करते हैं, नमस्कार करते हैं, ठीक है। अस्माकं विद्यालयस्य प्रांगणे भवताम हार्दिकम अभिनंदनम। ध्यान से समझिए, संस्कृत बहुत इजी होता है। तो ये जो एंकर है ये बोलते हैं कि अस्माकं विद्यालयस्य यानी कि हमारे विद्यालय प्रांगण यानी कि प्रांगण यानी कि कंपाउंड में भवताम यानी कि आपका हार्दिकम अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन है, ठीक है। ये कौन बोलता है, उभव यानी कि यहाँ पे दो एंकर है, ठीक। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। इसी पे नटः जो है, जो भी हो, कोई डांसर हो सकता है या कोई हीरो हो सकता है, परफॉर्मर पुल्लिंग में, वो बोलता है कि अध यानी कि अध का मतलब हो गया आज, जून मासस्य यानी जून का महीना है, और पंचमी तारीख का यानी कि पाँच तारीख है।
नटी बोलती है कि आम सत्यम, आम का मतलब हाँ, सत्यम का मतलब हाँ सत्य है। अध तु यानी आज तो विश्व पर्यावरण दिवस है, आज तो विश्व पर्यावरण दिवस है। विश्व पर्यावरण दिवस का मतलब क्या हो गया, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे। तो इसी पे जो है वो नटी जो है वो बोलती है क्या कि हाँ ये तो सत्य है, आज क्या है तो वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे। उभौ एवं अस्मिन् शुभावसरे वयम रम्यां सृष्टिम अधिकृत्य एकास्या लघु नाटकीया प्रस्तुतिम करिष्याम। अब ध्यान से समझिए, उभौ एवं अस्मिन् शुभ अवसरे, शुभ अवसरे देखिए, शुभ अवसरे जो है उसको एक साथ करके स्वर संधि में कैसे विद्या जोराले वाला विद्यालय बना था जी सर, वही यहाँ पे हुआ है, ठीक। तो वही वो तो आपको उतना जानना नहीं है, सिंपल समझिए कि अस्मिन शुभ अवसरे यानी कि इस शुभ अवसर पे तोड़ के बताए हैं। वयम रम्याम सृष्टि, वयम का मतलब हम लोग, रम्याम सृष्टिम, रम्याम सृष्टिम का मतलब हो गया, सृष्टिम का मतलब हो गया यही दुनिया धरती, और रम्याम का मतलब हो गया रमणीय, खूबसूरत, यून अच्छी तारीफ हुआ। अधिकृत मतलब इस पे एक क्या करेंगे तो लघु नाटकीय यानी कि एक शॉर्ट जो है नाटक का क्या करेंगे तो प्रस्तुति करेंगे। करिश्यामा का मतलब प्रस्तुति करेंगे, ठीक है, यानी पेश करेंगे। नटी इदम तु सत्यमेव इत्ययम सृष्टि अति सौंदर्यमयी अस्ति। और इसी पे जो है नटी बोलती है वहाँ पे सीन में कि इदम तु सत्यमेव यानी कि यह तो सही है, यत मतलब जो यम सृष्टि यानी जो हमारी सृष्टि है वो क्या है, अति यानी कि बहुत सौंदर्यमयी अस्ति यानी कि बहुत क्या है, सौंदर्य है, खूबसूरत है, तारीफ यहाँ पे किया गया। तभी नट बोलता है अतः परस्परम कलहेन विवादेन ऐसा दूषिता न कर्तव्या। इसी पे कहा जाता है कि अतः परस्परेन कलहम कलहेन विवादेन, और वो बोलता है कि आज जो दुनिया में विवाद चल रहा है, हर जगह जो मारपीट चल रहा है, इससे क्या हो रहा है तो सृष्टि दूषित हो रही है, जो हम लोगों को नहीं करना चाहिए। नटी सर्वेषाम एव अत्र महत्वम विद्यते। नटी बोलती है कि सर्वेषाम एव अत्र महत्वम विद्यते, यहाँ पर सर्वेषाम यानी कि सभी का क्या है, अत्र मतलब यहाँ पर महत्व है। कहने का मतलब है कि ये नहीं कि सृष्टि में सिर्फ जो है इंसानों का ही वैल्यू है, इंसान ही ग्रेट है, बाकी सब बाल लिटिल लेट है, ऐसा नहीं है। जानवर का भी वैल्यू है, इंसान का भी वैल्यू है। उसके बाद नटा बोलता है कि कोपी, तो यहाँ पे उत्तम संधि आपको बताए थे कोडपी क, लेकिन इसको ड नहीं पढ़ते हैं, इसको हम कोपी ही बोलेंगे। संधि में इसलिए बताए कि आप लोग भूल न जाए, इसलिए ठीक, कहीं भूल न जाना। कोपी इस संसारे कनिष्ठ वरिष्ठ वा नास्ति, कोई भी यह मतलब इस संसार, इस संसारे मतलब संसार में कनिष्ठ मतलब छोटा, वरिष्ठ मतलब बड़ा नहीं है, सबका जो क्या है उभव, यानी उनकर बोलता है सर्वे समाना, यानी सभी जो है क्या है समान है।
नटी प्रकृति माता सर्वान स्नेहन परिपालयति। उसी पे नटी बोलती है कि प्रकृति माता यानी कि जो मदर नेचर है वह सभी को क्या करती है, ये स्नेह से पालती है और सभी का वैल्यू समान देती है। देखिए इसी प्रकृति में, इसी संसार में हम लोग भी रह रहे हैं, जानवर भी रह रहे हैं, तो जो प्रकृति है, जो माता है हमारी धरती माता, वो सब के साथ एक समान व्यवहार कर रही है, ठीक है। ऐसा नहीं कि धरती माता पे कुछ खाने का चीज़ उग रहा है तो वो जानवर नहीं खा सकते, वो भी खा सकते। हाँ, इंसान वहाँ डिस्टर्ब कर देते हैं तो वो एक अलग बात है। फिर उभव जो है दोनों जो है वो बोलते हैं कि अतः प्रस्तुयते लघु नाटिका रमणीय ही सृष्टि ऐसा, और इसी पे जो है रमणीय ही सृष्टि ऐसा नाटक का क्या हो रहा है, तो प्रस्तुतिकरण हो रहा है। तो अभी जो था एंकर जो है अपना जो है इंट्रोडक्शन दिया है, जैसा कि आपके एनुअल फंक्शन में एंकर जो है एक मिनट का इंट्रोडक्शन दे के वहाँ से गच्छत यानी कि हाथ में पन्ना लेके नहीं साइड हो जाता है जी सर, उस तरीके से साइड अब हो चुका है। अब जो है नाटक शुरू हो रहा है, ठीक है, नाटक जो है अब शुरू हो रहा है। तो चलिए अब जो है नाटक क्या है इसको पढ़ते हैं अच्छे ढंग से। तो चलिए स्टूडेंट अब आगे बढ़ते हैं। तो कहानी स्टार्ट होता है, तो यहाँ पर क्या है, स्थानम, यानी कि मतलब कोई भी नाटक हो रहा है या कोई भी फिल्म आपको दिखाया जा रहा है, तो फिल्म भी एक प्रकार का क्या है, नाटक है, तो उसका कोई ना कोई स्थान होता है, लोकेशन होता है। तो यहाँ पर इस नाटक का जो लोकेशन है वह है सरसा तीरम। तो सरसा तीरम का मतलब हो गया समुद्र का किनारा। समय जो है वह है प्रभात बेला, यानी प्रभात बेला का मतलब हुआ, बेला का मतलब हुआ समय और प्रभात का मतलब सुबह, यानी कि सुबह का क्या है, समय। तत्र राजहंस हंसी च विहरत, और तत्र मतलब क्या, वहाँ पर राजहंस और राजहंसी क्या कर रहे हैं, तो च विहरत, च का मतलब हुआ और। तो आपको बताए थे कि संस्कृत में और जो है वो बाद में लिखा था, जैसे अगर हमको इंग्लिश में लिखना हो राम एंड श्याम तो हम यहाँ पे लिख दिए, उसके बाद हिंदी में लिखना हो तो राम और श्याम, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या होता है, च बाद में लगाते हैं। तो तत् राजहंस हंसी च विहरत, वहाँ पर क्या है, तो राजहंस और हंसी जो है वो क्या कर रहे हैं, तो विहरत, विहरत मतलब विहार कर रहे हैं, मतलब घूम रहे हैं, ठीक है, ये देखिए। उसके बाद है नेफेत्य, नेफेत्याय काक ध्वनि श्रूयते। नेफेत्य का मतलब हुआ पीछे से काक ध्वनि, काक ध्वनि का मतलब हो गया कौए की आवाज़ सुनते हैं। कौन सुनते हैं, ये जो राजहंस है का जो जोड़ा है वो जो है कौए की ध्वनि सुनते हैं। अभी जैसा कि आप जाने क्या कि जो है कौए का पीछे से क्या आता है, आ, आ, इस टाइप से आवाज आता है। अब जैसे ही राजहंस सुनता है तो राजहंस बोलता क्या है, ध्यान से सुनिए। राजहंस बोलता है, ठीक है, अब नाटक हो रहा है तो हम लोग भी थोड़ा सा नाटक में चले जाते हैं और फुल मजे के साथ पढ़ते हैं, ठीक, यस सर। तो राजहंस बोलता है, अरे किन्नू खलु सरस तीरे विहरति मयि के नापी कर्कश।
का का शब्दे वातावरणम आकुली क्रियते। सर राजहंस ऐसे बोलता है, हाँ, क्योंकि राजहंस मान लीजिए पान खा रहा हो, ठीक, तो राजहंस बोलता है कि किन्नू खले सरस तीरे विहरति, यानी कि वो ऐसे ही बोलता है, राजहंसी को बोलता है कि हम लोग समुद्र किनारे घूम रहे हैं, इसी वक्त कोई क्या कर रहा है, तो कर्कश, कर्कश का मतलब हो गया एकदम घटिया आवाज, का का आ, आ का शब्द से वातावरण यानी कि जो इन्वायरमेंट है इसको क्या कर रहा है, तो आकुली क्रियते यानी कि परेशान कर रहा है। अब राजहंसी क्या बोलती है, ठीक है, सुनिए, ये कौवा पूछता है कि किन्नापी कौन, मतलब ऐसी एक बातचीत में नहीं होता है कि कौन ऐसा जो है कांड कर रहा है आवाज निकालने का। तो राजहंसी बोलती है भरता, भरता का मतलब हो गया हे स्वामी, हे प्रभु, ठीक। तो आजकल में क्या हो गया है, भरता आजकल में बाबू सोना हो गया। काकात अन्य को भवती महरती, यानी कि राजहंसी बोलती है इस तरीके से, भरत यानी कि डार्लिंग, काकात अन्य को भवतुम अहरति, यानी कौए के अलावा कौन हो सकता है। अस्य वर्ण अपि कृष्ण, यानी कि उसका वर्ण यानी कि उसका शरीर, उसका रंग भी क्या है, तो कृष्ण यानी कि काला है, और उसका काम भी काला है। मध्यम अमध्यम सर्वमेव भक्ष्यति, मध्यम अमध्यम अच्छा बुरा सब कुछ क्या करता है, खाता है, और हर जगह आ आ करता रहता है। जरूर ये कौवा है स्वामी। उस पे कौवा आता है प्रवेश, ये प्रवेश यानी कि नाटक में किसका प्रवेश होता है, कौवा का प्रवेश होता है। अब कौवा जो है सक्रोधम यानी कि क्रोधित होकर बोलता है, क्योंकि कौवा जो है अपना मजाक उड़ता सुन लेता है। कौवा बोलता है पहले तो आके आ, आ करता है, और फिर कौवा बोलता है
किम उक्तवती भवती, क्या बोलती हो? आ आ यदि अहम कृष्ण वर्ण, यदि अहम का मतलब मैं काला हूँ, तहरी यानी कि तो
श्री राम वर्ण, श्री रामस्य वर्ण कृदिशत, यानी कि श्री राम का वर्ण क्या है, मतलब श्री राम का रंग क्या है,
श्री वासुदेवस्य वर्ण कृदिश,
श्री कृष्ण का वर्ण यानी श्री कृष्ण का रंग क्या है, मुग्धे। अब समझिए ये जो है क्यों बोलता है कौवा, तो कौवा को जैसे ही वो जो है राजहंसी बोलती है कि ये तो काला है और इसका काम भी काला है, काले रंग वाला, तो इसी पे कौवा बोलता है कि अच्छा काले रंग वाले लोग ब-, बेकार होते हैं, तो बताओ तो श्री कृष्ण जी का रंग क्या है, श्री राम जी का रंग क्या है, ठीक है, यानी वो जो है अपना तुलना करने लगता है। अहम तु अतीव कर्तव्य परायण,
और मैं जो हूँ अति मतलब बहुत बड़ा कर्तव्य का पालन करता हूँ। प्रभाते यानी कि सुबह में आ,
काका ध्वनि से क्या करता हूँ, तो सुप्तान यानी कि सोए हुए व्यक्ति को क्या करता हूँ, तो प्रबोधयामि यानी कि जगाता हूँ, कर्मसु च विनोजयामि, और वो जो है अपने काम में लग जाते हैं। यानी कौवा बोलता है कि मैं ही तो हूँ जो सभी व्यक्ति को का का करके सुबह में जगाता हूँ और सभी लोग अपने काम में लग जाते हैं।
अगर मैं न रहूं तो कोई लोग नहीं जगेंगे। आइन जी।
तो इस पे जो है राजहंस बोलता है कि हूँ। राजहंस जो है अपने नाटक में कैसा आवाज था राजहंस का, हो मतलब हे किमनन क्या बोलते हो, एतत् कार्य तू कुक्टो अपि करोति, ऐसा काम तो मुर्गा भी करता है सुबह सुबह बांध दे के कि जग जाओ जग जाओ। तो फिर कौवा बोलता है कि विहस्य कुकटा है, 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 मुर्गा,
अरे आधा कुत्ता कुकटा नगरेशु, कहाँ है आज मुर्गा नगर में, अहमेव सर्वत्र सुलभ, मैं तो हर जगह जा सकता हूँ आसानी से।
अब जो है इस पे राजहंसी बोलती है कि भो भो बाचाला यानी कि अबे चुप कर बातूनी, नहीं नहीं कौवा तो पुल्लिंग है, अबे चुप करो बातूनी, सोइए यानी कि अपने कटु भी यानी कि कठोर,
आ, आ।
कौनीते जन जागरनाथ, कौनीते का मतलब हुआ, कौनीते का मतलब हुआ शब्द, यानी कि इसका मतलब समझिए कि कठोर शब्द वही जो कर्कश ध्वनि है। जन जागरनाथ अन्य तो किमपि न करोसि, अपने कठोर शब्दों से लोगों को जगाने के अलावा, अन्य मतलब अलावा तू कोई भी कार्य नहीं करता है। कौवा कहता है कि अहो अज्ञानम भक्त्या, भक्त्या यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भक्त्या स्त्रीलिंग के लिए लगाया जाता है, ठीक है। भक्त्या का मतलब होता है आप किसी को कहना। तो यहाँ पे राजहंसी को कहता है कि अहो अज्ञानम भक्ता, अरे आप तो अज्ञानी हैं, ठीक है। अरे यस्य गृहस्य भितौ स्थित्वा आल्पयामी जना प्रियस्य आगमन संकेतम मत्वा हस्यन्ति, यानी कौवा बोलता है कि तुम्हें नहीं पता मैं जिस घर के भीतर यानी कि दीवार पर स्थितवा बैठकर बोलूँगा आ आ, तो जन जना यहाँ पे बहुवचन में माने कि सभी लोग, कोई एक लोग नहीं, सभी लोग जो है यह मानकर खुश हो जाते हैं कि हमारा कोई क्या है तो प्रिय आने वाला है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि अगर कौवा आके काएँ काएँ करता है तो आप कहते हैं कि आज कोई आने वाला है, ठीक। तो आज तो कोई आने वाला रहता है तो आपको मोबाइल से, इंस्टाग्राम से पता चल जाता है आई एम कमिंग। पहले थोड़ी पता चलता था, तो पहले कौवा आता था तो लगता था कोई आ रहा है, वही कौवा जो अपना तारीफ में यहाँ पर कहता है। उसके बाद कौवा कहता है कि किम बहुना अहम तु एतादृश सत्प्रिय यत मात्र शिशु न कथयति, और अहम मतलब मेरा, तू सत्य प्रिय वाला बात नहीं जानती कि जितनी भी माता है वो अपने शिशु से यानी बच्चों से कहती है अनितम वदसी चेत काका दशेत। अनितम वदसी यानी कि अन-, अनितम यानी झूठ मत बोलो, नहीं तो क्या होगा, काका दशेत कौआ काट लेगा। झूठ बोले कौआ काटे, काय बोले कौए से नहीं डरूंगी, राजहंसी बोली मैं मैके चली जाऊंगी, राजहंस देखते रहियो। ठीक, तो ये तो जोक था, मतलब कौआ जो है अपना वो भी लाइन वाला तारीफ करता है कि माता जो अपने शिशु से बोलती है कि झूठ बोलेगा तो कौआ काट लेगा। ठीक है, उसके बाद कौआ बोलता है कि अस्माकम ऐक्यम तु जगत प्रसिद्धम। अस्माकम मतलब हमारा, ऐक्यम मतलब एकता, तू मतलब तो, जगत प्रसिद्ध है। यानी कौआ बोलता है कि हमारे समाज में जो एकता है वो पूरा विश्व में प्रसिद्ध है, वैसा एकता किसी भी समाज में नहीं है। तो जैसा कि आप देखते हैं, अगर कौआ का क्या है कि अगर एक कौआ को आप किडनैप कर लीजिए तो देखिए आपके घर के ऊपर सौ डेढ़ सौ कौआ अपने आप आ जाएगा, वही उसी को एकता बोला जाता है। सर्वथा जागरूको हम छात्राणाम कृते आदर्श एव, और जो जागरूक छात्र होते हैं उन वो भी मेरा आदर्श माना जाता है। जैसे कहने का मतलब क्या है समझिए, छात्र के पांच गुण बताए गए हैं। क्या? बको ध्यानम यानी बकुला के तरह ध्यान लगाकर बैठना। बगुला को आप देखिएगा समुंदर में मतलब तालाब में ध्यान ला के ऐसे बैठा रहेगा और सीधे मछली का क्या कर देता है, शिकार कर देता है और पता भी नहीं चलता है। तो उसी के तरह ध्यान रहना चाहिए। काक चेष्टा यानी कौए की तरह चेष्टा। कौआ का क्या है कि अगर कोई भी चीज़ चाह लिया तो वो, वो उसको पा ही लेता है। जैसे अगर आप अपने छत के ऊपर रोटी रख दीजिए, अगर कौआ चाह लिया कि उसको उठा के ले जाएंगे तो आप कितना भी रखवाली कीजिए, वो अपना प्रोसेस लगा के दिमाग लगा के आज हो थोड़ा देर बाद हो, वो जो है उठा के ले जाएगा। तो वही कहा गया है कि जिस विद्यार्थी में इसी तरह की चेष्टा रहती है, जैसे आप लोग में कि 95% उठा के ले आएंगे बोर्ड में से, ठीक है, आ, बोर्ड देगा नहीं देगा वो अलग बात है, हम उठा के ले आएंगे। तो चाह लीजिएगा कौआ के तरह तो एकदम मिल जाएगा। तो वही यहाँ पे कौआ कहता है कि मेरा तो एकदम विश्व प्रसिद्ध है। विश्व प्रसिद्ध तो एकता में बोलता है, मतलब ये भी कहता है कि छात्र, छात्र को आदर्श माना गया है, क्या तुम नहीं सुनते हो, ये तो आपको पढ़ा दिए कि काक चेष्टा वक ध्यानम वाला बात, वही जो है कौआ यहाँ पर कहता है। अब जो है आगे जो है राजहंस बोलता है कि बिरम बिरम, बिरम बिरम का मतलब रुको रुको, श्रूयताम यत जन सर्वदा गीयते तब विषय, तुम नहीं जानते कि तुम्हारे विषय में सब क्या सुनते हैं क्या गाते हैं। कहने का मतलब है कि एक श्लोक के माध्यम से अब जो है राजहंस कौए की बुराई करता है। राजहंस कहता है कि काकस्य गात्रम, काकस्य मतलब कौआ, काकस्य यहाँ पे खष्टी लगा हुआ है, कैसे बालकस्य होता है, बालक शब्द रूप में षष्ठी विभक्ति, यस सर। तो कारक में आपको पढ़ाएंगे कि षष्ठी विभक्ति का मतलब होता है कारक में संबंध कारक, का के की, याद है कर्ता ने कर्म को, जी सर। उतना डिटेल में मत जाइए, अनुवाद में वो बताएंगे। काकस्य का मतलब हुआ कौए का, ठीक है, यहाँ पे यही इसी से पता चलता है कि मैं है कि का है। कौए का गात्र यानी शरीर में यदि कांचनस्य कांचनस्य का मतलब यहाँ पे हो गया कि अगर कौए के शरीर को सोना से पूरा सेट, सेट कर दिया जाए, यानी कि पूरा शरीर में सोना लगा दिया जाए। मानिक रत्नम यदि चंचु देशे, और मानिक रत्न, मानिक रत्न जो अंगूठी वगैरह में नहीं पहना जाता है, वैसा टाइप का जो महंगा वाला रत्न है वह कहाँ पे लगा दिया जाए, तो चोंच में लगा दिया जाए। एकाएके पक्षे, यानी कि एकाएके पक्षे, यानी कि एक एक पक्षे मतलब पंख में ग्रंथि मणि नाम, और हर एक पंख में मणि ग्रंथ कर दिया जाए, मतलब कि मणि से उसको बना दिया जाए, यानी हर एक पंख में मणि चपका दिया जाए। तथापि तब पर भी काको न तू राजहंस, कौआ जो है राजहंस नहीं हो सकता है, कौआ कौआ ही रहेगा। ये बात राजहंस कौए की बुराई में कहता है। अब देखिए, जब ये चैप्टर स्टार्ट हुआ था तो आपको पता होगा कि एक बात कहा गया था कि यहाँ पे संसार में विवाद बहुत बढ़ रहा है, जो संसार के लिए क्या है, हानिकारक है, है कि नहीं जी सर। तो यहाँ पर हानिकारक क्यों है, सो देखिए समाज में कैसे बिना मतलब का लड़ाई हो जाता है। अब राजहंस जो है कहता है कि हंसा श्वेता, यानी हंस श्वेत है, श्वेत का मतलब उजला, बका श्वेत यानी बगुला भी उजला ही है, बगुला और हंस अलग चीज होता है। को भेद, दोनों में क्या भेद है बंक हंसियों में, मतलब बंक, सॉरी बंक तो स्कूल बंक हुआ, बक एक बार और बताते ध्यान से सुनिएगा। हंसा श्वेता, हंसा श्वेता का मतलब हो गया हंस मतलब हंस यानी राजहंस, वो भी श्वेत है, श्वेत का मतलब उजला है। बका श्वेत यानी कि बगुला भी है वो भी श्वेत है यानी उजला है। को भेद बक हंसियों, दोनों में क्या भेद है, तो नीर क्षीर विवेक के तू हंसो हंस बको बक। और यहाँ पे बगुला कहता है कि नीर, नीर का मतलब होता है पानी। सर कैसे पता चला, रेल नीर, यात्रीगण कृपया ध्यान दीजिए जी सर। और क्षीर का मतलब हुआ दूध, यानी कहा जाता है, ऐसा कहावत है कि हंस जो होता है वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देता है। यानी कि अगर आप कहीं पे दूध रख देंगे और उसके नीचे पानी, तो हंस क्या करेगा, अलग, मतलब कहने का मतलब है कि अगर उसको दूध है तो पूरा दूध ही पी जाएगा, पानी छोड़ देगा। लेकिन बकुला में ये गुण नहीं होता है, ठीक है। हंस के बारे में कहा गया है कि वो दूध का दूध पानी का पानी कर देता है, ठीक है, यानी कि हर चीज़ का फैसला वो कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए हंस अपना तारीफ में बकुला का बुराई कर दिया कि मैं भी उजला हूँ और बगुला भी उजला है, लेकिन मैं उससे महान हूँ। अब बकुला को गुस्सा आएगा ही आएगा। जैसे ही राजहंस की ये बात सुनता है तब बगुला आ जाता है नाटक में, मतलब कहानी में। अब बगुला कहता है, सुनिए क्या ध्यान से, बका परिविष्य, परिविष्य का मतलब प्रवेश करके, स्वपक्षियों, स्वपक्षों का मतलब हुआ अपने पंखों को अवधि, अवधि का मतलब होता है झाड़ कर, यानी अपने पंखों को झाड़ते हुए प्रवेश करता है। अब आप कहेंगे सर ये अपने पंखों को झाड़ते हुए मतलब नहीं समझे, तो आपको पता होगा कि बगुला कहाँ बैठा रहता है, पानी में। पानी में भी एकदम ध्यान मग्न, तभी तो कहा गया कि जिसके, जिस भी स्टूडेंट के अंदर बको ध्यान है, यानी कि बगुले की तरह ध्यान है, एकदम लक्ष्य पे फोकस, ठीक है। तो पानी में बैठा रहता है तो उसका पंख जो होता है भींग जाता है, तो उसको झाड़ कर बाहर कोई भी पक्षी निकलेगा तो ऐसे ऐसे झाड़ कर ही पंख का पानी तो हटाएगा ही ना, यस सर। फिर कहता है कि कथम माम अपि अधिक्षिपसि, कथम क्यों, मतलब वो जो है राजहंस को कहता है कि क्यों मेरी अधिक्षिपसी कर रहे हो, यानी निंदा कर रहे हो, मेरी बुराई कर रहे हो। किम ते महत्वम, क्या तुम्हारा महत्व है, तुम इंपॉर्टेंट हो। उस पर बगुला जो है राजहंस के विरोध में क्या बात बोलता है, ध्यान से समझिएगा। वर्षतौ तू मानसम पालयसे, वर्षतौ यहाँ पे देखिए वर्षतौ र का मतलब क्या हुआ कि जब आप इसको तोड़ेंगे तो इसका मतलब हुआ वर्षा ऋतु, ये दोनों मिल के बना हुआ है, ठीक है। यानी कि जब रेनी सीजन आता है तो यानी कि तुम मानसमम, मानसमम का मतलब हुआ मानसरोवर, मानसरोवर जो है वहाँ पाले से, यानी कि वहाँ भाग जाते हो। यानी कि बगुला का कहना है कि रे जब बारिश आता है तो तुम कहाँ भाग जाते हो, मानसरोवर भाग जाते हो। यानी कि जब समुद्र में बारिश का समय आता है तो तुम कहाँ भाग जाते हो, मानसरोवर भाग जाते हो। ऐसा क्यों कहता है बगुला, ध्यान से सुनिए। फिर बगुला आगे कहता है कि अहम एव, यानी मैं, एव का मतलब ही मैं ही, अत्र यहाँ पर, वृष्टि यानी कि बारिश का अभिनंदन करूँगी, यानी मैं ही तो यहाँ पे रहता हूँ और वर्षा का क्या करता हूँ, स्वागत करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ। कीदृशी तब मैत्री, कैसी है तुम्हारी मैत्री, मतलब कैसी तुम्हारी मित्रता है। तो ध्यान से समझिए कि ये क्यों बोलता है। बगुला का कहना रहता है कि भाई राजहंस जो है, एक बात जो है आपको बता देते हैं, राजहंस जो है अपनी बहुत ज़्यादा तारीफ करता है हमेशा, उसको लगता है कि समुद्र का सबसे खास आदमी वही है, ठीक है। मतलब जंगल का समुद्र का, मतलब ढोलकपुर वाला सीन नहीं रहता है, समुद्र जंगल ये सर। तो समुद्र में आप देखें बकुला यहाँ पे पड़ा हुआ है, कहा गया यहाँ पे देखे ही रहे बकुला जो है यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक, किनारा है। तो जो कौवा हुआ हो तो इस समुद्र में नहीं ना रहेगा, नदी में, जी सर, वो कहाँ रहेगा आपको, तो ज़मीन पे रहेगा। तो ये जो राजहंस है ये अपने आप को बहुत बड़ा समुद्र का हितकारी मानता है और अपने आप को बताता है कि समुद्र का सबसे ज़्यादा चिंता इसी को है, ठीक है, नदी समुद्र का, तालाब का। तो वही बगुला कहता है कि जब बारिश आता है तब तो तुम यहाँ से फरार हो जाते हो, जब ये समुद्र तालाब क्या होता है गंदा होने लगता है, तो कैसी मित्रता है तुम तुम्हारी, तुम तो मित्रता छोड़कर भाग जाते हो। तो है ये बात बगुला जो है ये किसको बोलता है, तो राजहंस को बोलता है कि भाई बाह समुद्र का तुम इतना बड़ा हितकारी मानता है, लेकिन कहाँ चला जाता है तुम जब वर्षा टाइम आता है तब। आपातकाले संरसी त्यक्त्वा दूरम व्रजसी, यानी कि आपातकाल के समय तो तुम कहीं दूर जाकर बस जाता है। तो आपको बता दें कि जो राजहंस, जो बगुला होता है, राजहंस तो अलग चीज़ है, वही जो राजहंस होता है वो सब क्या करता है कि जब बरसात का समय आता है तो वो सब क्या होता है कि भाग जाता है, ठीक है, आपको ये छोड़ के यहाँ से, और फिर जब उधर बहुत ज़्यादा ठंडा पड़ता है तब इधर आ जाता है, ठीक। उसी पे बकुला आगे कहता है कि वस्तुतः यानी वास्तव में, अहमेव यानी मैं ही, शीतले जले, शीतले जले का मतलब हुआ ठंडा जल में, बहुकाल प्रयत्नम अविचलम, अविचलम यानी बहुत काल प्रयत्नम यानी बहुत समय तक, अविचलम यानी बिना विचलित हुए, ठीक है। आप देखिएगा दूसरा जो प्राणी है वो इधर उधर करता रहेगा, चाहे कोई भी दुनिया का प्राणी, दुनिया में बगुला ही एक ऐसा प्राणी होता है बच्चों जो मतलब कि एकदम अ, ऐसा फोकस उसका रहता है कि वो हिल नहीं सकता, ठीक है। इसीलिए कहा गया है कि जिस विद्यार्थी के अंदर वको ध्यानम है यानी बगुला की तरह ध्यान, ठीक है, एकदम बिना विचलित हुए एकदम फोकस है। बगुला को जब आप देखिएगा ना एकदम इस तरह से एकदम फोकस रहेगा, शांत, हिलेगा भी नहीं, और मछली सब कंफ्यूज हो जाता है, सीधे मछली का शिकार कर देता है। स्थित प्रज्ञ इव तिष्ठामि, मैं स्थित प्रज्ञ यानी कि शांत रह सकता हूँ। हाँ, तो यहाँ पर ये जो बका है ये कहता है, एक मिनट रुकिए, पेज ठीक, बका जो है वह कहता है कि मैं बहुत समय तक क्या कर सकता हूँ, तो जल में रह सकता हूँ ध्यान लगाकर। दुग्ध धवला, दुग्ध धवला में पक्षा, दुग्ध धवला का मतलब हो गया उजले कलर का, दूध के जैसा, तो उजला ही हुआ। मैं पक्ष यानी मेरा जो पंख है वो उजला कलर का है। न जाने कथम, न जाने कथम कैसे, माम मेरा, अपरिगण्यत यानी कि मुझे बिना गने, जना यानी कि जो लोग हैं, चित्रवर्णम, चित्रवर्णम का मतलब होता है चितकबरा भद्दा दिखने वाला, अहिभुजम, अहिभुजम का मतलब होता है सांप खाने वाला, मयूर को राष्ट्र पक्षी इति मन्यते, पता नहीं क्यों मयूर को लोग राष्ट्र पक्षी मानते हैं। बका जो है वो भी एक प्रकार का बगुला है, वो भी पक्षी ही होता है, समझे वो स्टूडेंट, ठीक है, समझे बुआ, बका जो है वो भी एक प्रकार का पक्षी ही होता है। अहमेव योग्य यानी कि वो बताता है कि मैं हूँ राष्ट्र पक्षी बनने के योग्य। नेशनल बर्ड कौन है? मोर है, मयूर है, तो वो बताता है मैं हूँ। अब जो है मयूर का ये बुराई कर रहा है, तो देखिए इसी तरह विवाद जो है बढ़ता चला गया, सब अपना बुराई में किसी का बुराई कर दिया। अब मयूर बोलती है प्रवेश यानी प्रवेश करके, साट हासन, हासम यानी कि हंसते हुए, हा हा हा, सत्यम सत्यम, सही बोल रहे हो, सही सही, अहमेव राष्ट्र पक्षी, मैं तो राष्ट्र पक्षी हूँ, नेशनल बर्ड हूँ। को न जानाति तब ध्यान अवस्था नाम, को न जानाति, कौन नहीं जानता है तब यानी तुम्हारे ध्यान अवस्था नाम, तुम्हारे ध्यान की अवस्था को। तो देखिए यहाँ पे वही वाला है, देखिए ध्यान अलग जी सर और अवस्था अलग, यही न विद्यालय वाला में जी सर यहाँ पे ध्यान अवस्था अवस्था में एक साथ लिखा है। इसका मतलब हो गया कौन नहीं जानता है तुम्हारे ध्यान की अवस्था को। मौनम धृत्वा यानी मौन धारण करके बरका वरकान मीनान, वरकान का मतलब है बेचारी, मीनान का मतलब मछली को, छलेन यानी छल से, अद्रिगृहाय कुर्ताया भक्ष्यसी, और अपने आ, क्या करते हो तो उसका भक्षण कर लेते हो, ठीक है। तो आप देखेंगे कि बगुला जो है वही आपको पता है एकदम शांत बैठा रहेगा, मछली को भनक तक नहीं लगा रहता है कि ये कौन है, मतलब मछली मछली को लगा कि कोई मरा हुआ है या भाई ये कोई पेड़ पौधा तो नहीं है, सीधा मछली का शिकार कर देता है। धिक त्वाम यानी कि धिक्कार है तुम पर। अमानितम खलु सर्वम पक्षीकुलम तोया, और रे बक तेरे वजह से अमानितम खलु यानी कि पूरा का पूरा जो खलु, खलु मतलब सभी पक्षी कुल में यानी पक्षी समाज है वह तुम्हारे वजह से क्या है तो अमानितम यानी कि अपमानित महसूस करता है, धिक्कार है तुम पे। नहीं कहता आपके समाज का आदमी ऐसा कांड कर दिया, तो पूरा समाज का बदनामी वही ये मयूर कहता है। इस पे कौवा कहता है कि रे सर्प भक्षक चुप। कौवा जो है ओवर कॉन्फिडेंस में एकदम है हमेशा से। और सेमुसी बुक अगर आपका तो अभी है नहीं, आप देखिएगा उसमें एक सातवां नंबर चैप्टर है सौहार्दम प्रकृति शोभा, सेम यही चैप्टर है, उसमें भी कौवा अंतिम अपना आपको राजा बनाने के चक्कर में रहता है, ठीक है। तो उसी तरह जो कौवा बोलता है रे सर्प भक्षक यानी कि रे सांप को खाने वाले, नर्तनाथ अन्यत किम अपरम जानासी, नर्तनाथ यानी कि नाचने के अलावा, आप देखेंगे मयूर कैसे पंख फैला के नाचती है, जी सर, नाचने के अलावा किम अप, अपरम जानासी, तुम जानते ही क्या हो, ठीक है, तुम जो हो जानते ही क्या हो। अब जो है मयूर जो है उसका कहना है कि सुरेताम सुरेताम यानी कि सुनो सुनो, मम नृत्यम यानी कि मेरा नृत्य, तू प्रकृति आराधना यानी कि मेरा नृत्य तो प्रकृति की क्या है आराधना है, यानी कि मैं जो डांस कर डांस जो है मेरा वो प्रकृति का क्या है आराधना है, पूजा है। पश्य देखो, चारु वर्तुल चंद्रिका शोभिता नाम मम पिच्छा नाम अपूर्वम सौंदर्यम। अब देखिए पिच्छा नाम का मतलब हो गया मोर का ये जो है ये वाला, ये इसको इसके बारे में कहा गया। चारु वर्तुल, चारु का मतलब हुआ सुंदर और वर्तुल का मतलब हुआ गोलाकार में क्या है चंद्रिका है, यानी ये देखिए सुंदर में ये जो है इसके बारे में कहा गया है कि ये चंद्रिका है। मम के का रवम श्रुत्वा कोकिला अपि लज्जते, और मेरा जो आवाज़ है उसको सुनकर कोयल भी लज्जते यानी कोयल को भी शर्मा जाता है, ठीक, मैं इतना मधुर बोलती हूँ। केका रवम का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि आप देखेंगे कि मयूर जब नाचता है तो ऐसे आवाज़ आता रहता है मेघा मेघा मेघा, तो ऐसा लगता है बोला जा रहा है कि मेघा मेघा यानी कि बारिश आ। आप, आपको पता है बारिश आने से पहले मोर नाचती है।
मम शीर्षि यानी कि मेरा जो शीर्षि यानी कि सर है, राजमुकुटम शिखाम स्थाप्यता विधाता, और मेरे तो सिर पर ही क्या है तो राजमुकुट है, और इसकी स्थापना विधाता ने की है। विधाता कहने का मतलब ये है कि जैसे हमारे पास आज मोबाइल है तो आप कहेंगे कि हमको मोबाइल ये दिए वो दिए, हाथ पैर है तो तब विधाता ही भगवान ही दिए हैं। तो ये कहते हैं कि मेरे जो सर पे ये देखिए राजमुकुट पहले से, मोर ये तो यहाँ पर नहीं है उतना अच्छा ढंग से, और ऐसे ऐसे मोर के सर पे मुकुट टाइप का रहता है, तो वो बोलते हैं कि राजमुकुट तो मेरे सर पे पहले से, मोर का कहना है, मेरे को कौन विधाता ने ही बना के भेजा है, ठीक है। अहम पक्षी राज कृत, और इसीलिए मैं क्या हूँ तो पक्षी राज हूँ, पक्षियों का राजा हूँ। कोकिला, अब देखिए अपनी बड़ाई करते करते ये कोकिल यानी कोयल का जो है बुराई करने का काम यहाँ पर होता है मोर के द्वारा। तो फिर कोकिल यानी कोयल आती है, प्रवेश यानी प्रवेश करती है, प्रवेश करती है। रे मयूरा, रे मयूर, अलम अतिवित कथनेन, अलम मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पर बकबक मत करो। मधुमासे यानी कि बसंत के समय, आम्र वृक्ष यानी आम के ऊपर स्थितवा बैठकर यदि अहम पंचमस्वरम गायमी तदा श्रोता कथयन्ति, जब मैं आम के पेड़ पे बसंत के समय में गाती हूँ तो लोग कहते हैं कि काका कृष्ण यानी कौवा भी काला है, पीका कृष्ण यानी कोयल भी काली है। को भेद पीका कोयो, दोनों के बीच क्या भेद है, क्या डिफरेंस है, तो वसंत समय प्राप्त काका काका पीका पीका, यानी बसंत समय के समय कौआ कौए रहता है और कोयल कोयल। तो आप देखेंगे कोयल कौआ दोनों काला है, लेकिन जब बसंत का समय आता है तो कौआ उसी तरीके से का का और कोयल कू, तो वही कोकिल कोयल जो है अपने बारे में बताती है कि लोग मेरी तारीफ करते हैं, मेरा आवाज़ तो सबसे बेहतर है।
अब जो है यहाँ पर क्या था कि अब जो है यही बात सुनकर कौवा जो है वो बोलता है किसको, तो यहाँ पर कोयल को। कोयल को कौवा बोलता है कि रे परभृत, रे मतलब रे, अरे जो आप लोग बोलते हैं अपने दोस्तों को, ठीक है, बातचीत में, रे परभृत। परभृत का मतलब होता है दूसरों के मदद से पलने वाली, या समझिए दूसरों के टुकड़ों पे पलने वाला, वाली जो भी लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे ले, को, कोयल जो है स्त्रीलिंग है तो वाली। ऐसा कौवा इसलिए बोलता है, समझिए क्यों, क्योंकि कोयल जो होती है वो कौए के घोंसले में ही अंडा दे देती है, ठीक है, उसका कोई अपना घोंसला नहीं होता है। अहम यदि, इसीलिए कौवा बोलता है कि रे दूसरों के मदद से पलने वाली, अहम यानी मैं, यदि तो मैं यदि तुम्हारे संततिम यानी कि संतान को न पालयामी यानी कि न पालन करूं, तुम तो अंडा दे के भाग जाती हो, तहरी तो कुत्र कहाँ से सयोपिका, कहाँ से कोयल आएगी। अतः अहम एव, इसीलिए, अतः इसीलिए, अहम मतलब मैं, एव मतलब ही, करुणा पर यानी कि
दयालु पक्षी सम्राट काका, यानी कि मैं ही करुणा पर दयालु पक्षी सम्राट क्या हूँ, तो कौआ हूँ। इस पे राजहंस बोलता है शांतम शांतम, यानी शांत हो जाओ। अहमेव यानी मैं ही, ठीक है, अहमेव यानी कि मैं ही। नीर क्षीर विवेकी, नीर क्षीर मतलब वही दूध का दूध और पानी का पानी करने का जो विवेकी, विवेकी मतलब हुआ विवेक है, नॉलेज है, ठीक है। नहीं कहते कि ये दूध का दूध और पानी का पानी कर देगा। जैसे कोई भी क्वेश्चन में आपका आंसर कुछ और आ रहा है, दोस्त का आंसर कुछ और आ रहा है, तो आप कहेंगे चलो सर के पास, वो दूध का दूध और पानी का पानी कर देंगे, यानी कि वह नीर क्षीर विवेकी है, ठीक है। पक्षी नाम राजा, यानी मैं पक्षियों का क्या हूँ, तो राजा हूँ। फिर बका आता कहता है धिक युष्मान, यानी धिक्कार है तुम सब पर। अहमेव सर्व शिरोमणि, मैं ही सबसे शक्तिशाली ज्ञानी हूँ, ठीक है, मैं ही क्या हूँ, सब अपना अपना तारीफ करते हैं। ततः प्रकृति माता प्रविष्ट, तभी प्रकृति माता क्या करती है, प्रवेश करती है। प्रकृति माता स्नेहम, स्नेहम का मतलब माता है तो ममता भरी आशीर्वाद देते हुए आती है। अलम अलम मिथ कलहेन, अलम अलम मिथ, मिथा का मतलब हुआ परस्पर, यानी कि आपस में कलह क्यों कर रहे हो। अहम यानी मैं, प्रकृति एवं युष्माकम जननी, मैं क्या हूँ तो प्रकृति ही हूँ, जो तुम युष्माकम यानी बहुवचन है, यहाँ पे युष्माकम जननी का मतलब है तुम सबकी माता हूँ। युवम सर्वे एवं मम प्रिय, युवम यानी तुम सब, सर्वे यानी सभी मेरे लिए क्या हो तो प्रिय हो। और सर्वेषामेव महत्वम यानी सबका महत्व है, विद्यते यथा समयम, समय पड़ने पे सबका महत्व। यानी प्रकृति माता कहती है कि मान लो कि हमें कोई अ, अ, जैसे बग, ऐसा नहीं है कि मोर का महत्व नहीं है, इसका भी महत्व है, इम्पोर्टेंस है, इसका भी इम्पोर्टेंस है, ठीक। जैसे सारा सब्जेक्ट का इम्पोर्टेंस है नंबर उठाने में, मतलब कि मार्क्स स्कोर करने में, वही बात प्रकृति माता बोलती है। सर्वे एव में शोभा यानी सभी जो है वो भी शोभा बढ़ाते हैं। न तावत कलहेन समय वृथा यापयेत, और अभी जो है कलह करके अपना समय वृथा मतलब बेकार मत करो। मिलित्वा एवं मध्य व्ययम का मतलब हो गया प्रसन्न, सभी लोग प्रसन्न जीवन करो, रसमय सरस एकदम खुशी रहने का काम करो। और सभी मिलकर जो है गाते हैं एक यहाँ पे ये चीज, ठीक। तो एक प्रकार का श्लोक है। तो सभी लोग गाते हैं कि आयुष क्षण एकोपि न लभ्य स्वर्ण कोटिकै सह चेत निरर्थकम, यहाँ पे अनुनासिक संधि हो चुका है, ठीक है। नीत न सॉरी का नु हानिस्ततो अधिका, कहने का मतलब यह है कि आयुष क्षण एकोपि यानी कि आयुष, तो आयुष का मतलब यहाँ पे हमारे बारे में नहीं है या आपके बारे में। आयुष क्षण का मतलब हुआ कि आयु का एक क्षण भी, यानी आप अपने जीवन का एक सेकेंड भी, यहाँ पे लिखा हुआ है आयु का एक क्षण भी, यानी कि आपका जितना भी उम्र है उसका एक क्षण भी, मतलब आपकी उम्र का एक सेकंड भी, आपकी ज़िंदगी का एक सेकंड भी अगर आप बर्बाद कर देते हैं, उसका लाभ नहीं उठा पाते हैं, तो स्वर्ण कोटि का है, यानी कि आप सौ करोड़ों स्वर्ण की मुद्रा भी दे के वापस नहीं ला सकते हैं, ठीक है। सहचेत निरर्थकम नीता कानू कानू हानि स्तरो अधिका, कहने का मतलब ये है कि इसको निरर्थक नहीं जाने देना है और इसका क्या करना है, यूज करना है। और अगर आप इसका निरर्थक में मतलब बेकार कर देते हैं तो इससे बड़ा हानि ज़िंदगी में आपको कोई नहीं है, चाहे लाखों करोड़ों की कंपनी डूब जाए उससे उससे भी बड़ा हानि ये है, ठीक है। चलिए, अधुना रमणीय ही सृष्टि ऐसा जगत पते, अधुना मतलब अब, रमणीय ही सृष्टि ऐसा मतलब अब जो ये सृष्टि है ये क्या है, रमणीय हो चुकी है, मतलब अब सभी लोग बात को समझ चुके हैं। जीवा सर्वत्र मोदंताम भाव्यंत परस्परम, और जितने भी जीव है सभी क्या है, मोदंताम यानी कि अप्रसन्न होकर, भाव्यंत मतलब कि आपस में प्रेम कर कर सभी लोग क्या कर रहेंगे, अब रहेंगे, और ये सृष्टि अब अच्छी हो चुकी है, ठीक। इसीलिए कहा गया है कि हमें पृथ्वी पे मिलजुल कर रहना चाहिए, जानवर हो इंसान हो सब एक दूसरे के लिए क्या है तो ज़रूरी है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंसान ही रहेंगे तो काम चलेगा, जानवर नहीं रहेंगे तो काम नहीं चलेगा, दोनों का रहना जरूरी है। तो ये चैप्टर हो गया समाप्त। अब आपसे मिलते हैं अगले चैप्टर।
पढ़ने वाले हैं वो है चैप्टर नंबर फोर, चौथा नंबर चैप्टर। चैप्टर का नाम है आज्ञा गुरु नाम ही अविचारणीय। इसका मतलब क्या हो गया समझिए कि गुरुजन यानी कि जो टीचर होते हैं उनका कोई भी आज्ञा हो यानी कोई भी ऑर्डर हो या कुछ आपको सजेशन हो, उस पर कभी भी विचार नहीं करना चाहिए, आंख बंद करके उसको फॉलो करना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि आपको हम कह रहे हैं कि ये चैप्टर पढ़ना है, तो उस पर आपको अब विचार नहीं करना है, सोचना नहीं है कि सर क्यों बोले, किस लिए बोले, इसमें सर का कोई फायदा तो नहीं होने वाला है, ऐसा नहीं है। बस गुरु आपको आज्ञा दिए तो उसका आपको क्या करना है, पालन करना है। और इसका कितना बड़ा महत्व होता है यही आप इस चैप्टर में देखेंगे। अब एक बात आपको बताते हैं स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा कि मणिका बुक जो आया है, ठीक है, ये तो एकदम नया नया है जी सर, तो इसमें जो है संस्कृत पढ़ने का ट्रेंड जो है वो अलग होगा, ठीक, नहीं तो आपको फिर कुछ समझ में नहीं आएगा। इसमें पहले लाइन बाय लाइन आपको सारा चैप्टर पढ़ा देते हैं, ठीक, क्योंकि चैप्टर अच्छे ढंग से पढ़े रहिएगा तभी जाके ग्रामर आपको बहुत अच्छा ढंग से समझ में आएगा। तो पहले पूरा चैप्टर पढ़ा देते हैं अच्छा से, ठीक है, फिर साथ में उसके बाद जितना भी ग्रामर का टॉपिक है वो आपको पढ़ाएंगे, फिर ग्रामर का टॉपिक हो जाएगा, उसका क्वेश्चन हो जाएगा, तब मणिका बुक का जो एक्सरसाइज है वो कराएंगे। तो आप कहेंगे कि सर साथ साथ ही करा देते तो अच्छा रहता, बिल्कुल करा देते, लेकिन अभी जैसे समास आप पढ़े ही नहीं तो एक्सरसाइज क्वेश्चन कराएंगे तो समझ में ही नहीं आएगा। तो इसी फ्लो में पढ़ाते हैं, पहले चैप्टर पूरा बढ़िया ढंग से, फिर उसका ग्रामर का टॉपिक आपके सिलेबस का, और फिर मणिका बुक का एक्सरसाइज, एकदम मक्खन के तरह आपका जो है संस्कृत लास्ट में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो अभी जो है सिंपल आप चैप्टर को थॉरली जो है पढ़ते चलिए।
तो चैप्टर का जो शुरुआत है वह कुछ इस प्रकार से होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब आप भी बुक निकाल लीजिए। ठीक, कहा गया है अध शिक्षक दिवस। तो अध का मतलब होता है आज, शिक्षक दिवस का मतलब हुआ टीचर डे। तो सिंपल इसका मतलब हुआ आज टीचर डे है। आज क्या है? टीचर डे है। आचार्य महोदय कक्षाम प्रविशति। आराम से समझिए, संस्कृत इज वेरी इजी, ठीक है, वेरी वेरी इजी, बस आपको थोड़ा सा फोकस होना है। आचार्य महोदय का मतलब क्या हो गया आप बताइए, यानी गुरुजी। कक्षाम यानी कक्षा में, प्रविशति प्रविशति यानी कि प्रवेश करते हैं। गुरुजी कक्षा में क्या करते हैं? प्रवेश करते हैं। शिष्या गुरु वंदनाम कुर्वन्ति, और जितने भी शिष्या हैं, देखिए शिष्या है यहाँ पे बहुवचन है। बालक शब्द रूप आपको बोले थे याद करने के लिए, कैसे होता है? बालका बहुवचन, बहुवचन मतलब हुआ क्लासरूम में तो बहुत सारे स्टूडेंट रहेंगे, एक शिष्य रहता तो यहाँ शिष्य लिखता। शिष्या जो है वो गुरु वंदनाम कुर्वन्ति, गुरु को क्या करते हैं? वंदना करते हैं। जैसे आज good morning, good afternoon sir, sit down, thank you sir, वो वाला हुआ। अब इस पे आगे जो है एक चीज लिखा हुआ है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, कि इसमें बताया हुआ है कि गुरु क्या है वो बताया गया हुआ है। ये एक प्रकार का आप कथन कह सकते हैं, स्टेटमेंट कह सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, कहा गया है कि अज्ञान तिमिर, अज्ञान का मतलब क्या हो गया? अज्ञानता, जिसके पास नॉलेज नहीं हम क्या कहेंगे? अज्ञान है। तिमिर का मतलब हो गया, तिमिर का मतलब हो गया अंधेरा, ठीक है। और यहां पर आरानाधस्य का मतलब अंधा आदमी, यानी कहने का मतलब है कि अज्ञान रूपी अंधेरा से अज्ञान, अभी फिर से समझाएंगे, अभी तोड़ तोड़ के बता रहे हैं, फिर इसको एक जगह कंपाइल करके बताएंगे तब आपको अच्छा से आएगा। तो अज्ञान रूपी अंधेरा से ज्ञान, ज्ञान का मतलब क्या हो गया? ज्ञान, नॉलेज। इसी में एक चीज निकलेगा आंजन, आंजन का मतलब होता है काजल, और यहाँ पर है सलाका, सलाकाया का मतलब हो गया काजल जो इस प्रकार से लगता है। सो ध्यान से समझिए, एक बार और समझिए, या आपको इतना बेहतर ढंग से नहीं आएगा। पहले इसका जो मतलब है वो बता देते, फिर तोड़ तोड़ के आपको बताते। ध्यान से समझिएगा। इस लाइन में कहा गया है स्टूडेंट कि टीचर के बारे में कहा गया है कि हम जो हैं, अगर हम अज्ञानी हैं, ठीक है, हमारे पास क्या है? अज्ञान है। अगर हम ज्ञानी नहीं हैं तो हमारे लिए सब कुछ क्या है? तो अंधेरा जैसा है, और हम भी एक अंधा आदमी हैं। ऐसा क्यों कहा गया आपको हम बताते हैं। जैसे यहाँ पर हम लिखते हैं कि ये क्या है आपको बताना है। यहाँ पर एक हम नाम लिखे हैं, अपना ही नाम लिखते हैं, तो आप झट से पढ़ देंगे कि यहाँ पर लिखा हुआ है आयुष सर लिखा हुआ है। क्यों पढ़ दिए आप?
क्योंकि आपको यह जो है इंग्लिश का नॉलेज है इसलिए पढ़ लिए, ठीक है। मान लीजिए कि यहाँ पर हम कुछ उर्दू में ऐसे लिख दें यहाँ पे, क्या मान लीजिए, अब जो है आप इसका मतलब नहीं बता पाएंगे, क्यों? क्योंकि उर्दू का ना आपको नॉलेज है ना हमको ज़्यादा नॉलेज है, ठीक, तो आप नहीं बता पाएंगे। तो अब मान लीजिए कोई अंधा व्यक्ति को हम कहें कि क्या लिखा हुआ है, तो वो भी कहेगा कि कुछ नहीं बुझा रहा है, और आपको भी कहे क्या लिखा हुआ है तो आप भी कहेंगे कि कुछ नहीं बुझा रहा है, ठीक है, ठीक। तो कहने का मतलब यह है कि अगर हम अज्ञानी हैं तो हमारे लिए सब कुछ अंधेरा है और हम क्या है, अंधा व्यक्ति है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अभी वीडियो काट दिए थे, काट दिए थे इसलिए क्योंकि ये चीज जो है आपको समझाने में एक चीज का हेल्प लेना था, जो अभी हम फोटो लगाए हैं प्रचार वाला, तो आपको और अच्छा ढंग से आएगा समझ में। तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि जो भी अज्ञान रूपी अंधेरा है, अगर मान लीजिए हमारे पास अज्ञान है तो हम क्या है, अंधे हैं, और उसी अंधकार को ज्ञान के का, ज्ञान, ज्ञान का मतलब हो गया नॉलेज, आंजन का मतलब हो गया काजल, यानी ज्ञान रूपी काजल का सलकाया से चक्षु यानी कि नेत्र, और यहां पर है उन्मीलितम, इसका मतलब क्या हो गया कि खोल दिए गए, मतलब जो क्या किए तो हमारे मतलब कि अंधेरा में हम थे, हमें कुछ नहीं आता था पढ़ने, और सर हमें ज्ञान रूपी काजल का सलकाया लगा दिए और हमारे जो आँख है, चक्षु है, वो क्या हो गए, तो वो खुल गए, मतलब अब हम सब कुछ पढ़ सकते हैं। ये मतलब उन तस्मै गुरु श्री गुरुवे नमः, उन गुरुओं को क्या है तो हमारा नमस्कार है। अब समझिए यहाँ पर आप जो है एक चीज को बहुत अच्छे ढंग से समझ गए होंगे कि कहने का मतलब ये है कि जो गुरु होते हैं वो क्या करते हैं, तो ज्ञान से हमारा आंख खोल देते हैं और हमारा जो अंधापन है, अंधापन कहने का मतलब ये है कि हमें नॉलेज नहीं है तो हम अंधे हैं, उसको गुरु दूर कर देते हैं, ठीक है। अब ये ज्ञान काजल सलाकाया किस सेंस में कहा गया आपको बताते हैं। जैसे यहाँ पर आपको टीवी पे ये ऐड दिखता होगा, नया आइकॉनिक काजल लक्ष्मी की ओर से, यस सर। तो उसमें देखिए यहाँ पे सलाकाया का मतलब क्या हो गया, ये ये जो काजल लग रहा है सो, तो कहने का मतलब यह है कि जिस तरीके से काजल लगाने के बाद चेहरे की खूबसूरती बढ़ती है, ठीक उसी तरीके से ज्ञान रूपी काजल, ये कोई ज्ञान का काजल नहीं होता है, कहने का मतलब है कि उसी तरीके से ज्ञान आने से क्या बढ़ता है, तो मतलब हमारा जो आंख है वो खुल जाता है, और ये खोलने में हमारे गुरु मदद करते हैं, वो हेल्प करते हैं, उन गुरु को क्या है तो नमस्कार है, प्रणाम है, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। अब जो है आचार्य कहते हैं कि आ, आ, कहते नहीं, आचार्य प्रविश्य अहो अति मधुर स्वर, यानी आचार्य जो है प्रविश्य यानी कि प्रवेश करते हैं। अहो, जैसे आपके ही क्लास में टीचर आते हैं, अरे क्या है, क्या हाल चाल है सब, सर इस तरीके से नहीं करते, कहते हैं क्या कर रहा है, तो इस तरीके से आचार्य प्रवेश करते हैं। अति मधुर स्वर यानी आचार्य का जो स्वर है वो काफी क्या है तो मधुर है, सुरीला है और अच्छा है।
ठीक, वत्सा, वत्सा का मतलब हो गया यहाँ पे बच्चों, यानी गुरुजी बोलते हैं कि बच्चों स्टूडेंट, भवंता जानन्ति किम, भवंता मतलब आप, जानन्ति किम जानते हैं क्या, अत्र कस्मे प्रणाम क्रियते, अत्र मतलब यहाँ पर, कस्मे यानी किसे, प्रणाम क्रियते यहाँ पर किसको प्रणाम किया जा रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि बच्चे लोग आपस में ये वाला जो एक प्रकार का श्लोक आप कह सकते हैं बोलते रहते हैं, तो वही गुरुजी आधा सुनते हैं और मतलब एक नहीं होता है क्या बात हो रही है, वही वाला गुरुजी पूछते हैं कि यहाँ पे किसको प्रणाम किया जा रहा है। राकेश विचिन्त्य यानी कि विचार करके सोच के, अब गुरुजी के सामने बोलने से पहले स्टूडेंट थोड़ा सोचते हैं। तस्मै श्री गुरुवे नमः, यहाँ पर गुरु को नमस्कार किया जा रहा है। अत्र तु गुरुवे ए प्रणाम क्रियते, अत्र, अत्र मतलब यहाँ तो गुरु को ही प्रणाम किया जा रहा है। मतलब राकेश जो है वह पूरा फुल कॉन्फिडेंस में बोलता है कि यहाँ पे गुरु जी को ही प्रणाम किया जा रहा है। आचार्य बोलते हैं शोभनम बहुत बढ़िया, गुरु इति शब्दस्य को अर्थ, गुरु इति शब्दस्य को अर्थ, गुरु इति मतलब गुरु और इति का मतलब यह, गुरु यह शब्द का क्या अर्थ है। ठीक है, गुरु जी पूछते हैं कि गुरु शब्द का कोई अर्थ है, बताओ कोई अर्थ। तो सुमेधा बोलती है ननु आचार्य, निश्चित ही आचार्य ही हैं। आचार्य बोलते हैं कि शोभनम बहुत बढ़िया, परम लेकिन भवंता आप जानंती किम, पर, परंतु आप जानती हैं गुरु शब्दस्य अन्येपि अर्था भवन्ति, गुरु शब्द का अन्य भी अर्थ होता है। ठीक है, ये बोलते हैं गुरुजी। फिर ऋचा बोलती है कि किम अस्य अन्येपि अर्था भवन्ति, या ऋचा बोलती है कि क्या इसका, इसका अन्य भी अर्थ होता है। आचार्य बोलते हैं आम यानी कि हाँ, शब्दार्थ दृष्टवा वदन्तु, आचार्य बोलते हैं कि शब्दार्थ देखकर बताइए। ठीक है, तो ये जो है अच्छी टेक्निक है। आज जो है ये टेक्निक खराब हो रही है। ठीक, ये, ये हम लोगों के ग्रंथ में कहा गया है कि इस तरीके से पढ़ाना चाहिए, इसीलिए आप लोग जो है कभी-कभी संधि का क्वेश्चन, समास का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आप हमारे सामने देते हैं तो हम पहले आपसे ही खोजवाते हैं कि बताइए तो कौन सा रूल लगेगा, क्या कौन सा चैप्टर का है, एक बार खोज के बताइए, और फिर देखते हैं कि आपसे नहीं होता तब जाके हम फाइनली बता देते हैं। इसलिए क्योंकि ये बेस्ट तरीका है, ठीक है, क्योंकि ये हमारे ग्रंथों में ऋषि मुनि ने तप करके लिखा है। ठीक, ये आजकल के मोटिवेशन वालों की तरह नहीं कि जो मन किया सो बोल दिए, ये तपस्या करके लिखा गया। तो पहले आप आ, और एक बात आप देखिएगा, कोई भी चीज आप हमसे या कोई भी टीचर से पूछ के उस वक्त समझ गए, आपको थोड़ा दिन याद रहेगा, एग्जाम तक याद रहेगा। और आप देखेंगे कि कोई चीजों का आंसर जब आप खुद से ढूंढते हैं, ठीक है, खुद से ढूंढते हैं तो वो आपको बहुत दिनों तक याद रहता है। क्यों? क्योंकि आपका माइंड जो बहुत तेजी से दौड़ दौड़ के और हर एंगल से सोचता है कि उसका आंसर क्या होगा, इसलिए, इसीलिए बेस्ट टेक्निक है। ठीक है, चलिए उसके बाद राधिका बोलती है ज्ञान वृद्ध आदरणीय वरिष्ठ, यानी कि जो ज्ञान में बड़े हों, आदरणीय हो, गरिष्ठ हो, यानी कि गरिष्ठ का मतलब हो गया बड़े हो, वरिष्ठ हो, ये जो है राधिका बोलती है।
अब जो है आगे है आचार्य यानी कि गुरुजी कहते हैं आम यानी हाँ, ज्ञातव्यम यत ज्ञान वृद्ध यदि वालोपी से आज सोपी पूजनीय। गुरुजी कहते हैं कि ज्ञातव्यम यानी कि ज्ञात होना चाहिए, पता होना चाहिए आपको कि यत ज्ञान वृद्ध यानी कि जो, यत का मतलब हो गया जो ज्ञान वृद्ध यानी कि ज्ञान में बड़ा है, ठीक है, जिसके पास ज्ञान है, यदि बालोपी अगर वो बच्चा ही क्यों ना हो, सयात सोपी पूजनीय, सयात सोपी पूजनीय, सोपी यहाँ पे वो जो उत्तम संधि है वो वाला रूल लगेगा, इसीलिए आपको जो है पहले जो है पूरा बुक पढ़ा देते हैं, ठीक है। इससे क्या हुआ कि ग्रामर का क्वेश्चन फटाफट बनेगा आपसे, ठीक। तो MANIKA BOOK पढ़ने का संस्कृत का अलग तरीका, इसमें पहले पूरा चैप्टर थॉरली पढ़ना है जी सर, उसके बाद पूरा ग्रामर थॉरली पढ़ना है और उसके बाद MANIKA BOOK का इंटेक्स्ट क्वेश्चन करना है, एकदम जो है आपका हो जाएगा संस्कृत कंप्लीट। अभी जो है आप पढ़ रहे होंगे तो अभी स्कूल में एक दो टेस्ट हो जाता होगा, तो आपसे अगर मान लीजिए तो क्वेश्चन नहीं बना तो आप घबरा जाते होंगे कि अरे बाप रे पढ़ तो रहे अब बन ही नहीं रहा है। बिल्कुल मत घबराइए, तीन स्टेप है और जैसे ही तीनों स्टेप आप फॉलो कीजिएगा, ठीक है, तो एकदम जो है आपका जैसे यूपीएससी में तीन स्टेप होता है ना, उस तरीके से आपका ये भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ भी क्लियर हो और भगवान करे यूपीएससी भी आप लोग का क्लियर हो, ठीक है, एकदम भगवान का आशीर्वाद आप पर बना रहे। तो गुरु जी का कहना है कि वो भी क्या होता है, तो पूजनीय होता है। अभिषेक आम हाँ, अस्माभि पठितम अपि हाँ, अस्माभि यानी हमने इसके बारे में पढ़ा है। अष्टावक्रस्तु द्वादश वर्षीय एव आसीत परंतु सर्वे वंद जाता। आपको याद होगा अष्टावक्र की कहानी, जो बारह वर्ष की उम्र में इतने ज्ञानी थे कि राजा को भी जो है अपना मतलब राजा भी उनको प्रणाम किए, ठीक है। तो वही कहानी है, अष्टावक्र जो है द्वादश यानी कि बारह वर्ष में भी जो थे अपने गुण के वजह से क्या थे, तो सर्वे यानी सभी उनको क्या करते थे, तो वंदा जाते, यानी कि सभी उनकी वंदना करते थे, प्रणाम करते थे उनको। आचार्य साधु यानी सत्य श्रेष्ठ बहुत बढ़िया। एवं युष्मासु अपि किंचित स्व विद्या ज्ञानेन च गुरुम भवतुम शक्नोति। और इसी पे गुरु कहते हैं कि युष्मासु यानी कि तुम में से भी अपि, सुनिए, युष्मासु का मतलब है तुम में से, अपि भी यानी कश्चित यानी कोई, स्व विद्या ज्ञान यानी अपने ज्ञान से क्या हो सकता है, तो गुरु हो सकता है। फिर ऋचा कहते हैं किम सत्यम, क्या ये सत्य है, सच है गुरु जी? आचार्य कहते हैं हाँ, श्राव्यामी एकाम कथाम, और इसी पे मैं तुम्हें क्या करता हूँ, तो श्राव्यामी मतलब सुनाता हूँ क्या, तो एकाम कथाम यानी कि एक कथा। यत्र वारना, वानरा नाम, यहाँ पर वानरा नाम यानी कि बंदरों का, देखिए यहाँ पे बहुवचन है, बालका नाम, वानरा नाम यानी बहुत सारे बंदरों में वरिष्ठ यानी कि सबसे बुजुर्ग वरिष्ठ ज्ञानी। यूथ पते, यूथ पते का मतलब हो गया, यूथ का मतलब हो गया दल, ठीक है। और जो आ, संस्कृत से ही इंग्लिश बना हुआ है, संस्कृत से ही सभी भाषा बना हुआ है, ये आप लोगों को पढ़ने को मिलता होगा। तो आप सभी सोचते होंगे सर ये सत्य है क्या, इंग्लिश और संस्कृत एक कैसे? देखिए यहीं से इंग्लिश क्या किया कि अपना सिर्फ और सिर्फ अल्फ़ाबेट बनाया हुआ है, ए बी सी डी, ठीक है, ये भी हिंदी संस्कृत से ही ले लेके, ठीक। अब देखिए यूथ है जी सर, यूथ, यूथ माने युवा, ठीक। मम मतलब संस्कृत में मेरा, और इसी का मम ले लिया, ठीक है। तो ऐसे भाषा लिया गया है। तो यूथ का मतलब यहाँ पर हो गया दल, ग्रुप, और पते का मतलब हो गया नेता, ठीक है। संधि समास टूटेगा यूथस्य पते। तो जो मतलब बानरों के जो नेता थे उनका जो एक उपदेश था अमते, यानी कि न मानकर वानर जो है दुखी हुए, उसी के बारे में पढ़ना है। तो आपको पता होगा कि सेमूसी बुक जो क्लास टेंथ में हर बार पढ़ना रहता था उसमें कहानी आसान रहता था, इसमें भी आसान है, लेकिन इसमें क्या है, हर चैप्टर के स्टार्ट में एक इंट्रोडक्शन होता है टीचर और स्टूडेंट के बीच, क्योंकि मणिका में जितना भी कहानी है वो बहुत पुराने ग्रंथों से उठाया गया, बहुत पुराने ग्रंथों से, इसलिए आपको लैंग्वेज भी कहीं कहीं बहुत टफ मिलेगा। इसीलिए बताएं कि पहले थॉरली पूरा बुक को एकदम पढ़ लेना है बढ़िया ढंग से, ठीक है बाबू। अब देखिए तो गुरुजी वही कहे कि चलो इसके ऊपर एक कहानी सुनाता हूं, मतलब क्यों गुरु का आज्ञा को अविचारणीय, मतलब क्यों गुरु के आज्ञा पे विचार नहीं करना चाहिए, जो बोले आंख मूंद के फॉलो करना चाहिए। एक बंदर के कहानी को लेकर यहाँ पर बताया गया। तो सभी छात्र बोलते हैं श्रोतुम इच्छामः, यानी कि गुरुजी मैं सुनना चाहता हूँ। तो कहानी स्टार्ट होती है यहाँ से। अब चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पर कहानी जो है स्टूडेंट अब स्टार्ट होता है, तो यहीं से आपको ध्यान देना है। कश्चे कश्चिमचित नगरे चंद्रो नाम भूपति प्रवस्ति सम। कहने का मतलब है कि कोई नगर में चंद्र नाम का भूपति यानी कि राजा रहा करता था। सम का मतलब था, स्टोरी है तो पास्ट टेंस में ही रहेगा। तस्य पुत्रा यानी कि उसका जो पुत्र था, ठीक है, उसके जो पुत्र थे वह वानर वानर क्रीड़ा क्रीड़ा रता। ध्यान से समझिए, यहाँ पे रता का मतलब हो गया व्यस्त, रता का मतलब क्या हो गया व्यस्त, यानी कि बिजी। कहने का मतलब है कि उनके जो पुत्र थे राजा साहब के, वह बंदरों के साथ पूरा दिन खेलने में व्यस्त रहते थे। सर कैसे पता चला बंदर? तो वानर बंदर, क्रीड, क्रीड का मतलब खेलना, वानर यूथम, तो अभी आपको बताएं वानर का मतलब वानर और यूथम का मतलब यूथ दल, ठीक है। तो यहाँ पर बंदरों का जो दल था नित्यमेव यानी कि निश्चित से निश्चित मतलब प्रत्येक दिन, विविध है, विविध का मतलब हुआ डिफरेंट प्रकार के भोज्य पदार्थ है यानी कि खाने पीने की चीज़ों से पुष्टिम नयति नयंती सम, यानी कि जो बंदर थे वह क्या हो रहे थे, तो यही राजा के बेटा के साथ खेलते थे और एकदम तरह तरह का खाना पीना हमेशा वहाँ पर खा के एकदम पुष्ट हो रहे थे और राजा जो थे बंदरों को पुष्ट कर रहे थे, ठीक, एकदम खा बंदर सब खेला बच्चा के साथ और खा पी के मौज रहा।
तस्मिन राजगृह है, यानी कि उस राजगृह में, मतलब उस राजमहल में वाल वाहन योग्य, वाल वाहन योग्य का मतलब क्या हुआ कि बच्चों के वाहन के लिए मेष यूथम आसीत। मेष का मतलब होता है भेड़, ठीक है, और यूथम का मतलब अभी आपको बताएं दल, ठीक, ग्रुप। तो एक बात दिमाग में बैठा लीजिए, यूथम को आप इस तरीके से लिखे था पे अनुसार देके, या यूथम को आप अनुस्वार के जगह अंत में म हलंत भी आप लगाएंगे चलेगा, ठीक है। तो ये बात आपको दिमाग में बैठा के रखना कि अनुस्वार दीजिए या म हलंत दीजिए लास्ट में, हमेशा लास्ट में, नहीं कि बीच में कर दीजिएगा, एक ही चीज़ है। तो भेड़ियों का, भेड़ों का, भेड़िए नहीं, भेड़िए नहीं, भेड़ों का जो है क्या था, वो जिससे ऊन वगैरह निकलता है जी सर, उसका जो था एक ग्रुप था जो उस पर राजा के जो बच्चे थे वो चला करते थे। तेसाम में मेसा नाम मध्य एको मेष, तेसाम मतलब उस मेसा नाम, मेसा नाम बालका नाम बहुवचन है, यानी कि उस बहुत सारे भेड़ों के मध्य यानी बीच एको मेसा मतलब एक भेड़। जिहा लोलू पत्या, जिहा लोलू पत्या का मतलब होता है जीभ का चटोरा, चटोरा था। अहर्निशम यानी कि दिन रात। महानसम, महानसम का मतलब हो गया किचन में प्रवेश करता था। प्रवेश्य यत पश्यति, जो देखता तद भक्षति, और जो देखता वो खा लेता था। तो कहानी कहाँ तक पहुंचा स्टूडेंट कि कोई नगर में चंद्र नाम के राजा रहते थे, ठीक, और उनका जो बेटा था वो बंदरों के साथ खेलने में व्यस्त रहता था, और उस राजमहल में बच्चों के बच्चों के घूमने के लिए, सवारी के लिए भेड़ों का एक बहुत बड़ा समूह था, यानी बहुत सारे भेड़ थे। भेड़िए नहीं, भेड़, भेड़िए नहीं, ठीक है, आप लोग कंफ्यूज हो जाते, भेड़िए बोल देते, भेड़ थे, मेष थे। और उसी भेड़ में एक ऐसा भेड़ था जो क्या था, तो जीभ का चटोरा था, और अहर्निशम का मतलब हुआ दिन रात, महानसम यानी कि किचन में चला जाता था और प्रवेश करके यत पश्यति, यानी यत का मतलब हुआ जो, पश्यति का मतलब हुआ देखा, जो देखा सो क्या किया, तो भक्षण कर लिया। ते च सूपकारा, सूपकारा का मतलब क्या होता है समझिए। ते च सूपकारा, सूपकारा का मतलब हुआ रसोईया। यत कंचित काष्टम मृण्मयम भाजनम कांस्यताम पात्रम व पश्यन्ति तेन तम आंसू ताड़यन्ति सम। कहने का मतलब है कि उसमें का ते मतलब वहां के जो रसोईया थे, सूपकारा थे, वह क्या करते थे, तो यहाँ पर यत कंचित का मतलब हुआ जो कोई, किंचित का मतलब कोई, यस सर, और यत का मतलब जो, इसी को बना दिया यत किंचित। काष्टम यानी काठ, लकड़ी, पहले एलपीजी थोड़ी था, यस सर, हर जगह लकड़ी रहता था, राजा के मन में भी लकड़ी, तो जो लकड़ी देखा उसी से क्या किया, मृण्मयम भाजनम, तो भाजनम का मतलब हो गया बुआ यहाँ पे पात्र, पात्र मतलब बर्तन, माटी का बर्तन, माटी का बर्तन है प्यारे, माटी में मिल जाना है जी सर। पहले तो मट्टी का बर्तन होता था ना जी सर, तो मट्टी का बर्तन या राजा महाराजा थे तो कांस्य यानी कि तांबा हो, नहीं कांस्य का मतलब क्या हो गया आप बताइए, कांस्य का मतलब हो गया कांस्य के बर्तन, ब्रोंज मेडल नहीं मिलता जी सर। ताम्र यानी कि तांबा का पात्रम का मतलब हुआ वही बर्तन, पात्र, जो देखा उसी से क्या किया, उसकी पिटाई कर देता था। आंसू मतलब हुआ शीघ्र यानी तेजी से उस पर फेंक फेंक के उसको मारने लगता था, ठीक है। तो यहाँ पर तोड़ तोड़ के मतलब बताते तो कभी कभी आपका दिमाग जो घूम जाता, ठीक। यहाँ पे समझिए कि जो रसोईया था जो कुछ पाता था, नहीं कहते जे पाया वही से मारा, तो जो कुछ पा लिया, बर्तन हाथ में रहा मट्टी का, वही से पिटाई कर दिया, फेंक फेंक के मारा। कांस्य का ब्रोंज का बर्तन है वही मारा, तांबा का बर्तन है वही से पिटाई कर दिया, शीघ्र लेकिन करता था, ठीक है। चलिए अब जो है आगे चलते हैं। तो यहाँ पर मेषस्य सूपकारा नाम, मेषस्य का मतलब हो गया वो जो भेड़ था, और सूपकारा नाम, देखिए बालका नाम यानी बहुवचन है। सूप का मतलब अभी आपको बताएं कि सूपकारा का मतलब क्या हुआ, सूप का मतलब तो पीने वाला सूप होता है, सूपकारा का मतलब क्या हुआ कि जो रसोईया है, लेकिन यहाँ पे बालका नाम सूपकारा नाम लगा हुआ यानी बहुत सारे रसोइये। तो आपको पता है कि राजा का घर है तो एक दो रसोईया तो होगा नहीं, बहुत सारे रसोईया होगा। लेकिन तो सर भेड़ भी तो बहुत सारे था, लेकिन उसमें से एक ही भेड़ जो था वही जीभ का चटोरा था। तो भेड़ और रसोइयों के बीच कलहम अवे अवेक्ष्य, कलहम का मतलब हो गया लड़ाई झगड़ा, और अवेक्ष्य का मतलब हो गया देखकर। नीति विदाम, नीति विदाम का मतलब होता है नीतियों के ज्ञाता, जिनको सारा नीति पता हो, ठीक है, क्या होने वाला है, क्या चीज हो सकता है, वो कहते हैं ना चाणक्य की तरह। हाँ, तो अग्रणी, अग्रणी का मतलब होता है सबसे बुद्धिमान, श्रेष्ठ। वानर यूथपति यानी कि बंदरों के यूथ, यानी कि जो दल के जो पति थे, पति का मतलब ये नहीं हो गया हस्बैंड, पति का मतलब हो गया नहीं कहता माँ फलाना पति, ठीक है, एकदम महाराजा धीराजपति, यानी कहने का मतलब है कि जो वो बंदरों के जो नेता थे यानी लीडर थे, जो सबसे बुजुर्ग थे, जिसका आगे आपको बताए हैं कहानी में। अचिंत्यत यानी वो सोचे और वो कहे कि एसाम कलहो, मतलब इनका जो कलह हो रहा है, न वानरा नाम हिताय। देखिए फिर यहाँ पर आ गया बाबू वानरा नाम, बालका नाम, यानी बहुवचन है, तो एक बंदर नहीं हुआ। आप कहते हैं ना सर आपको कैसे पता चल गया कि बहुवचन, देखिए अंत में लगा हुआ वानरा नाम यानी बहुत सारे बंदर, तो बंदरों का तो ग्रुप ही था। तो उन्होंने सोचा कि इनका जो कलह है वह बंदरों के लिए क्या है, तो हित में नहीं है। एक बार और समझिए, मेषस्य, मेषस्य का मतलब हो गया वही भेड़ और रसोइयों का जो कलह था उसको अपेक्ष यानी कि देखकर, नीति विधान यानी नीतियों के ज्ञाता ज्ञानी, अग्रणी यानी नीतियों के ज्ञानों में भी सर्वश्रेष्ठ यानी सर्वज्ञानी, वानर के जो आ, मतलब लीडर थे, ग्रुप के जो सबसे वरिष्ठ आदमी थे, उन्होंने अचिंत्य सोचा और कहा कि इनका जो कलह भर दिन लड़ाई झगड़ा होता रहता है पूरा दिन, ये बंदरों के हित में नहीं है। एवं विचार्य स युथप, सुनिए, एवं विचार्य स युथप, इसका मतलब क्या हो गया कि ऐसा विचार कर कर, यूथपा, यूथपा का मतलब हो गया वही, उनके यूथपा मतलब जो लीडर है उनके लिए कहा गया है। सर्वान कपिना, सर्वान का मतलब हो गया सभी, और कपिन का मतलब होता है बंदर। बंदर को कपि भी कहा जाता है। चिड़ियाघर सीरियल चलता था उसमें वो कपि ही था, कपि, कपि द बंदर, यस सर। आहू, आहुई, आहू का मतलब होता है आहूत करना, हिंदी शब्द है आहूत, आहुई का मतलब होता है आह्वान करना यानी कि बुलाना, ठीक है, इमरजेंसी मीटिंग। रहस्य यानी कि एकांत में मीटिंग बुलाकर बोले, क्या बोले ध्यान से समझिए। ये हो सकता है कि लाइन आपको समझ में नहीं आया हो, क्योंकि तोड़ तोड़ के बताते हैं तो सारा वर्ड का मतलब बताते हैं तो कहानी इधर उधर हो जाता है। एक बार फिर बता देते हैं। भेड़ और रसोइयों को लड़ाई को देखकर बंदरों के जो नेता थे, बंदरों के सर नेता थे, कहानी में यहाँ बताया नहीं है आपको, देखिए यहाँ पे देखिए बंदर के वरिष्ठ जो थे, जी सर सबसे ज्ञानी थे, उन्होंने सोचा कि ये जो भर दिन लड़ाई झगड़ा करते हैं बंदर के हित में नहीं है, ठीक है। देखिए कितना दूर का बात सोच लिए, लड़ाई झगड़ा किसी और का, और ये कहे कि इससे बंदरों को भी नुकसान होगा एक दिन। अब बंदर सबको लगा कि ये क्या होगा, लड़ाई झगड़ा उसका है, वो जाने, हम लोग तो अपना, हम लोग को थोड़ी कुछ कहता है, लेकिन देखिए भविष्य में क्या परिणाम होता है। यह सोचकर वो विचार किए और सभी कपीन, यानी कि सभी कपीन का मतलब हुआ बंदरों को बुलाएं, आहुए का मतलब हुआ बुलाकर, रहस्य यानी कि एकांत में अवदत्त बोले कि शुभकारा नाम मेसेन सह ऐसा कलह, यानी कि रसोईया और मेसेन के बीच, यानी रसोईया और भेड़ के साथ जो कलह होता रहता है, नूनम भवताम विनाश कारणम भविष्यति, और ये जो है ये क्या है, नूनम मतलब निश्चय ही, देखना ये क्या हो जाएगा, तो एक दिन विनाशकारी हो जाएगा। और उक्तम ही, और ये कहते हुए ही वो एक बात कहते हैं, आपको पता होगा कि पहले के ज़माना में कुछ भी आ, बात तो कोई बात कहते थे तो उसके पीछे एक स्टेटमेंट भी बोलते थे, एक श्लोक टाइप का बोलते थे, जो आजकल डायलॉग हो गया, फिल्मी डायलॉग, पहले असली में ही वो होता था। मैं वचन देता हूँ कि मैं ये हिला दूंगा तो हिला देते थे, मैं वचन देता हूँ कि इस किलो को उखाड़ को फेंक दूंगा तो फेंक देते थे, ठीक वही बात यहाँ पर वो कहते हैं, बंदरों के जो वरिष्ठ नेता है वो कहते हैं कि तस्मात् सयात कलहो यत्र गृहे नित्यम आकारन, कहने का मतलब है तस्मात् यानी इसलिए, देखिए श्लोक में इधर उधर मतलब रहता है, आपको पहले चैप्टर में बताया, तस्मात् यानी इसलिए, यत्र गृहे, यत्र का मतलब हो गया जहां, गृह मतलब घरे में, नित्य यानी कि डेली, अकारण यानी कि बिना किसी कारण के, कलह होती है। सयात का मतलब यहाँ पे क्या हुआ, होती है या होता है, ठीक, यहाँ पे तो होता ही है, होता है। फिर से समझिए, तस्मात् इसलिए, यत्र गृह यानी कि जिस घर में, नित्यम आकार यानी कि नित्य यानी डेली, आकार यानी बिना किसी कारण के कलह होता होती है या होता है, तदगृहम, तदगृहम का मतलब हो गया उस घर को, जीवितम यानी कि जीने की वांछन यानी कि इच्छा रखने वाला को दूरता, दूरता का मतलब होता है दूर से, परिवर्जयत यानी कि छोड़ देना चाहिए। यानी श्लोक का मतलब क्या हो गया कि जिस भी घर में बिना किसी बात का डेली लड़ाई झगड़ा मारपीट होता है उस घर को क्या करना चाहिए, दूर से ही छोड़ देना चाहिए। अब आगे चलते हैं, फिर कहते हैं कि ततः सर्वेषां संक्षयो न भवेत्। ततः यानी कि इसलिए सर्वेषां सबका संक्षयो, संक्षयो का मतलब होता है एकदम लुप्त, खत्म, विनाश न हो जाए, न भवेत् न हो जाए। ततेदत, ततेदत का मतलब हो गया इसलिए राजभवनम यानी राजभवन का परित्यज्य यानी कि इसको त्याग कर वनम गच्छाम यानी कि हम लोगों को वन के तरफ चलना चाहिए। और ये बात जो है बंदरों के जो लीडर थे वो बोलते हैं कि हमें इस महल को छोड़कर वन की तरफ चलना चाहिए और अपने जंगलों को और चला जाना चाहिए। अब बंदर सब सोचा बाप रे बाप, अब ये तो कह रहे हैं कि जंगल के तरफ चलो, इतना राजभवन का सुख छोड़ के कैसे जाए। फिर वो लॉजिक देते हैं, कहते हैं कि कालहांतानी हमरयानी, हमरयानी का मतलब हो गया महल, कल्ला से महल जो है वो भी खत्म हो जाता है, नष्ट हो जाता है। किसी महल में अगर डेली लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो महल खत्म हो जाता है। कुवाक्यांत च सौहार्दम, और कुवाक्यांत, कुवाक्यांत का मतलब हो गया, वाक्यांत का मतलब तो आपको पता होगा स्टेटमेंट, बात। कु हो, कु का मतलब कुपुत्र, पुत्र मतलब बेहतर, कुपुत्र मतलब बेकार, ठीक है। तो यानी कि अगर आप कोई बेकार बात बोलते हैं तो उससे क्या होता है, मित्रता नष्ट हो जाती है, आपसी भाईचारा नष्ट हो जाता है। जैसे आजकल धर्म गुरु सब हो गया, भड़काऊ लीडर सब भड़काऊ भड़काऊ बयान दे देता है, ये कर देंगे वो उसको उठा लेंगे, ठीक। तो देखिए कुवाक्यांत वो बोल दिया, इससे क्या होता है, आपसी भाईचारा खराब हो जाता है। लेकिन रियलिटी आपको समझना होगा कि सब नेता ऊपर मिलले रहता है, ठीक। हम पार्ट टाइम पॉलिटिशियन भी है तो हम सब जानते हैं, सब ऊपर मिला रहता है, जनता को उल्लू बनाता है, ठीक है, ठीक। चलिए तो सब किस, देखिए हम टीचर है, टीचर का जो है, टीचर जो है सबके साथ जुड़ा रहता है क्योंकि सबके बच्चे को पढ़ाता है, आप खुद समझ रहे हैं, और टीचर सबको जानता है, ठीक है। तो वही बात आपको बताए हैं कि बहुत सारे ऐसे होते हैं, बड़े-बड़े लीडर होते हैं, सबके बारे में आप जान ही रहे हैं, हर कास्ट में हर धर्म में, जो इधर का बात उधर भड़काएंगे, इधर का बात उधर भड़काएंगे, इससे सौहार्दम, आपसी भाईचारा बिगड़ता है। ये हमारे ऋषि मुनियों का कथन था और बिल्कुल सही था, ठीक। चलिए, कुराजा जानंतानी राष्ट्रानी, और अगर एकदम कुकर्मी बुरे राजा हो गया तो राष्ट्र का बेड़ा गर्क हो जाएगा, ठीक। उसके बाद कुकर्मांतम योसो योसो निनाम, और अगर कुकर्म कोई व्यक्ति कर रहा है तो वो व्यक्ति का यश जो है वो भी नाश हो जाता है। अगर आप पुण्य कमा लिए, लेकिन फिर आप कोई बुरा काम कर दिए तो पुण्य भी आपका नाश हो गया। ये लॉजिक देते हैं कौन? बंदरों के राजा। अब जो है आगे चलते हैं।
जैसा कि आप जानते हैं कि कोई च, कोई नगर में चंद्र चंद्र नाम के क्या रहते थे, राजा रहते थे, और उनका जो बेटा था वह खेलता था किसके साथ, तो वानर के साथ खेलता था, और विविध प्रकार के यानी डिफरेंट प्रकार के भोजन भी वो करते थे और खूब मज़े करते थे। उस राजमहल में बच्चों के वाहन के लिए यानी बच्चों के सवारी के लिए मेष यानी कि भेड़ भी रहता था, और भेड़ और सुक्कारह यानी कि रसोइयों के बीच बराबर लड़ाई झगड़ा होता था। इस लड़ाई झगड़ा को देखकर जो वानरों में सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ, बुद्धिमान और ज्ञानी थे, उन्होंने कहा कि ऐसे घर में हमें नहीं रहना चाहिए जहाँ क्या हो पूरा दिन कलह होता रहता है यानी कि लड़ाई झगड़ा होता रहता है, इससे हमारा ही नुकसान है। जैसा कि आप जानते हैं इस राजभवन को क्या कर देना चाहिए, तो परित्यज्य यानी कि छोड़ देना चाहिए। अब जैसे ही ये बात उन्होंने बोला तो बाकी जो बाकी जो वानर थे, बाकी जो कपि थे, कपि भी उन्हीं का नाम होता है, बाकी जो वानर थे, बंदर थे, तस्य वचनम अश्रद्धेयम मत्वा मदोदता कप्य प्रहस्य अवदन। इसका मतलब ध्यान से समझिए, तस्य वचनम, तस्य वचनम का मतलब हो गया उनका वचन यानी कि उनकी बातों को, अश्रद्धेयम, अश्रद्धेयम का मतलब हुआ न, मतलब कि अश्रद्धेयम का मतलब हुआ जिसमें कोई श्रद्धा न हो यानी कि कोई वैल्यू न हो, कोई वैल्यू न मानकर मदोदता, मदोदता का मतलब हो गया घमंडी, कप्पे यानी कि बंदर, प्रहस्य अवदन यानी कि घमंडी बंदर था वह मतलब कि बोला, ठीक है, क्या बोला समझिए। भो किमिदम उच्यते मतलब कि भो मतलब संबोधन होता है, जैसे सर, मैडम, भो मतलब आप क्या ये बोल रहे हैं, न वयम स्वर्ग समान उपभोगान विहाय अटवायम क्षार तिक्त कसाय कटु रुक्ष फलानी भक्ष्यामा। कहने का मतलब उन्होंने कहा कि न वयम यानी कि न, आपकी तो बात हम मानेंगे ही नहीं, वयम मतलब हम लोग स्वर्ग के समान उपभोगान यानी कि स्वर्ग के समान खाना ऐसो आराम को बिहा यानी कि छोड़कर, ठीक है, अटव्याम यानी कि वनों में, छार, छार का मतलब हो गया कर, खड़ा, ठीक है, तिक्त का मतलब हो गया तीखा, कसाय का मतलब हो गया कसैला, कटु का मतलब हो गया कड़वा, वृक्ष फलानी का मतलब हो गया जिसमें कोई भी रस ना हो। तो इनका कहना था, वानरों का कहना था कि आप क्या ये बात कर रहे हैं, मतलब हम लोग ये राजभवन में, अब आपको पता है राजा के महल में तो कितना हाई फाई खाना मिलता है, एकदम लगता है स्वर्ग में आ गए हुए हैं जी सर। तो वही इन्होंने बोला कि स्वर्ग के समान हम ये भोजन छोड़कर, ये बंदर सब जो बाकी था उसने बोला कि स्वर्ग के समान हम ये भोजन को छोड़कर हम ये जंगल में जाएं, जंगल, अटाव्याम का मतलब होता है जंगल, वन में, जंगल में जाएं, यही खाने, झाड़ मतलब कि ऐसा फल जो खरा हो जिसमें कोई स्वाद ना हो, तिक्त यानी तीखा हो, कसाय मतलब कि कसैला हो, ठीक है, कटु मतलब कड़वा हो, रुक्ष फलानी मतलब जिसमें रस ना हो, यही भक्ष्यामा करने जाएं।
त छुतवा, अब आगे बढ़ते हैं। त छुतवा, त छुतवा सा, साश्रुनयनो यूथपति सदगदम उक्तवान। और तभी जो वो वानरों के जो नेता थे, मतलब वरिष्ठ थे, उनके आंखों में क्या आ गया, तो आंसू आ गया। और यूथपति तब उन्होंने सद सदगद गदम, सदगद गदम का मतलब होता है एकदम गला भर जाना। तो जब आप कभी-कभी रोते हैं तो क्या गला भर जाता है ना जी सर, तो उसी आवाज़ में उन्होंने उक्तवान कहा कि रसना स्वाद लुब्धा, तो लुब्धा का मतलब, रसना स्वाद का मतलब हुआ यानी जीभ के चटोरे, लुब्धा का मतलब हो गया लालची, लोभी। युवम अस्य सुखस्य कुपरिणाम न, न जानित, युवम यानी कि तुम, अस्य मतलब इसका सुख, इस सुख का मतलब तुमको जो ये राजभवन में सुख मिल रहा है इसका कुपरिणाम बाद में होगा, बाद में भुगतना पड़ेगा, इसको तुम नहीं जानते हो। अहम यानी कि मैं, तू मतलब तो, वनम गच्छामि मैं तो वन को चलता हूँ। अब आगे चलते हैं। अथ अनेस्मिन अहनि समेशो यावत महानंसम प्रविशति तावत सुपकारेण अर्धज्वलित काष्टेन ताड़ती। ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पर जैसे ही वो बात कह के जो वरिष्ठ आदमी रहते हैं, वरिष्ठ वानर रहते हैं, कपि रहते हैं, वो चले जाते हैं कहाँ, जंगल को। तभी अनेस्मिन, अनेस्मिन का मतलब हुआ अगले, अहनी का मतलब हुआ दिन, अगले दिन स मतलब वह, मेसो मतलब वही भेड़, यावत जैसे ही, महानंसम यानी कि महानसम का मतलब आपको कल क्या बताया, किचन में, प्रविशति यानी प्रवेश करता है, तावत तभी, सुपकारेन, सुपकारेन का मतलब हो गया ये रसोईया, अर्ध, अर्ध का मतलब आधा, ज्वलित, ज्वलित मतलब जला हुआ, कास्टेन मतलब लकड़ी, यानी कि आधी जली हुई लकड़ी से क्या करता है, तो मारता है लकड़ी फेंक के, ठीक है। तो आप कहेंगे सर आधी जली हुई लकड़ी इसके पास आया कहाँ से, तो ये तो जानिए कि किचन है। अब पहले एलपीजी थोड़ी था, पहले तो लकड़ी पे खाना होता था, अभी भी कितना जगह खाना होता है गांव सब में, ठीक है। तो एलपीजी क्योंकि महंगा हो गया, साढ़े बारह सौ रुपया दाम हो गया, तो कौन लेगा, ठीक, गरीब आदमी सब। तो लकड़ी पे खाना होता था उस समय, तो वही लेके क्या किया, आधा लकड़ी जलता ही हुआ इसको मारा। उड़ना प्रचुरा, उड़ना का मतलब हो गया ऊन, और प्रचुरा का मतलब हुआ अधिक, एकदम भरपूर मात्रा में। मेष, अब आपको पता है कि भेड़ के ऊपर ऊन रहता है, ऊन मतलब ऊल, ऊल, अरे ऊन जिससे स्वेटर बनता है जी सर, ठीक है। तो ऊन से प्रचुर था मतलब भरपूर था, तो इसके ऊन में क्या लग गया, आग लग गया। मेषा के शरीर में क्या लग गया, तो आग लग गया।
जाज्वल्य मान शरीर निकट स्थानम निकट स्थाम अश्वशालाम प्रविशति दाह वेदनाया च भूमौ लुटती। और जैसे ही उसके शरीर में वही ना मतलब आग लगा, वह जले हुए शरीर को मतलब जलते हुए शरीर को निकट स्थान निकट स्थान निकट स्थान यानी कि कहीं पे निकट जगह पे अश्वशालाम अश्वशालाम मतलब होता है घोड़ों का घर, ठीक है, अश्व मतलब घोड़ा, शालाम मतलब ठिकाना घर, तो घोड़ों के घर में क्या कर गया, प्रविशति यानी कि प्रवेश कर दिया। दाह वेदनाएं, वेदनाएं का मतलब हो गया कष्ट, पीड़ा। दाह मतलब जल, जलन से उसको पीड़ा हो रही थी। अब किसी के शरीर में आग लग जाएगा तो पीड़ा होगा नहीं, जी सर होगा। अब वो पीड़ा से क्या किया तो भूमौ लूटती यानी कि भूमि पर क्या करने लगा तो लूटती यानी कि लौटने लगा। तस्य छितौ, छितौ का भी मतलब होता है भूमि ही, तस्य भूमि मतलब उस भूमि पर, प्र, प्रलुठ यानी पर, तीर्णेशु, तीर्णेशु का मतलब हो गया, तीर्णेशु का मतलब हो गया घास, सूखा घास वगैरह। तो आपको पता है कि घोड़ा उड़ा को जो रहने का जगह बनता है वो सब अथी से बनता है, गांव में उसको टट्टी मरैया कहते हैं, मतलब कि घास फूस से बनता है, आपको याद होगा, जिसको गांव में गुड़हन भी कहते हैं जी सर। तो सूखा घास वगैरह था, वो भी क्या होने लगा तो वही ज्वाला समुते, क्या लिखा हुआ है, समुतिथाता, यानी कि उसी से क्या होने लगा, वो घास उस भी वहाँ पे एकदम जलने लगा। अब जो है कहानी आगे बढ़ती है, उससे पहले फिर बता देते, जैसे ही आग लगा तो आग लगता है तो भागता है, कोई भी आप में आग लगा देगा तो आप वहाँ पे ब्लॉग सेल्फी थोड़ी बनाइएगा, आप भी भागिएगा, ज़मीन पे लूटने लगा। तो वो एक अश्वशाला, उसके पास वहीं पे जहाँ किचन के पास एक अश्वशाला थे ना, घोड़े का अस्तबल बोलते हैं जी सर था, तो वहीं पे वो लूटने लगा, तो वहीं पे घास वगैरह लग, सूखा घास वगैरह था, उसमें क्या लग गया, आग लग गया। अब आगे बढ़ते हैं, अब क्या हो गया कि अश्वशाला में तो आग लग गया। आप जैसे अश्व ये कहानी को समझिए, हो सकता है आप कंफ्यूज हो रहे हो, ध्यान से देखिए। जैसे ये घर बना हुआ है तो ये सब पक्का का नहीं बनता था, ये सब अथी का बनता था, घास फूस का। तो इसमें अगर कोई जला हुआ शरीर से इधर उधर घूम जाए तो आग नहीं लग जाएगा? जी सर, आग वही लग गया था। अब आग लगने के बाद आपको कहानी बताते हैं। तो कहानी आगे है कि जैसे ही भेड़ जो था वो अश्वशाला में लौटने लगा, ज्वाल माला अकुला, देखिए यहाँ पे ज्वाल का मतलब हुआ जला, ठीक है, मतलब आग वगैरह आप समझ सकते हैं। माला का मतलब हो गया और आकुला का मतलब हो गया व्याकुल, परेशान। तो यहाँ पे माला आकुला का मतलब हो गया एकदम ऐसा नहीं था कोई एक आग था, आग की बहुत सारी लपटें थी, माला था, नहीं कहता है आ, कि बंच बहुत सारा, ठीक है। उसी तरीके से अश्वा प्राण त्राणाय इतस्तत अध अधावत, यानी जो अश्वा, यानी कि अश्वा नहीं है, अश्वा है, यानी बहुत सारे अश्वा, यानी बहुत सारे घोड़े अपने प्राण के रक्षा के लिए इतस्तता का मतलब होता है इधर उधर, अधावना यानी कि इधर उधर भागने लगे। तेसु यानी कि उनमें से केचित यानी कोई दग्धा यानी कि उनमें से कोई जल गया, कोई मतलब यहाँ पे कोई नहीं कहेंगे, यहाँ पे कुछ होगा, उनमें से कुछ जल गया। केचिद अर्धदग्धा कुछ आधा जले, केचन च पंचतत्वम गता और कोई तो पंच तत्व को विलीन हो गया, यानी कि कोई तो पंच तत्व में समा गया। पंच तत्वों का मतलब होता है मर जाना, खत्म हो जाना। वो कोई मरते हैं तो हम लोग नहीं कहते पंच तत्व में विलीन हो गए। टीवी पे आप देखते हैं कोई हस्ती अगर निक-, अ, मतलब चले जाते हैं दुनिया से तो क्या होता है कि पंच तत्व में आज फलाना जी विलीन हो गए, मतलब मर गए। दग्धाम है सालाम विज्ञाय सविषाद राजा शालिहोत्रान शालिहोत्र ज्ञान वैदान आहुई अपरीक्षित। हाँ, अब देखिए ध्यान से, दग्धाम यानी कि दग्धाम है सालाम यानी कि जलने की जैसी, जलने की क्या जलने की, तो है सालाम यानी कि वो जो घोड़े का घर था वो जलने का विज्ञा यानी कि जानकर, सविषाद यानी कि दुखी राजा, शालिहोत्र ज्ञान। तो बहुत लोगों को लगता है कि राजा का नाम है शालिहोत्र ज्ञान, नहीं, जैसे ही राजा को पता चला कि जल रहा है दुग्धा दग्धाम यानी जल रहा है क्या, तो है सालाम यानी कि घोड़ों का जो घर है वो जल रहा है। विज्ञा है जानकर, सविषाद यानी दुखी राजा, वैधान यानी कि वैद्य को, तो कौन वैद्य को, तो शालिहोत्र ज्ञान। शालिहोत्र ज्ञान का मतलब होता है जिसके पास पशु का इलाज करने का ज्ञान हो, यानी कि पशु चिकित्सक, ठीक है, एनिमल डॉक्टर को क्या किए, तो आहुई, आहुई का मतलब है यानी कि बुलाकर, अपरीक्षित यानी कि पूछे कि दग्धा ह दग्धा में घोटका कथम रक्षणीय, हे डॉक्टर दग्धा यानी कि जले हुए, में यानी मेरे, घोटका, घोटका का मतलब भी होता है घोड़ा, हिंदी में कहते हैं घोटक, ठीक है, घटिका नहीं घोटक, घोटक की कैसे रक्षा की जाए। बहुत लोग घटिका समझ लेते नहीं, घोटक होता है, ठीक है, मेरे जो घोड़े हैं उसकी रक्षा कैसे की जाए, कथम कैसे रक्षणीय। सपदी उपाय कृत्याम यानी कि सपदी का मतलब होता है तुरंत, जल्दी, फास्ट मोड में कोई उपाय कीजिए। तदा तभी राजवैद्य प्रोवाच, तभी राजवैद्य यानी कि जो डॉक्टर थे वो प्रोवाच यानी कि बोले। तो आप कहेंगे सर यहाँ पे शालिहोत्र ज्ञान लिख दिया है वैदान, यहाँ पे राजवैद्य, तो अब राजा के डॉक्टर को राज डॉक्टर ही ना कहेंगे, आप राजवैद्य ही कहेंगे, वही है। तो उन्होंने बोला कि कपिना मेदासा दोषो वहनी दाह समुदव अश्वानाम नाश म भयति तम सूर्योदय यथा, यानी कि उन्होंने एक इस पे श्लोक यानी कि एक स्टेटमेंट दे दिए। क्या दे दिए तो समझिए। उन्होंने कहा कि हे राजा, हे राजन, हे महाराज, जैसे तम, तम का मतलब होता है अंधेरा, अंधेरा सूर्योदय यथा, यानी कि जैसे अंधेरा खत्म हो जाते हैं कब, जब सूर्योदय उग जाता है तो अंधेरा क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो समझिए कवि भी थे ये, तब ने इतना अच्छा शायरी बोले, मतलब एक श्लोक बोल दिए। तो उन्होंने कहा कि कपि नाम यानी कि बंदरों की मेदासा, यानी कि बंदरों की जो मेदासा है, मेदासा का मतलब हुआ चर्बी, ये देह पे जो चर्बी है, चर्बी है उससे क्या होगा, तो आपको पहले बताया श्लोक में आगे पीछे मतलब लिखा रहता है, इस वर्ड का मतलब पहले, इस वर्ड का बाद में, तो इसलिए एक बार और समझिए। उन्होंने बताया कि कपि नाम यानी कि बंदरों के मेदासा, मेदसा का मतलब हुआ चर्बी, वह वहनीदाह समुध ब, कहने का मतलब है कि यहाँ पे तोड़ तोड़ के समझिए, वहनी का मतलब क्या हो गया, जले हुए, दाह मतलब क्या जल रहा है, तो शरीर। तो उन्होंने कहा कि और समूह द धव का मतलब होता है यहाँ पे द अध लगा हुआ है, दधवा का मतलब हुआ उत्पन्न, यानी उनका कहना था कि ये जलने से जो उत्पन्न हुआ है, पहले इस वर्ड का मतलब समझिए, ध्यान से समझिए इस कहना क्या चाह रहे थे, एक शायरी में बोल दिए कि, और आपको पता है शायरी का तो मतलब तीसरी दुनिया से रिलेटेड रहता है जी सर, इमेजिनरी, लेकिन यहाँ पे असली था। उन्होंने कहा कि ये जो आग से, आग के जलने से जो उत्पन्न हुआ है, क्या उत्पन्न हुआ है, तो दोषो यानी कि कष्ट, यह कपि नाम यानी कि बंदरों के चर्बी से क्या हो सकता है, तो ठीक हो सकता है। अश्वा नाम यानी घोड़ों का नाश म भयति यानी कि क्या हो सकता है, इलाज हो सकता है। ठीक उसी प्रकार जैसे अंधेरा सूर्योदय होने पे खत्म हो जाता है। यानी कि ये जो डॉक्टर थे इन्होंने क्या बोला कि जय अगर बंदरों का चर्बी हम ले लें और उसको ये घोड़ा का देह में यानी शरीर में जहाँ जहाँ जला हुआ है वहाँ पे लगा दें, मल दें, तो इनका जो है इलाज हो जाएगा। अब देखिए बंदर बिना मतलब का फंस रहा है कि नहीं, अब बंदरों को मार दिया जाएगा तब तो चर्बी निकला जाएगा। जी सर, अब आगे पढ़िए, अब आगे चलते हैं। यथो उचितम क्रियताम, यानी कि राजा ने कहा कि यथा मतलब यथा उचितम, यथो उचितम यहाँ पे बना है, यथो उचितम मतलब जो उचित है क्रियताम करिए। इति राजा आदेशम श्रुत्वा, यह राजा के आदेश को श्रुत्वा यानी कि सुनकर सर्वे भय त्रस्ता, सभी भय से क्या हो गए, त्रस्त हो गए। यानी अब बताइए राजा सामने से कह दिए, अब चर्बी तो राजवैद्य बोले चर्बी निकालना है तो बिना मारे चर्बी निकलेगा नहीं निकलेगा। राजा बोले ठीक है जो करना है कीजिए। कप्य अचिंत्ययन यानी जो बंदर थे वो अचिंत्य करने लगे कि हा हाता वयम, आ हा अब तो हम मारे गए, हता मतलब हुआ अब तो खत्म हो गए हम लोग। अवधिराता अस्माभि गुरुजनों उपदेशा, तब उन्होंने कहा कि अस्माभि यानी कि हम लोगों ने क्या किया है, तो अवधीरिता यानी कि तिरस्कार किया है, बात नहीं माना है किसका, तो गुरुजन के उपदेश का। उक्तम ही, इसीलिए कहा गया है कि मित्र रूपा ही रिपवः संभाषयन्ते बीच छनय, यानी बीच छनय का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, बीच छनय का मतलब हो गया विद्वान, यानी कहने का मतलब ये है कि विद्वानों के द्वारा संभाषणते, संभाषणते का मतलब बताया गया है कि मित्र रूपा, रूपा यानी कि मित्र के रूप में ही वह शत्रु है। ये हितम वाक्य, वाक्यम मृत सृजीय, यानी कि जो हित के वाक्य को छोड़कर विपरीतो, विपरीतोपसेविन, यानी कि अगर हम उनके अगर हित के बात को छोड़कर क्या करते हैं तो विपरीत बातों का सेवन करते हैं या पालन करते हैं, यानी विद्वानों के द्वारा कहा गया। यानी विद्वानों के द्वारा क्या कहा गया वो समझिए एक बार इस श्लोक और। तभी बंदर जो है कहते हैं कि हाँ हमने गुरुजनों का मजाक उड़ाया, लेकिन असली में वो क्या थे, उन्हीं का वाक्य हमारे लिए हितकारी था और उसका ठीक हम विपरीत किए। तो आप बंदर सब किसको मित्र मान रहा था, वो राजा सबको आज कोई काम में आया नहीं आया, तो इसीलिए कहा गया कि मित्र के रूप में वो शत्रु हैं। लेकिन यहाँ पे असली मतलब ये है कि जो आपके हित की बात करे, ठीक है, भले करवा ही हो, वही आपका मित्र है, और आप उनका बात नहीं मान रहे तो आप उनका मित्र नहीं हुए, आप मित्र के रूप में क्या हो गए, शत्रु हो गए। ठीक है, बात समझिए। अब तो ये वरिष्ठ बंदर से तो इसका ये सारे बंदरों के लड़ाई हो गया थे, तो ये तो दुश्मन ही हो गए थे आपस में, लेकिन एक्चुअली में कौन हित था, वही हित था। इसीलिए कहा गया है कि गुरुजनों का बात हमेशा मानना चाहिए, नहीं तो लफड़ा हो जाता है। ठीक है, तो आप भी इस चैप्टर को अच्छे से पढ़िए, और चैप्टर पूरा एकदम थॉरली पढ़िए, फिर ग्रामर का पढ़ना है, फिर क्वेश्चन करेंगे, फिर इंटर क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि MANIKA BOOK का जो है पढ़ाई अलग तरीके से होता है। ठीक, तो बिल्कुल चिंता आप नहीं कीजिए। अभी हो सकता है कि आपको एक दो क्वेश्चन नहीं बने तो आप घबराइएगा नहीं, अभी पहला स्टेप हो रहा है। ठीक है, एक बीमारी का इलाज हो रहा है तो तीन स्टेप में होगा, तो तीसरा स्टेप जैसे ही आप पार कीजिएगा उसके बाद ऐसा संस्कृत आपका हो जाएगा कि विश्वास कीजिए कि एकदम कहते हैं ना गदर काट देंगे आप। ठीक, आज से मूसी बुक यहाँ पे लिए रहते तो, तो और इजी था, ये बुक थोड़ा सा टफ होता है क्योंकि इसमें ग्रंथों से बातें ली गई है, लेकिन कोई चिंता नहीं है, इसका पढ़ने का अलग तरीका है, जो तरीका हम पढ़ा रहे उसी तरीका से पढ़िए। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में।
पढ़ने वाले हैं वो है आपका MANIKA BOOK का चैप्टर नंबर 5, अभ्यास वशगम मनः। अब इसका मतलब क्या होता है ध्यान से समझिए। मनः का मतलब हो गया मन, ठीक है। उसके बाद अभ्यास का मतलब हो गया प्रैक्टिस, और वशगम का मतलब हो गया बस में। यानी कि इस चैप्टर में आप सीखेंगे कि कैसे अपने मन को क्या कर सकते हैं, आप वश में कर सकते हैं, वो भी अभ्यास के दम पे, ठीक है। ये चैप्टर जो है गीता से लिया गया है, गीता के बारे में आप जानते ही हैं, ठीक। और इसमें श्री कृष्ण जी और अर्जुन जी के बीच जो बातचीत हुआ है उसके बारे में बताया गया है, ठीक है।
और आपको एक बात और बता देते हैं कि यह चैप्टर जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इम्पोर्टेंट है ही, आपके लाइफ पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस दुनिया में आज तक में जितने भी टीचर हुए, ठीक है, जितने भी टीचर आपके लाइफ में हुए, सबसे बड़े दुनिया में टीचर हुए श्री कृष्ण भगवान, ठीक है। तो श्री कृष्ण भगवान इसमें बहुत सारी बातें बताए हुए हैं कि किस तरीके से आप अपना मन को जो है कंट्रोल में रख सकते हैं। और जब पूरा चैप्टर पढ़ाई हो जाएगा तो अंत में आपको यह एक समरी पता लगेगा, जिसको हिंदी में सार कहते हैं, एक सार आपको पता लगेगा कि आपका जो मन है वह अभ्यास यानी कि प्रैक्टिस के थ्रू ही वश में आ सकता है, आपके कब्जे में आ सकता है, ठीक। आजकल यूट्यूब पे आ जाता है ना मोटिवेशन वीडियो की एकदम एक मिनट में मन को कब्जे में ले, कभी नहीं, क्योंकि वो नकली टीचर है, श्री कृष्ण जी असली टीचर है। वही बताए हुए हैं कि अभ्यास से, यानी कि आपका अभी एक घंटे पढ़ने का आदत नहीं है तो मोटिवेशन से आज आप दस घंटे नहीं पढ़ेंगे, धीरे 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 आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो आपका जो है आदत दस घंटे पढ़ने का लग जाएगा, ठीक है। चलिए, यही ये चैप्टर आपको बताता है। तो पहले होता है बातचीत। हर चैप्टर में यह जो है हर साल नहीं पढ़ाया जाता था, इस साल जो है पढ़ा रहे हैं फोकस करके, इसलिए क्योंकि आप देख ही रहे हैं कि आपका एक और टॉपिक आने वाला है जिसका नाम है संवाद, संवाद पूर्ति। जी सर, तो संवाद पूर्ति में ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, इसलिए सारा चीज़ आपको पढ़ा दे रहे हैं ताकि कोई भी आपको दिक्कत न हो। तो यहाँ पर चैप्टर की शुरुआत होती है, संगीता नाम की लड़की है, वो कहती है कि अमूल्य ऐसा पुस्तका नाम संग्रह, ठीक है। क्या कहती है कि अमूल्य है ऐसा मतलब यह क्या, तो पुस्तका नाम यानी पुस्तकों का संग्रह, पुस्तकों का जो संग्रह है वो क्या है, अमूल्य है। अब आप कहेंगे सर आपको कैसे पता चला कि पुस्तका नाम का मतलब हो गया पुस्तकों का, पुस्तकों के लिए भी तो हो सकता था। नहीं, देखिए पुस्तका नाम, बालका नाम, आप देखेंगे शब्द रूप में क्या है, ये सब जो है षष्ठी विभक्ति वाला होता है। जी सर, ठीक। तो षष्ठी विभक्ति वाला होता है तो षष्ठी विभक्ति में कौन सा कारक लगता है, संबंध कारक। संबंध कारक में क्या चिन्ह होता है, का, के, की। तो यहाँ पे पुस्तकों का, अब पुस्तकालय है तो पुस्तकों का ही होगा, ये बात यहाँ पर बताया जाता है, इस तरीके से पता चलता है, ठीक। हालांकि आप उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, सिर्फ समझिए कि मतलब क्या है। तो संगीता कहती है कि अमूल्य मतलब कि अमूल्य है, ये अनोखा है, क्या ऐसा, यह पुस्तकों का संग्रह, क्योंकि यह जो सीन है ये चैप्टर का, यह एक पुस्तकालय में से बताया जा रहा है, पुस्तकालय से बताया जा रहा है, लाइब्रेरी से बताया जा रहा है, ठीक है। चलिए, उसको संस्कृत के भाषा में ग्रंथालय कहते हैं। तो संगीता बोलती है कि पुस्तकों का जो यह संग्रह है, संग्रह मतलब कलेक्शन जो है वो बहुत ही अमूल्य है, इसका कोई भी मूल्य नहीं।
फिर जो है रवि जो है वो कहता है कि संगीते यानी हे संगीता, अयम अस्माकम विद्यालयस्य पुस्तकालय। अयम का मतलब हो गया यह, अस्माकम मतलब हमारे, विद्यालयस्य वही आ गया बालकस्य यानी का, यानी विद्यालयों का क्या है तो पुस्तकालय है। ठीक है, तो रवि क्या बोलता है कि संगीते अयम मतलब यह, अस्माकम यानी कि हमारे, विद्यालयस्य यानी विद्यालय का क्या है तो भाई लाइब्रेरी है, पुस्तकालय है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। फिर संगीता बोलती है अहो अत्र तु ग्रंथ चक्रिका अपि अस्ति। ठीक है, अहो मतलब एक होता है ना अरे वाह, अत्र, अत्र मतलब यहाँ, तू मतलब तो, ग्रंथ चक्रिका अपि अस्ति मतलब यहाँ तो ग्रंथों की चक्रिका है, यानी कि बहुत सारे ग्रंथ हैं। रवि बोलता है कि आम, आम का मतलब हो गया हाँ, रवि बोलता है हाँ। अस्याम ग्रंथ, ग्रंथ चक्री कायाम अनेके संस्कृत ग्रंथा स्थापित। रवि बोलता है कि अस्याम यानी कि इस ग्रंथ चक्रिका में अनेक यानी बहुत सारे संस्कृत के क्या है तो ग्रंथ स्थापित, यानी कि ग्रंथ इसमें संकलित है, यानी कि ग्रंथ इसमें, वो इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एकदम कंटेंट है। ठीक है, एकदम इसमें ग्रंथ से लोडेड है। फिर संगीता बोलती है पठित्वा यानी पढ़ते हुए बोलती है वेदा उपनिषद रामायणम महाभारतम पुरानी, यानी कि संगीता बोलती है कि यहाँ तो वेद भी है, उपनिषद भी है, रामायण भी है। अब आप कहेंगे सर ये वेद उपनिषद क्या है, तो ये हम लोगों का प्राचीन ग्रंथ है, यानी कि एंशियंट क्या है तो बुक है। ठीक, चलिए तो संगीता ये बोलती है महाभारत, महाभारतम यानी महाभारत की भी किताब है। पुरानी कथम अत्र गीते तू न दृश्यते। फिर संगीता जो है यहाँ पर पूछती है, पूछती है कथम यानी कहती है, मतलब रवि को बातचीत में कहती है कि अत्र यहाँ तो गीता, गीता का मतलब अपन इसका कोई दोस्त नहीं है संगीता का, गीता का मतलब हो गया गीता जो भागवत गीता होता है, गीता तो न दृश्यते, गीता तू का मतलब हो गया तो, गीता तो न दृश्यते यानी गीता तो दिखाई ही नहीं दे रहा है। फिर रवि बोलता है कि अई, अई का मतलब यहाँ पर ये हुआ कि रवि बोलता है अई मतलब अई का मतलब आप ये कह सकते हैं कि जैसे, जैसे मान लीजिए कि जैसे क्रिकेट में आप गली क्रिकेट खेलते हैं तो बॉल अगर गुम हो जाता है, अब फिर कोई दूसरा आदमी आता है और देखता है अरे बॉल तो यही है, तो कहता है अरे क्या यार तुम भी, तो उसी टाइप से जो है अई गीता तु महाभारतस्य एव अंश, तो वही रवि कहता है कि गीता तु यानी गीता कैसे रहेगा, गीता तो महाभारत का ही क्या है, एव मतलब ही अंश, यानी कि एक अंश है, एक पार्ट है। ठीक है, एक पार्ट है।
अब ऐसा रवि क्यों कहता है समझिए। देखिए स्टूडेंट, जैसे मान लीजिए कि आपको हम ले गए लाइब्रेरी में, तो आप कहेंगे कि सर यहाँ तो MANIKA BOOK है और सर हमें तो अभ्यास वसगम मना दिख ही नहीं रहा कहाँ पे है। तो हम कहेंगे कि आप क्या बात कर रहे हैं, MANIKA BOOK का ही तो पाठ है अभ्यास वसगम मना, यानी MANIKA BOOK में ही तो है। तो वही बोलता है रवि कि गीता क्या तुम, मतलब गीता क्या कह रही हो, महाभारत में ही तो गीता है, महाभारत का ही तो एक पाठ है गीता, एक चैप्टर है। वही रवि यहाँ पर बोलता है। और आपको भी पता होना चाहिए कि महाभारत का ही एक पाठ है, एक अंश है गीता। जैसे MANIKA BOOK का ये सब चैप्टर है, अभ्यास, अभ्यास बसगम मना, आज्ञा ही गुरु नाम अविचारणीय, ठीक है, वांगमयम तप, ठीक वही है। संगीता महाभारते तु कौरवा पांडवा नाम युद्धम वर्णितम। फिर संगीता बोलते हैं कि महाभारत यानी महाभारत में, तू मतलब तो, महाभारत में तो कौरव और पांडवा नाम यानी पांडवों के बीच युद्ध जो हुआ था, युद्ध जो हुआ था वो वर्णितम, यानी वर्णितम का मतलब क्या हुआ, वर्णन किया गया, उसका वर्णन किया गया है। यानी उसमें तो, अ, गीता बोलती है महाभारत में तो कौरव पांडव का युद्ध का बात कहा गया है। तो रवि बोलता है मुग्धे, मुग्धे का मतलब हो गया अरे पगली, अरे बुड़बक, ठीक है। जैसे, अ, छोटी-छोटी बातों पे अगर आपके कोई दोस्त, अ, क्वेश्चन करते हैं तो आप कहते हैं ना क्या बात कर रहे हो, तो उसी तरह मुग्धे किम न जानासी, किम न जानासी, क्या तुम नहीं जानती हो, तस्मिन, तस्मिन का मतलब क्या हो गया, उसी, एव ही युद्ध काल में श्री कृष्ण मोह से ग्रसित अर्जुन को जो, यत का मतलब हुआ जो, उपादिशत यानी कि उपदेश दिए थे, तदैव गीतायाम निबद्धम, यानी कि रवि बोलता है कि अरे मुर, मतलब अरे बुड़बक, अरे पगली, आ, ये तुम नहीं जानती हो कि युद्ध काल के दौरान जब कौरव और पांडव का युद्ध हुआ था उसी समय श्री कृष्ण मोह में फंस गए थे। आपको पता होगा कि जब युद्ध होता है महाभारत का तो उस समय अर्जुन जो है वो श्री कृष्ण भगवान से कहते हैं कि हे प्रभु, हम सामने वाला पार्टी पे कैसे हमला करें, क्योंकि सब तो हमारे रिश्तेदार ही हैं, गुरु हैं सामने में, कैसे उन पर हम-, हमला कर दें। तो वह मोह से ग्रस्त रहते हैं, उनको मोह रहता है रिश्तों का अर्जुन जी को, तभी तो श्री कृष्ण उपदेश देते हैं। वही उपदेश को तो गीता बनाया गया है, वही उपदेश तो गीता है, ये बात रवि कहता है। फिर संगीता कहती है आम, हाँ, अस्मरामी, हाँ अब याद आया, परम कस्तावत उपदेश। कस्तावत का मतलब क्या है वो उपदेश, बताओ, बताने के लिए मैं सीधे पूछते क्या है वो उपदेश। फिर रवि बोलता है तस्य उपदेशस्व तस्य उपदेश शयव एकम अंशम अध वयम पठाम किल शीर्षकस्तु अभ्यास वशगम मना। और रवि कहता है कि उसी उपदेश में से एक अंश जो है, यानी कि एक छोटा सा पार्ट आज हम लोग, अध का मतलब होता है आज, अधुना का भी मतलब होता है आज, वयम का मतलब हम लोग, पठामा का मतलब पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है अभ्यास वशगम मन, यानी कि जो मन है वह अभ्यास से ही किसमें आता है, तो वशगम यानी कि वश में आता है। ठीक है, चलिए संगीता कहते हैं कुअर्थ अस्य शीर्षकस्य, यानी फिर जो है ये टाइटल बता देता है रवि। फिर संगीता पूछते हैं कि इसका एक मतलब शीर्षक क्या है, तो रवि बोलता है कि मन जो है, मन चंचलम परम, यानी मन जो है चंचल है, परम, परम का मतलब हुआ लेकिन अभ्यासेन वशम गच्छति, लेकिन अभ्यास से इसको वश में किया जा सकता है। तो यही चैप्टर जो है आपको आज पढ़ना है। तो पहले जो है ये संवाद पूर्ति नहीं आता था, इस बार से ऐड हुआ है। ठीक, ऐसे तो MANIKA BOOK बहुत पहले चलता था, ठीक है, तो ये ऐड हुआ है संवाद पूर्ति, तो इसके लिए ये संवाद पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब देखिए डिटेल में आपको पढ़ा रहे हैं तो कितना मजा आएगा कि संवाद पूर्ति जो है आप देखिएगा कि उसमें सबका गलती हो जाएगा, क्योंकि को सब इसको नज़रअंदाज करके पढ़ता है। ठीक, ये जो संवाद है टीचर भी नहीं पढ़ाते, जो गलत काम है, ये पढ़ाना है, क्योंकि अब जो है संवाद में आपको इस तरीके से बीच बीच में गायब कर दिया, आप चुटकी मारते पता कर देंगे क्या लिखा हुआ है, क्योंकि एकदम बढ़िया ढंग से आपको डिटेल में समझा दिए हैं। ठीक, चलिए अब जो है अर्जुन बोलता है, क्या बोलते हैं अर्जुन, सुनिए। अर्जुन बोलते हैं कि यहाँ पर किससे बोलते हैं, तो अर्जुन बोलते हैं भैया किससे, तो अर्जुन बोलते हैं कृष्ण भगवान से, क्योंकि यहाँ पे अर्जुन जी और कृष्ण भगवान का ही क्या हुआ है, तो बातचीत हुआ है। तो अर्जुन बोलते हैं कि अथ, ध्यान से देखिएगा, अथ, अथ का मतलब क्या हो गया, अथ केन, अथ केन का मतलब हो गया किसके द्वारा, प्रयुक्तयम, प्रयुक्तयम का मतलब क्या हो गया, प्रयुक्तयम का मतलब हो गया नियुक्त, ठीक है। पापम यानी कि पाप, चरती, चरती का मतलब हुआ आचरण, पुरुष यानी कि पुरुष आदमी, अन्निच्छनपि इसका मतलब हो गया इच्छा नहीं करते हुए भी, वार्ष्णेय ये भगवान कृष्ण के लिए यूज किया गया है, वलादीव यानी बलपूर्वक, नियोजित यानी करता है। तो ये तो आपको वर्ड मीनिंग बताएं। तो एक बात ध्यान में रखिए, आपको पता होगा कि इसमें जितना भी चैप्टर में श्लोक है वो सब गीता का श्लोक लिया गया हुआ है, ठीक। और गीता का श्लोक आजकल का वो जो इंस्टा का जो छपरी शायरी होता है वैसा नहीं होता है जो एक सेकंड में आपको <laughs> समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये श्लोक में काफ़ी ज़्यादा मुश्किल भाषाओं का, शब्दों का यूज किया गया है, ठीक है। तो आराम आराम से समझिए, आपको समझ में आएगा। एक का यहाँ का शब्द यहाँ से रिलेटेड है, यहाँ का यहाँ से है वो।
चलिए अब जो है ये आप देख लिए। अब जो है चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ अर्जुन उवाच। तो अर्जुन उवाच का मतलब हुआ अर्जुन बोलते हैं। तो क्या बोलते हैं? तो ये जो है ये श्लोक बोलते हैं। किससे बोलते हैं? तो भगवान श्री कृष्ण से बोलते हैं। अब एक बात ध्यान में रखिए कि इसमें जितना भी श्लोक यूज किया गया है ये चैप्टर में, ये सारे के सारे श्लोक भागवत गीता से लिए गए हैं, जो भगवान श्री कृष्ण ने उपदेश के माध्यम से अर्जुन जी को दिए थे। ठीक, तो इसमें जो है काफ़ी मुश्किल भाषाओं, शब्दों का, माफ़ कीजिएगा, शब्दों का यूज किया गया है। ठीक है, तो समझने में आपको थोड़ी थोड़ी तकलीफ होगी, लेकिन आपको लास्ट तक एकदम बैटिंग करना है। ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। तो आज जो है आपको सबसे पहले इसका एक बार में समरी बताएंगे और फिर जो है एक्सप्लेन करेंगे तो ज़्यादा अच्छे ढंग से आएगा। तो देखिए, पहले श्लोक के माध्यम से अर्जुन जी जो है भगवान श्री कृष्ण से पूछते हैं कि हे भगवान श्री कृष्ण, ये बताइए कि पाप तो कोई भी व्यक्ति नहीं करना चाहता है, लेकिन न चाहते हुए भी वह कौन सी शक्ति है या कौन सा वो मोटिवेशन है जिससे प्रेरित होकर, जिससे वो मोटिवेट होकर पाप कर्म को कर देता है। ये अर्जुन जी पूछते हैं। क्योंकि आप देखते हैं कि आजकल बहुत लोग पकड़ाता है चोरी में, चंगारी में, तो कहता है कि हमको मजबूरी था। तो वही भगवान श्री कृष्ण से पूछते हैं अर्जुन कि वो कोई भी व्यक्ति पाप तो करना नहीं चाहता, लेकिन कैसे हो जाता है। अब जैसे आप, आप लोगों से ये रिलेट किया जा सकता है कि जैसे आप लोग प्लान बनाते कि पढ़ेंगे पढ़ेंगे पढ़ेंगे, तो क्यों नहीं पढ़ पाते? वही अर्जुन जी का क्वेश्चन था, क्योंकि आपको पता है कि भगवान श्री कृष्ण सत्य का ज्ञान देते थे, कि मतलब एकदम आदमी को सत्य से हो पता चल जाता था कि क्यों, हर क्यों का जवाब था उनके पास। तो जैसे आप लोग प्लान बनाए कि आज पढ़ेंगे पढ़ेंगे पढ़ेंगे, आप पढ़ भी नहीं किए, तो वही अगर क्वेश्चन आप करेंगे सर क्या कारण है जिस वजह से हम पढ़ नहीं पाए, हम तो पढ़ना चाहते थे, तो वही अर्जुन जी पूछ रहे हैं कि हम कोई भी व्यक्ति पाप तो नहीं करना चाहता, लेकिन क्यों कर देता है वो बताइए। ठीक है, तो वही है ये पहला श्लोक का मतलब। अब इस पे जो है भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं, लेकिन उससे पहले एक एक वर्ड आपको बता देते हैं समझा के। देखिए, अथ केन, अथ केन का मतलब हुआ किसके द्वारा, ठीक है। प्रयुक्तम, प्रयुक्तम, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर विसर्ग संधि हुआ है, ओड वाला जो संधि आपको पढ़ा है उत्तम वाला, देखिए ये हो जाएगा प्रयुक्त विसर्ग और प्लस हो जाएगा अयम, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जब भी ये ड वाला लगा रहे आपको बताए थे जी सर, तो विसर्ग से पहले त अ है, फिर विसर्ग अ विसर्ग, तो क्या बन जाता है सर, ये ओड बन जाता है। एस लिखिएगा योगबा है, ओड नहीं पढ़ते इसको ओ ही पढ़ते, लेकिन ओ में भूल जाते इसलिए ओड बोल देते, ठीक। चलिए सही ओड बोलना नहीं, इसको ओ ही पढ़ते हैं। ये ड जो, ये एस जो है ये साइलेंट रहता है, ठीक है, योगवाह होता है।
तो ये संधि बना। तो यहाँ पर दो शब्द बना हुआ है, प्रयुक्त अलग है और अयम अलग है। तो प्रयुक्त का मतलब हुआ नियुक्त, ठीक है, मतलब एकदम नहीं कहते हैं प्रयुक्त कर देना, एकदम एकदम आज काम कर ही देंगे, एकदम हो जाना काम। और अयम का मतलब यह, यानी ये पूछते हैं कौन, अर्जुन जी, कि अथ के यानी कि किसके द्वारा प्रयुक्तयम यानी कि प्रयुक्त होके नियुक्त होके, यह अयम का मतलब यह, पापम यानी कि पाप, चरती का मतलब आचरण हुआ, ठीक है, पाप आचरण पुरुष, पुरुषा का मतलब हुआ आदमी करता है, ठीक है, ये अर्जुन जी पूछते हैं। अनिच्छन अपि, तो अनिच्छन अपि का मतलब हुआ अनिच्छन, देखिए अनिच्छन, यहाँ पर अनिच्छन, यहाँ पर अनिच्छन का मतलब क्या हुआ बताइए, यहाँ पे इच्छा न होना, और अपि, अपि का मतलब भी, यानी कि इच्छा नहीं करते हुए भी, वार्ष्णेय यानी वार्ष्णेय का मतलब हुआ कृष्ण भगवान को कहा गया है, ठीक नहीं हम लोग कहते हैं श्रीमान बोलिए महानुभाव, तो उसी तरह अर्जुन वार्ष्णेय क्या यूज किए थे, कृष्ण भगवान को कहा गया। वलादीव, देखिए वलादीव ई यहाँ पे अलग हो जाएगा जब आप इसको तोड़ेंगे, देखिए आपको सिखाए थे ना कि द हलंत रहे ई रहे तो मिल जाएगा, यहाँ पे वलात प्लस ई हो जाएगा, ठीक सर कैसे, देखिए इसका जब आप संधि करेंगे तो बलात् प्लस ई बनेगा, प्रथम वर्ण के बाद स्वर वर्ण आ गया, प्रथम का तीसरे में द में चेंज हो गया, तो बलात् का मतलब हुआ बल पूर्वक, ठीक है, बल पूर्वक ईव नियोजित, यानी कि यहाँ पर इस संसार में नियोजित यानी करता है, यानी कि समरी ले तो फिर से वही कि हे भगवान कृष्ण किसके द्वारा प्रयुक्त ये मनुष्य पाप करता है, इच्छा न होते हुए भी क्या ये बलपूर्वक, बताइए कि किससे मोटिवेट होकर यह काम करता है। उसके बाद अब जो है ये क्वेश्चन पे भगवान जो है श्री भगवान उवाच, यहाँ पे न के बाद भगवान है और न के बाद उ है, तो आपको बताएं कि उ लिखाता नहीं है जी सर, नीचे में लग जाता है जब दोनों चीज सटा के लिखते हैं। तो श्री भगवान उवाच यानी कि भगवान श्री कृष्ण अब क्या बोलते हैं ध्यान से समझिए। जो अर्जुन जी पूछते हैं कि किससे प्रेरित होकर कौन ये पाप करवा देता है मनुष्य से बलपूर्वक, तो भगवान कहते हैं कि काम एष क्रोध एष रजोगुण संबुध सम। चलिए हाँ क्या बता रहे थे, तो भगवान कहते हैं कि काम एष क्रोध एष रजोगुण समुद्भव, यानी कि भगवान का कहना है कि जो रजोगुण से उत्पन्न, अब आप कहेंगे सर ये रजोगुण क्या होता है, समझिए तीन प्रकार के गुण होते हैं, सतोगुण, सतोगुण यानी कि सत्वगुण। तो सत्वगुण जो है ये पहले के ज़माने में साधु संत जो होते थे उनमें पाया जाता था। पहले के ज़माने कहने का मतलब ये है कि आज से हजारों हजार साल पहले, ठीक है, महर्षि वाल्मीकि उन जमानों में जो सिर्फ सत्य और सत्य बताते थे और सत्य मार्ग पे चलते थे, यानी कि जब देवता लोग पृथ्वी पे रहते थे देवों का युग में, ठीक है, उस समय सतोगुण था। उसके बाद दूसरा होता है रजोगुण, ठीक, और होता है तमोगुण। तो हम आप जितने भी हैं सब रजोगुणी हैं। रजोगुण का मतलब ये हो गया कि न, न आप कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति में अच्छाई है, न किसी में बुराई है, यानी कि मिक्सअप। जैसे आप या हम कभी बुरे हो जाते हैं, रूड हो जाते हैं, ठीक है, कभी अच्छे ही रहते हैं, हमेशा अच्छे रहते हैं, कभी-कभी नाराज़ हो जाते हैं, ठीक है, कभी कोई काम के लिए झूठ बोलना पड़ता है कहीं, सबके लाइफ में होता है। तो अभी जितने भी लोग हैं वो रजोगुणी हैं, हम लोग रजोगुणी हैं। और उसके बाद एक सबसे भौकाल और खतरनाक गुणी होता है तमोगुणी, जो एकदम निगेटिविटी ही, आ, मतलब कि एकदम जो है जिसके अंदर कोई भी सच्चाई उच्चाई नहीं है। जैसे आजकल का नेता आप कह सकते हैं, ठीक है, वो सब तमोगुणी है, जनता का कोई काम नहीं करा रहा है, ठीक। तो ये हुआ। तो भगवान कहते हैं कि रजोगुण से उत्पन्न काम यानी कामना, कामना मतलब ये हो गया कि जैसे किसी चीज को पाने की कामना। ऐसा क्रोधा, क्रोधा यानी कि क्रोध, यानी श्री कृष्ण कहते हैं कि हे अर्जुन, रजोगुण से संपन्न ये क्रोध और काम, यानी कि व्यक्ति के अंदर कामना है कि मैं राजा बन जाऊंगा, ठीक, मैं ये जीत लूंगा जंग तो ये कर दूंगा, मैं वो आज वो गाड़ी लिया हूँ कल वो ले लूंगा, तो ये काम है, कामना है उसके अंदर की। और कामना से क्रोध उत्पन्न होगा ही, पाने के लिए लड़ाई झगड़ा क्रोध हुआ, ये रजोगुण से संपन्न है। और यही जो है महासनो, महासनो का मतलब हुआ महाभोजी, यानी कि बहुत भोजी, बहुत खाने वाला। तो बहुत खाने वाला का यहाँ पे यह सेंस नहीं बना, ब-, यहाँ पे यह मतलब है कि जिसका पेट न भरे, तो यहाँ पे खाने से रिलेटेड नहीं है। मतलब जैसे कुछ कुछ आदमी को कि पूरा संसारे का पैसा दे दीजिए, फिर भी सोचेगा अगर किसी के पास एक रुपया है तो हाँ उसके पास क्यों है, यो हमारे पास रहता, वही कि जिसका जो है महत्वाकांक्षा यानी कि इच्छा कभी खत्म नहीं हो। महापापमा वो क्या है, तो महापापी है। उसके बाद यहाँ पे विद्या है, विद्या का मतलब हुआ जानम, येन, येन का मतलब हुआ एनम, यानी कि ए सॉरी यहाँ पे विद्या तो ये है, एनम अलग है, एनम का मतलब हो गया इनको, इह का मतलब होता है संसार, ठीक। इसको तोड़िएगा, तीन चीज में टूटेगा, पहले टूटेगा विद्यम, ध्यान से देखिए विद्या ये टूटेगा, ठीक, उसके बाद एनम टूटेगा और उसके बाद ई टूटेगा। तो ई का मतलब हुआ संसार, एनम का मतलब, एनम का मतलब वही बताएं इनको, विद्या का मतलब जानते हो वैरिनम, वैरिनम मतलब क्या कहा गया है, शत्रु कहा गया है। यानी भगवान जो है वो किसको बोलते हैं, अर्जुन को, कि हे अर्जुन रजोगुण से उत्पन्न, यानी जो भी व्यक्ति के अंदर रजोगुण होगा वो उसको कामना होगा ही कि कुछ चीज पाने की इच्छा।
और कामना होगा तो क्रोध आएगा ही उसको पाने में, अगर वो मुश्किल हो रहा है, नहीं हो रहा है तो क्रोध आ गया। जो उसकी इच्छा कभी खत्म नहीं होती, महाशनो, वो महापाप में महापापी है। और जानते हो यह इनको संसार में सबसे बड़ा शत्रु कहा गया है। किसको? तो यही काम क्रोध को। अगर इसको कोई व्यक्ति त्याग देता है तो वही क्या है, कोई भी पाप नहीं करेगा, क्योंकि काम और क्रोध के वजह से ही दुनिया में कोई ना कोई पाप होता है। किसी के अंदर किसी के प्रति क्रोध है तो उसका ठिकाना लगवा देना, तो क्रोध के कारण ही एक पाप हो गया। ठीक है, आपका कामना है कि आज एकदम किसी भी तरीके से हज़ार रुपया कमा ही लेंगे, तो किसी को लूट लिए, तो अपना कामना पूरा करने में लूट लिए, एक पाप कर दिए। तो यही जो है भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बताते हैं कि इसके अंदर कामना है, क्रोध है। तीसरा नंबर श्लोक देखिए, तीसरा नंबर श्लोक क्या कहता है, ध्यान से देखिएगा। शक्नोति है वह, ध्यान से देखिएगा क्या बोलता है कि शक्नोति है वह, ठीक, ये भी भगवान श्री कृष्ण बता रहे हैं। शक्नोति है वह का मतलब हुआ सकता है, यह का मतलब जो, क्या, क्या, क्या सकता है। सोढुम, सोढुम का मतलब हो गया सहन। प्राक, प्राक का मतलब हो गया पूर्व। शरीर विक्षोमनात्, इसका मतलब हो गया शरीर विमोक्ष होने से पहले। इस श्लोक का मतलब थोड़ा उल्टा से आपको पीछे से पढ़ना है। देखिए भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि शरीर विक्षोम, शरीर बी मोक्षनाथ, यानी कि शरीर के विमुक्त होने से, यानी शरीर को त्यागने से, प्राक यानी पूर्व पहले, सोढुम सहन कर सकता है, सोढुम सहन कर सकता है, यह जो कर सकता है, क्या कर सकता है सहन। अगला लाइन में वो बताते हैं कि काम क्रोध उद्भवम, यानी कि काम और क्रोध से उद्भवम, उद्भवम का मतलब होता है उत्पन्न। नहीं कहते कि गंगा मैया का उद, यहाँ पे उद्गम है, यानी यहीं से गंगा मैया बनी है, ठीक है, तो वही है उद्भवम। यहाँ का मतलब हो गया उत्पन्न। क्या उत्पन्न हुआ भैया? तो बेगम, यानी कि वेग। आपके अंदर काम क्रोध की वजह से जो वेग है, यानी गुस्सा है, तनाव है, उसको जो भी व्यक्ति उस वेग को, काम क्रोध के वेग को शरीर के त्यागने से पहले सहन कर सकता है, सह मतलब वह युक्त है, युक्त मतलब वह योगी है, वही असली मायने में योगी है, ठीक है, बाकी सब योगी है, ठीक, वही असली मायने में क्या है, योगी है। स सुखी नर, और वही क्या है, तो एक सुखी नर है, यानी कि एक सुखी नर का मतलब हो गया आदमी है, एक सुखी आदमी है। भगवान श्री कृष्ण का कहना था कि अगर कोई भी व्यक्ति मर जाता है, दुनिया का कोई भी व्यक्ति, हे अर्जुन, तो उसके अंदर क्या तुम मुझे ये बताओ कि काम क्रोध रहेगा, किसी चीज की कामना रहेगी, किसी के प्रति गुस्सा रहेगा? नहीं रहेगा, क्योंकि वो मर चुका है।
अब उसका काम क्रोध त्याग हो गया, खत्म हो गया, लेकिन वो सुखी नहीं है क्योंकि तो संपूर्ण जीवन काल उसी में अपना दुख में व्यतीत कर दिया। असली सुखी व्यक्ति वही है जो शरीर विक्षोभनात् मोक्षनात्, यानी कि शरीर के विमुख होने से पहले, प्राक मतलब पूर्व में, सोडु सहन कर सकता है किसको, काम क्रोध के वेग को, वही सुखी है और वही क्या है, सुखी नर है और वही क्या है, योगी है। ठीक है, पहले चौथा श्लोक का आपको समरी बता देते हैं, फिर डिटेल में एक एक चीज आपको बताते हैं। चौथा श्लोक कहता है कि हम किसी भी विषय का ध्यान करते हैं, यानी किसी भी चीज का ध्यान करते हैं तो उससे क्या होता है, लगाव उत्पन्न हो जाता है। जैसे आज मान लीजिए कि आपने सोच रखा है कि पढ़ाई नहीं करेंगे, ठीक, अब नहीं करेंगे तो यह नहीं जो है एक विषय हो गया, सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब नहीं करने का आप सोच लिए तो इससे क्या होगा, एक आपके अंदर लगाव उत्पन्न हो जाएगा न से रिलेटेड, और आप नहीं ही करेंगे। और हो सकता है कि इसके वजह से आप फ्रस्ट्रेट हो जाएं और आपको क्रोध आ जाए, समझ रहे बात को। तो यही ये जो श्लोक है कहना चाहता है, ठीक। अब इसको डिटेल में समझिए। श्लोक कहता है कि धैर्यायातः, इसका मतलब हो गया ध्यान। ध्यान मतलब किसी भी चीज में ध्यान लगाना। किस चीज में भाई लगाना, तो विषयान। विषयान का मतलब हो गया विषयों में, यानी कि सब्जेक्ट में। यहाँ पे पढ़ाई का सब्जेक्ट नहीं है, सब्जेक्ट को बोलते हैं ना कि आज असेंबली में ये टॉपिक पे, इस सब्जेक्ट पे आपको बोलना है, आज इन्वायरमेंट डे है तो इन्वायरमेंट डे सब्जेक्ट पे बोलना है, सब्जेक्ट क्या है, विषय क्या है, किस टॉपिक पे बोलना है, तो वही ध्यान लगाते हैं टॉपिक में, सब्जेक्ट में। कौन लगाते हैं, तो पुंसा। पुंसा का मतलब हो गया पुरुष। पुरुष कहने का मतलब जो आदमी है। तो उससे क्या होता है कि संगक होता है, यानी कि संग, लगाव उत्पन्न होता है। तेसु, तेसु का मतलब हो गया उनमें, किसमें, जो भी व्यक्ति इन सब चीजों के बारे में सोचते हैं। और यहाँ पे संधियों के बना है उपजायते। उपजायते का मतलब होता है उत्पन्न होता है, यानी किसी भी विषय के बारे में आप ध्यान लगाते हैं तो उससे लगाव उत्पन्न होता है। जैसे आप अगर दो मिनट का मोटिवेशन लिए कहीं से कि सर आज पढ़ेंगे, तो उससे पढ़ने से आपको लगाव उत्पन्न हो गया, जी सर। बाबू सोना के बारे में आजकल बहुत सोचता है सब, तो बाबू सोना से लगाव हो गया। उसके बाद क्या है कि संगका संजायते काम। अब जो ये संगक यानी कि लगाव जो होता है, लगाव संजायते, इसका भी मतलब होता है उत्पन्न होता है। अब संग से यानी लगाव से उत्पन्न होता है क्या, तो काम। काम मतलब हो गया कामना, ठीक, इच्छा, ठीक है। जैसे आज हुआ कि आज हम लोग पिज्जा खाने जाएंगे, तो पिज्जा से, पिज्जा के बारे में पहले ध्यान किए, पिज्जा से लगाव उत्पन्न हुआ।
अब लगाव उत्पन्न हुआ तो लगाव से काम यानी अंदर खाने की इच्छा हो गई। अब दुकान पे गए, मिला ही नहीं, तो काम से क्या हुआ, तो कामात क्रोधो भी जायते। भी जायते का मतलब भी यहाँ पर, सॉरी यहाँ पर अभिजायते, यहाँ पे संधि होके ओड वाला बना है, तो अभिजायते का भी मतलब क्या होता है, उत्पन्न होना ही होता है। तो काम से क्या हो जाएगा, तो फिर क्रोध आपके अंदर उत्पन्न हो जाएगा। तो यही श्लोक ये बताता है। ध्यान रखने वाली यहाँ पर ये बात है कि यहाँ पर उपजायते, देखिए यहाँ पे जो है ये है उपजायते, ठीक है, ये यहाँ पे उपजायते, यहाँ पर है अभिजायते, अभिजायते, और यहाँ पे संजायते। ये तीनों का मतलब होता है उत्पन्न होता है। तो आप कहेंगे सर यहाँ तो भी जायते नहीं, ओड वाला संधि याद कीजिए, उत्पम संधि तोड़िएगा तो अ यहाँ आ जाएगा। जी सर, क्रोध और इसको तोड़िए, और ये देखिए यहाँ पे उ रहा होगा इस टाइप से, ठीक है, इसको उपजायते इस तरीके से लिखिए, उ रहा होगा तभी ये इस तरीके से हुआ है, आपको बताए थे, ठीक है जी सर, संधि में। अब चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब पांचवें नंबर श्लोक को पढ़ते हैं और समझते हैं कि इसका मतलब क्या है। तो एक बात ध्यान में रखिए कि गीता का श्लोक है तो पहले समरी बताएंगे और फिर जो है उसका मतलब आपको डिटेल में बताएंगे। तो देखिए ये श्लोक कहता है कि कोई भी व्यक्ति यानी कोई भी व्यक्ति यानी कोई भी मनुष्य, कोई भी बंदा, ठीक है, क्रोध उत्पन्न करता है अपने अंदर, ठीक, क्या करता है, क्रोध उत्पन्न करता है, ठीक है। तो क्रोध से क्या होगा बाबू कि उसका सूझबूझ खत्म हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कि आप क्रोधित हैं तो सही सूझबूझ आपको नहीं रहेगा, किसी का भी आप पिटाई कर देंगे। अब सम्मोह का मतलब वही हुआ, अगर जो है सूझबूझ खत्म हुआ तो समझ लीजिए कि स्मृति ही नाश हो गया। स्मृति का भी मतलब वही हुआ, आपका जो सोचने की शक्ति है, समझने की शक्ति है, लर्निंग पावर है, वो खत्म, छीन हो गया वो। अब स्मृति नाश हो गया तो स्मृति से आपका बुद्धि भी नाश हो जाएगा, और बुद्धि नाश हुआ तो सब कुछ नाश हो जाएगा। यही ये श्लोक जो है हमें बताता है। अब डिटेल में समझिए। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण जो है वो कहते हैं कि क्रोधाद भवती, यहाँ पे जो है भवती का यहाँ पे एक ही साथ लिख दिया, इसको जो है आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, टेंशन नहीं लीजिए, एकदम बहुत भर भर के डिटेल में सारा चीज करा रहे हैं। इससे क्या होगा कि थोड़ा चीज भी आपको याद रहेगा तो एकदम बोर्ड में आप झंडा गाड़ दीजिएगा। तो कह रहा है कि क्रोधाद भवती, ठीक है, अगर क्रोध होता है तो उससे भैया होता है सम्मोह, यानी कि सूझबूझ खत्म, सम्मोह हो गया, उसी में टेंशन हम फुल फायर है।
और सम्मोह है तो उससे क्या होता है, तो स्मृति, ठीक है, स्मृति क्या होता है, तो विभ्रमम, भ्रमम नहीं, माफ कीजिएगा, विभ्रम यानी कि नष्ट होता है। विभ्रम का मतलब हुआ नष्ट हुआ। अब स्मृति आपका क्या हुआ, तो वही भ्रंशाद यानी कि खत्म हुआ। अब इससे बुद्धि का नाश हो जाएगा, और बुद्धि का नाश हुआ तो फिर आपका प्रणशयति हो जाएगा। प्रणशयति का मतलब होता है सर्वनाश, तब आपका क्या हो जाएगा, सर्वनाश हो जाएगा। तो यही एक प्रोसेस है। अब जो है छठा श्लोक से है आपको पढ़ना। चलिए अब पढ़ते हैं। देखिए सबसे पहले आपको श्लोक का समरी बताते हैं कि श्लोक का मतलब क्या है। तो इस श्लोक के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण कहना चाहते हैं कि हे अर्जुन, तुम क्या करो, तो सबसे पहले जो पापी हैं, पापी है उसका क्या कर दो, तो अंत कर दो, जो ज्ञान विज्ञान का नाश करते हैं। तो पापी का मतलब ये हो गया काम और क्रोध, ठीक है, काम मतलब कामना और क्रोध। उसके बाद भगवान कहते हैं कि अपनी इंद्रियों को बस में करने के लिए, ठीक। अब ये तो हुआ समरी, अब डिटेल में आपको बताते हैं। देखिए यहां पर क्या है, तस्मात है। तस्मात का मतलब होता है बाबू इसलिए। फिर आप देखेंगे ये वाला त है, पढ़ते मैं आपको पढ़ाएंगे महत्वम वाला में, तो यानी डबल त है, तो एक हो गया त्वम, त्वम का मतलब तुम। फिर है इंद्रिय, इंद्रिय का मतलब हो गया वश में करो। यहाँ पे ये बताना चाह रहे हैं इंद्रियान का मतलब वश में करो, किसको, तो इंद्रियों को। इंद्रियों को कहने का मतलब है जो हमारा आंख है, नाक है, कान है, ये सभी एक इंद्रिय है, इसको क्या करो, बस में करो। नियम में का मतलब होता है करके, एकदम बस में करके। वर्तर स्व, इसका मतलब हो गया ये अर्जुन जी को कहा गया, वो भरत कुल में पैदा लिए थे, ठीक है, भरत कुल के सबसे सर्वश्रेष्ठ व्यक्तियों में से एक थे। वो कहते हैं ना फलना कुल में पैदा लिया, इसलिए उनको ये उच्चारण करते हैं भगवान श्री कृष्ण, ठीक है। भरत स्व, ठीक है, कहीं कहीं भरत ऋष्व भी बोला जाता है, कोई दिक्कत नहीं। तो भगवान श्री कृष्ण का कहना ये था कि हे अर्जुन, तुम क्या करो, तो इंद्रियों को बस में करो, ठीक। वैसी इंद्री जो क्या है, तो पाप मानम है, यानी पापी है, काम क्रोध से वो लिप्त है। जैसे आप देखेंगे कि आंख है, वो एक प्रकार का इंद्री है, तो आपके किसी दोस्त के पास छोटा कार है और उसके बगल वाला के पास बड़ा कार है। अब उसका आंख का इंद्री लालच किया कि अरे बाप रे, हमारे पास भी इतना ही बड़ा कार होता। अब इससे क्या होगा बताइए, तो इससे पैसा नहीं है तो क्या करेगा। देखते कहीं कहीं आप देखते हैं कि आईफोन खरीदने के लिए, कार खरीदने के लिए बैंक में डाका डाल दिया, किसी का किडनैप कर लिया, हत्या कर लिया, मारपीट कर दिया, लूटपाट कर लिया। तो इससे क्या हो गया, जो ज्ञान विज्ञान है उसका नाश हो गया। ज्ञान विज्ञान कहने का मतलब है जो, जो समझदारी है उसका क्या हो गया, नाश हो गया।
तो वही श्री कृष्ण कहते हैं कि ऐसे पापियों का इंद्रियों को बस में करो, और ये जो काम क्रोध जो है, पाप मानम का मतलब होता है पापी, तो यहाँ पे पापी कौन है? काम और क्रोध। काम मतलब कामना, किसी चीज की प्रतीक्षा, उसका क्या करो तो प्रजही करो, यानी कि उसका दमन कर दो। होनम का मतलब इसे जो ज्ञान विज्ञान को क्या करता है, नाश करता है। आगे चलते हैं सातवें नंबर श्लोक पे। अब देखिए अर्जुन उवाच, इस श्लोक के माध्यम से अर्जुन ये पूछते हैं कि हे भगवान, इस चंचल मन को कैसे बस में करें। अब देखिए आपका जो प्रॉब्लम है लाइफ का, मोटिवेशन है, बैकलॉग है, टाइम टेबल फॉलो नहीं हो रहा है, ये श्री कृष्ण भगवान आपको बताएंगे कि किस तरीके से करना है। समझ गए जी सर। श्री कृष्ण जी से बड़ा दुनिया में कोई टीचर नहीं है, न है न था और न आएगा, ठीक है, इसलिए उनसे बड़ा कोई भी नहीं। तो ये जो चैप्टर है अभ्यास वशगम मना, पढ़ाई तो किए हैं तो मार्क्स तो आएगा ही एग्जाम में, अपना आप पे भी ये लागू कीजिएगा, एकदम जय जय हो जाएगा आपका, ठीक है। आप यूट्यूब पे तलाशते रहते कोई मिल जाए, कोई लड़का फड़का जो हमको मोटिवेशन दे दे, हमको उपाय बता दी, यही उपाय है जो श्री कृष्ण सुझाएं। अब अर्जुन जी कहते हैं कि चंचलम ही मना कृष्ण, हे कृष्ण, हे कृष्ण जी, हे कृष्ण भगवान, हे कृष्ण, ही यानी निश्चित ही मन जो है वो क्या है, तो चंचल है, प्रमाथी है। प्रमाथी का मतलब होता है मथनशील। अब आप कहेंगे सर मथनशील ये क्या चीज है, तो जैसे आप कहेंगे कि दिमाग का दही होना, वही मथनशील है। जैसे अभी आप सोचते हैं कभी कभी कि अरे चार महीने बोर्ड में बचे हुए हैं, अरे एक महीने अब बचे हुए, दो महीने बचे हुए, अरे कल ही बोर्ड एग्जाम है, है कि नहीं जी सर। सिलेबस कंप्लीट नहीं, ये कंप्लीट करना है, वहाँ वीडियो चल रहा है, उस चैनल से देखना है, वो पूछना है, वो स्कूल, वो टीचर, ये फलाना, ये बुक, वो, लगता है कभी कभी दिमाग का दही हो गया, इतना सोचने लगते हैं। वही मन तो दिमाग का दही कर देता है। बलवद है भैया, ये बलवान है, दृढ़म है, दोनों अलग शब्द है। दृढ़म का मतलब है ढीठ। जैसे कुछ को कहिए क्लास में क्वेश्चन आंसर करना है, करते ही नहीं, ढीठ है, नहीं करेंगे। तस्याम उसका, निग्रहम, निग्रहम का मतलब होता है नियंत्रण, मानने का मतलब मानना, मतलब कि करना। वायोरिव वायु के, सुदुष्कर्म कठिन, बहुत कठिन, सुदुष्कर्म का मतलब होता है बहुत कठिन। यानी कि कहना, ये भगवान श्री कृष्ण का कहना है, आ, ये सॉरी माफ कीजिएगा अर्जुन का, कि हे भगवान श्री कृष्ण, तो मन चंचल है, मथनशील है, बलवान है, दृढ़ है, और उसका नियंत्रण लेना, उसका नियंत्रण में आना, ये वायु के नियंत्रण करने जैसा बहुत कठिन है या उससे भी कठिन है। जैसे आपको कहें मुट्ठी में हवा को पैक करके रखिए, आप रख पाएंगे? नो सर, निकल जाएगा। मन उसी तरह चंचल है। ये भगवान श्री कृष्ण से अर्जुन जी पूछते हैं। चलिए अब आखिरी श्लोक बताते हैं आपको। तो इस पे भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं श्री भगवान उवाच। ठीक है, आपको शुरू में ही बताया कि ऊ वाचा यहाँ पे ये लग गया हुआ है, बीच में ऊ नहीं लगता है जी सर ये, ठीक है, छोटी ऊ रहा होगा इसलिए इस तरीके से बड़ी ऊ होता तो इस तरीके से। श्री भगवान उवाच, नुवाच, भगवान उवाच यानी भगवान बोलते हैं। क्या बोलते हैं सुनिए, बोलते हैं असंशयम, नए तत्पुरुष समास यहाँ पे है, याद करके रखिए, जैसे न संशयम असंशयम, ठीक है, असंशयम यानी कि निश्चित ही निसंदेह ही, महाबाहो यानी महान शक्तिशाली अर्जुन, अर्जुन को कहा गया यहाँ पे। मनो यानी कि ये जो मन है ये क्या है, तो दुर्निग्रहम है। दुर्निग्रहम का मतलब होता है कठिनाई से नियंत्रण में किसी चीज को करना, कठिनाई से नियंत्रण में होगा। ये चंचलम, चलम का मतलब हुआ चंचल, ठीक, कि हे अर्जुन, भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि हे महाबाहो, हे अर्जुन, निश्चित ही निसंदेह, इस पर कोई संदेह नहीं किया जा सकता कि मन जो है ये कठिनाई से नियंत्रण में होता है, चंचल है, लेकिन अभ्यासेन, अभ्यास से तू, यानी कि अभ्यास से तुम कौन्तेय, कौन्तेय का मतलब यहाँ पे हो गया कुंती पुत्र, ठीक है, कुंती का पुत्र। तो श्री कृष्ण अर्जुन जी जो कुंती के पुत्र थे इसलिए उनको कौन्तेय भी कहा गया है, ठीक। तो पहले के ज़माना में इसी तरीके से किसी से बात होता था, एक नाम से नहीं, उनके ख्याति तरह तरह के नामों से। महाभारत आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। हे हे कुंती पुत्र, अभ्यास से क्या हो सकता है, ये मन जो है बस में आ सकता है। वैराग्यं च गृहाते, इसके लिए तुमको क्या करना होगा, तो वैराग जो है, वैरागीन यानी कि वैराग, वैराग का मतलब हुआ किसी चीज़ से संतोष नहीं हो जाना, लगाव नहीं होना, वैरागी हो जाना, किसी चीज़ से मोह माया नहीं होना, उसको गृहाते ग्रहण कर लो, तुम्हें कोई टेंशन नहीं है, ठीक। जैसे आज कल कोई गरीब है तो उसको किसी चीज़ का टेंशन है, अब अंबानी है तो उसको भर दिन टेंशन है, क्या है नहीं है, पैसा होके भी, तो वैराग धारण कर ले, सारा संपत्ति दान कर दे। तो इसका मतलब ये नहीं भगवान श्री कृष्ण बताना चाह रहे थे, बताना ये चाह रहे थे कि किसी चीज़ के प्रति उतना लगाव नहीं रखना चाहिए। जैसे आप लोग पढ़ रहे हैं, सर मेरे 99% आने चाहिए, सर 100 में 100 साइंस में आना चाहिए, मैथ में आना चाहिए, ठीक है, ठीक है, ईमानदारी से आप पढ़िए, अगर एक दो नंबर कम ही आ गया तो आ गया, अब उसके लिए पागल थोड़ी होंगे, ठीक। तो मन को एकदम आप लोग अभ्यास से क्या कर सकते हैं, कंट्रोल में कर सकते हैं। छठा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है राष्ट्रम संरक्षयमेव ही। इसका मतलब क्या हुआ कि राष्ट्रम यानी कि राष्ट्र जो देश है वह ही मतलब निश्चित ही, संरक्षे, संरक्षयम का मतलब हुआ संरक्षण कि, और एव का मतलब हुआ ही, यानी कुल मिला के इस चैप्टर का हिंदी ये हुआ कि हमारा जो राष्ट्र है, हमारा जो देश है, वह निश्चित ही संरक्षण करने योग्य है। यानी कि हमारा जो देश है उसकी हमें क्या करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए। ठीक, हमारा ये फर्ज है। अगर हमारे देश पे कहीं खतरा है और हमारा उसमें कुछ भी योगदान हो सकता है जिससे खतरा टल जाए, तो हमें बेझिझक योगदान देना चाहिए। यही ये चैप्टर सिखाता है। इस चैप्टर में स्टूडेंट कहानी जो है वह महाभारत के समय से उठाई गई है, ठीक है। और आप देखेंगे कि इस कहानी में अर्जुन जी आएंगे, भगवान श्री कृष्ण आएंगे, युधिष्ठिर आएंगे, सब आएंगे और आपको कहानी पता चलेगा कि राष्ट्र की रक्षा क्यों करनी चाहिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं कि आपके MANIKA BOOK में क्या है कि कोई भी चैप्टर स्टार्ट होने से पहले वहाँ पर क्या होता है, आगे में वार्तालाप होता है। वार्तालाप का मतलब हो गया बातचीत, भले बातचीत आपस में दोस्तों का हो, टीचर का हो, स्टूडेंट का हो, लेकिन एक बातचीत रहता है जिसको भी पढ़ लेना जरूरी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो कहते हैं ना माता दुर्गा के पूजा में माँ दुर्गा पूजा समिति अब तमाम भक्तजनों का हार्दिक अभिनंदन करती है। तो उसी तरह हर साल की भांति इस साल भी, ठीक, इस चैप्टर में हर एक चैप्टर में वार्तालाप दिया हुआ है। अब जो है ये जो चैप्टर है भाई, ये आया कहाँ से इन बच्चों के बीच? तो कहानी की शुरुआत होती है कि विद्यालय बालचारा नाम शिविरम, यानी कि विद्यालय का क्या लगा हुआ है, तो बालचारा नाम शिविरम, यानी कि विद्यालय का एक कैंप लगा हुआ है। जैसे आप देखेंगे कि आपकी स्कूल वाले आपको कहीं ले जाते हैं घुमाने के लिए, हालांकि इधर जो, अ, हिंदी क्षेत्र है अपने देश का, जैसे यूपी, बिहार, झारखंड, इधर तो बहुत कम ऐसे स्कूल वाले जो बच्चों को ले जाते, फीस ले लेते, ले नहीं जाते, ठीक। तो जो विद्यालय का कैंप लगता है, आप लोग टीवी सिनेमा में देखते होंगे, नोबिता डोरेमोन में देखते होंगे कैंप लगा रहता था जी सर, तो उसी टाइप का एक स्कॉट कैंप जो है लगा हुआ है। सायं यानी कि शाम का समय है, सर्वे यानी कि सभी, स्व अनुभवान श्रावयंती, स्व अनुभवान का मतलब होता है सभी, अपने, स्व का मतलब हुआ अपना, क्या अपना, तो अनुभवान यानी कि अनुभव जो है, श्रावयंती यानी कि सुनाने का काम कर रहे हैं, ठीक है। अब जो है बातचीत हुआ, तो आजकल तो बातचीत होता है कि कौन बिग बॉस जीत रहा है तो कौन हार रहा है, तो कौन क्या कर रहा है, कौन कितना रन मार रहा है, ठीक है। लेकिन उस तरीके की बातचीत यहाँ पे नहीं हो रही, यहाँ पे कुछ जानकारी वाला बातचीत हो रहा है। तो ध्रुव कहता है कि विचित्र यानी कि विचित्र है, क्या विचित्र है ध्रुव बाबू, तो अयम यानी कि यह संसार, यानी ध्रुव का कहना है कि विचित्र है क्या, तो यह संसार जो है एकदम विचित्र है।
केचन, केचन का मतलब हो गया कुछ, कुछ महापुरुषा यानी कि कुछ महापुरुष महात्मा गांधीवत यानी कि महात्मा गांधी अहिंसाया पाठम पाठयन्ति यानी कि कुछ महापुरुष ने, महात्मा गांधी जैसे महापुरुष ने हमें क्या पढ़ाया, अहिंसा का पाठ पढ़ाया और उन्होंने बताया कि हिंसा से हमारा ही नुकसान होता है। अन्य च आणविक अस्त्राणाम निर्माणम विधाय जगत संहारम कर्तुम इच्छन्ति। विधाय का मतलब हो गया करके, लेकिन अन्य च यानी कि दूसरा कोई इसी दुनिया में आणविक अस्त्राणाम, आणविक अस्त्राणाम का मतलब हो गया बड़े बड़े अस्त्र शस्त्र, जैसे परमाणु बम जैसा बम हो गया, ठीक है, वो एटम बम बना के क्या करते हैं, तो इस संसार का संहारम, संहारम का मतलब हुआ खत्म कर देना, संसार को खत्म करने की इच्छा रखते हैं, जैसे ओसामा बिन लादेन, ठीक है, हाफिज सईद, ठीक, जैसे अभी नया नया जो भी आतंकवादी सब चल रहा है उसका ले लीजिए नाम, ठीक है, तो वो सब क्या था, वो सब भी प-, मतलब जानकारी उस सब के पास था, तभी तो साइंस का, तभी तो ऐसा ऐसा बम बना देता आतंकवादी सब। तो वही ये ध्रुव बोलना चाहता है कि कुछ महात्मा गांधी जैसे यहाँ पर बड़े ज्ञानी हुए जो हमें अहिंसा का पाठ पढ़ाएं, और बहुत सारे ऐसे आतंकवादी हुए इसी दुनिया में जिन्होंने ऐसा ऐसा अस्त्र शस्त्र बना के क्या किया, तो दुनिया को ख़त्म करने की इच्छा जताई। उसके बाद सिद्धार्थ बोलता है वस्तुतः यानी कि वास्तुतः, वस्तुतः मतलब क्या हो गया, हाँ वास्तव में विज्ञानस्य सत्य प्रयोग, अगर हम लोग विज्ञानस्य विज्ञान का सत्य प्रयोग करें तो राष्ट्रस्य कल्याणाय यानी कि राष्ट्र का क्या होगा, तो कल्याण होगा। और यहीं पे कहता है कि अगर दुरुपयोग करें तो विनाशाय भवति, तो राष्ट्र का क्या होगा, विनाश ही होगा। अब जैसे मान लीजिए कि हम लोग के पास कोई परमाणु बम बनाने का, या मान लीजिए भविष्य में कोई ऐसा बम आए, जैसे अगर कोई मान लीजिए एक ऐसा टेक्निक हम लोग के हाथ लग गया, भारत के हाथ लग गया, जिससे पूरे दुनिया का कल्याण हो सकता है, तो हम लोग वो टेक्निक दूसरे देशों को देंगे, उसके बदले वो हमें कुछ पैसे देंगे, उससे क्या होगा, तो देश में रोड रास्ता बनेगा, देश का विकास होगा विज्ञान की वजह से। और मान लीजिए कि हम एक ऐसा बम बनाए और दुनिया पे छोड़ दे, तो वो सब के पास भी जितना बम बारूद होगा हम लोग पे छोड़ देगा, तो हम लोग के देश का क्या हो गया, विनाश हो गया। तो सदुपयोग करेंगे तो राष्ट्र का कल्याण होगा, दुरुपयोग करेंगे तो विनाश होगा। समझ रहे हैं कि नहीं बात को? अब जैसे यूपीआई बनाया भारत, यूपीआई बना कि नहीं बना? यस सर। अब यूपीआई देश विदेश में चल रहा है। अब मान लीजिए यूपीआई के थ्रू कंपनी, तो यूपीआई भारतीय है, सरकार की कंपनी है, अब मान लीजिए उसके थ्रू विदेशों से हम लोग पैसा उसमें से उड़ाना शुरू कर दे, तो विज्ञान का प्रयोग से दुरुपयोग करेंगे, सब हम लोग पे हमला कर देगा। तो यही बताना चाह रहा है कि कोई भी देश जो है विज्ञान के प्रयोग से अपना कल्याण भी कर सकता है और दुरुपयोग से अपना विनाश भी कर सकता है। उसी पे सुश्रुता बोलता है आम हाँ दुरुपयोग तो अभिशाप एव, एव का मतलब हुआ ही, अभिशाप का मतलब एक श्राप है, दुरुपयोग करना तो ही अपने आप में एक श्राप है। अब श्राप का मतलब ये हो गया कि मान लीजिए आप पे आके कोई बम छोड़ दे, जैसे पाकिस्तान पे कोई भी आके बम छोड़ देता है, क्यों? क्योंकि वो सबको परेशान करता रहता है, ठीक है, फालतू का। तो उसके लिए तो विज्ञान एक अभिशाप हुआ कि उसको काहे भगवान टेक्निक बनाना सिखा दिए कि वो दूसरा पे हमला करता है उसी पे हमला हो जाता है, तो उसके लिए कभी शाप हुआ, वही यहाँ पे बताना चाहता है। उसके बाद चरका जो है वो कहता है कि विदितम, विदितम का मतलब हुआ क्या तुम जानते हो, क्या, किम क्या, युष्माकम यत, यत का मतलब हो गया कि, कितना बार आपको बताएं, प्राचीन काले अपि आणविक अस्त्राणाम मानवेशु प्रयोग निषिद्ध आसीत। क्या तुम्हें पता है कि प्राचीन काल में भी आणविक अस्त्राणाम, आणविक अस्त्राणाम का मतलब हो गया बाबू, अस्त्राणाम का मतलब हो गया अस्त्र शस्त्र, और आणविक का मतलब हो गया बड़ा खतरनाक, जैसे परमाणु बम, एटम बम। तुम्हें पता है पहले के काल में भी ऐसे ऐसे, अब आप कहेंगे सर पहले के काल मतलब महाभारत के टाइम पे भी अस्त्र शस्त्र होता था, तो होता नहीं था, ब्रह्मास्त्र ये वो तीर धनुष से लड़ाई होता था, तो तीर धनुष अस्त्र शस्त्र नहीं है। आपको अभी आगे जब पढ़ेंगे ना तो आपको पता चलेगा कि पहले के ज़माना में भी परमाणु बम से खतरनाक अस्त्र शस्त्र होता था, ठीक है। चलिए अब आपको आगे पढ़ाते हैं। तो वही बताना चाह रहा है कि चरक की पहले भी अस्त्र शस्त्र जो है मानव पे प्रयोग करना वर्जित रहता था, अपनी सुरक्षा के लिए लोग रखते थे। ध्रुवा कहता है कि किम पुरा अपि एतादृशानि अस्त्राणि आसान यसाम मानवेशु प्रयोग वर्जित आसीत, यानी पूरा मतलब हो गया पुराने समय में जो अस्त्रानी थे वही बात को ये कहता है कि वर्जित था, किस पे, मानवों पे प्रयोग करना। सिद्धार्थ बोलता है किम, किमिदम सत्यम, किमिदम सत्यम का मतलब, किमिदम का मतलब हो गया क्या यह सत्यम यानी कि सत्य है, आश्चर्यम ये तो बहुत आश्चर्य की बात है। चरक बोलता है प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, चरक बोलता है कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है, ये कहावत है कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या जरूरत है। अगर हम बोले कि आपका स्कूल में पानी नहीं है, आप प्रिंसिपल बोले कि नहीं हम तो मिनरल वाटर दे रहे हैं, अब प्रत्यक्ष रूप से सामने में वहाँ पानी है ही नहीं, तो उसको क्या सबूत की जरूरत है, पानी सामने में है ही नहीं, ठीक, यानी कि जो सामने दिख रहा है उसको क्या सबूत मांगेगा कि है कि नहीं, प्रत्यक्ष को क्या प्रमाण की जरूरत है। राष्ट्र, राष्ट्र, राष्ट्र संरक्षण में ही, मतलब ये जो चैप्टर है निश्चित ही राष्ट्र की रक्षा करनी चाहिए। अयम पाठ, इस पाठ में यह पाठ महाभारत आधारित, यानी कि यह पाठ महाभारत पर आधारित है। एतम पठित्वा ज्ञासाम, और चरक बोलता है कि इस पाठ को पढ़ते ही पता चल जाएगा कि तुम्हें ये पता चल जाएगा कि कैसे कैसे अस्त्र शस्त्र होते थे और कैसे वो वर्जित थे और किस तरीके से लोग उसका उपयोग करते थे या दुरुपयोग करते थे। चलिए अब कहानी जो है स्टार्ट होती है महाभारत के सीन से। तो यह एक नाटक्यांश वाला चैप्टर है, इस चैप्टर से क्वेश्चन आंसर एकदम आएगा ही आएगा, तो काफ़ी अच्छा ढंग से इसको प्रिपेयर करना है। नाटक्यांश वाला चैप्टर का मतलब हुआ नाटक वाला चैप्टर, जैसे उसमें कैरेक्टर आएंगे बार बार। जैसे देखिए कोई कहानी नहीं है, मतलब नाटक भी तो कहानी नहीं होता बाबू, लेकिन द्रौपदी है, युधिष्ठिर है, फिर द्रौपदी है, एक नाटक टाइप का आपको लगेगा, एक मंच लगेगा। चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को पढ़ना। अब एक बात आपको बता देते हैं, ये जो चैप्टर है ये महाभारत का ही एक छोटा सा छोटा सा नन्हा सा मुन्ना सा क्या है, एक पार्ट है। अगर महाभारत के बारे में आपको पहले से जानकारी होगी तो ये चैप्टर आपके लिए कुछ भी नहीं है। अगर महाभारत के बारे में जानकारी नहीं होगी, ठीक है, आप समझते ही नहीं होगा कि महाभारत भाई है क्या, अर्जुन भीम ये सब है कौन, तो फिर इसमें थोड़ा थोड़ा दिक्कत होगा। लेकिन आप घबराइए नहीं, आपको सब एक ओवरव्यू पहले दे देते हैं। देखिए यहाँ पर यह है एक नाटक्यांश यानी कि नाटक वाला चैप्टर, ठीक। तो नाटक वाला चैप्टर का मतलब ये होता है कि एक प्रकार की स्टोरी ही रहती है, लेकिन उसमें अलग-अलग कैरेक्टर अपना अपना बात बोलते रहते हैं। ऐसे चैप्टर को नाटक्यांश यानी कि नाटक वाला चैप्टर कहा गया है। इस चैप्टर का क्या होता है, हो सकता है कि आप अपने स्कूल के प्रोग्राम में भी पेशकश कर सकते हैं। कैसे एक नाटक होता है जी सर, तो उससे पहले एक सीन क्रिएट होता है ना नाटक में। जैसे मान लीजिए कि क्लासरूम में टीचर और स्टूडेंट का कुछ कॉमेडी आप लोग कर रहे हैं टीचर डे के मौके पे या 15 अगस्त के मौके पे, तो एक क्लासरूम बना दिया जाता है ना डुप्लीकेट स्टेज पे जी सर। तो समझ लीजिए वही एक मैदान, मतलब एक नाटक वाला मंच है। और ये जो महाभारत का जो युद्ध हुआ था, ध्यान से सुनिएगा, तो महाभारत का जो युद्ध है यानी लड़ाई है, अब वह अपने लगभग अंतिम चरण में चल रहा है। शुद्ध हिंदी में बताएं, अब समझ लीजिए अपने भाषा में, जैसे क्रिकेट मैच चलता है 50 ओवर का, तो जब 45 यानी कि 45 ओवर होने वाला होता है या 47 ओवर हो चुका होता है, तो हम क्या बोलते हैं कि अरे अब ये मैच अंतिम दौर में है, यानी कि लास्ट मोमेंट में है। जैसे कोई कोई रियलिटी शो चलता है टीवी पे, तो उसका जब फिनाली होने वाला रहता है, उससे 10 दिन पहले आप क्या कहते हैं कि अब सब छंटा चुका है, ये लास्ट मोमेंट पे चल रहा है, ये लास्ट मोमेंट है। तो समझ लीजिए महाभारत युद्ध का ये लास्ट मोमेंट ही है। मूवमेंट क्या बोलते हैं, मोमेंट, यस सर मोमेंट है। मूवमेंट मतलब तो आंदोलन होता है। तो इस सीन में क्या है समझिए, इस सीन में क्या है कि अभी जो है महाभारत के युद्ध में द्रौपदी जो है, द्रौपदी का नाम आप सुने होंगे, द्रौपदी का जो है, द्रौपदी के जो पुत्र है उनका वध हो चुका है, उनका मतलब कि हत्या हो चुका है। पांडव कौरव का लड़ाई हुआ था महाभारत, आपको पता ही होगा जी सर, हत्या हो चुका है। और अभिमन्यु भी मारा जा चुका है, ठीक, अभिमन्यु जो है वो मारा जा चुका है। अब देखिए होता क्या है, शांति से समझिए। अब आप कहेंगे सर ये युद्ध क्यों हुआ, कैसे हुआ पांडव कौरव की लड़ाई, तो, तो महाभारत अलग ही टॉपिक है, लेकिन फिलहाल के लिए समझिए, समझिए कि युद्ध चल रहा है महाभारत का। महाभारत तो आपको पता होगा जी सर, युद्ध चल रहा है। युद्ध में द्रौपदी के जो पुत्र हैं वो मारे जा चुके हैं। द्रौपदी कौन, तो पांडवों की जो पत्नी है वो, उनकी जो है युद्ध में मारे जा चुके हैं। कौन, द्रौपदी के पुत्र।
अब युद्ध भूमि में क्या होता है, तत्पुत्र शोक संतप्ता, यानी कि पुत्र के शोक से विचलित। अब किसी के बेटा का हत्या हो जाएगा तो तो विचलित होगा ही। युधिष्ठिर, भीम, द्रौपदी, ये तीनों जो हैं रणभूमौ प्रविशन्ति, प्रविशन्ति यानी कि रणभूमि में प्रवेश करते हैं। इमेजिनेशन कीजिए, युधिष्ठिर, भीम और द्रौपदी तीनों रणभूमि में प्रवेश किए, पुत्र का जो शोक है उसको लिए हुए। अब समझिए आगे का मतलब, देखिए आगे का मतलब क्या है। अब द्रौपदी जो है बोलती है दीर्घम निश्वस्य, ये बोली नहीं, ये दीर्घम निश्वस्य का मतलब होता है एकदम गहरी सांस लेते हुए, हा हंता हा हंता। जैसे किसी का मान लीजिए किसी के घर में कोई दुख घट जाए, दुख की घड़ी, या आपके साथ कुछ हो जाए तो आप बोलेंगे वो उस टाइप से। किम इदम घोरम आपतीतम, किम इदम घोरम आपतीतम, यानी कि क्या, किम का मतलब क्या यह घोर आपत्ति है। द्रौपदी बोलती है कि क्या यह घोर आपत्ति आ गई। पाप कर्मणा द्रोणिना मे पुत्रा भ्रातरा च हता, यानी कि पापी द्रोणिना, द्रोणिना ने क्या किया तो मेरे पुत्र और भाइयों को क्या कर दिया, युद्ध में मार दिया। अब आप कहेंगे कि सर ये द्रोणिना कौन था, ये कौन था? तो द्रोणिना अश्वत्थामा था। महाभारत के लड़ाई में अश्वत्थामा का नाम आप सुने होंगे, जो गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र थे। तो सर यहाँ द्रोणिना क्यों लिखा हुआ है? तो गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र होने के कारण उनको द्रोणिना भी कहा जाता था, ठीक है, ठीक, द्रोणिना भी कहा जाता था। पहले जमाने में ऐसे ही होता था, एक के बहुत सारे नाम रहते थे। तो द्रोणाचार्य के पुत्र जो थे उनका नाम था अश्वत्थामा, लेकिन वो द्रोणाचार्य के पुत्र थे तो उनको द्रोणिना भी कहा जाता था। वही द्रौपदी ने बोला कि द्रोणिना ने मेरे पुत्रों को मारा, पुत्रा यानी बहुत सारे पुत्रों को, भ्रात्रा यानी कि भाई का क्या कर दिया, च हता, हता का मतलब हत्या कर दी। अग्नि इव दहति माम अयम शोका, और अग्नि इव दहति, और ये जो आग है मेरे अंदर एकदम, यह जो शोक है एक आग बन के मेरे अंदर आग जल रही है इसके बारे में। अब किसी के बेटा का हत्या हो जाए, किसी के भाई का हत्या हो जाए तो उसको दुख नहीं होगा, ऊपर से लेडीज वाली बात तो दुख तो होगा ही। अब जैसे ये बोलती हैं द्रौपदी, उसके बाद युधिष्ठिर बोलते हैं कि सुबह, सुबह का मतलब हो गया कि किसी को सम्मानित करना, हे श्रीमती, हे सुबह, हे महे, हे एड्रेस करते हैं ना आप किसी को सर मैडम, उसी तरह हे सुबह यानी शुभ लक्षणों वाली। धैर्यम धार्य, धैर्य धारण करो, पेशेंस रखो। क्या करो, पेशेंस रखो।
नूनम तब पुत्रा वीरगतिम ए प्राप्त। नूनम का मतलब होता है निश्चय ही, तो यानी तुम्हारे पुत्र जो है वीर गति को प्राप्त हुए होंगे। वीर जननी त्वम शोचितम न अहर्षि। अहर्षि का मतलब हो गया योग्य, उसके कैपेबल, और कैपेबल नहीं मतलब योग्य नहीं कहते हैं एकदम, हाँ जैसे यह इस पद के लिए योग्य है, यानी यह इस पोजीशन के लिए कैपेबल है। यानी युधिष्ठिर बोलते हैं कि हे वीर जननी, यानी वीर जननी, जननी का मतलब क्या हो गया माता, वीर जननी का मतलब हो गया वीरों की माता। हे वीरों की माता, तुम ऐसा न सोचने योग्य है, यानी कि तुम ऐसा सोची, तुम का मतलब हो गया शोक, इस शोक में नहीं रहो। यानी द्रौपदी जो है दुखी हो, हो यहाँ पर सीन ऐसा है कि द्रौपदी दुखी है अपने पुत्र और भाइयों की हत्या से। तो युधिष्ठिर समझाते हैं कि हे शुभ लक्षणों वाली द्रौपदी, तुम धैर्य धारण करो, पेशेंस रखो, निश्चित ही तुम्हारे पुत्र क्या हुए होंगे, तो वीर गति को प्राप्त हुए होंगे। और जो वीरों की माता है वह शोक नहीं करती अपने पुत्र के जाने पे, वह गर्व करती। ठीक, ये बात युधिष्ठिर बोलते हैं। उसके बाद, उसके बाद क्या होता है, ध्यान से देखिएगा। उसके बाद द्रौपदी बोलती है कि कथम मंद भाग्य अहम धैर्यम धारयामि। कथम मंद भाग्य यानी कैसे मैं अभागी धैर्य धारण करूं। मतलब मंद भाग्य का मतलब ये होगा कम भाग वाली। अब मान लीजिए कि जिसके पुत्र का हत्या हो जाए, भाई का हत्या हो जाए, तो कहेगा मैं तो अभागी हूँ, भाग्य नहीं है मेरे पास, तो मैं कैसे धैर्य धारण करूँ। यावत, यावत का मतलब जब तक, असौ कु, कुकर्मा न दंड्यते तावत अहम इत न गमिष्यामि अत्र प्राण त्यागम च करिष्यामि। और द्रौपदी संकल्प करती है कि जब तक असौ कुकर्मा यानी कि जब तक वो जिसने मेरे पुत्रों की, मेरे भाइयों की हत्या की है उसको दंड नहीं मिलेगा, तावत तब तक मैं न यहाँ से गमिष्यामि, गमिष्यामि का मतलब न जाऊंगी, और अत्रैव, यह अत्रैव का मतलब यहीं पर, प्राण त्यागम च करिष्यामि, यहीं पे अपना क्या कर दूंगी, प्राण त्याग दूंगी। अब जैसे ही आपको द्रौपदी बोलती है तो युधिष्ठिर बोलते हैं कि हे प्रिय माम एवं बुरियाया, बुरियाया का मतलब हुआ चाहिए, माम, माम नहीं है, माफ कीजिएगा, माँ, माँ का मतलब हुआ यहाँ पे मत, यानी कि ऐसा आपको मत बोलना चाहिए, ऐसा नहीं बोलिए कि मैं अपना प्राण ही यहाँ पे त्याग कर दूंगी। स पाप कर्मा कुत्र गत इति न जानी। स, स का मतलब हो गया वह पुल्लिंग में, और स्त्रीलिंग में सा। स पाप कर्मा यानी कि वह जो है पापी, कुत्र मतलब कहाँ, गता मतलब गया, इति न जानीम यह नहीं जानता हूँ।
अति दूरम किंचित, यानी अति दूरम का मतलब हो गया बहुत दूर, किंचित यानी किसी दुर्गम वनम, दुर्गम वनम का मतलब हो गया एकदम घने जंगल में, प्रविष्ट भवेत, वह किसी घने जंगल में चला गया। अब आप कहेंगे सर युधिष्ठिर, युधिष्ठिर के भी तो पुत्र की हत्या हो चुकी है, द्रौपदी का पुत्र युधिष्ठिर का ही पुत्र हुआ। जी सर, तो सर युधिष्ठिर इस तरीके से क्यों नहीं खोज रहे थे जिसने उनके पुत्र की हत्या की? तो युधिष्ठिर जो थे वो थोड़े से शांत स्वभाव के थे। द्रौपदी जो है भीमम प्रति, भीमम प्रति का मतलब हो गया भीम की ओर देखते हुए, हे आर्यपुत्र छत्र धर्मम छत्र धर्मम अनुस्मरणम माम शोकाग्रत रक्ष। हे आर्यपुत्र क्षत्रिय धर्म को अनुस्मरणम, अनुस्मरणम का मतलब है याद करते हुए मेरे शोक का क्या करो तो रक्षा करो, मेरा जो शोक है उसको मतलब रक्षा करो, मेरे पुत्र की जिसने हत्या की है उसको क्या करो मार डालो। अब द्रौपदी यहाँ पे भीम को क्यों कहती है सो समझिए, क्योंकि पांडव भाइयों में भीम जो थे, अगर आप शक्ति की बात करेंगे शारीरिक शक्ति की, तो सबसे ज़्यादा शक्ति उनके पास था। माना जाता है कि भीम के पास सौ हाथी में जितना शक्ति होता है, एक हाथी ही काफ़ी होता है, यस सर, और सौ हाथी का शक्ति एक भीम के में था अकेले। इसलिए भीम को कहते हैं कि अस्मिन संसारे यानी कि इस संसार में कश्चित यानी कोई, अपि यानी भी, तोया यानी तुम्हारे, आपके, कोई भी तुम्हारे सदृश पराक्रमी नास्ति, कोई भी आपके जैसा पराक्रमी इस संसार में नहीं है। पूरा, पूरा का मतलब यहाँ पे हो गया पहले, पुराने समय में, वारणावते त्वमेव पांडवान रक्षितवान, पहले आपने क्या किया है तो वारणावत में भी पांडवों की रक्षा की है। तो आपको कहानी तो ये लंबी है लेकिन शॉर्ट फॉर्म में सुनिए। एक बार वारणावत जगह है, वहाँ पे पांडव माता कुंती सब रहते थे, तो उसमें खतरा आ गया था, तो भीम ही जो है पांडवों को बचाए, माता कुंती को बचा के निकाल लिए। पांडव भाई भीम तो खुद ही थे। विराट नगरे अपि त्वं माम प्राण प्रांगंकतात उद्घृतवान। और ये भी बोलती है कि द्रौपदी की हे मोटिवेशन देती है, जैसे नहीं कोई आदमी शांत है, अरे तुम पढ़ो, तुम तो वही हो जिसने क्लास नाइन्थ में नाइन्टी एट परसेंट लाया था, क्लास एट में याद है नाइन्टी नाइन परसेंट लाया था, तो एकदम टेंथ में मोटिवेट हो गए। तो वही द्रौपदी जो एक प्रकार का मोटिवेट करती है कि याद होगा कि आपने विराट नगर में भी मेरे प्राण की रक्षा की थी। अब विराट नगर में क्या था कि एक बार कहानी में क्या है कि पांडव जो थे विराट नगर में भी रहने गए थे, विराट नगर जगह है, विराट नगर में भी रहते थे, तो अज्ञातवास में, मतलब किसी को पता नहीं था कि पांडव है ये राजा है। आ, तो उस समय द्रौपदी जो थी दासी के भेष में थी, और जो विराट नगर का जो सेनापति था कीचक, उसका बुरी नज़र था द्रौपदी पे, तब भीम ने ही उसकी हत्या की थी और द्रौपदी की रक्षा की थी। फिर भीम जो है हो जाता है मोटिवेट युधिष्ठिरम प्रति, युधिष्ठिर की तरफ देखते हुए भ्राता द्रोणिनम अनुगंतुम महाम अनुमतिम ददातु भवान, यानी कि भीम जो है द्रौपदी की बात मानकर युधिष्ठिर के प्रति देखते हैं और बोलते हैं कि हे भैया, द्रोणिम, यानी कि द्रोणिम का मतलब हो गया वही अश्वत्थामा, अश्वत्थामा को ही द्रोणिम यहाँ पे आपको बार बार कहा जाएगा क्योंकि वो गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र था। अनुगंतुम का मतलब हो गया पीछा करने के लिए, महा मुझे अनुमति दीजिए भवान यानी कि आप। तो पहले ज़माने में बड़े भाइयों का काफ़ी ज़्यादा रेस्पेक्ट था, आज भी है लेकिन धीरे धीरे कम हो रहा है। तो युधिष्ठिर जो है भीम से क्या करते हैं, माफ़ कीजिएगा, भीम जो है युधिष्ठिर से परमिशन मांगते हैं कि मुझे आज्ञा दीजिए कि मैं उस अश्वत्थामा का पीछा करूं। युधिष्ठिर बोलते हैं गच्छ वत्स, जाओ वत्स, विजय भव नकुल तो सारथी भवतु, जाओ विजयी होगो, विजयी हो, हो, हो आशीर्वाद है, विजयी भव, और नकुल जो है तुम्हारा सारथी रहेगा, यानी नकुल तुम्हारे साथ जाएगा। भीमसेन निर्गच्छति, भीम और नकुल जो है, भीम और नकुल जो है निर्गच्छति यानी जाते हैं। तभी सीन में श्री कृष्ण और अर्जुन सहप्रवसिति, यानी जैसे नाटक में कैसे, जैसे कोई मान लीजिए, क्या आपको शुरू में बताएं कि एक नाटक जैसे हो रहा है तो आप देखते हैं जैसे आपके स्कूल में टीचर डे पे हो रहा है तो क्लासरूम और स्टूडेंट का कुछ कॉमेडी है, तो एक टीचर गए फिर एक टीचर आए, तो कैसे सीन बदलता है। तो उसी तरीके से भीम और नक-, नकुल जो है अब जा चुके हैं। तभी अर्जुन जो, अर्जुन जो है प्रवेश करते हैं, प्रविशति सह प्रविशति यानी किसी के साथ, किसके साथ, तो श्री कृष्ण के साथ क्या करते हैं, प्रवेश करते हैं। अब आगे चलते हैं, देखिए अब जो है श्री कृष्ण क्या बोले, ध्यान से समझिएगा। भगवान बोले कि भो धर्मराज, यानी कि युधिष्ठिर को बोले हे धर्मराज, समीचीनम न कृतम भवता, समीचीनम का मतलब ये उचित काम आपने नहीं किया। तो श्री कृष्ण युधिष्ठिर को ऐसा क्यों बोले, क्योंकि युधिष्ठिर जी ने ही परमिशन भीम जी को दिए थे कि आप जाइए और वो द्रोण पुत्र यानी कि अश्वत्थामा को मार गिराइए। तो श्री कृष्ण बोले कि ये आपने उचित नहीं किया। पुत्र शोक विह्वल भीमसेन एकाकी एव द्रोणीम हंतुम अभिधावती, पुत्र शोक के कारण भीमसेन अकेले ही द्रोणीम, द्रोणीम का मतलब वही द्रोण, गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा का ही नाम है द्रोणीम, द्रोणीम को मारने के लिए आपने भेज दिया है। फिर युधिष्ठिर बोलते हैं कि भगवान, हे भगवान, सह तू एकाकी, वह तू का मतलब तो, एकाकी एक एव ही द्रोण पुत्राय अलम, आप चिंता नहीं कीजिए, भीम जो है वह अकेले ही द्रोण पुत्र के लिए क्या है, तो काफी है।
ठीक है, और इसलिए भीम काफी है क्योंकि भीम में बहुत ज्यादा शक्ति था, सौ हाथियों का शक्ति। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते। श्री कृष्ण कहते हैं कि वत्सा, हे पुत्र, हे हे पुत्र, हे युधिष्ठिर, न जानाति, नहीं जानते हो भवान यानी कि आप, द्रोणे चापलाम प्रकृति, आप जो हो द्रोणे, द्रोणे का मतलब वही अश्वत्थामा जो गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र था, उसके आप चापलम यानी कि चापलम का मतलब हो गया चंचलता, दुष्टता का स्वभाव आप नहीं जानते हो कि कितना बड़ा दुष्ट है। पितु द्रोणात् प्राप्तम, पिता द्रोण गुरु द्रोणाचार्य के द्वारा प्राप्तम यानी प्राप्त, ब्रह्माशिरो नाम अस्त्रम विद्यते तस्य पाषाणवे, यानी कि ये श्री कृष्ण भगवान बोलते हैं कि हे युधिष्ठिर, वो बात तो सही है कि भीम अकेले ही काफी है, लेकिन आप नहीं जानते कि उसका जो स्वभाव है वो क्या है, चापलाम है यानी कि चंचल है, वो दुष्ट प्रकृति का आदमी है, और पिता द्रोणाचार्य से उसको ब्रह्माशिरो नाम का अस्त्र भी प्राप्त है, अस्त्र भी उसके तस्य पाशार्वे का मतलब होता है पास, उसके पास है। यदि तत्प्रयुजते, अगर उसने उसका प्रयोग कर दिया तो सर्वा पृथ्वी दग्धा से आग, सभी पूरा पृथ्वी जो है जल जाएगी। ठीक, अब समझिए कि श्री कृष्ण ऐसा क्यों कहते हैं। इस कहानी में महाभारत का है, बस जितना है चैप्टर में उतना ही ध्यान में रखिए, आपका एग्जाम बेहतर जाएगा। देखिए, युधिष्ठिर भीम को भेज दिए, जी सर, तो श्री कृष्ण आए कि क्यों आप भेज दिए हैं द्रोण पुत्र को मारने के लिए, वो भीम को ठेस पहुंचा देगा। तो युधिष्ठिर बोलते हैं कि भीम में तो बहुत शक्ति है, द्रोण पुत्र को तो पांच मिनट में हरा देगा। लेकिन श्री कृष्ण जी बोलते हैं कि नहीं, उसका जो स्वभाव है द्रोण पुत्र का, वो चंचल है, वो दुष्ट है, वो क्या करेगा, उसके पास गुरु द्रोणाचार्य जो है आपको बता देते हैं, एक जो है ब्रह्माशिरो दिए थे सबको, जो आजकल ब्रह्मास्त्र नहीं कहते हैं, ठीक, ये सब यहीं से वर्ड निकला हुआ है। इसका शिक्षा गुरु द्रोणाचार्य अभी आगे आपको पढ़ाएंगे, अर्जुन को दिए थे, क्योंकि अर्जुन उनका प्रिय शिष्य था, लेकिन पुत्र मोह के कारण उन्होंने अपने बेटे को भी ये शिक्षा दे दी। तो पूरे संसार में दो ही लोगों के पास ये शिक्षा था। तो अर्जुन को ब्रह्म ब्रह्माशिरो छोड़ने भी आता था, मतलब कि किसी पे हमला कर दिया फिर उसको रोकने भी आता था, लेकिन द्रोणाचार्य के पुत्र जो थे उनको बस छोड़ने आता था, रोकने नहीं आता था, समझ रहे हैं। तो वही श्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि अगर वो हारता रहेगा, मान लीजिए कि आप ही किसी को मारने पीटने गए और वो आपसे कमजोर है, हार रहा हार रहा हार रहा, क्या करेगा, वो बंदूक रहेगा वही चला देगा आप पे, थोड़ी सोचेगा कि आदमी मर जाएगा। तो वही श्री कृष्ण भगवान कहते हैं कि अगर अगर खुदा ना खास्ते वो अगर चला दिया ब्रह्म सिरो तो क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा दुनिया आग आग से जल जाएगा, दगधा आग लग जाएगा। ठीक है, पहले आप <coughs> जितना भी पौराणिक कथा है भगवान की आप देखते हैं, वहाँ युद्ध होता रहता है तो आग का लपटे निकलता रहता है। यस सर, वहाँ तीर मारे वहाँ आग निकल गया। वही युधिष्ठिर बोलते हैं कि अपेवम, अपेवम का मतलब ऐसा है, यानी युधिष्ठिर को जो है नहीं पता रहता, बोलते हैं अच्छा ऐसा है। आश्चर्य कीदृश अनर्थ न कृत, अब वो जो है आश्चर्य से बोलते हैं कि कहीं कुछ कैसा अन, मतलब कि ये बोलते हैं, युधिष्ठिर बोलते हैं कि अच्छा ऐसी बात है, आचार्यन कीदृश अनर्थ कृत, यानी आचार्यन, आश्चर्यन माफ कीजिएगा, आचार्य नहीं आचार्यन, यानी कि आचार्य जो है यानी गुरु जी है, गुरु द्रोणाचार्य ने ये कैसा अनर्थ कर दिया। अब युधिष्ठिर ऐसा क्यों बोलते हैं सुनिए। युधिष्ठिर का कहना रहता है कि किम चा, चाप चपल बालकेभ्य एतादृश भीष्णानाम अस्त्राणाम प्रदानम उचितम, यानी कि युधिष्ठिर बोलते हैं कि हे भगवान श्री कृष्ण, ये आचार्य जो है गुरु द्रोणाचार्य जो पांडवों के गुरु थे, उन्होंने ये कैसा आ, अनर्थ कर दिया, ये ऐसे चपल, चपल बालकेभ्य यानी कि चंचल दुष्ट बालक को ऐसी भीषण अस्त्र प्रदान करना क्या उचित था जो कभी भी किसी पे चला दे। तो श्री कृष्ण कहते हैं कि श्रुणु तावत, यानी सुनो फिर, आचार्यन तु प्रिय शिष्याय अर्जुनाय, आचार्यन तु, तू का मतलब होता है संस्कृत में, तू का मतलब हिंदी में बोले तो तो, आचार्य तो प्रिय शिष्य अर्जुन को ही, एव का मतलब और ही, अर्जुन को ही प्रीत्या मनसा, प्रीत्या मनसा का मतलब कुंडली भाग की प्रीता नहीं, प्रीत्या का मतलब हो गया प्रेम, मनसा मतलब मन से, यानी कि आचार्य तो अपने प्रिय शिष्य अर्जुन को ही प्रेम मन से यानी कि दिल से ब्रह्मास्त्र शिक्षा प्रदान करना चाहते थे और प्रदान किए, किंतु पुत्र प्रेम अपरा, पुत्र प्रेम पराधीनेन तेन अश्वत्थामा अपि तक्षी छाया वंचित न कृता। लेकिन गुरुजी ने पुत्र प्रेम में, आजकल आप देखते हैं पार्टी रहता है राजनीति, पुत्र प्रेम में उसका पुत्र कैसा भी हो वही आगे पार्टी चलाया, कोई अगर कंपनी है पुत्र कैसा भी वही कंपनी चलाया, तो कभी कभी डुबा भी देता, कभी उगा भी देता। तो गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र जो था ऐसा ही आ, था, समझे, अथी टाइप का था, थोड़ा सा चंचल दुष्ट टाइप का था। तो वही श्री कृष्ण कहते हैं कि पुत्र के प्रेम में, अब बेटा से तो सबको प्रेम होता है, तो उन्होंने क्या किया, तक्षी छाया यानी कि वो शिक्षा को भी देने का इनको काम किया, वंचित न कृत, यानी उस शिक्षा से वंचित नहीं रखा, यानी कि आपको लड्डू खाने से वंचित नहीं रखा, मतलब लड्डू मिल गया तो यह शिक्षा मिल गया। अर्जुन तो अब अर्जुन बोलते हैं कि अपरम च, अपरम च, और, और इससे भी मतलब अर्जुन जो है आगे की बात बताते हैं। अब अर्जुन इसलिए बताते हैं क्योंकि जब ये अश्वत्थामा कोई ब्रह्मा ब्रह्मशिरों का शिक्षा मिल रहा था कि कैसे हमला करना है, तो उस अर्जुन को तो गुरुजी सिखा रहे थे, इसको भी सिखा रहे थे, दोनों को साथ ही। तो अर्जुन को तो सारी कहानी पता ही है। तो अर्जुन कहते हैं कि अस्त्र शिक्षा शिक्षा प्रदानात् पूर्वम, यानी कि अस्त्र शिक्षा प्रदानात् यानी प्रदान करने से पूर्वम यानी पहले आचार्य ने पुत्रम यानी पुत्र को सावधानम अकरोतियत, और पुत्र को क्या किए थे, सावधान किए थे और बोले थे। क्या बोले थे, तो एक श्लोक के माध्यम से यहाँ पे कहा गया है। आप जब देखिए ये अभ्यास वशगम मना चैप्टर नंबर फाइव, ये आपका ये वाला चैप्टर हो गया, ये सब गीता का चैप्टर है, ठीक है, भागवत गीता महाभारत सब तो उसी का एक ही पार्ट है, तो उसका चैप्टर है। तो जब भी आपको कोई चैप्टर में डाउट हो तो यहाँ तो जो लिखा है वही आप पढ़ रहे हैं, हम भी आपको वही पढ़ा रहे हैं, एक्स्ट्रा जो रिलेट कर पा रहे हैं पीछे का वो हल्का फुल्का बता रहे हैं, जो इतना तक हो जाए। लेकिन कोई कोई आपको देखना होगा तो आप महाभारत का एपिसोड देख लीजिएगा, यूट्यूब पे डालिएगा, जैसे आप पिछला चैप्टर है अभ्यास वशगम मन, तो आप डालिएगा श्री कृष्ण जी ने कैसे अर्जुन को मन को बस में करने के लिए कहें, तो पूरा का पूरा आपको एक तीस मिनट चालीस मिनट का एपिसोड ही आ जाएगा, तो और अच्छा से आप रिलेट कर पाइएगा कहानी को, ठीक है, महाभारत का ही। अब देखिए अब क्या है कि यहाँ पर क्या है कि श्लोक क्या है कि इसको जब आप तोड़ेंगे तो देखिए यहाँ पे परम जो है अलग हो जाएगा, आपत अलग हो जाएगा, संधि हो के गतेन अलग हो जाएगा, अपि अलग हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि परम विपत्ति आने पर नहीं तात्वया रने इदम अस्त्रम प्रयोक्तव्यम माने शेषु विशेषतः। अब देखिए इसका मतलब श्लोक का तो आपको पता ही है शुरू से कि उल्टा रहता है। देखिए अर्जुन बोलते हैं कि जब आचार्य ने अश्वत्थामा को ये ब्रह्मशिरो छोड़ने का सिखाया कि किस तरीके से इसका अस्त्र का इस्तेमाल करना है, तो उन्होंने ये बताया था कि तोया रहने यानी कि कभी भी किसी युद्ध मैदान में या कहीं भी नहीं, परम विपत्ति आने पर भी इस अस्त्र का प्रयोक्तव्यम यानी कि प्रयोग प्रयोग माने शेषु यानी मानव पर विशेष कर कर नहीं करना है। ठीक, गुरुजी जो है ये श्लोक के माध्यम से ये बताएं कि कितनी भी भारी परिस्थिति आ जाए इसका उपयोग तुमको नहीं करना है, नहीं तो पूरी पृथ्वी ही जल जाएगी। अब युधिष्ठिर कहते हैं कि संप्रति आश्वत आस संप्रति संप्रति आश्वस्तत अस्मि, यानी युधिष्ठिर कहते हैं कि संप्रति यानी कि अब, आश्वस्त यानी कि मैं अब आश्वस्त हूँ, एकदम कॉन्फिडेंट हूँ कि अब वो जो है ये अस्त्र का प्रयोग नहीं करेगा। अब युधिष्ठिर ऐसा क्यों बोले, तो देखिए युधिष्ठिर का जो स्वभाव था महाभारत में वो काफी सरल स्वभाव था। सरल का मतलब वो एकदम सिंपल। अगर आप कह दिए कि मैं यहाँ पे दस रुपया दे रहा हूँ तो आप जैसे मान लीजिए कि युधिष्ठिर का आप इस तरीके से तुलना कर सकते हैं, जैसे कि आजकल कोई दुकानदार आप लीजिए, आपने 500 का सामान लिया और आपने बताया कि फ़ोन पे पे हम 500 कर दिए, उसको यकीन भी हो गया कि हाँ ये कर दिया, भले आप दो रुपया ही करें उससे कोई मतलब नहीं, हाँ आप बोल दिए तो यकीन हो गया। तो युधिष्ठिर का जो स्वभाव था उसी टाइप का था। अब उन्होंने कहा कि अब मुझे संप्रति का मतलब हुआ अब, अव्यय में आपको पढ़ना ही है, एक अव्यय है। और देखिए अव्यय का भी यही से प्रैक्टिस चलता रहता है। जब भी आपसे ये मणिका बुक पढ़िएगा, जैसे संप्रति अव्यय आपके सिलेबस में आएगा तो यही लाइन दे देगा और गायब कर देगा, यहाँ से आपको लिख देना है, ठीक। तो ये सब का भी ध्यान रखिएगा, ऐसे तो प्रैक्टिस होगा ही, और फाइनल एग्जाम टाइम में तो और ज़बरदस्त पढ़ाई होता है, तो चिंता आप न करें। आप भी पढ़ते हैं और ज़बरदस्त पढ़ते हैं, ना कोई मोटिवेशन का ज़रूरत ना कुछ का ज़रूरत, तो एकदम तैयारी हो जाएगा। अभी थोड़ा थोड़ा ही पढ़ रहे हैं तो पढ़िए, लेकिन रेगुलर पढ़िए। देखिए संप्रति यानी कि अब जो है युधिष्ठिर बोलते हैं कि मैं जो हूँ आश्वस्त हूँ कि हाँ अब वो नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उन्होंने गुरुजी को वादा कर दिया है। मन्य स, वही जो बताया, मन्य स ब्रह्मास्त्र प्रयोगम न करिष्यति, यानी कि अब जो है मेरा मानना है कि वह ब्रह्मास्त्र का प्रयोग नहीं करेगा। इस पर श्री कृष्ण बोलते हैं तहरी न जानासी, तहरी तो नहीं जानासी, नहीं जानते हो तस्य मनोवृत्तिम, तुम उसके मन को, मन को नहीं जानते हैं। पितुपदेशेन असंतुष्ट स एकदा द्वारिकापुरीम आगच्छत, यानी श्री कृष्ण कहते हैं कि पितु के उपदेश के कारण वह असंतुष्ट हो गया कि पित-, ये जो अश्वत्थामा था गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र, गुरु द्रोणाचार्य उसको शिक्षा दे दिया अस्त्र छोड़ने का, मतलब अस्त्र का, ब्रह्मशिरों का, और बताया कि किसी मनुष्य पे छोड़ना ही नहीं है, मनुष्य पे छोड़ना ही नहीं है, तो मनुष्य पे जो है छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। एक मिनट रुकिए, मनुष्य पे छोड़ना ही नहीं है अस्त्र। तो अश्वत्थामा यानी गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र सोचा कि भाई युद्ध में तो मनुष्य पे नहीं छोड़ेंगे तो कि भगवान पे छोड़ेंगे, तो, तो कोई कामे का नहीं है। मतलब अगर हम आपको वो गाड़ी दे दे और कहे कि इसको चलाना ही नहीं है, ठीक है, एकदम विशेष परिस्थिति आ जाए तो भी नहीं चलाना है, तो आप कहेंगे तो गाड़ी मेरे पास बेकामिल पड़ गया, तो आप तो नाराज हो जाएंगे जो आपको वचन देंगे। जैसे हम अगर आपको एक, आपको एक मिठाई का डब्बा दे दे, बोले इसको किसी भी हाल में नहीं खाना है, भले कितना भी भूख लगे। अब मान लीजिए आप कहेंगे जब खाना ही नहीं तो लेके क्या करेंगे, ठीक है, तो आप तो हमसे असंतुष्ट हो जाएंगे कि कैसा सर वचन दे दिए हमको, उपदेश दे दिए। तो पिता के कहने पे कि नहीं चलाना है, इससे वो नाराज था। और एक बार वो द्वारिकापुरी में आगच्छत, भगवान श्री कृष्ण का घर द्वारिका था, तो द्वारिका में वो आया। और देखिए कितना मतलब ढीठ आदमी था अश्वत्थामा। ब्रह्मास्त्रम दत्वा स सुदर्शन चक्रम आवछत, यानी इस, ये, इस, इसने का क्या कहा अश्वत्थामा ने भगवान श्री कृष्ण को कि मैं अपना जो ब्रह्मास्त्रम है यानी ब्रह्मास्त्र है, ब्रह्मशिरो, ये आपको दे दत्वा यानी देता हूँ, आप मुझे सुदर्शन चक्र दे दीजिए। आप देखेंगे श्री कृष्ण भगवान तो विष्णु के अवतार थे, तो उनके हाथ में सुदर्शन चक्र एक घूमता रहता है, वो अगर चक्र चल गया तो किसी का भी कहानी खत्म हो जाता है, ठीक है। तो वही मांगने के लिए ये आ गया कि आप मेरा ब्रह्मास्त्र ले लीजिए, सुदर्शन चक्र आप हमको दे दीजिए।
युधिष्ठिर बोलता है सह आश्चर्यम यानी आश्चर्य के साथ, समास भी है यहाँ पे, सह आश्चर्यम यानी आश्चर्य के साथ, अव्ययीभाव समास है, स लगा हुआ है यानी सहितम। सह आश्चर्यम यानी आश्चर्य के साथ, कथम चक्रमिति मतलब कैसा चक्रीय है, मतलब क्या कहना चाहता है। तो श्री कृष्ण बोलते हैं कि आम हाँ मया कथितम नाहम त्वत ब्रह्मास्त्रिच्छामि यदि त्वं मम गदाम शक्तिम धनु चक्रम वा इच्छसि तुभ्यम ददामि। यानी भगवान बोलते हैं कि हाँ और मया कथितम यानी हमने कहा कि नाहम त्वत, नाहम त्वत ब्रह्मास्त्रम इच्छामि, मुझे तुम्हारी ब्रह्मास्त्र की इच्छा नहीं है, अगर तुम चाहो तो ऐसे ही गदा शक्ति धनु चक्र जो भी तुमको लगे तुम ले सकते हो। ठीक, अब आगे चलते हैं। तो जैसे ही भगवान श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा से कहें कि तुमको जो भी चाहिए ले लो, मेरा गदा ले लो, शक्ति ले लो, धनुष ले लो, चक्र ले लो, जो भी इच्छा है ले लो। फिर जैसे ही ये बात श्री कृष्ण भगवान युधिष्ठिर को बोलते, युधिष्ठिर बोलते हैं ततस्तत। ततस्तत का मतलब हुआ तो फिर क्या हुआ, आगे की कहानी पूछते हैं। तब श्री कृष्ण बोलते हैं कि स, स मतलब वह यानी अश्वत्थामा गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र, तू यानी कि तो, चक्रम एव आयाचत, वह मुझसे क्या मांग रहा था, तो चक्र ही मांग रहा था। गृहान चक्रम इति उक्त स सवेन पाणिना चक्रम गृहीतवान किंतु स ततः चक्रम स्वास्थानात् संचालयितुम अपि समर्थ न अभवत्। अब देखिए इसका पूरा मतलब क्या हुआ, पहले हिंदी समझा देते फिर तोड़ तोड़ के समझाएंगे तो ज़्यादा अच्छे ढंग से आपको ये लाइन आएगा। देखिए भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि उसने चक्र मांगा, फिर मैंने हाँ किया, तो उसने क्या किया, अश्वत्थामा ने चक्र को क्या किया तो उठाया अपने बाएं हाथ से, ठीक है, एक हाथ से उठाया, और लेकिन ये हुआ कि वो चक्र जो है उठाने में वह क्या हो गया, असमर्थ हो गया। अब देखिए यहाँ पे अश्वत्थामा क्या किया था कि भगवान श्री कृष्ण जब कह ठीक है चक्र दे देंगे, तो चक्र ऐसे उठा रहा था टेबल पे से, तो ऐसे उठा रहा था कैसे, तो सौ वेन, सौ वेन का मतलब होता है बाएं हाथों से, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए कि आप ही को कोई दे रहा है तो आप कितना आराम से दोनों हाथ फैला के रखते हैं और लेते हैं। अश्वत्थामा ऐसे चक्र ले रहा था कि जैसे वो भगवान श्री कृष्ण पे ही एहसान कर रहा है, ठीक है। तो बाएं हाथ से चक्र को क्या करने की कोशिश किया, तो गृहीतवान यानी कि उठाना चाहा, चाहा, किंतु वह तत्चक्रम यानी उस चक्र को अपने स्थान से संचालित यानी कि हिलाने में भी समर्थ नहीं हुआ। अब भगवान की महिमा है, भगवान अंदर से नहीं चाह रहे हैं कि देंगे, और किसी की हिम्मत है कि वो, वो मतलब ले लेगा। जैसे भगवान बोले कि ये मोबाइल तुमको दे देंगे, अंदर से भगवान सोच रहे कि नहीं इसको नहीं देंगे तो आप मोबाइल उठा भी नहीं पाएंगे।
इसी पे युधिष्ठिर बोलते हैं कि जानीमा भक्त दिव्याम शक्तिम। युधिष्ठिर बोलते हैं कि जानते हैं आपका दिव्य शक्ति को, यानी युधिष्ठिर बोलते हैं कि ये तो दिव्य चमत्कार है, आप तो दिव्य शक्ति है, भगवान ही है श्री कृष्ण जी, तो इसमें कहने की क्या बात है, आपकी जो शक्ति है उसको हम लोग जानते हैं। उसके बाद भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि तदा तब अहम यानी कि मैं नैरासेन खिन्नम द्रोणिम पृष्ठवान। फिर मैंने, नैरासेन का मतलब होता है निराशा, उदास आदमी, उदास द्रो, द्रोणिम से पृष्ठवान, यानी कि मैंने गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र द्रोणिम भी कहा जाता है, यानी अश्वत्थामा से पूछा। तो यहाँ पे नैरासेन क्या क्यों यूज किया गया है, निराशा से, ठीक है, निराशा से खिन्नम, खिन्नम का मतलब उदास, निराशा से उदास था। अब उसको चक्र उठा नहीं पा रहा था तो अश्वत्थामा तो निश्चित तौर पे उदास हो जाएगा। जैसे आप ही को कहे कि मोबाइल ले जाओ, मोबाइल आपसे उठबे नहीं करे तो आप तो उदास हो जाएंगे, तो पूछे। अब आता है किमर्थम त्वम इदम दिव्य दिव्यम चक्रम वांछसी, इसका मतलब क्या हुआ, वांछसी का मतलब चाह रहा है। अब भगवान श्री कृष्ण पूछते हैं कि क्यों तुम यह दिव्य चक्र चाह रहे हो, बताओ मुझे, क्यों तुम यह चाह रहे हो कि दिव्य चक्र सुदर्शन चक्र तुमको मिल जाए। फिर युधिष्ठिर पूछते हैं कि किम उक्त उक्तम तेन, यानी कि क्या वो बोले, अश्वत्थामा ने क्या बोला। तो श्री कृष्ण बोलते हैं कि सह प्रत्यवदत, यानी कि वह बोलता है क्या, तो यहाँ पे श्लोक के माध्यम से कहा गया। आप महाभारत रामायण देखेंगे तो वहाँ पे हमेशा जब भी कुछ समझाना रहता है तो गाना गाया जाता है, श्लोक बोला जाता है। तो यहाँ पर उसने श्लोक के माध्यम से बताया। देखिए श्लोक के माध्यम से उन्होंने क्या बताया। अश्वत्थामा ने बोला कि मया यानी कि मैं, ते यानी कि आपसे, प्रार्थितम यानी कि प्रार्थना करता हूँ, क्या, तो देवदानव पूजितम यानी कि देवताओं और दानवों। आपको पता है कि जो भगवान होते हैं उनका पूजा देवी देवता तो करते ही हैं, साथ में राक्षस दानव सब करते हैं। जैसे आप भोला बाबा को ले लेंगे, शंकर भगवान को, तो उनका पूजा तो सभी करते हैं, सभी देव देवी देवता भी करते हैं, देवों के देव हैं, महादेव है वो। महादेव का मतलब क्या हुआ, सबसे बड़े देव। तो जितने भी देव हैं या देवी हैं, देवी देवता सब उनकी पूजा करते हैं, राक्षस भी उनका पूजा करता है, ठीक है। तो वही ये बोलता है अश्वत्थामा कि मया यानी कि मैं, ते आपसे प्रार्थितम यानी कि प्रार्थना करता हूँ कि इस चक्र को क्या करते हैं, तो देवी दानव देवता दानव सब पूजा करते हैं। और हे विभो, विभो का मतलब हुआ भगवान श्री कृष्ण को कहा गया है विभो। हे विभो अजय सयामिति, अजय सयामिति का मतलब हो गया अजय होना चाहता हूँ, यानी कि आप ये चक्र मुझे दे दीजिए, मैं अजय हो जाऊंगा। अब जिसके हाथ में श्री कृष्ण भगवान का ही सबसे बड़ा हथियार सुदर्शन चक्र लग जाएगा, उसको कोई हरा सकता है दुनिया में? नहीं हरा सकता है। जैसी कोई हमला करेगा सुदर्शन चक्र वो चला देगा।
तो ये बात उसने बोला कि मैं अजय अमर होना चाहता हूँ, मतलब अजय होना चाहता हूँ, मुझको कोई ना हरा पाए, इसलिए मैं वो चक्र आपसे मांग रहा हूँ। सत्य सत्य में सत्य सत्य में तद ब्रवीमि ते, और भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि उसने क्या किया, तो सत्य बोला कौन, ब्रवीमि यानी कि बोलता हूँ आपसे, यानी अश्वत्थामा ने बोला ये बात। अब देखिए अब आगे क्या है, अतो अहम ब्रवीमि तस्मिन चंचले कुरु कुरु तस्मिन चंचले कुरूरे च द्रोणपुत्रे न विश्वसितव्यम, यानी कि अब भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि ऐसे ऐसे जो चंचल क्रूर जो है द्रोणपुत्र, इस पे विश्वास नहीं करना चाहिए। तो ये जो वाक्य है ये कि क्यों बोले भगवान श्री कृष्ण, ये युधिष्ठिर जी को बोले, क्योंकि युधिष्ठिर जी युधिष्ठिर जी ने कहा कि गुरु द्रोणाचार्य को तो अश्वत्थामा वचन दिया है कि भाई हम तो यूज नहीं करेंगे इस अस्त्र शस्त्र का, लेकिन श्री कृष्ण जी ने बोला कि नहीं, ये जो आदमी है इस भरोसे के लायक नहीं, ये कांड कर सकता है। तब क्या करते हैं, अब जो है नाटक का सीन बदल रहा है, युधिष्ठिर और अर्जुन श्री कृष्ण के साथ रथ पे चले जा रहे हैं, ठीक है, कहाँ, तो जहाँ भीम गया है उनके पीछे युद्ध मैदान में जाने का नाट्यता, नाट्यता का मतलब नाटक करते हैं, मतलब वहाँ पे तो एक्चुअली में महाभारत के टाइम गए ही, अभी मान लीजिए स्टेज प्रोग्राम हो तो एक नहीं कहते ये नाटक हो रहा है, अब जाने का नाटक हो रहा है, ठीक, तो नाटक करते हैं। अब जो है कहानी, अब पर्दा जो हो सीन चेंज हो गया, अब यहाँ से आपको एक नई कहानी देखने को मिलेगी। आगे चलते हैं, तो यहाँ पर आपने क्या देखा कि अब अश्वत्थामा जो है, अश्वत्थामा वो क्या बोलता है, अश्वत्थामा बोलते हैं इसको, यानी गुरु द्रोणाचार्य का पुत्र, रे दुष्ट भीम, यानी भीम को बोलता है कि रे दुष्ट भीम, त्वम आधा, यानी कि त्वम मतलब तुम्हारा, अध मतलब होता है आज, अब में आप पढ़ेंगे, पहले भी पढ़े होंगे, नहीं पढ़े कोई भी चिंता नहीं कीजिए, अध का मतलब होता है आज, वध्योसी यानी कि आज जो है मारे जाओगे मया यानी कि मेरे द्वारा, यानी कि अश्वत्थामा क्या बोलता है कि रे दुष्ट भीम तुम आज मेरे द्वारा मारे जाओगे। विलोक्य, विलोक्य का मतलब होता है देखकर, अये कथम, अरे श्री कृष्ण अर्जुनो युधिष्ठिर च, मतलब ये देखता है कि अरे ये तो भीम पहले आया था, पीछे से श्री कृष्ण भी आ गए, अर्जुन भी आ गए। तो आप कहेंगे सर यहाँ तो श्री कृष्ण अर्जुनो लिखा हुआ है, वही संधि करके विद्या जो राले वाला करके आ प्लस आ कृष्ण अर्जुन एक साथ लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। आज च का मतलब हुआ क्या और संस्कृत में, तो यहाँ पर तो श्री कृष्ण अर्जुन भी आए हुए हैं। स्वागतम मन ही मन कहता है आओ आओ स्वागत है। इदानीम किम करवानी, इदानीम किम करवानी, इदानीम का मतलब होता है अब क्या किया करना है।
आदृष्टम अस्मिन विषय विषमे समय ब्रह्मास्त्रम एव में शरणम। अब ये मन ही मन सोचता है कि अब क्या किया जाए। अब आप कहेंगे सर ये अश्वत्थामा ऐसा क्यों सोचता है, तो देखता है कि अरे बाप रे, तो भीम थेबे करा, ऊपर से युधिष्ठिर भी आ गया, महारथी अर्जुन भी आ गए और ऊपर से श्री कृष्ण भी आ गए, ठीक है, अब मेरा तो बैंड बजने वाला है। तो यह देख के सोचता है कि अस्मिन विषय में समय, विषमय समय का मतलब होता है विकट समय में ब्रह्मास्त्र ही मेरा आश्रय है, वही मैं छोड़ देता हूँ। ठीक, उस टीवी सीरियल में नहीं होता रहता है लड़ाई, आज मैं ये न जहर में नमक मिला, सॉरी क्या बोलते हैं, पानी में जहर मिला के पिला दूंगी, और बैकग्राउंड में दिख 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 ताना आई रे आई रे, वही वाला हाल यहाँ पे सोचता है कि अब ब्रह्मास्त्र छोड़ देंगे। मोच्यामी अस्त्रम, अब जो है ये क्या करता है, अस्त्र छोड़ने की तैयारी करता है। ध्यानम नाट्यति ब्रवीति च, ब्रवीति का मतलब हुआ ब्रवीति, ब्रमी, ब्रमीमी का मतलब होता है बोलता है, अपने मन में ध्यान करके बोलता है, अस्त्र ऐसे हाथ में लेके कि इदम अपांडवाय। पहले आप देखेंगे महाभारत रामायण की लड़ाई में जब भी अस्त्र शस्त्र छोड़ने से पहले मंत्र पढ़ा जाता है, इदम अपांडवाय, इसका मतलब क्या हुआ कि पांडवों का क्या हो, नाश हो, और वो बोल के छोड़ देता है ये ब्रह्मशिरो यानी कि ब्रह्मास्त्र। अब यही स्टूडेंट ध्यान रखिएगा कि ब्रह्मास्त्र अगर कोई व्यक्ति छोड़ दिया अपांडवा इदम अपांडवाय करके कि, तो पांडव अब जब तक खत्म नहीं होगा ब्रह्मास्त्र उसको पीछा नहीं छोड़ेगा, पाँच मिनट में ख़त्म कर देता है ब्रह्मास्त्र। अगर जो छोड़ रहा है वो चाहे तो रोक भी सकता है, लेकिन अश्वत्थामा को रोकने का तो आता नहीं था, छोड़ दिया पांडव का बुरा करने के लिए। श्री कृष्ण बोलते हैं पार्थ, पार्थ अर्जुन को संबोधित करते कि हे पार्थ, पश्य पश्य, देखो देखो, एतद विमुच्यते, विमुच्यते का मतलब हो गया छोड़ा जा रहा है, ब्रह्मास्त्रम द्रोण पुत्रेन, देखो छोड़ा जा रहा है ब्रह्मास्त्र किसके द्वारा, तो द्रोण पुत्र के द्वारा यानी कि अश्वत्थामा के द्वारा। त्रैलोकम दहन एव प्रचंड ज्वाला अग्नि पारित प्रसरिति, और भगवान ये भी बोलते हैं कि देखो पूरा तीनों लोक में प्रचंड ज्वाला अग्नि जो है परित यानी कि चारों तरफ, प्रसरिति यानी कि पसर रहा है, फैल रहा है। अर्जुन अर्जुन त्वमपि मुच्च ब्रह्मास्त्रम एतत् निवारयतुम, हे अर्जुन हे अर्जुन तुम भी मुच्य यानी कि जल्दी से, मुच्य मतलब छोड़ो ब्रह्मास्त्र को, ताकि इसका क्या हो जाए तो निवार्यतुम हो जाए यानी रोकने के लिए तुम भी ब्रह्मास्त्र छोड़ दो। तो सर ब्रह्मास्त्र अर्जुन जी छोड़ देंगे तो वो ब्रह्मास्त्र रुक जाएगा। हाँ, मान लीजिए कि आप, आप जो हैं एक मुक्का आगे किए बॉक्सिंग में, हम भी एक मुक्का किए, अब दोनों मुक्का ऐसे ऐसे बीच में टकरा गया, किसी को नुकसान होगा नहीं होगा, तो उसी टाइप से समझिए। अब देखिए अर्जुन कितने बेहतर आदमी थे, उन्होंने सबसे पहले ब्रह्मास्त्र छोड़ने से पहले नमः भगवते यानी कि भगवान को नमन किए, ठीक। फिर बोलते हैं कि स्वस्ति आचार्य पुत्राय, ये स्वस्ति का मतलब होता है कल्याण हो, स्वस्ति का मतलब कल्याण हो, भला हो, किसका, तो आचार्य पुत्र का, यानी कि गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र का, यानी अश्वत्थामा का। तो देखिए अश्वत्थामा अर्जुन जी का दुश्मन था, फिर भी अर्जुन जो है ब्रह्मास्त्र छोड़ने से पहले यह बोलते हैं कि आचार्य के पुत्र का कल्याण हो यानी उनका भला हो। और ये ये अश्वत्थामा क्या बोला था कि पांडव मर जाएं, लेकिन इन्होंने अर्जुन जी ने ऐसा नहीं बोला। तो आप बोलेंगे सर ये तो कहता है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, तो अर्जुन जी तो मुंह पे बोल दिए कि हाँ कल्याण हो आचार्य का पुत्र का, तो फिर ब्रह्मास्त्र भी काहे छोड़े, तो ये ब्रह्मास्त्र रोकने के लिए। अश्वत्थामा पांडव को मारने के लिए छोड़ा था। पांडव बोलने का मतलब हुआ पांडव ब्रदर, ठीक है, पंड्या ब्रदर, कुमार ब्रदर आता है ना जी सर, श्री कृष्ण सॉरी युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, ये सब पांडव ब्रदर थे, पांडव भाई। तो इनका खत्म खात्मा हो जाए इसलिए अश्वत्थामा छोड़ा, लेकिन ये अर्जुन जो है रोकने के लिए छोड़े। स्वस्ति में भ्रातृभ्य यानी कि उसके बाद स्वस्ति यानी कल्याण हो मेरे भाइयों का, उत्सृज्यते मया ब्रह्मास्त्रम, और ये बोलते हुए उन्होंने क्या किया, तो उत्सृज्यते का मतलब होता है छोड़ दिया ब्रह्मास्त्र, यानी इसे अर्जुन जी बोले उत्सृज्यते यानी कि छोड़ा जा रहा है, मया यानी मेरे द्वारा क्या, तो ब्रह्मास्त्रम। अस्त्रम अस्त्रेन साम्यताम, और इन्होंने बोला अस्त्र छोड़ने वक्त, ब्रह्मास्त्र छोड़ने वक्त जो बोला जाता था वो हो जाता था। तो अश्वत्थामा बोला था इदम अपांडवाय, और ये बोले कि अस्त्रम अस्त्रेन यानी अस्त्र और अस्त्र क्या हो जाए, आपस में मिलके सम्यताम हो जाए, यानी आपस में कट्टी हो जाए, ऐसे ऐसे क्रॉस क्रॉस दोनों की शक्ति एक दूसरे को पराजित कर दे। अब जो है आगे क्या होता है नाटक में, मतलब अब सीन बदल रहा है। अब जो आएंगे वो आएंगे ततः प्रविष्ट व्यास जी और नारद जी का अब प्रवेश होता है और यहीं पे चैप्टर खत्म हो जाता है। तो चलिए अब जो है नारद जी बोलते हैं, नारद जी व्यासम प्रति यानी कि व्यास की ओर बोलते हैं कि पश्यतु भवा भवान, पश्यतु का मतलब देख रहे हैं और भवान मतलब आप देख रहे हैं। कोयम अनर्थ क्रियते, कोयम अनर्थ क्रियते, इसका मतलब कि देखिए क्या अनर्थ हो रहा है या क्या अनर्थ किया जा रहा है, किसके द्वारा, तो एता भयाम वीराभ्याम, इन दोनों वीरों के द्वारा। भयाम लगा हुआ है, बालका भयाम याद है जी सर, दो वचन है यानी दो वीर अश्वत्थामा और अर्जुन द्वारा ये किया जा रहा है। उसके बाद वो बोलते हैं कि समन्तात वर्धमान प्रचंडाल प्रचंड प्रचंडाल शिखा आकाशम लिहंती इव। अब बोलते हैं देखिए समन्ताता का मतलब यहाँ पर हो जाएगा चारों ओर वर्धमान, वर्धमान का मतलब हुआ बढ़ती हुई। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पे देखिए प्रचंड, प्रचंड आनल शिखा, अब इसका मतलब क्या हो गया कि भयानक आनल, आग की लपटें, ठीक है, आकाशम यानी कि आकाश को लिहंती व क्या कर रही है, लिहंती कर रही है यानी कि छू रही है, स्पर्श कर रही है। यानी कहने का मतलब ये है, नारद जी बताते हैं कि देखो धरती पे अस्त्र शस्त्र चल रहा है ये ब्रह्मास्त्र, और इसकी आग की जो लपटें हैं इतनी ऊंची है कि आकाश को छू रही है।
गगनात सहस्त्रश उल्का भूमौ पतित पतंती, और यहाँ पे सहस्त्रश यानी कि हजारों उल्का जो है भूमि पर गिर रही है। और ये जो उल्का यानी आग की लपटें, जैसे देखिए युद्ध में क्या हो रहा है, आप देखिएगा कभी महाभारत, उसमें ऐसे ऐसे तीर धनुष का लड़ाई हो रहा है और आग की लपटें आसमान छू के फिर धरती पे गिरे। धरती पर गिरने से क्या हो रहा है कि सुनिए, कंपते खलु स पर्वत वन द्रुमा सकला मही, और इससे क्या हो रहा है, कांप रहा है कौन, तो खलु सम, खलु सपर्वत है, ठीक, कभी कभी समपर्वत है, सपर्वत है, यहाँ पे सपर्वत है यानी कि पूरा का पूरा पर्वत जो है वो यहाँ पे टूट फूट रहा है, वन जो है वो जल रहा है, द्रुमा यानी कि पेड़ जल रहा है, सकला यानी कि सारी की सारी मही, मही मतलब पूरी धरती जल रही है, पवना स्तब्ध जाता यानी कि पवन जो है यानी कि हवा जो है वो क्या हो चुका है, तो स्तब्ध यानी कि रुक चुका है, ठीक है। सहस्त्रांशु न भासते शैला, शैला, हाँ चलिए, शैला विधि यरन्ते, इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर सूर्य जो है वो भी अब न दिख रहे हैं, क्योंकि सूर्य की चमक जो है भासते, भासते का मतलब होता है चमक, चमक जो है जा चुकी है। शैला यानी कि पर्वत जो है वो क्या है, तो विधि, यहाँ पे विसर्ग का र करने का नियम वाला जो संधि है वो भी लगेगा। विधि यरन्ते यानी कि इसका मतलब हो गया टूट चुकी है, यानी कि पर्वत भी जो है टूट चुकी है। कथमपि एतौ निवारणीयो यानी कि कोई इसको क्या करो, निवारण करो, इसको रोकना ही होगा, अन्यथा सकलम यानी कि पूरा का पूरा जो दुनिया है जगत जगद ध्वस्तम भविष्यति, क्या हो जाएगा, तो पूरा का पूरा जो दुनिया है वो क्या हो जाएगा, तो ध्वस्त हो जाएगा अगर इसी तरीके से चला रहा, चलता रहा तो। तो ये जो है आपको नारद जी बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो चैप्टर है ये काफ़ी लंबा चैप्टर है, नाटक्यांश में ये वाला चैप्टर काफ़ी लंबा है पूरे सेमुसी बुक में, इसलिए इसको दो बार पढ़ लीजिएगा और फिर रीडिंग दीजिएगा। ऐसे तो हम तोड़ तोड़ के पढ़ा रहे हैं ताकि आप दोबारा रीडिंग दे तो कोई दिक्कत ना हो, कहानी ऐसे ऐसे फटफट तो दस मिनट में समझा देंगे, लेकिन तोड़ तोड़ के बता रहे हैं ताकि आप रीडिंग दे तो आपको कोई भी दिक्कत ना हो। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए व्यास नार नारदौ, अब दोनों बोलते क्या है सो सुनिए। भो वीरो, भो वीरो मतलब हे वीर, दोनों को बोलते हैं कि हे वीर। संहरतम संहरतम निजास्त्रे यानी कि रोको रोको अपने अपने, निज मतलब अपने। और यहाँ पे देखिए यही आपको पढ़ने में कभी-कभी गड़बड़ हो जाएगा। देखिए निज यानी कि अपने और अस्त्र यानी कि अपने अस्त्रों को रोको, इसी का संधि होकर निजास्त्रे बन गया है विद्या जोराले वाला में, ठीक है। तो संहरतम संहरतम यानी कि रोको रोको, किसको, तो अपने अपने अस्त्र को रोको। व्यास जी और नारद जी दोनों साथ बोलते हैं इसलिए लिखा गया व्यास नारदौ, ठीक है, द्विवचन बालकौ, ठीक है, राम लक्ष्मणौ समास में आप देखेंगे।
अब जो है नारद जी क्या बोलते हैं, ये पूरा का पूरा एक श्लोक का गायन करते हैं, फिर अर्जुन जी, फिर व्यास जी, चैप्टर हो जाता है खत्म। अब जो है देखिए नारद जी क्या बोलते हैं, नारद जी पहले आपको बता देते, बोलते क्या, फिर तोड़ तोड़ के बताते। देखिए नारद जी बोलते हैं कि हे वीर, हे अस्त्र शस्त्रों के ज्ञाता, कृपया आप ये अस्त्र मनुष्यों पे नहीं छोड़िए। मनुष्य पे छोड़ने का मतलब है कि युद्ध हो रहा है तो अस्त्र दुनिया में ही न छूट रहा है, तो इससे क्या होगा कि बारह बरस तक कोई न बादल रहेगा न कोई वर्षा होगा। तो क्या बोलते हैं, ध्यान से समझिए। बोलते हैं ना नानास्त्र विद पूर्वे ये ये पयतिता महारथा। महारथा का मतलब हो गया वीर, ठीक है, महान। पूर्व यानी कि पूर्व काल में, पहले कि पहले काल में अनेक अस्त्रों के ज्ञाता, यानी कि अस्त्र का मतलब है कि जैसे आजकल लेंगे किसी को बंदूक चलाने आ रहा है, बम चलाने आ रहा है, तो हम कह सकते हैं कि अस्त्रों के ज्ञाता है। पहले के समय में भी महान अस्त्रों के ज्ञाता, महान अस्त्रों के ज्ञाता नैत नैतदस्त्रम मनुष्य यशु तय प्रयुक्तम कथचन कथ्यचन, यानी कि कुछ अस्त्र जो है कभी मनुष्य पे प्रयोग, इस अस्त्र का जो है कुछ अस्त्र ही यहाँ पर होगा, इस अस्त्र का मनुष्य पे वो कभी भी प्रयोग नहीं किए। यानी बताना चाहते हैं कि आपसे भी ज्ञानी ज्ञानी अस्त्र शस्त्र के ज्ञाता है, लेकिन उन्होंने मनुष्यों पे कभी अस्त्र का प्रयोग नहीं करा। अस्त्रम ब्रह्माशिरो ब्रह्मशिरो यत्र परमास्त्रेन बध्यते, बध्यते का मतलब होता है रोका, और परमास्त्रेन का मतलब हुआ यहाँ पर परम परमास्त्र, नहीं कहते परमास्त्र ब्रह्मास्त्र। तो उन नारद जी का कहना रहता है कि ब्रह्म शिरो का जो है मुकाबला परमास्त्र ही कर सकता है, यानी एक तरफ से ब्रह्म शिरो छोड़ देंगे द्रोणपुत्र, अर्जुन जी को कहते हैं आप परमास्त्र छोड़ दीजिएगा, सब छोड़ छाड़ के क्या हो जाएगा, तो समा द्वादश परिणाम, समा परिणाम क्या होगा, तो द्वादश यानी कि बारह पर्जन्य सतद राष्ट्रम नाभिवर्षति, यानी कि न क्या रहेगा, तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया बादल, ठीक है। हाँ, पर्जन्य न य स तद, तोड़ के जब आप पढ़ेंगे तो इसका मतलब होता है बादल, न बारह बरस तक बादल आएगा और न ही न ही आपका वर्षा यहाँ पर होगा। तो समझिए जहाँ पर बारह बरस तक वर्षा ही नहीं होगा तो पीने के लिए भी पानी के लिए लोग मर जाएगा, क्योंकि रेन वाटर ही ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करता है। अर्जुन जी बोलते हैं बद्धांजलि भूरित्वा, यानी कि हाथ जोड़कर, हे भगवान, मया तू, यानी कि मया मतलब मैं तो, अस्त्रम यानी कि अस्त्र से अस्त्रेन, अस्त्र से अस्त्रेन यानी अस्त्र से अस्त्र को, साम्यताम यानी कि शांत, इति कृत्वा यानी कि ऐसा कर कर अस्त्रम विमुक्तम यानी कि मैं तो अस्त्र इसलिए छोड़ रहा हूँ कि एक अस्त्र से एक अस्त्र शांत हो जाए। यानी कि मान लीजिए सामने वाला पार्टी गोली छोड़ रहा है, आप भी गोली छोड़े और आपको कोई ज्ञानी आके बोले गोली क्यों छोड़ रहे हैं, तो आप बोलेंगे कि सामने वाला छोड़ रहा है उसे बचने के लिए छोड़ रहे। वही बात अर्जुन जी बोले, तत्च मया संहिते, यानी कि यहाँ पर ये जो है संहिते का मतलब होता है रोक लिए, रोक मैंने तो अपना रोक लिया, परंतु द्रोणे अब अर्जुन जी समझ गए कि हाँ ये नारद जी सही बोल रहे, तो अपना अस्त्र रोक लिए। फिर वो बोलते हैं कि परंतु लेकिन द्रोण यानी कि द्रोणाचार्य के जो पुत्र है अश्वत्थामा, अस्त्रम अस्मान सर्वान प्रधक्षति एव, यानी कि लेकिन वो उन्होंने तो अपना अस्त्र नहीं रोका है, इससे क्या हो जाएगा तो सर्वान सभी का क्या हो जाएगा तो प्रधक्षयति यानी कि जला मतलब कि सभी का क्या हो जाएगा तो नाश ही हो जाएगा। फिर व्यास जी है द्रोण द्रोणिम प्रति यानी द्रोण द्रोणाचार्य के पुत्र को समझाते हैं कि अई द्रोण पुत्र, हे द्रोण पुत्र, त्वम अपि निज अस्त्रम सहरम, यानी तुम भी अपना अस्त्र क्या करो, अस्त्रम सहर, सहर, सहरम नहीं, यहाँ पे सहर ही दिया, दोनों का मतलब एक है, सहर का मतलब हो गया रोक लो, येन सर्वनाशो न भवेत, इससे सबका क्या हो जाएगा, सर्वनाश नहीं होगा। पांडवस्तम च राष्ट्रम च सदा संरक्षण भी, और फिर वो बोलते हैं कि पांडवस्तम यानी पांडव और च का मतलब और राष्ट्र, पांडव और देश सदा संरक्षण करने योग्य है। तस्मात् सहर दिव्यम, यानी कि इसका जो है हमें क्या करना चाहिए, इसलिए इस अस्त्र को रोक लेना चाहिए। दिव्यम यानी कि हे, हे दिव्यम तुम, यानी कि त्वम का मतलब हो गया तुम, अस्त्र यानी अस्त्रों के क्या हो तो महाभुज हो, महावीर हो। यानी देखिए जिसको ब्रह्म सिरो चलाने आएगा वो तो महान अस्त्र चलाने वाला हुआ। तो वही व्यास जी दोनों को बोलते हैं कि पांडव भी जिन खुश रहे, द्रोणाचार्य के पुत्र तुम भी खुश रहो, राष्ट्र का सुरक्षा करना तुम्हारा धर्म है, क्योंकि अस्त्र शस्त्र छोड़ेगा तो पूरा राज्य में जितना आदमी सब मर जाएगा, तो राष्ट्र का सुरक्षा करना, राष्ट्र का सुरक्षा करना हमेशा क्या होता है, हमारा कर्तव्य होता है। इसलिए अपने अस्त्र को रोको, इसलिए अपने अस्त्र को रोको। और शहर का मतलब रोको, दिव्य मतलब हे दिव्य महान भुजाओं वाले, महान मतलब तारीफ में बोलते हैं कि हे महान अस्त्र शस्त्र के ज्ञानी। एवं जो है उसको पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है साधु वृतम समाचार्य। तो साधु वृतम का मतलब हो गया सज्जन, और समाचरित यहाँ पर हुआ, इसको जब तोड़िएगा तो उतना डिटेल में नहीं जाना, बस चैप्टर को समझना है कि इसका मतलब हुआ कि हमें हमेशा सज्जन का ही आचरण करना चाहिए, मतलब कि ऐसा बिहेवियर करना चाहिए जो एक अच्छे लोग का क्या हो, बिहेवियर हो। ठीक है, ये चैप्टर हम लोगों को यही सिखाता है। ठीक, तो आजकल ये बातें किताब में ही रह गई है। ठीक है, तो कोशिश कीजिए जितना हो सके अच्छा बिहेव करने का, बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा बात नहीं है, अच्छा बिहेव करना है। तो देखिए यहाँ पर जो है, यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर जो है आप चैप्टर देखेंगे तो आपको एक फोटो दिखेगा, यस सर दिख रहा है। तो कहता है कि अगर आपको आनंद चाहिए, लाइफ में खुशी चाहिए, ठीक है, खुशी मतलब हैप्पीनेस, ठीक, हैप्पीनेस चाहिए, आनंद चाहिए, तो इसका प्रवेश द्वार यहाँ पर है। यस सर, प्रवेश स्थानम का मतलब होता है यहीं से प्रवेश होता है।
तो प्रवेश में चार रास्ते खुलते हैं बाबू। तो सही रास्ता क्या है? तो अगर मान लीजिए कि आप पहला वाला रास्ता में जा रहे हैं, द्वेष वाला में, तो आप किसी से द्वेष करेंगे, फिर यहाँ पे रास्ता बंद, जिंदगी खत्म। दूसरा रास्ता है काम, काम वाला मतलब काम, क्रोध, घटिया हरकत करना अगर करेंगे फिर जिंदगी का रास्ता बंद। उसके बाद ये रास्ता है तो ये ईर्ष्या तक पहुंचेगा, फिर ईर्ष्या के बाद आप इधर बढ़ेंगे रास्ता बंद, इधर बढ़ेंगे रास्ता बंद। ठीक, कहने का मतलब है कि आप ईर्ष्या, काम और द्वेष से कभी भी लाइफ में आनंद नहीं पा सकते। तो सर आनंद कैसे पाया जाएगा? तो आनंद पाया जाएगा स्व अध्याय से, यानी कि आप सेल्फ स्टडी करेंगे, मतलब अपने आप में अच्छा काम करेंगे, पढ़ेंगे लिखेंगे। फिर स्व अध्याय से अगर आप घृणा कर रहे हैं किसी से तो बंद, रास्ता बंद आनंद का। स्व अध्याय से आप यहाँ बढ़ेंगे, फिर उदारता आप में आएगी, फिर आपके अंदर उत्साह आएगा, उत्साह आएगा तो आप परोपकारी होंगे, परोपकारी होंगे तो आप क्षमा करेंगे, क्षमा करेंगे तो धैर्य होगा, धैर्य होगा तो आपके अंदर आनंद आएगा। तो यही प्रोसेस है। बाकी कोई रास्ता में आप एंटर कर लिए, मान लीजिए स्व अध्याय के बाद आप इस रास्ता से आलस कर लिए तो फिर रास्ता आपका हो गया बंद। या आलस करने के बाद जो है आप कहेंगे सर हम परोपकार करके आगे बढ़ेंगे, नहीं, रास्ता यहाँ बंद हो चुका है। आलस यहाँ से जो गुजर गया, आलस को छूते हुए गुजर रहा है तो वो आनंद तक पहुँच जाएगा। आलस नहीं किया, आलस कर दिया मतलब यहाँ रास्ता बंद हो गया। तो ये चीज़ें जो है आपको बताना है, ठीक है। चलिए उसके बाद ये जो है कहानी स्टार्ट होती है। तो जैसा कि आप जानते हैं ये जो श्लोक है ये लास्ट में आपको समझ में आएगा, ठीक है, तो वहीं पे समझाया जाएगा, इसलिए चिंता ना करें। जैसा कि आप जानते हैं कि MANIKA BOOK के हर चैप्टर में संवाद होता है, ठीक है, यानी पहले बातचीत होता है। तो इससे सर क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नहीं आता लेकिन बढ़िया रहेगा ना आपका प्रैक्टिस बाबू। तो संवाद पूर्ति और कथा पूर्ति जो है आपको दो बार पूछा जाएगा, एक पाठ आधारित कथा पूर्ति और माफ कीजिएगा संवाद पूर्ति एक चौथा नंबर क्वेश्चन रहेगा, तो वो बनाने में जो है आपका बहुत ज़्यादा इजी होगा, यानी दो लोगों के बीच संवाद। तो श्यामा कहती है कि अई सखी, यानी कि अई सखी यानी कि हे सखी, हे मित्र, ठीक। आजकल क्या चल गया है दो लड़कियों के बीच दोस्त का, अरे दोस्त, ओ बेस्टी, ओ टेस्टी, पहले वो ऐसा नहीं था। तो श्यामा जो है बोलती है माधुरी को कि अई सखी यानी हे सखी, पश्य पश्य देखो देखो, इमाम चित्रमयीम प्रहेलिकाम, यानी कि इस चित्रमयी में क्या है, माफ कीजिएगा, मतलब यह जो यहाँ पर चित्र दिया हुआ है, एक चित्र आधारित क्या है, पहेली, पहेली है। इस पहेली को सुलझाना है। तो अभी आपको पहेली सुलझा के बताएं कि किस तरीके से आप प्रवेश करेंगे ज़िंदगी में और आनंद आप कैसे पाएंगे।
माधुरी कहती है कि दृष्टा मया अस्याम तु जीवन पथे दृश्यते, दृष्टा मया मैंने देखा, अस्याम यानी यह तो जीवन का पथ दिखाई देता है कि मतलब हमारा जीवन किस पथ पे चलना चाहिए। फिर ऋचा बोलती है आम, आम का मतलब हो गया हाँ, वो फल वाला आम नहीं। सत्यम वदसी, सत्य बोल रही हो, ऐसा तू जीवन पथ एव, ऐसा ऐसा तू जीवन पथ एव, निश्चित ही क्या है तो जीवन का पथ है। ऊपरी प्रवेश स्थानम, ऊपर प्रवेश स्थान दिया हुआ है, और अंते च गंतव्यम आनंद इति, और अंत में आनंद इति मतलब कि आनंद नाम का क्या है, शब्द अंकित है। यानी कि ऋचा ये बोलती है कि तुमने सही बोला, यहाँ पर प्रवेश स्थान है और लास्ट में आनंद नाम का क्या है तो एक शब्द अंकितम अस्ति, यानी शब्द वहाँ पर अंकित यानी कि लिखा गया है कि किस तरीके से आनंद पाया जाएगा। फिर मीनाक्षी बोलती है आ एव पश्याम केन मार्गेन यात्रा भवेत्, आओ अब देखते हैं कि किस मार्ग से जो है हम लोगों को क्या करना चाहिए, यात्रा करना चाहिए। चलिए फिर माधुरी बोलती है कि अस्मिन यात्रा पथे, यानी कि इस यात्रा पथ में, यानी कि इस यात्रा में तू यानी कि तो, अनेक यानी कि बहुत सारे, बिथिका का मतलब होता है गली, ठीक है, गली संति यानी कि इस यात्रा में तो बहुत गली है, ठीक। तो आप देखेंगे बिथिका का मतलब हुआ गली और संति बहुवचन लगाया हुआ है, गली बहुत सारा है, सर कहाँ गली है, ठीक है। तो आप प्रवेश करेंगे तो देखिए एक गली हो गया, ये गली है, सिर्फ गली ही गली है, ठीक है। तो वही बोले, बोली है क्या, कौन बोली, आ, माधुरी नाम की लड़की बोली कि इसमें तो बहुत सारा गली है, ठीक है, इसमें तो बहुत सारा गली है, तो कौन सा गली अच्छा रहेगा, वो उस पर बातचीत हो रहा है। बिथुकासु एव चलनीय, अब यहाँ पर दे है कि हमें अच्छे गली में चलना चाहिए। अब आगे बढ़ते, आगे है ऋचा बोलती है कि बिथुकासु अवरोधा अपि सन्ति, रास्ते में गली में तो बहुत सारे अवरोध है, तदा यात्रम कथम भवेत, तब यात्रा कैसे होगी। यानी कि गली में सर अवरोधा, अवरोधा का मतलब हो गया जैसे आप अभी पढ़ते हैं करंट फ्लो करता है तो बीच में रेसिस्टेंस आ रहा है दसवां में, सर आप साइंस भी जान रहे हैं, सब टीचर सब कुछ जानते हैं, ऐसा नहीं कि संस्कृत पढ़ा रहे हैं तो हम नहीं पढ़े, हम भी पढ़ के मैट्रिक है, इंटर है, ग्रेजुएट है, ठीक है, और I am also a science student. अरे सर ये बात है, हाँ कभी जीवनी सुनाएंगे। तो यहाँ पे क्या है कि आप जानते हैं कि करंट जो चलता है जी सर, तो उसके रास्ते में बहुत सारा अगर रेसिस्टेंस आ जाता है तो करंट को निकलने में दिक्कत होता है, इसीलिए कहा जाता है कि रेसिस्टेंस बढ़ाओ, ठीक, और करंट का फ्लो घटाओ। जी सर, चलिए बताइएगा सही है कि गलत आप लोग, ठीक। चलिए तो वही यहाँ पर है कि रास्ते में तो बहुत सारा रेसिस्टेंस है, अवरोध है, आप स्वाध्याय करेंगे फिर घृणा हो सकता है, सो ठीक जा रहे हैं, स्वाध्याय हो रहा है, उदारता हो रहा है, उत्साह है, फुट से यहाँ से निकल गए, कहीं आलस में न घुस के बैन हो गए, ठीक। तो ये बहुत सारा यहाँ पर क्या है, रेसिस्टेंस है, कैसे अच्छा यात्रा होगा।
फिर माधुरी बोलती है कि पश्य पश्य देखो देखो अत्र एक प्रस्तुत मार्ग अपि अस्ति, यहाँ पर एक क्या है, प्रस्तुत मार्ग है, मतलब कि एक यहाँ पर अच्छा रास्ता भी दिख रहा है मुझे। श्यामा बोलती है कि क्या अहम अपि जानामि, मैं जानती, मैं भी जानती हूँ। यासु वितुकासु धैर्यम, यानी कि इस रास्ते में क्या है, तो धैर्य, उसके बाद उत्साह, स्वाध्याय, संतोष अध्याय, सद्गुण लिखिता संतिता भी एव गंतव्य। हमें उसी रास्ता से चलना चाहिए जिसमें उत्साह है, स्वाध्याय है। उस उत्साह का मतलब, उत्साह का मतलब, उत्साह का मतलब क्या होगा, उत्साह, एनर्जी, खुशी। स्वाध्याय मतलब सेल्फ स्टडी, संतोष होना चाहिए, अध्याय होना चाहिए। अब ये नहीं कि प-, यहाँ पर 26 जनवरी मनेगा तो उसमें सर हमको एक लड्डू कम मिल गया तो एक जिलेबी ज़्यादा मिल गया, संतोष कर लेना है। बगल वाले इतना सीबीएसई में, आजकल क्या है सीबीएसई स्कूल में, अ, 26 जनवरी वहाँ एक जिलेबी दे देता है, अब बच्चा सब उसमें भी रुट गया, उसको 2 मिला हमको एक मिला। बाबू आप इतना फीस देते एक महीना का, फीस मतलब मछली नहीं, फी, इतना फी देते हैं कि पूरा जलेबी का मार्केट ही आ जाएगा। आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? ठीक, तो कौन देश से आई नाम जलेबी भाई, तो ऐसा नहीं करना है, संतोष रखना है। आद्य सद्गुण लिखता, जो भी वहाँ पे सद्गुण लिखा हुआ है उसी रास्ते को हमें क्या करना चाहिए, धारण करना चाहिए। ऐसा ये वर्ण्य मार्गे अनेन एव गंतव्यम, और हमें हमेशा ऐसी ही वर्ण्य यानी वर्ण्य यानी कि अच्छे मार्ग पर क्या करना चाहिए, चलना चाहिए। फिर श्लोका नाम की लड़की बोलती है कि साधु वत्सी, साधु का मतलब ये नहीं हो गया कि कोई साधु महात्मा बोल रहा है, साधु वत्सी का मतलब हो गया, साधु मतलब होता है सही, अति उत्तम, सही ही तुमने बोला। यत्र च क्रोध, अगर यहाँ पर क्रोध, काम, आलस, कलह, घृणा, द्वेष, ईर्ष्या इत्यादि अगर अंकिता मार्ग अगर हम चुनेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, अकल्याण हो जाएगा। मतलब अगर हम इस रास्ते पे चलेंगे बाबू तो हमारा क्या हो जाएगा, खात्मा हो जाएगा। फिर आचार्य प्रवेश करते हैं और कहते हैं कि मया सर्वम श्रुतम, यानी कि मैं सब कुछ सुन रहा था, युष्माभियुक्तम एवं उक्तम, तुम लोग बहुत ही अच्छा कहे, प्रस्तुत मार्ग ही अनुसरणीय, मतलब हमेशा प्रस्तुत मार्ग पर ही चलना चाहिए, अच्छा रास्ता पर ही चलना चाहिए। श्रूयताम तावत कथा, और इसी को स्टार्ट करते हुए कथा स्टार्ट होता है साधु वृतम समाचार्य, यानी सज्जन लोगों का ही आचरण करना चाहिए। ठीक है, चलिए प्रवचन हो गया जी सर। अब होता है मेन चैप्टर स्टार्ट। तो मणिका बुक का डिजाइनिंग इस बार काफ़ी इंपॉर्टेंट किया गया है। उससे पहले मीटिंग हुआ था तो उसमें प्रस्ताव गया था, ठीक है, मीटिंग से हमको सब पता चलता रहता है। तो पहले का जो मणिका बुक था, मणिका बुक पहले जो चलता था आज से 10 साल पहले बउआ, तो उसमें डायरेक्ट कहानी होता था, ठीक। तो ये हमारे कल्चर को नहीं दिखाता था, ये इंग्लिश में first flight footprint without feet क्या है चैप्टर जिस बुक है, तो उस समय डायरेक्ट कहानी। हम लोग में क्या, क्या है, पहले वार्तालाप कि भाई टॉपिक क्या चल रहा है, ठीक। तो स्कूल में बोरिंग हो जाता है क्योंकि टीचर उस नाते पढ़ाते नहीं है, ठीक है। तो इस माहौल में अगर पढ़ा जाएगा तो काफ़ी अच्छा रहेगा, ठीक, कि पहले बातचीत हो रहा है, हर चैप्टर में आप देखेंगे पहले बातचीत होता है बच्चों के बीच कि क्या टॉपिक है, ठीक, फिर उसका महत्व बताया जाता है और तब इस पे कहानी बताया जाएगा।
ठीक है बाबू, अब चलिए कहानी जो है स्टार्ट करते हैं। ठीक, चलिए, तो अभी जो जो चीज़ हम आपको बताए हैं उससे नुकसान ही होता है। जैसे अभी ये काम हो रहा है, बैकग्राउंड में आपको सुनाई दे रहा होगा हमारे अगल बगल, तो देखिए वीडियो रुक जाएगा। ठीक है, अब कहानी है कि अस्ति कर्मपुर नामी नगरे प्रच्छन्न भागे नाम दे कश्चित कुमार, यानी कि कर्मपुर नाम का क्या था, तो एक नगर था, एक गांव था। ठीक है, कहानियों में सुनते होंगे, जब आपके घर में बृहस्पति भगवान की कथा होगी तो उसमें क्या होता है, प्राचीन समय की बात है, भारत में एक राजा राज करता था और बड़ा दानी और प्रतापी था। ठीक, तो उसी टाइप से कहानी स्टार्ट होता है हम लोग के भारतीय परंपरा में। यानी कि कर्मपुर नाम का क्या है भैया, तो एक गांव है, अस्ति पहले लगा दिया। ठीक, अस्ति देवलाख्यो ग्राम, जब भी गांव वगैरह का लिखना रहता है पहले लगता है। प्रक्षण भाग नाम धे कश्चित कुमार, और वहां पर प्रक्षण भाग नाम का कोई कुमार रहता था। ठीक है, कुमार रहता था सर, प्रक्षण भाग नाम का कोई कुमार रहता था। जब हम एक बच्चा को सामने में पढ़ाएं तो उसने कहा कि सर ये प्रक्षण भाग्य नाम का कुमार रहता था, इसका मतलब तो सिंपल भाषा में प्रक्षण भाग्य नाम का एक बंदा रहता था। अब चलेगा जी सर, अब चलेगा, मतलब कोई आदमी रहता था। ठीक, चलिए, बाल्य वयसी विद्या परांगमुख स किंचित दुष्ट बुद्धि नाम चौरेन स चौर कर्मणि निरत संजात। और सुनिए, वाले वैसी, वाले वैसी का मतलब क्या हुआ, बचपन में विद्या परांगमुख, विद्या परांगमुख का मतलब होता है विद्या से विमुख होकर, यानी कि स्टडी, यानी कि स्टडी को छोड़कर, स मतलब वह, किंचित कोई दुष्ट बुद्धि नाम के चोर के साथ दोस्ती कर लिया। तो इसीलिए कहावत है, आप पढ़ेंगे सुभाषितानी चैप्टर में, आपके में तो है नहीं, उसमें कहावत है कि समानशील सखी बेनेसु संख्या। ठीक, कहावत तो दो लाइन और है आगे, यानी मित्रता हमेशा समानशील जैसे लोगों से ही होती है। ठीक, आप अगर नेता है तो आपका मित्र भी नेता होगा। ठीक, आप कलेक्टर है तो आपका मित्र भी कलेक्टर, आप ट्रैक्टर है तो आपका मित्र भी ट्रैक्टर। ठीक, आप अगर बंदे हैं तो आपका मित्र भी बंदे। ठीक, आप अगर जो हैं, ठीक है, जो है आपका मित्र भी वो, आपके स्कूल के प्रिंसिपल का भी मित्र प्रिंसिपल ही होगा, कोई प्रिंसिपल मैम नहीं होगा, आजकल का कोई भरोसा नहीं। ठीक है, तो वही बात है, तो मित्र हमेशा समान शिथिल, समान लोग वाले से ही होती है, समान व्यवहार वाले से। ठीक है, तो आप सोच लीजिए आप क्या है, आपका मित्र भी वही है। ठीक है, चलिए, तो दुष्ट बुद्धि नाम का जो है व्यक्ति से उसका क्या हो गया, दोस्ती हो गया, जो चोरी के काम में लगा रहता था। एकदा यानी एक बार स दुष्ट बुद्धिना सार्धम कश्चित श्रेष्ठिना गेहे धन हरणार्थम ग्रामांतरम प्रस्थित। अब सुनिए कहानी क्या होता है। स एकदा यानी कि वह एक बार, क्या किया एक बार तो सुनिए, एक बार क्या किया कि काश्चित यानी कोई सेठ के घर में चोरी करने का क्या बनाया, प्लान बनाया। समझिए कहानी में, अब आगे आपको पता चलेगा कि उसने क्या किया, तो चोरी करने का जो है प्लान बनाया। श्रेष्ठीना गेह का मतलब हुआ, गेह का मतलब घर, श्रेष्ठीना का मतलब सेठ के घर में, धन हरणार्थम यानी धन का हरण करने के लिए, यानी चोरी करने के लिए, ठीक है, डाका डालने के लिए, ग्रामांतरम प्रस्थित यानी गांव से बाहर किसी और गांव में, दूसरे गांव में चला गया, क्योंकि अपना गांव में कोई भी चोरी नहीं करता है, गांव का बात है, मतलब गांव का बात है, वो फैल जाता है, बाद में उसकी कुटाई पिटाई हो जाती है और खाना पानी बंद हो जाता है। अब वो चोरी करने चल पड़ा। अथ ब्रजंतौ तो गर्त संकुले मार्गे क्रीडित कंस्थित बालकान प्रेक्ष्य अवताम भो भो बालक। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कहानी में, और जो भी बच्चे बुक नहीं निकाले, बुक निकाल के मोबाइल रख के पढ़िए, ठीक। हम रिकॉर्डिंग के तरह नहीं पढ़ा रहे, एकदम ऐसा पढ़ा रहे कि हम सामने ही में है आपके, तो पेंसिल निकालिए और लिखते चल लिखते चलिए, ठीक है। अथ फिर जाते हुए तो वे दोनों गर्त संकुले मार्गे, जब वो दोनों ब्रजंतो यानी कि जाते हुए, यानी कि ब्रजंतो का मतलब हुआ जा रहे हैं, जाते हुए, ब्रजंतो बहुवचन लगा हुआ, माफ कीजिएगा द्विवचन, बालको द्विवचन, क्यों? क्योंकि दो थे, एक तो ये प्रच्छन्न भाग्य था और दूसरा उसका दोस्त दुष्ट बुद्धि था। गर्त संकुले मार्गे का मतलब होता है कि गड्ढा उड्ढा वाला जो मार्ग गांव में रहता है, आधा धंसा हुआ आधा उठा हुआ, छठ दीपावली में अभी आप गांव जाएंगे तो देखेंगे, ठीक। अब तो सड़कें अच्छी बन गई है बिहार सरकार में, ठीक। क्रीडता खेलते हुए बहुत सारे बालक थे, तो एक कश्चित कोई बालक को प्रेक्ष, यानी कि प्रेक्ष का मतलब हुआ देखकर, या कहीं कहीं अवलोक के लिख देगा उसका भी मतलब हुआ देखकर। अबदताम भो भो बालक, बोला कि हे बालक, कथम अत्र नतो नते विस्मय मार्गे क्रीडित, कथम अत्र क्यों यहां पर, मतलब ये बोले, देखिए जब ये प्रच्छन्न भाग्य और ये दुष्ट बुद्धि चोरी करने जा रहे थे तो प्रच्छन्न भाग्य के अंदर तो अच्छाई थी, वो थोड़ा सा अच्छा आदमी था, तो उसने बोला कि रे बालक, वो रास्ते में देखा कि गड्ढा वाला रास्ता में कुछ लड़के सब गांव में आप जाएंगे खेलते रहते, तो बोला कि ये बालक न तो नते, न तो नते इसको काटी टूटिएगा तो बनेगा न तो उन्नते, नीचे और ऊपर विष में यानी खराब रास्ते पे क्यों खेलते हो, यदि कश्चित गरते, यदि कहीं गरते पतेत पतेत यानी गिर पड़ जाओगे, तहरी स विकलांगो वृत्वा, तब तहरी तब क्या हो जाओगे, वह विकलांग हो जाओगे। चीरम कलेशम अनुभवत अनुभवेत, चीरम यानी कि तुम्हारा जो मन है, ठीक है, वह क्या हो जाएगा, कलेश अनुभव करेगा। तक्षुत्वा तेसु कश्चित उडंग बालक उवाच, तभी उसमें से कोई उडंग बालक जो था, उडंग बालक का मतलब हुआ मुंहफट, जो क्लास में भी कुछ बोल दे, बोल दे मतलब सही बात ही बोलता है, जो बोलने में बाकी बच्चे डरते हैं। वो बोला कि अई भो यदेव वहम यदेव वहम तहरी कथम भवन्तौ सुपथम परित्यज्य अनेन कुपथम गंतुम प्रवृत्तौ अपि इदम श्रेयस्करम। तभी बोलता है कि ज़्यादा तुम ज्ञान नहीं दो, तुम भी तो चोरी करने जा रहे हो। पहले ये समझिए क्या बोला, फिर लाइन तोड़ तोड़ के बताते हैं, तब जाके आपको अच्छा ढंग से समझ में आएगा। बोला कि तुम भी तो चोरी करने जा रहे हो, तुम हमें सिखा रहे हो कि इस पथ को छोड़ दो, ये गड्ढा वाला गिर जाओगे तो दुख होगा। तुम भी तो सुपथम को परित्यज्य, यानी सुपथ यानी कि अच्छे पथ को, रास्ते को परित्यज छोड़ के कोई कुपथेन पे तुम भी तो जा रहे हो, क्या ये श्रेष्ठ कर्म है, क्या ये उचित है? तो आप कहेंगे सर ये बच्चे कैसे जानते थे कि चोर है? तो अपना गांव में कौन चोर है, कौन पढ़ने वाला है, कौन क्या है, सब आदमी जानता है, ठीक है। अब जो है आगे कहानी होता है, तो जैसे ही इस प्रक्षण भाग्य ने बोला कि रे बच्चा तुम इस गड्ढे वाले मार्ग पे क्यों खेला, बच्चा बोला कि तुम भी तो चोरी करने जा रहा अच्छा मार्ग को छोड़कर। अनेन वत्सा यानी कि उसकी वाणी को, मतलब अनेन वत्सा का मतलब हुआ कि उसका जो वाणी था, किसका, तो उस बच्चे का वाणी था। इस वचन को इस तरीके से भी आप बोल सकते हैं, लेकिन सिंपल यूज कीजिए जो आप डेली में यूज करते हैं। हिंदी शब्द, हिंदी शब्द भी बहुत कठोर होता है। जैसे, जैसे अभी आप, आ, आ, अभी आप मान लीजिए कि अभी आपको खाना मांगना, तो आप कहेंगे मम्मी खाना दीजिए या खाना दो। मान लीजिए इसी को हिंदी में बोले महाराजा की तरफ, मम्मी जहाँ अपना राजकुमार खाना मांग रहे हैं खाना दिया जाए, ठीक, तो वो काफ़ी टफ हो जाएगा। तो इसीलिए सिंपल भाषा में ही इसका स्टोरी पढ़िए जो आपके दिमाग में रहा रहे, ठीक है। <laughs> चलिए, अनेन वत्सा प्रति हांतः कर्ण प्रक्षण भाग्य चिंतित किम इदम वचनम विशेषण माम एव लक्ष्य करोति। यानी अनेन वत्सा, इस वचन को सुनकर प्रतिहात हातांता यानी कि अंदर से क्या हुआ, दुखी, अंदर से क्या तो दुखी, कौन दुखी, ये प्रक्षण भाग, चोट खाए हुए। प्रतिहांता हम किसको कहेंगे, जो अंदर से चोट खाए हुए रहता है। जैसे आप ही को कोई बुरा भला बोल देगा तो आप अंदर से दुखी हो जाते हो, वैसे वैसे मन से करना यानी कि मन वाला प्रक्षण भाग्य अचिंत्यत बोला कि किम इदम वचनम विशेषण, मतलब किम क्या इदम यह वचन जो बोली था इस बालक का, विशेषण माम यानी कि विशेषकर मेरे लिए ही लक्ष्य करके बोला गया था, ठीक। तो यही वो इस कहानी से ये पता चलता है कि आप अगर मान लीजिए कि सौ बच्चा के ग्रुप में आप खड़े हैं, मान लीजिए अभी आप पढ़ नहीं रहे हैं दस दिन से, आदत छूट गया, कोई वजह हो सकता है, और हम सौ बच्चा को ले, उसमें आप भी रहिएगा, मोटिवेशन दे कि बच्चा पढ़ो पढ़ो पढ़ो, तो आपके मन में रहेगा कि नहीं सर सही कर रहे हैं, बाकी सब हंसेगा मने मने जो कुछ ना पढ़ने वाला होगा। तो आप समझिएगा कि मेरे ही लिए कह रहे हैं और आप काम पे लग जाइएगा, मतलब आपके अंदर अभी पढ़ाई करने का जज्बा है जी सर। तो प्रक्षण भाग्य तो अच्छा व्यक्ति था, तो समझा कि ये मेरे लिए ही कहा गया। अहो कुमार्गम आश्रितस्य मम कीदृशी इयं क्लेश परंपरा। और प्रक्षण भाग्य का जो है यहाँ पर दिमाग खुल जाता है। प्रक्षण भाग बोलता है कि यही कुमार्ग पर अगर मैं आश्रित रहा तो ये कैसी क्लेश परंपरा, यानी कि ये हमेशा क्या देगी, कष्ट देगी और कष्टों की है। गुरुपदेशेन इव अनेन वाल वचसा मम चक्षुषी समुनि मिलिते। और यहाँ पर ये बोलता है प्रक्षण भाग कि गुरुपदेशेन, गुरु के जैसा उपदेश, इव अनेन वाल वचसा, इस बालक के वचन को मैं गुरु का उपदेश मानता हूँ। ठीक, ये बालक बालक नहीं मेरे लिए गुरु है, और इसके मन ही मन सोचा कि इस गुरु के उपदेश को मानकर मेरी आंखें क्या हो गई है, तो खुल गई है। अध आरभ्य पाप पथम त्याजामी, और अभी से, अध का मतलब हुआ अभी से, अब से, आज से मैं क्या करता हूँ, तो पाप पथम यानी कि पापी पथ को, इस बुरे काम को त्याजामी यानी कि छोड़ देता हूँ। इति विचंत्य यानी कि ऐसा सोचकर मित्रम दुष्ट बुद्धि, और जो उसका मित्र था प्रक्षण भाग्य का दुष्ट बुद्धि, उसको अबदत बोला कि सखे यानी कि हे मित्र, यदि माम मित्र स्थाने परिणगयसी, यदि माम यानी कि मेरा तुम क्या हो, तुम मित्र हो, ठीक है, मेरा तुम मित्र हो, मेरे को अपना मित्र स्थान के जगह पर रखते हो, तहरी साधु जन साधु जन ग्रहितम इम पथानम त्यजतु भवान, इसलिए क्या करो, इस पथ को त्याजो। और साधु साधु जन ग्रहितम यानी सज्जनों के द्वारा जो पथ बताए गए हैं, जो रास्ते बताए गए हैं, उस मार्ग पे चलो और इस बुरे पथ को त्याग दो। तो अब आगे क्या होता है, तो जैसा कि अभी आपको हमने बताया कि वो जो प्रक्षण भाग रहता है वो बोलता है कि कि तुम भी इस पथ को त्यागो और सच्चाई के पथ पे चलो, जो साधु जनग्रहितम यानी कि जो सज्जनों द्वारा बताए गए हैं, ठीक है। तो एक बात स्टूडेंट ध्यान में रखिएगा कि संस्कृत में जितना वीडियो ग्रुप में दिए उस सारे को देखिए अच्छे ढंग से, जहां जहां प्रॉब्लम होता है वहां वहां पूछिए, और डीपीपी जो दे रहा है उसको कीजिए, उसका जो सॉल्यूशन वीडियो है उसको देखिए। इससे क्या होगा कि एक भी नंबर आपका संस्कृत में नहीं कटेगा। और जहां दिक्कत है, जितना दिक्कत है बेझिझक आप पूछिए, कोई यहाँ पर ये मना ही नहीं है कि इतना ही पूछना है या नहीं पूछना है, एकदम सब पूछ रहे हैं, आप भी पूछिए, ठीक। और अगर आपका मान लीजिए कि वीडियो इधर उधर हो गया हो, नहीं मिल रहा हो, तो सीरियल से फिर से हमसे ले लीजिएगा, हम आपको दे देंगे, तो कोई टेंशन लेने का बात नहीं है, समझे। यह है कि पढ़ाई जो है एकदम अच्छे ढंग से आपको करना है, और कोई भी टॉपिक में कहीं भी दिक्कत हो तो छुपाना नहीं है, बताना है, ठीक। अब आगे चलते हैं, देखिए दुष्ट बुद्धि तू तस्य सदवचनानी, देखिए यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सत प्लस वचनानी संधि भी हो जाएगा, ठीक। प्रथम वर्ण का तृतीय वर्ण में परिवर्तन काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए सत और प्लस वचनानी, ये अभी ध्यान में आ गया तो बता दिए, सब टीचर ये बताते ही हैं जो अच्छे टीचर होते हैं। त हलंत के बाद वो आ गया तो प्रथम वर्ण के बाद य आए या स्वर वर्ण आए तो प्रथम का तृतीय में हो जाएगा, तो ये त द हलंत में बदल जाएगा, वो इसी में आके लिख के ये हो गया। इसका मतलब हुआ सत्य वचन, यानी कि उसके सत्य वचन को सुनकर संधि में बताए हुए। तो दुष्ट बुद्धि उसके, दुष्ट बुद्धि तो तस्य सद्वचनानी, यानी उसके सत्य वचन को तिरस्कृत्य, तिरस्कृत्य का मतलब हुआ नकार के, ग्रामाभिमुखम प्राचलत, गांव की ओर चल पड़ा, वो अपने काम में चल पड़ा, वो नहीं माना कि नहीं हम चोरी करने जाएंगे ही जाएंगे। उसके बाद है प्रक्षण भाग्य तु समुपाजी समूह उपजात विवेक स्वगृहम प्रतिनिर्मित। और प्रक्षण भाग तू मतलब तो यहाँ पर ये टूटेगा, देखिए समुपजात विवेक, समुपजात विवेक का मतलब हो गया अपने अंदर जो उसके विवेक उत्पन्न हुआ था, यानी ज्ञान उत्पन्न हुआ था, जैसा कि अभी आपने देखा, ठीक। तो सर इसको आप समुपजाता क्यों पढ़ रहे हैं, तो देखिए ऊ ऐसे नीचे लिखा हुआ है, ठीक, कहाँ लिखा हुआ है देखिए बाबू यहाँ पे ये जो ऐसे है ना इसको ऊ पढ़ते हैं, ठीक, ऊ ही था बीच में इसलिए नीचे ये लग गया। तो समुपजाता विवेक यानी अपने अंदर विवेक उत्पन्न हुआ, विवेक मतलब उसके अंदर नॉलेज उत्पन्न हुआ कि हमें चोरी नहीं करना चाहिए, वो अपने घर को चल पड़ा। गृहे तस्य भार्या सपदि समागंतम प्रतिम दृष्ट्वा अपरीक्षित। और जब वो घर को गया बउआ, तो जब घर को गया तो गृहे तस्य, गृहे मतलब घर को, तस्य भार्या यानी कि उसकी जो पत्नी थी, सपदि शीघ्र, समागतम यानी कि समागतम मतलब लौटना, शीघ्र लौट, जब मान लीजिए कि चोरी करने का तो काम खत्म कर दिया तो अपने घर लौटा, तो उसके घर में उसकी पत्नी देखी कि ये तो लौट आए, समागतम हो गए, और वो भी क्या, तो सपदि, सपदि का मतलब होता है शीघ्र, इतना जल्दी आ गए। पतिम दृष्टवा परीक्षित, और वह पति को देखकर पूछी, हे आर्य, हे स्वामी, किम सर्वगतम कुशल वर्तते, क्या सर्वगतम मतलब सब कुछ, कुशलम यानी कुशल, वर्तते मतलब है, क्या सब कुछ कुशल है। तो मान लीजिए कि आप ही कहीं स्कूल के लिए गए, आप घर पे वापस आ गए, तो आपके जो भी घर में होंगे पेरेंट्स, माता पिता पूछेंगे ना कि क्या हुआ। तो उसी तरीके से ये प्रक्षण भाग्य की पत्नी बोली कि क्या कोई दिक्कत है, सब कुछ ठीक तो है ना, ठीक है। तो पत्नी बोली क्या सब कुछ ठीक है, अयथा कालम समागोत्सी, अनुचित समय जो है आप क्या हो गए हो, तो आ गए हो, ठीक। अब इस पे प्रक्षण भाग बोलता है संप्रति धर्मति, मतलब अब, संप्रति का मतलब हो गया अब, अव्यय में जो है आपको पढ़ाएंगे, आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए। अब स पश्चातापेन दग्धमानस सर्वम वृतांत निवेदद सकरुणम उच्च अक्रदंत। अब जो था वो क्या करने लगा, पश्चाताप से रोने लगा और सब कुछ यानी कि सर्व, सर्व वृतांतम यानी कि सब कुछ एकदम डिटेल में निवेदन यानी कि बताकर, सकरुणम यानी कि सकरुणम मतलब हुआ दुख से, उच्च यानी कि जोर से, ये भी अव्यय पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे आपको अव्यय में, अक्रदंत यानी कि रोया।
बुद्धिमती सा अवदत, सा मतलब हुआ वह स्त्रीलिंग में और पुरुष में होता है स, स, सा मतलब हुआ वह स्त्रीलिंग में, वह बुद्धिमती यानी कि वो जो बुद्धिमान औरत थी या बुद्धिमती नाम भी होगा, वह बुद्धिमती अवदत बोली, अलम चिंतया। अलम चिंतया का मतलब होता है अलम मतलब, अलम चिंतया का मतलब हुआ चिंता मत करो। आपदाम तरिणी धैर्यम, आपदा में आप जब भी आपदा आती है तो तरिणी धैर्यम, हमें नौका का धारण करना चाहिए। देखिए बुद्धिमती बोली, इनकी जो पत्नी थी प्रक्षण भाग्य, क्योंकि जब भी कोई आपदा आता है तो हम कैसे नौका का धारण कर लेते हैं। मान लीजिए कहीं बाढ़ आ गया तो हम नाव पे चढ़ जाते हैं। तो उसी तरह जैसे आपदा में लोग नौका धारण करते हैं और धैर्य रखते हैं, धैर्य रखते हैं, आप भी उसी तरह धैर्य रखो। इदानीम इदानीम विषादम त्यक्त्वा परिश्रम परिश्रम करे। और इसका मतलब क्या हो गया, परिश्रम करे, यहाँ पर उद्यम क्रियताम लिखा हुआ है, ठीक है। तो जनरली यहाँ पे आप परिश्रम, परिश्रम इसलिए बोले क्योंकि पुराने बुक में परिश्रम ही लिखा हुआ है, तो बोर्ड क्वेश्चन भी बनेगा तो यहाँ पर परिश्रम ही देगा। ऐसे उद्यम का भी मतलब वही होता है, मेहनत ही होता है, ठीक। लेकिन ध्यान रखिएगा, एक दो वर्ड बोले उसको कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा। इदानीम विषादम त्यक्त्वा उद्यम क्रियताम, यानी कि आप लोगों को क्या करना चाहिए, मतलब ये बुद्धिमती जो थी यानी प्रक्षण भाग की पत्नी, वो बोली कि इदानीम यानी कि अब, निषादम यानी कि दुख को, त्यक्त्वा यानी कि त्याग करके क्या करना चाहिए, तो परिश्रम, परिश्रम या उद्यम एक ही चीज़ है, क्रियताम यानी कि हमें वो काम करना चाहिए, ठीक। तो ये आपको समझ में आया होगा, ठीक। अब चलिए आगे चलते हैं। अब ये जो चार लाइन का जो एक प्रकार का श्लोक इसको आप कह सकते हैं, ठीक है, स्टेटमेंट है, तो इसको समझाएंगे तो इसका दूसरा लाइन का पहले मतलब, पहला लाइन का दूसरा, तब समझ में आएगा। कहने का मतलब है शांति से समझिए कहना क्या चाहता है लाइन। यह राजा महाराजाओं के भाषा में है, मतलब स्पष्ट हिंदी इसको कहेंगे, शुद्ध हिंदी। कहता है कि क्रंदम वर्धते, तो क्रंदम का मतलब क्या हुआ, रोना, वर्धते का मतलब हुआ बढ़ता है, तस्य उसका, नान्तम यानी कि नान्तम का मतलब हुआ, देखिए पढ़िए फिर से, नान्तम, तो ये हुआ न प्लस अंतम। अच्छा सर, न में का और ये आ मिल, अ मिल के ये दीर्घ संधि हो गया, आप लोग को नहीं पढ़ना, इसलिए ये बनता है नान्तम, यानी कि न प्लस अंत, यानी किसी जिसका अंत न हो। तो कहने का मतलब ये करंदम मतलब क्या हुआ, रोना। अभी अभी जो संधि वगैरह बताए तो उसमें नहीं कंफ्यूज, मतलब कि अगर नहीं समझ में आए तो ये नहीं सोचिएगा सर ये नहीं आ रहा है, गड़बड़ हो गया, नहीं, वो एक्स्ट्रा बता देते हैं, ठीक है, ठीक, वो गुण संधि वो आपको पढ़ना भी नहीं, नाइन्थ में ही पढ़ना था, ठीक, इसलिए बता दिए कि ना अंतम स्पष्ट शब्द से ही लग रहा है, न अंत यानी जिसका अंत न हो, ठीक। तो करंदम मतलब हुआ रोना, बढ़ते मतलब बढ़ता है, तस्य उसका नान्तम न अंत होता है, समाधि गच्छति यानी शांति नहीं जा पाता। समझिए, रोना बढ़ता है, उसका अंत नहीं होता है और शांति नहीं पाता है, ये किसका गुण है, अगला लाइन में।
व्यसनम प्राप्य, व्यसनम का मतलब हुआ कोई भी कष्ट पीड़ा प्राप्य प्राप्त करके, यो यानी कि यो यो हनी सिंह नहीं, जो मोहात मोह से केवलम परिदेव्यत, केवल परिदेव्यत करता है यानी कि शोक मनाता है, वो हमेशा उसका रोना बढ़ता है और वो कभी शांत नहीं होता है। तो ये दो लाइन का मतलब अब आपको अच्छे ढंग से बताते हैं। देखिए ये दो लाइन ये कहना चाहता है कि कोई भी व्यक्ति व्यसनम प्राप्त यानी कोई भी कष्ट प्राप्त करके जो मोह से केवल, मोह से केवल क्या करता है, सोचता है, शोक मनाता है। परिदेव्यत का मतलब हुआ शोक मनाता है। जैसे मान लीजिए आपका दस रुपया गिर गया, आप उसी के लिए शोक मना रहे हैं, तो आपका रोना जो है गारंटेड बढ़ जाएगा और उससे कभी भी आपको शांति नहीं मिलेगी। ठीक, अब खो गया तो खो गया, अब उसके बारे में सोचिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। उसके बाद है जल बिंदु निपातेन क्रमशः प्रियते घट। जल बिंदु निपातेन का मतलब हुआ जल की बूंद गिरने से, जल बिंदु, जल बिंदु यानी कि जल का बूंद निपातेन गिरने से क्रमशः, क्रमशः का मतलब हुआ यहाँ पे रिजल्ट क्या होता है, तो पुरियते यानी भर जाता है, क्या घटा, घड़ा भर जाता है। तो जैसा कि आप देखते हैं पानी अगर कहीं पहले तो खपरा का घर हुआ करता था तो पानी चूता था बारिश में, तो लोग नीचे घड़ा लगा दिए, बर्तन लगा दिए, तो टप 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 वो भर जाता था। भर जाता था कि नहीं? यस सर, कहावत भी सुने होंगे, बूंदे बूंदे तालाब भर, भरता है। जी सर, ठीक, एक एक बूंद पानी गिरते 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 अगर बोतल में छेद कर दीजिएगा सब गिर जाएगा, नीचे कुछ लगा दीजिए भर जाएगा। तो उसी तरह वह सहेतु सर्व विद्यानाम धर्मस्य च धनस्य च, यानी ये जो व्यवस्था है ये सब कुछ में ला, लागू होता है। उसी तरीके से वो उसी तरीके से क्या होता है, धीरे धीरे धर्मस्य, धर्मस्य का मतलब यहाँ पर कर्तव्य, धन आता है, विद्या आता है, ठीक, तो धीरे धीरे सब कुछ एकदम आता है। ये लोगों को रिजल्ट सीखना चाहिए। मान लीजिए कि हम अगर अभी आज चैप्टर पढ़ना स्टार्ट किए तो हो सकता है कि आपको एक बार में समझ में नहीं आए, क्योंकि ये विज्ञान कहता है, शास्त्र कहता है कि जिस तरीके से घड़ा भरता है उसी तरीके से विद्या भी धीरे धीरे आपका नॉलेज बढ़ेगा। याद कीजिए शुरू टेंथ में थे तो कितना नॉलेज था टेंथ के बारे में, नहीं था, अभी है तो कितना है। जब आप टेंथ कर जाएंगे, दो साल इलेवन ट्वेल्थ पढ़ेंगे, जिसका एक ही चैप्टर में पूरा टेंथ का फिजिक्स समा जाएगा, जी सर, तो आपको और ज़्यादा नॉलेज हो जाएगा। जी सर, तो यही है, धीरे धीरे होता है, गाना भी बनता है धीरे धीरे से मेरी ज़िंदगी में आना। अब आगे चलते हैं। एवं बहुविधम उपदेशम श्रुत्वा, यानी कि अब वह बहुत अनेक प्रकार के उपदेश को सुनकर शांत चिता, चिता का मतलब हुआ मन, संस्कृत में चितम चिर मन होता है, किसी शांत चित मन वाले सह कश्चित कोई कृषिकस्य सक्षेत्र से हल कार्यम कर्तुम प्रावत, और वो जो प्रक्षण भाग था कोई शांत मन वाले को, शांत मन वाले वह, मतलब यहाँ पर यह कहा गया कि प्रक्षण भाग तो शांत मन वाला ही था, ठीक, कोई किसान के क्षेत्र में क्या करने लगा तो हल कार्य करने लगा, ठीक, किसान भी शांत मन था, इससे ये भी पता चलता है, लेकिन ये ज़्यादातर प्रक्षण भाग के लिए है कि वो शांत मन वाला व्यक्ति या यहाँ पर ये होगा कि शांत मन से वह कोई किसान के एकदम पेशेंस से, ठीक, शांत मन से मतलब वो शांत पेशेंस वाला ही था, ठीक है, पेशेंस पीपुल है वो। तो प्रक्षण भाग शांत मन से वो क्या करने लगा, कश्चित या कस्यचित यानी कि कोई किसान के क्षेत्र में हल कार्य करने लगा। श्रमेन च, श्रम से, श्रम से मतलब वो शर्म नहीं, शर्म बेहाया वाला शर्म नहीं, शर्म हाया, श्रमेन मतलब मेहनत से, और च का मतलब होगा और, सैन्य सैन्य, सैन्य सैन्य का मतलब हुआ सैन्य मतलब धीरे धीरे, अबे में भी आप पढ़ेंगे। प्रभुतम धनम अर्जितवान, वो क्या हुआ, तो प्रभुतम यानी कि प्रभुतम का मतलब हुआ बहुत, धनम यानी कि धन अर्जित कर लिया। अथ पूर्व मित्रम, अब अथम यहाँ पर अब पूर्व मित्रम यानी उसका पूर्व मित्र एक्स फ्रेंड दुष्ट बुद्धि जो है, प्रक्षण भागस्य धनाम धनाम वृतांत, धन आगमन वृतांत, ये संधि होके बना गया वही गुण संधि आ जोड़ के धन आगमन वृतांतम यानी कि धन का उसका जो पहले वाला मित्र था वो प्रक्षण भाग का धन आया, मतलब ये धन प्रक्षण भाग कमाने लगा, तो उसका जो पहले वाला मित्र था दुष्ट बुद्धि, वो सोचा कि अरे ये तो हमारे साथ था, हमारे चेला था, मतलब हम दोनों साथ ही रहते थे, ये तो धनवान हो गया। तो धन आने की बात श्रुतवा सुनकर कदाचित, कदाचित का मतलब हुआ कभी, मध्य रात्रि यानी कि मध्य रात्रि में, तस्य यानी कि उसके, एव ही गृह घर चौरार्थम संधि, और चोरी करने के लिए क्या करने लगा, तो संधि खनन सुयोगम, सेंध खनने लगा। ठीक है, अब देखिए कैसा मित्र था, तो इसीलिए दुष्ट आदमी से मित्रता कीजिएगा ना तो आप बाद में उसको छोड़ दीजिएगा, लेकिन आप आगे बढ़िएगा तो भी वो आपसे बदला निकालेगा कि ये कैसे आगे बढ़ गया। ठीक है, ठीक, ये तो मेरा बेस्टा था, बेस्टी थी, ये कैसे आगे बढ़ गई या बढ़ गया। इसलिए अच्छे लोगों से मित्रता कीजिए और एक दो ही मित्र रखिए। प्रक्षण भाग्य के घर में क्या करने लगा, तो संधि खननी सुयोग्यम। इसका मतलब क्या होता है कि पहले के ज़माना में तो घर होता था मट्टी का, खपड़ा का, तो उसमें गेट खोल के चोर नहीं आता था खिड़की से, नीचे से एक सेंध काट देता था। आप सुनते होंगे, आप अपने मम्मी से पूछिएगा या दादी नानी आपके यहाँ होंगे तो उनसे पूछिएगा। अब पक्का के घर है, पहले इसी में छेद कर दिया, घर में घुस गया। तो उसी प्रकार का सेंध खान खनने के लिए विलोक्यन स्थित है, वहाँ पे देख रहा था कि कैसे कैसे, मतलब माहौल बना दिया था, सेंध खन्नी वाला था, एकदम देख रहा था कि स्थिति सबका जायजा ले रहा था। तस्मीन एवं काले, मतलब कि उसी समय जब ये प्रक्रिया चल रही थी उसी समय जो है सुप्तोत्थित प्रक्षण भाग्य, यहाँ पर सुप्तोत्थित का मतलब हुआ सो कर उठे, प्रक्षण भाग्य श्रम सम भ्रांति चित स्वपत्नी संबोधे उवाच, उसने क्या किया, तो यहाँ पर समभ्रांति चिता का मतलब हुआ घबराए हुए। ठीक है, तो समभ्रांति का मतलब होता है बाबू घबरा घबराए हुए, और चिता का मतलब हुआ मन, तो कोई भी आदमी का मन ही घबराता है, तो घबराए हुए मन से स्वपत्नी यानी कि अपने ही पत्नी को संबोध्य उवाच, संबोधित किया मतलब एड्रेस किया, उवाच और बोला, बोला अहो विचित्रे स्वप्ने मया दृष्ट, अहो विचित्रे सपने, अरे मैंने बहुत विचित्र सपने मैंने देखा। अस्माकम क्षेत्रे अश्वत्थ तरुमूले, अस्माकम क्षेत्र यानी कि हमारे खेत क्षेत्र में, यानी हमारा जो खेत यहाँ काम कर या हमारे खेत में अश्वत्थ तरु, यहाँ पर हो गया पीपल के तरु पेड़ के मूल में यानी कि पीपल के जड़ में सुवर्ण पूरित कलश, एक सोने से भरा क्या है तो कलश है। विद्यते इति वहां पर क्या है तो विद्यमान है, मतलब कि वहां पर है। ये बात कौन बोला? ये बात आपको बोला ये प्रच्छन्न भाग्य। तछुत्वा परद्रव्य अनासक्ता स नैवेद्यनाथ, और लेकिन उसकी जो पत्नी बुद्धिमती थी वो क्या थी, ईमानदार थी, मतलब कि उसको लालच नहीं था। तो तक्ष श्रुत्वा, श्रुत्वा है यहाँ पर, ठीक है, श्रुत्वा ही इसको बोलते हैं, मतलब यह सुनकर परद्रव्य, परद्रव्य का मतलब हुआ दूसरों के घर, अनासक्ता यानी कि लालच न रखने वाली, वह नैवेद्यत यानी कि बोली, हे नाथ विरम अस्माद लोभात, विरम अस्माद लोभात का मतलब हुआ विरम यानी कि छोड़ो, रोको, अस्मात इस लोभात यानी कि लालच को, इस लालच को छोड़ो। तो यहाँ पर परक्षण भाग्य बोला कि हमारे क्षेत्र में क्या है, सोना का है, पीपल के पेड़ के जड़ में सोने का कलश है, ऐसा सपना आया। पहले के लोग को सपना आता था, वो बात सच होता था आज से हजार दो हजार वर्ष पहले सतयुग में। तो इनकी पत्नी जो थी ईमानदार थी, तो वो बोली कि शायद ये जहाँ खेत में काम करता था ना वहीं के बात हो रहा है, तभी बोली कि दूसरे के धन पे हमें लालच नहीं करना चाहिए। अब देखिए, दुष्ट बुद्धि तो तयो वार्ताम, अब दुष्ट बुद्धि तो तयो, तो का सॉरी दुष्ट बुद्धि तू यानी कि तू का हिंदी हुआ तो, दुष्ट बुद्धि तो तयो मतलब उसकी, वार्ताम श्रुत्वा वार्ता को सुनकर, बातचीत को सुनकर, झटिति यानी कि झट से, एव मतलब ही क्षेत्रम गत उस क्षेत्र को पहुंच गया, उस खेत पर पहुंच गया। खेत पर पहुंचने से क्या होता है तो तत्र अश्वत्थ मूलम खनित्वा, अब उसने क्या किया, पीपल के जड़ पेड़ को मतलब कि जड़ के पास खनने लगा। तम सुवर्ण कलशम प्राप्तवान, और उसको क्या मिल गया, सोने से भरा कलश मिल गया। यदा स तस्य आवरणम अपसारयति तदैव भयंकरम एकम विषधरम फूत्कारम कुर्वन्त्य पश्यति। और यहाँ पर क्या है कि जैसे ही तस्य मतलब उसका आवरणम, आवरणम का मतलब होता है ढक्कन, अपसारयति का मतलब होता है हटाया, तदैव तभी पश्यति क्या देखा तो भयंकरम यानी कि भयानक, एकम यानी कि एक विषधर सांप को देखा जो फुंतकारम यानी कि फुंकार मार रहा था। आपको पता है सांप ऐसे ऐसे करता है ना, फुंकार मार रहा था, करते हुए क्या किया, इसको पे झपट्टा मारा। भीता स कलसम पुनः आवृत्यम तम च आद्याय मित्रस्य गृहम समागत। अब जो है यहाँ पर क्या हुआ तो जैसे ही आपके पास भी ऐसा सांप आ जाएगा तो आप क्या हो जाएंगे सर, हम भीता भीता हो जाएंगे। क्यों? भीता का मतलब हुआ डरा हुआ, स मतलब हुआ कलसम यानी कलश को, पुनः यानी कि दोबारा, आवृत्य, आवृत्य का मतलब हुआ ढक कर, तम च आदाय, तम च आदाय का मतलब हुआ कि वहां पर से मतलब उसको लेकर, लेकर मित्रस्य गृहम समागत यानी कि मित्र के घर पहुंच गया, वही प्रच्छन्न भाग के घर। क्यों पहुंचा, आपके मन में प्रश्न होगा। स्वमित्रम सर्पेन मारयितुमिच्छन स, क्योंकि वह अपने मित्र को सांप से मरवाना चाहता था। वो उसके मन में प्लान था कि कलश रख देंगे इसके घर में, कलश जो है इसके घर में रख देंगे, क्योंकि इसको पता नहीं था कि कलश के अंदर हीरा जेवरात है या नहीं, सिर्फ सांप ही देखा था। ठीक, तो आप पहले के कहानी में आप सुनते होंगे कि जितने भी हीरा जेवरात होते थे उसकी रक्षा ईश्वरीय नेचुरल है, सांप वगैरह ही करते थे। अभी भी सोना का खान मिलता है तो पहले वहाँ सांपों दस हज़ार, दस हज़ार तो नहीं, हज़ार दो हज़ार सांप रहता है। ठीक, तो ये सोचा कि चलो इससे डसवा देते अपने मित्र को, इसीलिए दुष्ट के साथ कभी भी मित्रता नहीं कीजिए, नहीं तो आप सक्सेस होंगे तो आपका जो है खेल खत्म करने के चक्कर में प्लानिंग कर देगा। ठीक, अब जो है भीता स कलसम पुनः आवृत्य तम, ये तो बता दिए, सभीतौ संधि संधि प्रकल्प्य तन तनम ध्येयत कलसम गृहाभंतरे छितवान। और वह क्या किया, भीतौ, वह क्या किया तो भीतौ यानी कि दीवार में, ठीक है, यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर भीतौ का मतलब हो गया दीवार में, ठीक है, वो भीता है यानी कि डर। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि भीतौ संधि संधि प्रकल्प्य यानी वही जो है फिर कहानी वही दोहरा रहा है कि उसने क्या किया कि उस उसका मतलब कि दीवार में क्या कर दिया, फिर से छेद कर दिया, सेंध कर दिया। प्रकल्प्य यानी कि छेद बनाकर तन्मधयत यानी उसके बीच से उस कलश को क्या कर दिया, गृहाभ्यंतरे छिपदवान यानी घर के अंदर क्या कर दिया, फेंक दिया। छिपदवान का मतलब कुछ बच्चे सोते छिपा दिया नहीं फेंक दिया। ठीक, विचित्रा खलु दैवगति, दैवगति का मतलब हुआ भाग्य की गति, खलु यानी कि निश्चय ही, यव्य में भी आपको पढ़ना है, विचित्र यानी कि विचित्र होती है, यानी भाग्य की गति भी बड़ी अनोखी होती है। पतितात कलसाद बही, जब कलश जो है बाबू पतितात यानी गिरा तो निर्गते विषधर, जैसे ही कलश हाथ से ऐसे छूट के गिरा बस विषधर जो था तम एव दुष्टि बुद्धि दृष्टवा दष्टवान, उस दुष्ट बुद्धि को ही दस लिया। अरे सर आप सांप लेके हाथ में दूसरे पे फेंक रहे, आप ही को सांप दस लिया।
कलशपात शब्देन प्रबुद्धौ तो दंपति आश्चर्येन प्रचुर मणि मणि क्या नाम अभया भस्मानाम निज गृहम दृष्ट्वा परस्परम अवलोक्यन्त्यो आतिष्ठाम। अब जैसे ही दुष्ट बुद्धि ने कल, कल मतलब कलश का तो ढक्कन ढीला था ही, मतलब वो कसा ही हुआ था, वो तो खोल दिया था एक बार, जैसे ही वो गिरा बस डसिए लिया इसी को। अब कलश जो गिरता है बाबू, तो कलश गिरता है तो क्या होता है बताइए? ठीक है, कलसाद मतलब पतितवान, जब, जब पतितवान मतलब हुआ, ध्यान से समझिए, नोट करिए, हम देख रहे हैं आप नोट कर रहे हैं पेज पे तो नोट कीजिए। पतितवान यानी गिरे हुए, कलसाद यानी कलश से बाहर निकलकर विषधर सांप ने दुष्ट बुद्धि को ही डस लिया। अब जैसे ही कलश गिरा तो उसके शब्देन हुए होंगे, शब्देन का मतलब उसका आवाज हुआ होगा, तो आवाज से प्रबुद्धो यानी कि जग गए, कौन? तो यानी कि वो दोनों पति और पत्नी, प्रक्षण भाग और उसकी पत्नी। देखिए ये तो लगाया हुआ है, क्यों? दुई वचन है, तो दंपति यानी कि वो जग गए। आश्चर्य से वो देखते हैं कि प्रचुर मानी, प्रचुर मतलब हुआ भरपूर मात्रा में, मणि, मानी का नाम यानी कि मणि मोती, ये सब क्या था? आभ्य यानी कि चमक से चमक रहा था। पहले के ज़माने में आप देखते होंगे मोती सब चमकता था, ठीक, ये छोटा भीम सब में देखते हैं खजाना में मारा वाला खजाना में जाता है, ठीक है, वो भीम को एक मंत्र मिलता है जो सिद्ध नहीं होता रहता है, कालिया मजाक उड़ाता है, ओम ह्रीं ग्रीम नीम ग्रीम वह स्वः यस सर, तो उसमें कितना बड़ा खजाना रहता है, ढोलू भोलू कुत्ता है जी सर, तो उसी टाइप का एकदम चमक रहा है। किसके घर में? तो प्रक्षण भाग के घर में। यही बताया कि कलश में जो था नीचे हीरा मोती था, ऊपर सांप था। अब जो है यहाँ पर जो है मोती चमक रहा था, भस्मानम यानी कि चमकते हुए, निज गृहम यानी कि अपने घर में, निजी गृह में, दृष्टवा देखकर परस्परम यानी कि आपस में अवलोकनते यानी कि देखते हुए रुक गए, मतलब कि एकदम जो है आतिष्ठवान अतिष्ठाम यानी कि ऐसा लग रहा था कि मानो चीज़ें थम सी गई हो। तो इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? यही शिक्षा मिलती है कि आप दुष्ट रहेंगे तो आपके साथ दुष्ट वाला ही काम भगवान करेंगे, प्रकृति जो है आपके साथ दुष्ट ही करेगा। देखे ये मित्र को हा, हानि पहुंचाने जा रहा था तो इसको ही हानि पहुंच गया, ठीक है, ठीक। अगर प्रक्षण भाग डायरेक्ट घैला लेता, सब प्लानिंग रहता है भगवान का, प्रक्षण भाग डायरेक्ट ये निकालता मतलब कि घड़ा को, तो इसी प्रक्षण भाग को ही सांप डसता, लेकिन ये तो अच्छा आदमी था तो इसलिए भगवान ने ये लीला रची और इस जो दुष्ट बुद्धि है इसको सांप से डस, मतलब कि ये जो है सांप से डसा गया। इसीलिए कहा गया है कि पापी न च सदा दुखम, यानी कि जो पापी आदमी होते हैं उसको सदा दुख मिलता है। सुखम वह पुण्य कर्मानाम, यानी कि सुखम वह यानी सुख किसको मिलता है? उनको जो पुण्य कर्म करने वाले होते हैं। एवं स्थिरतवम ज्ञातवा साधु वृत्तम समाचारित, एवं निश्चय ही ज्ञातवा यानी कि जानकर सज्जनों जैसा व्यवहार क्या करना चाहिए, समाचरित यानी आचरण करना चाहिए। यानी अब ये आपको शिक्षा जा, दी जा रही है कि इस पाठ को पढ़कर निश्चय ही अब आपको क्या करना चाहिए, सज्जनों वाला आचरण करना चाहिए। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर ये चैप्टर हुआ फिनिश। अब जो है मिलते हैं अगले चैप्टर में।
जो आठवां नंबर चैप्टर है आज उसको पढ़ने वाले हैं। इसका नाम है तिरुकुरल सुक्ति सौरभम। ठीक है, इसको इस तरीके से पढ़ते हैं, तिरुकुरल सुक्ति सौरभम। तो बाबू तिरु का मतलब होता है श्री मिस्टर, जैसे हम लोग बोलते हैं ना श्री आदर करके कि जैसे श्री फलाना कुमार जी हाजिर हूँ, ठीक है, तो श्री। उसके बाद है कुरल। कुरल का मतलब हुआ यहाँ पर श्लोक या दोहा, कुछ उपदेश आप कह सकते हैं। सुक्ति सौरभम यानी कि यह पढ़ के आप बहुत अच्छा आपको लगेगा और इसमें जो भी लिखा हुआ है वह आप जो है अपने ज़िंदगी में अपनाएंगे। श्लोक वाला चैप्टर है और अभी तक आप देखे होंगे कि श्लोक वाला जो चैप्टर कराए हैं तो उसका क्वेश्चन आंसर भी साथ साथ ही करा देते हैं। ठीक है, इसलिए क्योंकि श्लोक का क्वेश्चन आंसर करना टफ होता है, इसलिए श्लोक पढ़ाएंगे फिर क्वेश्चन आंसर, और फिर श्लोक पढ़ाएंगे फिर क्वेश्चन आंसर, एकदम मिक्सअप करा देंगे तो एकदम कंप्लीट चैप्टर ये आपका हो जाएगा विथ डीपीपी सॉल्यूशन के साथ। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। और जो है एक जो है ध्यान रखिएगा कि ये जितना पढ़े उस सब का रिवीजन करते रहिएगा, जहाँ दिक्कत होगा पूछिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। तो हाँ, एक बात और बता देते हैं कि आप मनिका ग्रुप वाले और सेमुसी ग्रुप वाले, ये चैप्टर सेम टू सेम आपके में चैप्टर नंबर एट है मनिका में, और जो सेमुसी वाले हैं उनके में नाइन है, तो एकदम टेंशन नहीं लीजिएगा, दोनों का एकदम सेम टू सेम है। तो स्टार्ट होता है कि चेन्नई नगर से समुद्र तट है, चेन्नई नगर का समुद्र तट है, ठीक है, समुद्र का किनारा है कहाँ पे, चेन्नई नगर में, यानी मरीना बीच की बात की जा रही है शायद। यस सर, समुद्र तट वहीं पे ना, हाँ। तत्र वहाँ पे तिरुवल्लुवरस्य प्रतिमां दृष्ट्वा छात्रा परस्परम चर्चा कुर्वन्ति, और वहीं पे तिरुवल्लुवर, तिरुवल्लुवरस्य है सर, आप वल्लुवर पर है, ये विभक्ति लगा के जैसे बालक से ऐसे नाम हम आयुष आयुषस्य लिखेंगे षष्ठी में, क्यों? क्योंकि तिरुवल्लुवर जी की प्रतिमा, की प्रतिमा इसका लगा है विभक्ति, अनुवाद में आपको बताया नियम है तिरुवल्लुवर। ठीक, तो चलिए उतना डिटेल में नहीं जाएंगे। तिरुवल्लुवर जी इस चैप्टर को लिखे हुए हैं जी सर। तो वल्लुवर ही उनका नाम है। तिरु जो होता है सम्मान में साउथ में लगाया जाता है, जैसे हम लोग के इधर श्री लगाया जाता है। तो समुद्र तट पे ये तिरुवल्लुवर जी की प्रतिमा है। ये तमिल भाषा के महाकवि थे स्टूडेंट। अगर इनका ग्रंथ जितना भी लिखा हुआ है अगर उसको हटा दीजिएगा तो तमिल भाषा कुछ बचेगा ही नहीं, मतलब तमिल भाषा का वेद वगैरह।
तो तमिल भाषा का ही कुछ दोहा जो है जिसका संस्कृत रूपांतरण करके इस पाठ में दिया गया है। सर काफ़ी हार्ड हिंदी आप बोल दी, मतलब ये तिरुवल्लुवर जी तो तमिल भाषा के कवि थे, तो वो दोहा लिखे थे, श्लोक लिखे थे तमिल भाषा में, लेकिन सीबीएसई बोर्ड ने क्या किया कि उसको संस्कृत में ट्रांसलेट करके, सर ऐसा भी होता है, हाँ एक ही जैसे ये चीज़ें हम हिंदी में कर रहे हैं, कोई इंग्लिश में बोल दे तो उसी का संस्कृत में ट्रांसलेट करके यहाँ पर दे दिया, वही आपको पढ़ना है। तो सबसे पहले शारदा बोलती है कि नमीते, मतलब नमीते, नमीते का मतलब हुआ नमिता नाम की उनकी दोस्त है शारदा की। शारदा बोलती है कि पश्य पश्य, देखो देखो, एताम प्रतिमाम, इस प्रतिमा को, मतलब इस नहीं यह प्रतिमा को देखो। मन्ये कोपी महाकवि, मन्ये मानता, मन्ये कोपी महाकवि, मतलब मुझे लगता है कि ये कोई क्या है, महाकवि है, ठीक है। कोपी उत्तम संधि यहाँ पर होगा, कह प्लस अपी, ओड वाला जो पढ़ाए थे वही। नमिता पूछती है कथम मन्ये से, कैसे मानते हो, कैसे तुमको लगता है? तो संगीता कहती है किम न पश्यति, किम न पश्यसि, क्या न देख रहे हो, यत जो अस्य हस्ते तु पुस्तकम इव किंचित विराजते, यह विराजमान है, कुछ पुस्तक लेकर विराजमान है, मतलब इनके हाथ में यहाँ पर किंचित का मतलब हो जाएगा कोई, कोई पुस्तक है। तो आप देखेंगे कि यहाँ इनके हाथ में कलम है, पुस्तक है, तो निश्चित तौर पे ये कोई कवि ही होंगे, मतलब यहाँ पर कोई पढ़ाई लिखाई वाले ही व्यक्ति होंगे, रीलर छपरी नहीं होंगे, नहीं तो इनके हाथ में मोबाइल रहता। ठीक है जी, जी सर। आदित्य बोलता है कि आम आम, ठीक, आम का पेड़ वहां पे नहीं, आम आम का मतलब हो गया हाँ हाँ, किमपि लिखती है सर, क्या यहाँ पर लिखा भी हुआ है कुछ? तो यहाँ पर देखिए नीचे जो है बना रहता है, उनका नाम लिखा रहता है, यहाँ पिक्चर में तो धुंधला लेकिन लिखा रहता है। वैभव ननु अत्रैव लिखतम, निश्चय ही यहाँ पर कुछ लिखा है। ऐसा खलु महाकवि तिरु तिरुवल्लुवर है, ये तो महाकवि तिरुवल्लुवर है, वल्लुवर है, ये महाकवि क्या है, तिरुवल्लुवर है। सौम्या बोलती अहो ऐसा एवं महाकवि येन तिरुकुरल इति महान पावन ग्रंथ विरचिता, यानी कि सौम्या बोलती है कि अहो, इसी शब्द में इसी तरीके से, अच्छा अच्छा अच्छा, ये तो वही महाकवि है जिनका एक ग्रंथ है तिरुकुरल, जिसमें अच्छी अच्छी बातें लिखी हुई है, वो महान पावन ग्रंथ यही लिखे हुए हैं। हार्दिक बोलता है हाँ, मम जन जनकस्तु यानी कि मैं, मैंने मेरा जनकस्तु यानी मेरे पिताजी, प्रतिदिन, प्रतिदिनमेव, अच्छा सर एव कहाँ, यही एकले ए अव यानी प्रतिदिन ही अस्य यानी इसका पाठम करो, तो इसका पाठ करते हैं इस ग्रंथ का, किसका, तो तिरुकुरल का, ठीक, बीच का ये क साइलेंट है, तिरुकुरल का। तेन तु अधिकांश पदानी यानी कि तेन तु अधिकांश, तेन तु अधिकांश यानी उसका तो अधिकांश, किसका, ग्रंथ का, पदानी, पदानी का मतलब हो गया पद, श्लोक, कंठस्थ कृतानी, मेरे पिताजी ने तो कंठस्थ याद कर दिया है।
अक्षो अज कहता अहो स्मरण स्मरामि, हाँ हाँ मुझे याद आया, अस्माकं संस्कृत पुस्तके तु अस्य एव ग्रंथस्य, अरे हमारे संस्कृत पुस्तक में भी तू का मतलब आपको बताए तो अस्य मतलब इनका, ग्रंथस्य से कतिचित यानी कुछ, पदानी यानी कि श्लोक लेकर संस्कृत भाषा या अनुध प्रदत्तानी यानी संस्कृत भाषा में क्या किया गया, ट्रांसलेट करके दिया गया। तभी सब, सब, सभी बोलते हैं सर्वे यानी सभी, तहरी अष्टमेव पठिष्यामि तम पाठम ज्ञान वृद्धिम च करिष्यामि। इसीलिए हम लोग को ये पाठ पढ़ना चाहिए ताकि हम लोग के ज्ञान में वृद्धि हो। तो अब एक एक करके जो है श्लोक आपको पढ़ाते चलते हैं और इसका से श्लोक से बनने वाला क्वेश्चन आंसर भी आपको कराते चलते हैं, तो एकदम आपका ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। ठीक, ये भी एक one of the important chapter है श्लोक वाले पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इससे अन्वय भावार्थ भी आ सकता है, क्वेश्चन आंसर भी आ सकता है। ठीक, चलिए
ठीक है, सबसे पहले पहले शब्दार्थ में बात कर लेते हैं, सॉरी पहले श्लोक में शब्दार्थ बता देते हैं आपको। बाल्य का मतलब होता है बचपन में, यक्षति का मतलब होता है देता है, तेपे का मतलब होता है तप किया, उक्ति का मतलब होता है कथन कहना, तम का मतलब होता है उस, उस पिता के प्रति, उस पिता के प्रति, और कृतज्ञता का मतलब होता है उपकार मानने का भाव। ठीक है, अगर हम कहें कि आप हमारे प्रति कृतज्ञ हैं, यानी आप हम, हम जो भी उपकार किए हैं या आप हम पर उपकार किए हैं, हम उसको मान रहे हैं। अब श्लोक पढ़ा, <coughs> श्लोक पढ़ने और पढ़ाने का मजा तभी है जब पूरा एक बार श्लोक पढ़ ले और फिर आपको उसका हिंदी समझाए। पिता यच्छति पुत्राय बाल्य विद्याधनम महत पिता से किम तपस्तेपे इत्युक्ति स कृतज्ञता। कहने का मतलब है पिता यच्छति यानी पिता जो है देता है, तो पिता का मतलब क्या हो गया, फादर। यच्छति मतलब दे, देता है, तो यहाँ पे पिताजी है तो सम्मान में बोलेंगे देते हैं। तो पिता देते हैं किसको, तो पुत्रा यानी पुत्र को। क्या, तो बाल्य यानी कि बचपन में क्या देते हैं, तो विद्या धन, धन देते हैं। तो अभी आप इस लाइन का मतलब ये हुआ स्टूडेंट कि जो आपके पिता हैं चाहे हमारे पिताजी हैं, किसी के भी फादर हो, बचपन में आपके पिताजी सबसे बड़ा आपको गिफ्ट क्या देते हैं बचपन में, तो वह विद्याधन देते हैं। अब आप कहेंगे सर विद्याधन तो टीचर दे रहे हैं, स्कूल में मिल रहा है, पिताजी कहाँ दे रहे हैं? नहीं, आपके पिताजी मेहनत करके फी दे रहे हैं, आपका एडमिशन कराए हैं स्कूल में, तभी तो आप पढ़ पा रहे हैं। तो यह जो विद्या रूपी धन जो आपको बचपन में मिला है, जो क्या है, तो काफ़ी महत्व है उसका, क्योंकि बिना विद्या के आदमी क्या होगा, कुछ नहीं होगा, समझ गए। तो जो स्टडी है, जो पढ़ाई है, उसका काफ़ी इंपॉर्टेंस है, और वह जो बचपन में कौन देता है बच्चे को, तो वह एक पिता देता है। पिता से किम तपस्ते पे, और इसके लिए पिता जो है क्या तपस्या करते हैं यह डिफाइन नहीं किया जा सकता है। लेकिन अगर हम इतना ही बोल देते हैं कि पिता, पिताजी काफ़ी तपस्या किए हैं, यही उनके प्रति ऐसा होगा कि हम उनका उपकार मान रहे हैं।
तो श्लोक का स्टूडेंट मतलब ये हुआ कि पिताजी जो है बचपन में आपको जो विद्या रूपी धन दे रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है, और वो बहुत बड़ा गिफ्ट है आपके लिए। और इसके लिए पिताजी कितना तपस्या करते हैं यह डिफाइन नहीं किया जा सकता, यह आप बस कह ही देते हैं तो उनके प्रति आप उपकार मान रहे हैं और कृतज्ञता कर रहे हैं। तो आप देख ही रहे हैं अभी <coughs> आप, आप आज पढ़ पा रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपके पिताजी मेहनत करके पैसा कमाकर आपको पढ़ा रहे हैं। बात सही है कि गलत? सर सही है। आप देख रहे हैं कि अब आपके पिताजी स्कूल में आपका एडमिशन कराए हुए सीबीएसई में, तो हर महीने तीन चार हज़ार रुपया तो फी में लग ही जाता है, ये फलाना एक्स्ट्रा फी, ये फी वो फी लगा के एवरेज तीन हज़ार। तो सोचिए उस तीन हज़ार को कमाने के लिए पिताजी कितनी तपस्या करते हैं। अगर किन्हीं के पिताजी का दुकान होगा तो अगर, अ, दस बजे दुकान बंद करने का समय है तो सोचते होंगे ग्यारह बजे तक चलाते हैं दुकान की, कुछ दो रुपया ज़्यादा कमा ले ताकि बेटा को और अच्छा से पढ़ा सके। तो यह जो है आपको मानना होगा कि पिताजी काफ़ी तपस्या करते हैं आपके लिए, इसलिए बता रहे हैं, ठीक है, कि आप पढ़ने आए हैं यहाँ पर बैच में, इसका भी आप फी दिए हैं, ये भी आपके पिताजी की ही मेहनत की कमाई है, तो इसका आप लोग फायदा उठाएं। और जो जहाँ दिक्कत है पूछिए, एक एक टॉपिक को इतना बारीकी से कीजिए, क्योंकि हम पढ़ाते हैं टॉपिक वाइज कि इस टॉपिक में इस तरीके से नंबर आएगा, इस तरीके से पढ़ना है, ताकि कोई भी दिक्कत ना हो। तो काफ़ी ज़्यादा आपके पिताजी मेहनत कर रहे हैं तो आप उसका फल दीजिए, ठीक है। पिताजी तो टाल नहीं ना रहे कि, अ, जैसे अभी आपको अगर सौ रुपया ज़रूरत है कॉपी के लिए तो आप कहेंगे पापा दीजिए, पापा तुरंत दे देंगे, ये थोड़ी कहेंगे कि कल देंगे परसों देंगे, ऐसा तो कहते नहीं है। तो फिर आप क्यों अपना पढ़ाई नहीं कर रहे हैं कि हाँ सर कल पढ़ेंगे परसों पढ़ेंगे, नहीं, आज ही पढ़िए, ठीक। कोई स्टडी प्लान वगैरह मत बनाइए, वो सब फेल हो जाता है। सिलेबस उठाइए और जितना पढ़ सकते हैं, जो सब्जेक्ट मन कर रहा है पढ़िए, क्योंकि आज न कल पढ़ना ही है। अब इससे करते हैं क्वेश्चन आंसर। कह रहा है कि क पुत्राय विद्याधनम यच्छति, कह मतलब कौन, पुत्राय मतलब पुत्र को विद्याधन देता है, तो कौन देता है? तो पिता देता है। कह है, कह एक वचन है, किम शब्द रूप प्रश्न निर्माण का वीडियो देंगे उसमें बताएंगे, इसलिए सिर्फ और सिर्फ एक वचन में पिता यहाँ पर हो गया। उसके बाद है पिता पुत्राय किम यच्छति, यानी कि पिता पुत्र को क्या देता है, किम क्या देता है, तो विद्याधनम, ठीक है। चलिए स्टूडेंट आगे चलते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन में फॉल्ट है, अभी तो टाइपिंग में है तो एक दो फॉल्ट ही रहता है, तो सब क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस में काटते चलते हैं। पिता महत्व विद्याधनम कस्मै यच्छति, पिता जो है विद्याधन का महत्व, यानी कि समझिए विद्याधन का मह-, विद्याधन का तो महत्व है ही, तो विद्या रूपी धन जो है कस्मै यच्छति मतलब किसको प्रदान करते हैं, तो आपको पता है कि पिता महत्व विद्याधनम पुत्राय यच्छति, अपने पुत्र को देते हैं। तो देखिए कस्मै से क्वेश्चन था, तो कस्मै में आपको हम अपठित अवबोधनम में भी बताए हैं कि कस्मै चतुर्थी विभक्ति में होता है, याद है, धात्री फलाय कस्मै प्रयुक्तम, तो धात्री फलाय, तो हम लोग भी चतुर्थी लगाए इसलिए पुत्राय लगाए हैं, कोई पुत्रा पुत्राय कर देता तो गलत हो जाता। उसके बाद है पिता महत विद्याधनम पुत्राय कदा यच्छति, तो पिता महत विद्याधनम पुत्राय बाल्ये यच्छति। कहने का मतलब ये क्वेश्चन का ये है कि कब देते हैं पिताजी विद्या रूपी धन, तो बाल्य यानी कि बचपन में देते हैं, तो ये इसका आंसर आप लोग लिख दीजिएगा। एक वाक्यन का मतलब हुआ पूर्ण वाक्यन, इसी का दूसरा नाम है पूर्ण वाक्यन, ठीक है। आप में से कुछ स्टूडेंट समझ रहे होंगे कि एक पदेन और ये एक वाक्यन अलग है, सेम ही है, नहीं। एक पदेन का मतलब हुआ एक वर्ड और एक वाक्यन का मतलब हुआ एक वाक्य में, यानी कि पूरे सेंटेंस में, ठीक है। उसके बाद है का उक्ति अस्ति, ठीक है, का उक्ति अस्ति, तो अस्य पिता किम तपस्ते पे इति उक्ति अस्ति। उक्ति का मतलब है कि क्या कहना है यहाँ पर, ठीक है। तो यही कहेंगे कि पिताजी कितना तपस्या करते हैं, यही उनके प्रति क्या है, कृतज्ञता है, और यही क्या है, उक्ति है, यही कथन है। कहने का मतलब यही मेन चीज है कि बस हमको ये कह समझना होगा कि पिताजी इसके लिए कितना कष्ट सहते हैं, हमें पढ़ाने लिखाने के लिए पैसा कमाते हैं। उसके बाद है कह तपह तेपे, तो इसका क्या हो जाएगा, पिता तपह तेपे। तपह, तपह का मतलब ते, तपह तेपे का भी आपको मतलब होता है, तेपे का मतलब हुआ तप किया, तो तपह तेपे मतलब कौन तप किया, तो पिताजी तप किए, तो पिता तपह तेपे। उसके बाद है कस्य पिता तपह तेपे, किसके पिता ने तप किया, तो आपको पता है कि पुत्रस्य पिता तपह तेपे, यानी कि जो पुत्र है उसके पिता ने क्या किया, तप किया, ठीक है। सभी पिताजी अपने पुत्र के लिए ही करते हैं। उसके बाद भाषिक कार्य में कि पिता इति कर्तृपदस्य क्रियापदम किम, कह रहा है कि पिता इति कर्तृपदस्य, कह रहा है कि पिता जो है एक कर्तृपद है, तो क्रियापद क्या होगा, तो एकदम पिता जो है वो तो कर्तृपद है होंगे क्योंकि पिता आदमी है। अब यहाँ पे काम वो का, क्या कर रहे हैं, तो आपको देने का काम कर रहे हैं, तो यक्षति हो जाएगा। सर कैसे देने का काम कर रहे हैं, तो देखिए ना, पिता यक्षति, पिता देता है, तो सर विद्याधनम नहीं हो जाएगा, तो विद्याधन चीज हुआ, वो काम नहीं हुआ, तो यक्षति यानी देना, ये काम हुआ। और यक्ष धातु आप पढ़े हुए हैं, तो सिंपल सा इसका क्या हो जाता है, यक्षति हो जाता है। उसके बाद यक्षति इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किमस्ति, यानी कहा जा रहा है कि यक्षति एक क्रियापद है। बिल्कुल यक्ष, यक्ष धातु का मतलब होता है देना, ठीक है, तो देने का काम यहाँ पर कौन कर रहा है, तो कर्तृपदम किम अस्ति, किम अस्ति अलग अलग टूट के इसको एक ही साथ लिख दिया है, कोई दिक्कत नहीं। कर्तृपद पूछ रहा है तो कर्तृपद क्या हो जाएगा, पिता, यानी देने का काम कौन कर रहा है, तो पिता कर रहा है। उसके बाद है शैशवे इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, पूछ रहा है कि शैशवे, शैशवे का मतलब होता है शिशु, तो शिशु की जगह इस श्लोक में क्या यूज किया गया है, तो शिशु की जगह क्या यूज किया गया है, तो बाल्य, ठीक है। शैशवे मतलब हो गया, नहीं कहते शिशु, शिशु मतलब एकदम छोटा बच्चा, बचपन, समझिए एक प्रकार का बचपन, तो उसके जगह इस श्लोक में क्या यूज किया गया है, तो बाल्य का यूज किया गया है। विद्याधनम इति पदस्य विशेषण पदम किम, तो विद्याधन क्या है, एक पद है, इसमें विशेषण पदम पूछ रहा है, तो एकदम विद्याधनम क्या है बताइए, इसमें क्या हो जाएगा, तो विद्याधनम महत्व, एक बार और समझिए, अब विशेषण विशेष में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए। ध्यान से देखिए, विद्याधनम क्या है, विशेषण पूछ रहा है तो ये विशेष से है, क्योंकि विद्या की विशेषता होगी कि कैसी विद्या है, ठीक है, अवगुण है कि गुण है। तो यहाँ पे विद्याधन का क्या हो जाएगा, तो महत्व, यानी महत्व को बताया गया। किम तपः तेपे अत्र क्रियापदम किम, यानी क्रिया क्या हो रहा है, तो यहाँ पर क्रिया क्या हो रहा है, तेपे। तेपे क्यों क्रिया हो रहा है, क्योंकि तेपे का मतलब अभी आपको क्या बताया, तप किया, यानी काम क्या हो रहा है, तो तप करना हो रहा है, और तप करने का संस्कृत क्या होता है, तेपे होता है। तपः का मतलब तपस्या होता है। अब स्टूडेंट अगला पूछ रहा है कि जनक इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, यानी जनक के जगह इस श्लोक में क्या यूज किया गया है। तो आपको पता है जन, जनक का मतलब क्या होता है, पिता, फादर, ठीक है। और जो जैसे अभी हम सीतामढ़ी से आपको पढ़ा रहे हैं, तो ये है जगत जननी माँ सीता का जन्मभूमि, ठीक है। तो माता जानकी और जनक मतलब पिता, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पिता सही हो जाएगा, क्योंकि श्लोक में पिता का यूज किया गया है। तो पहला श्लोक हुआ फिनिश। अब स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं दूसरे नंबर श्लोक पे। दूसरा नंबर श्लोक पढ़ने से पहले आपको स्टूडेंट बताते हैं इसका शब्दार्थ। तो अवकर्ता का मत, अवक्रता का मतलब होता है सरलता यानी सिंप्लिसिटी, वाची का मतलब होता है वाणी में, तथ्यता का मतलब होता है वास्तव में, और समतव्यम का मतलब होता है समानता। तो कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि कवि कहना चाहते हैं कि अवकर्ता यथा चीते तथा वाची भवेद यदि, यानी कि अवकर्ता का मतलब क्या हुआ, सिंप्लिसिटी, यथा का मतलब क्या हुआ, जैसी, यानी कि जैसी सिंप्लिसिटी कहाँ हो, चीते यानी कि मन में, तथा वाची यानी कि वाणी में, भवेद यदि। अगर कहने का मतलब है कि भवेद यदि का मतलब हुआ यदि, यदि जैसी, यानी यदि जैसी सरलता कहाँ हो तो मन में हो और वाणी में हो, ठीक। तदेव आहु महात्मना सम समत्वमिति तथ्यत, तभी महात्मा जो लोग हैं वह उसको सच्चे रूप से समानता कहते हैं। क्या अब इसको सिंपल भाषा में समझिए, ये तो हम श्लोक तोड़ तोड़ के समझाएं ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि जितने भी महात्मा लोग हैं, महापुरुष लोग हैं, वह किस व्यक्ति को कहेंगे कि यह व्यक्ति एकदम सच्चा व्यक्ति है और एकदम एक समान व्यक्ति है, वैसे व्यक्ति को ही कहेंगे जिसका मन में जैसा सिंप्लिटी सिंप्लिसिटी हो वैसा ही वाणी में हो। वही व्यक्ति क्या है, तो एक, एक, एक समानता वाला व्यक्ति है, मतलब कि एक जैसा वाला है। कहने का मतलब ये नहीं कि जैसे नेता के तरह कि मन में क्या है जीतेंगे तो पूरा लूटेंगे, और वाणी में वह क्या है ये कर देंगे वो कर देंगे, अपना किडनी बेच के रोड बनवा देंगे, ठीक है। तो वो लोग, वो लोग एक समान लोग नहीं है, क्योंकि उसका मन और वाणी दोनों अलग अलग है, समझ रहे हैं। तो उसको कभी महात्मा लोग ये नहीं कहेंगे कि एक समान व्यक्ति है। तो इस श्लोक से यही शिक्षा दी जाती है कि आपको एक समान रहना है, जैसी सरलता आपके मन में हो यानी सिंप्लिसिटी, वैसे ही सरलता आपके कहाँ होनी चाहिए, वाणी में। तभी आप जो है क्या कहलाएंगे, तो समतव्यम कहलाएंगे, यानी कि एक समान व्यक्ति कहलाएंगे। ठीक, चलिए अब है अब आपको कराते हैं क्वेश्चन आंसर। यहाँ पे पूछ रहा है, देखिए एक पदेन में पूछ रहा है कि तदेवाहु, ठीक है, तो के आहु मतलब कौन समानता को तय करता है, तो यहाँ पर महात्मना यानी कि जितने भी महान लोग हैं, महात्मा लोग, ठीक है, उनके वो जो है बताते हैं कि जैसी सरलता अगर किसी व्यक्ति के मन में है वैसे ही अगर वाणी में है तभी वो क्या है, तो एक समानता वाला व्यक्ति है। अवकर्ता कुत्र भवेत, तो अवकर्ता का मतलब आपको क्या बताया स्टूडेंट, सरलता। तो अवकर्ता कुत्र भवेत यानी कि भवेत यानी कि अवकर्ता सरलता सिंप्लिसिटी कहाँ पे रहना है या कहाँ पे होना चाहिए, तो कहाँ होना चाहिए, तो चीते और वाची, ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। चीते लिख दीजिएगा तो भी, वाची लिख दीजिएगा तो भी, लेकिन यहाँ पर दोनों जगह कहा गया है श्लोक में, तो आपको जो है दोनों लिखना जरूरी है। उसके बाद है महात्मना किम आहु, ठीक है, तो महात्मना क्या डिफाइन करते हैं, तो महात्मना यदि अवकर्ता तथा चीते तथा वाची भवेद तदैव सप्त समतव्यम इति आहु। अगर जैसी सरलता, यदि मतलब जैसी स, यदि यदि जैसी सरलता मन में हो, चीते वाणी में हो, तभी उसको हम लोग क्या कहेंगे कि यह एक समान वाला व्यक्ति है। उसके बाद है समतव्यम किम भक्ति, यानी कि समानता क्या है। समानता का मतलब ये हो, ये नहीं हो गया कि एक, अ, ये, अ, इक्वल टू, समानता का मतलब हो गया एक कंपैरिजन हो रहा है कि जैसी सरलता मन में हो वैसी ही वाणी में रहना चाहिए, ये नहीं कि मन में कुछ और है आपके और बोल कुछ और रहे हैं, ऐसा नहीं। तो वही यहाँ पर पूछ रहा है कि किसको आप कहेंगे कि एक समान है, तो हम उसी को कहेंगे जिसका क्या हो, मन और वाणी दोनों एक हो, ठीक है। तो बस लास्ट में जो है वो फॉर्मेट बदला, दोनों आंसर लगभग सेम ही है। उसके बाद है स्टूडेंट, उसके बाद है स्टूडेंट आहु इति क्रियापदस्य कर्तृपदम किमस्ति, तो इसका सिंपल हो जाएगा महात्मना, ठीक है, क्योंकि वही जो है बताते हैं कि कौन एक समान है। वस्तुतः इत-, इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो वस्तुतः का मतलब अभी आपको बता, सॉरी पूछ रहा है कि वस्तुतः का जगह यहाँ पर श्लोक में क्या यूज किया गया है, तो आपको बताए कि तथ्यता का मतलब क्या होता है वास्तव में, और वस्तुतः का मतलब क्या होता है वास्तव में, यानी वस्तुतः की जगह क्या यूज किया गया है, तो तथ्यता यूज किया गया है। अब देखिए आप में से पूछते रहते सर ये विलोम पर्यायवाची कैसे पता चलेगा, तो यही प्रैक्टिस चल रहा है, पता चलेगा, क्योंकि सेमुसी बुक में और जितना बनने वाला था सब प्रैक्टिस करा ही दिए, तो इसी समय से तो रहेगा, तो चिंता नहीं कीजिए, ठीक है। वाण्याम इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो क्या हो जाएगा वाची। वाण्याम मतलब बोली, वाची मतलब भी बोली, ठीक है, यानी कि बोली वाणी जो भी आप कहिए, वाणी कहिए इसको ज्यादा अच्छा रहेगा।
मनसी इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो इसका क्या हो जाएगा? चीते। मनसी का मतलब मन, चीते का मतलब भी मन। वक्रता इति पदस्य विलोम पदम किम प्रयुक्तम, वक्रता के जगह यहाँ पर क्या विलोम है? तो सिंपल हो रहा है अवक्रता, क्योंकि वक्रता अवक्रता काफी कॉमन है, तो इससे भी आप पता कर सकते हैं। ऋजुता इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो ऋजुता के जगह यहाँ पर क्या यूज किया गया है? तो अवक्रता का यूज किया गया है, यानी कि सरलता का यूज किया गया है। ठीक है, चलिए अब हम लोग चलते हैं श्लोक नंबर तीन में। यहाँ पर स्टूडेंट अगला तीसरा नंबर श्लोक है, श्लोक नंबर थ्री। तीसरा नंबर है कि त्यक्त्वा धर्म प्रदान वाचम परुषाम। पहले शब्दार्थ बता देते हैं। अपक्वम का मतलब होता है कच्चा, वाचम का मतलब वाणी को, अभ्युदीरेत का मतलब होता है बोलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ओड वाला जो संधि है तो ये अ कट के अभ्युदीरेत बनेगा। ठीक है, विमूढ़ी का मतलब होता है अज्ञानी, धर्म प्रदान का मतलब होता है धर्म को प्रदान करने वाली, वाचम का मतलब वाणी में, और परुषाम का मतलब होता है कठोर। कहने का मतलब यह है स्टूडेंट कि त्यक्त्वा धर्म प्रदान वाचम परुषाम यो अभ्युदीरेत, यानी कहने का मतलब यह है कि जो व्यक्ति, ठीक है, जो व्यक्ति त्यक्त्वा धर्म प्रदान, यानी कि जो व्यक्ति त्यक्त्वा धर्म प्रदान वाचम परुषाम, यानी कि जो भी व्यक्ति ऐसा व्यक्ति हो जो क्या करता हो, धर्म को प्रदान करने वाली वाणी को छोड़कर कठोर वाणी बोलता हो। आप देखते हैं बहुत लोग क्या कर, रहता है, कठोरी वाणी बोलता है, सिर्फ गाली गलौज करता है। तो उसी पे कहा गया है कि जो व्यक्ति ऐसा व्यक्ति हो जो क्या करे, तो धर्म को प्रदान करने वाली वा, वा, वाचम यानी कि वाणी को छोड़कर कठोर वाणी बोलता है। ठीक है, कैसा वाणी बोलता है, तो परुषाम यानी कि कठोर वाणी बोलता है। वह क्या है, एक ऐसा मूर्ख है, ठीक है, एक ऐसा मूर्ख है जो परित्यज्य फलम पक्वम भुवंकते, ध्यान से देखिएगा, परित्यज्य फलम पक्वम भुवंकते पक्वम विमूढ़ी, मतलब वह एक ऐसा मूर्ख है, विमूढ़ी का मतलब हुआ मूर्ख, ना समझ, एक ऐसा मूर्ख उसको हम कहेंगे जो क्या करे, तो परित्यज्य फलम यानी कि पके हुए फल को छोड़कर, परित्यज्य फलम पक्वम यानी पके हुए फल को छोड़कर, यानी परित्यज्य यानी त्याग कर क्या करता है, तो कच्चे फल को खाता है। इस श्लोक का मतलब ये हो गया। तो ये तो तोड़ तोड़ के समझ आए तो आप लोग को बहुत हद तक नहीं आया होगा। अब सिंपल भाषा में समझिए, कहने का मतलब स्टूडेंट ये है कि दुनिया का वो व्यक्ति जो हो सके थोड़ा बुद्धि वाला हो, मतलब कि बुद्धि वाला नहीं हो, अज्ञानी हो, ठीक है, विमूढ़ी हो। कहने का मतलब ये है, ध्यान से सुनिए, दुनिया का कोई भी व्यक्ति अगर धर्म को प्रदान करने वाली वाणी को त्याग कर क्या बोलता है, तो परुषाम वाणी बोलता है, यानी कि कठोर वाणी बोलता है। आप देखेंगे कुछ लोग एकदम गुस्से में रहेगा हमेशा, जिसको मन उसको कुछ कुछ बोलता ही रहेगा। तो वह एक ऐसा मूर्ख है, कैसा मूर्ख, तो जो पका हुआ फल को छोड़कर कच्चा फल खाए। तो मान लीजिए कि एक व्यक्ति के सामने आप कच्चा आम दिए, पक्का आम दिए, अगर वो कच्चा आम पकड़ लेता है तो आप क्या कहेंगे, मूर्खे ना है जो पका हुआ फल को छोड़कर कच्चा फल खा रहा है। तो वो, वो तो आप उसको क्या कहेंगे, मूर्ख कहेंगे। तो जो धर्म को, को प्रदान करने वाली वाणी यानी कि जो अच्छी बोली है उसको छोड़कर जो बुरा बोली बोलता है वह भी उतना ही बड़ा मूर्ख है, भले वो कितना भी पढ़ा लिखा हो उससे कोई मतलब नहीं है। तो इसका मतलब स्टूडेंट यही हुआ। अब चलिए स्टूडेंट करते हैं क्वेश्चन आंसर का प्रैक्टिस। तो एक पदेन मतलब वन वर्ड में कह रहा है कि विमूढ़ी कृदिशम वाचम अभ्युदीरेत। तो विमूढ़ी मतलब मूर्ख, कृदिशम मतलब कैसा, वाचम मतलब वाणी, अभ्युदीरेत का मतलब क्या हुआ अभी आपको बताएं क्या हुआ, बोलता है, यानी कि विमूढ़ यानी कि मूर्ख आदमी कैसा वाणी बोलता है, तो धर्म प्रदान वाणी को छोड़कर बोलता है, तो कैसा वाणी बोलता है, तो परुषाम, परुषाम वाणी बोलता है, यानी कि कठोर वाणी बोलता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, परुषाम हो जाएगा। विमूढ़ी कीदृशम वाचम त्यक्त्वा परुषाम अभ्युदीरेत, यानी विमूढ़ी मतलब जो मूर्ख है वह कैसे वाणी यानी कीदृशम वाचम यानी कि कैसे वाणी को त्यक्त्वा यानी त्याग कर, परुषाम यानी कि कठोर बोलता है, तो कैसे वाणी को त्याग कर, तो धर्म प्रदान वाचम यानी कि धर्म को प्रदान करने वाली वाणी को त्याग कर। तो एक शब्द में लिखना है तो धर्म प्रदान लिखे, ठीक है। और यही इसको फुल सेंटेंस में भी पूछ सकता है, तो आपको तब पूरा लिखना होगा, कीदृशम के जगह धर्म प्रदान लिख दीजिए और बाकी बात वही उतार दीजिए। क अपक्वम फलम भुंकते, क मतलब कौन, अपक्वम मतलब बिना पका हुआ फल को भुंकते मतलब खाता है, कौन खाता है, तो यही जो है विमूढ़ी यानी कि मूर्ख इंसान जो है वो खाता है, तो हम लोग विमूढ़ी देंगे। विमूढ़ी किम भुंकते यानी कि विमूढ़ी क्या खाता है, तो विमूढ़ी अपक्वम फलम यानी कि किम से है तो फलम खाता है, फलम नहीं अपक्वम फलम। देखिए ना यहाँ पे लिखा हुआ कि विमूढ़ी जो है भुंकते अपक्वम, तो श्लोक में इधर उधर आपको पता है श्लोक एक प्रकार का शायरी होता है, तो शायरी में तो इधर उधर की बात की जाती है, लेकिन आपको आंसर से सुटेबल लिखना है। भुंकते अपक्वम यानी खाता है बिना पका हुआ फल, तो आपसे पूछ रहा है कि क्या खाता है, तो आप जो है अपने भाषा में लिखेंगे कि अपक्वम फलम, ठीक है। चलिए अब हम लोग स्टूडेंट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। <coughs> यहाँ अनुस्वार दीजिए अपक्वम फलम। अब स्टूडेंट आगे है कि विमूढ़ी काम त्यक्त्वा परुषाम वाचम अभिद्रेत, यानी विमूढ़ी जो है किसको त्याग कर परुषाम यानी कठोर वाणी बोलता है मूर्ख आदमी, तो आपको पता है धर्म प्रदाम, तो बस इसके जगह धर्म प्रदाम दे दीजिए, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो धर्म प्रदाम वाचम त्यक्त्वा परुषाम वाचम अभिद्रेत ये भी लिख सकते हैं, और नहीं तो इसके जगह धर्म प्रदाम लिख दीजिए बस, वो भी लिख सकते हैं कि विमूढ़ी धर्म प्रदाम, तो धर्म प्रदाम के बाद वाचम लगाना जरूरी होगा, क्योंकि क्या धर्म प्रदाम तो वाचम त्यक्त्वा परुषाम वाचम अभ्युदीरेत, तो ऐसे लिखेगा, तो धर्म प्रदाम वाचम त्यक्त्वा लिखना जरूरी है। उसके बाद है, समझ गए ना, अरे बउआ मान लो कि विमूढ़ी काम त्यक्त्वा परुषाम वाचम अभिदुरे, यानी विमूढ़ी क्या त्याग कर, तो धर्म प्रदाम, तो धर्म प्रदाम क्या, तो वाचम, वाचम को त्याग कर परुषाम वाचम अभ्युदीरयेत, समझ गए। विमूढ़ी कीदृशम फलम भुंकते, विमूढ़ी कैसा फल खाता है? तो विमूढ़ी अपक्वम फलम भुंकते, यानी कि विमूढ़ी जो है बिना पका हुआ फल खाता है। विमूढ़ी किम परित्यज्य अपक्वम फलम भुंकते, यानी कि विमूढ़ी क्या, किम की मतलब क्या, परित्यज्य मतलब त्याग कर, अपक्वम यानी बिना पका हुआ फल खाता है। तो विमूढ़ी पक्वम फलम परित्यज्य यानी कि पका हुआ फल को छोड़कर अपका हुआ फल खाता है, ठीक है। चलिए उसके बाद पूछ रहा है कि <clears throat> उसके बाद पूछ रहा है कि यह इति कर्तृपद से क्रियापदम किम, तो यहाँ पर क्रियापद तो एक ही है कि अभ्युदीरेत यानी कि बोलना चाहिए। भुवंकते इति क्रियापद से कर्तृपदम किम, भुवंकते क्रियापद है, इसका कर्तृपद क्या है? तो विमूढ़ी, यानी खाने का काम कौन कर रहा है? तो विमूढ़ी कर रहा है। परित्यज्य इति अर्थे श्लोके किम प्रयुक्तम, परित्यज्य के जगह श्लोक में क्या यूज किया गया है? तो परित्यज्य के जगह ये किया गया है त्यक्त्वा। कैसे पता चला सर? तो देखिए, ठीक है, परित्यज नहीं नहीं नहीं, हाँ, परित्यज्य का मतलब हुआ भी त्याग, छोड़कर, समझे बात को जी सर। और त्यक्त्वा का मतलब हुआ त्याग कर, तो दोनों एक ही है। तो वही पूछा जाए तो वही लिखिएगा कि परित्यज्य इति अर्थे श्लोके, ये भी पूछ सकता है बात बदल के कि परित्यज्य इति अर्थे श्लोके किम पर्याय प्रयुक्तम, यानी परित्यज्य के जगह बताओ तो बउआ श्लोक में एगो पर्यायवाची भी उसका यूज हुआ है, तो त्यक्त्वा लिखिएगा। तो यही तो हुआ स्मार्टनेस। थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा भी सकता है लेकिन आपको घूमना नहीं है। सब एक बात ध्यान में रखिएगा, जो भी क्वेश्चन आया है उसको कहीं ना कहीं वीडियो में हम पढ़ाए ही होंगे, ठीक है। और सब्जेक्ट का तो नहीं पता, लेकिन संस्कृत का हम बता रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन आया होगा उसका वीडियो में कहीं ना कहीं जिक्र होगा। जैसे यहाँ पर देखिए, परित्यज्य का मतलब भी हुआ त्याग कर, छोड़कर, और सॉरी परित्यज्य का मतलब हुआ छोड़कर और त्यक्त्वा का मतलब हुआ त्याग कर, दोनों एक ही बात है। तो पूछ सकता है कि परित्यज्य पूछ सकता है, क्या पूछ सकता है? पूछ सकता है कि परित्यज्य इति अर्थे श्लोके किम पर्याय प्रयुक्तम, यानी परित्यज्य के जगह श्लोक में क्या पर्यायवाची है, तो भी आप त्यक्त्वा ही लिखेंगे। वाचम इति विशेष इति पदस्य विशेषण पदम किम, वाचम का क्या विशेषण है? तो धर्म प्रदाम या परुषाम, ठीक। तो ये दोनों में से कोई लिखेगा सही होगा। वाचम मतलब वाणी, तो वाणी की विशेषता श्लोक में क्या है? तो दो ही वाणी तो है, एक धर्म को प्रदान करने वाली, तो वाणी की विशेषता है धर्म प्रदान वाणी, तो वाणी तो यहाँ पे लिखा ही हुआ है वाचम, और एक है आपको परुषाम, तो वो लिख देना है। अपक्वम फलम अत्र विशेषम विशेष्य पदम किम, तो अपक्वम मतलब हुआ न पका हुआ, तो ये हो गया विशेषण क्योंकि इसका गुण है। अब फलम यानी विशेष्य, क्यों विशेष्य बाद में रहता है, और ये भी टेक्निक है, ऐसे भी पता कर सकते हैं कि फलम जो है वो क्या है, फल विशेष है क्योंकि इसकी विशेषता है कि वह बिना पका हुआ है, तो बिना पका हुआ नहीं अपक्वम विशेषण है, तो विशेष फलम हो गया। कठोरम इति अर्थे किम प्रयुक्तम, तो कठोरम के जगह यहाँ पर क्या यूज किया गया, परुषम। वदेत इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो अभ्युदिरेत। वदेत मतलब हुआ बोलना, अभ्युदिरेत का मतलब भी हुआ बोलना। पक्वम का विलोम क्या होगा श्लोक में, तो अपक्वम होगा। चलिए अब हम लोग चलते हैं चौथे श्लोक पे। चलिए स्टूडेंट अब चलते हैं चौथे श्लोक पे। तो वाकपटु का मतलब होता है बातचीत में चालाक। तो यह जो है अगला नेक्स्ट श्लोक का है, ठीक है, ये मतलब कि श्लोक नंबर सिक्स का वर्ड मीनिंग है, तो वो उस समय पढ़ाएंगे। ऐसे जान लीजिए, अभी ये तो पढ़ाने वाले ही हैं। वार्तालाप में चतुर यानी कि बातचीत में जो चालाक हो उसको हम लोग क्या कहेंगे, वाकपटु उसको कहते हैं। आदमी को नहीं, मतलब उस शब्द को संस्कृत में। चक्षुष्मंता का मतलब होता है नेत्रों से युक्त यानी कि हैविंग आईज। वदने का मतलब होता है मुख पर यानी कि फेस पर, ऑन the face. ते का मतलब वे, चक्षु न मानी का मतलब नाम मात्र की आंखें, और मते का मतलब मानी गई है। तो इस श्लोक का मतलब स्टूडेंट क्या है, इस श्लोक का मतलब ये है स्टूडेंट कि और प्रकृति अर्थः का मतलब होता है कहे गए हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये कि विद्वांस एव लोकेस्मिन चक्षुष्मंत प्रकृति अर्था, तो लोके का मतलब क्या हो गया, संसार में। विद्वांस का मतलब क्या हो गया, विद्यमान व्यक्ति। एव का मतलब अभी मैं आपको क्या बताया, ही, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि विद्यमान व्यक्ति के पास ही, ठीक है, या पास ही नहीं, विद्वान व्यक्ति ही क्या कहे गए हैं, तो चक्षुष्मंत यानी कि आंख वाले कहे गए हैं। कहाँ पे, तो इस संसार में, ठीक। एक बात ध्यान में रखिएगा, श्लोक में जो है स्टूडेंट शब्द इधर उधर करके कभी लिखते हैं, क्योंकि आपको पता है कि श्लोक जो है तीसरे दुनिया का रहता है। कहने का मतलब है जैसे अभी इंस्टा पे चल रहा नया नया साड़ी, तुम मुझे मिले तो नहीं, तो ये जैसे गाना आता है लगे 440 वोल्ट छूने से तेरे, तो यह एक फीलिंग है। इसका ये मतलब थोड़ी हो गया कि छू देगा तो 440 वोल्ट का झटका लगेगा, तो वही है, इसको समझना होगा तोड़ तोड़ के। तो विद्वांस एव यानी कि विद्वान ही, लोकेशमिन मतलब इस संसार में, चक्षुष्मंत यानी कि आंख वाले प्रकृति अर्था कहे गए हैं, यानी कि जो व्यक्ति दुनिया में विद्यमान है उसी के पास आंख है। अन्येषां बदने ये, अन्येषां बदने ये तूते चक्षु नारमानी मते, और जितने भी एक्स्ट्रा लोग बच गए विद्यमान के अलावा, ठीक है, अन्येषां का मतलब हुआ दूसरों, वदने का मतलब हुआ मुख पर, और जितने भी दूसरे व्यक्ति के मुख पर क्या है, तो यह चक आंख है, वह क्या है, तो भाई वह आंख चक्षु चक्षु नारमणि है, यानी कि नाम मात्र की आंखें मानी गई है। समझे? कहने का मतलब यह है फूल श्लोक का मतलब स्टूडेंट कि दुनिया में भाई आंख उसी के पास है जो विद्यमान है, और जो अनपढ़ है, पढ़ा लिखा नहीं है, उसका आंख बस नाम मात्र का है। अब समझिए इसको बड़ा सिंपल सा।
स्टूडेंट, अभी मान लीजिए <clears throat> कि हम जो है आपको पाँच हजार रुपये उधार दिए, ठीक है, पाँच हजार रुपये आपको हमने उधार दिया, ठीक, कोई दिक्कत? नो सर। और हमने कहा कि यहाँ पर साइन कर दीजिए, ठीक है, कि आपको हमने पाँच हजार रुपये उधार दिए हैं, या अंगूठा का चिन्ह लगा दीजिए। तो आप क्या करेंगे, इस पे अंगूठा का चिन्ह यहाँ पर अपना लगाने जाएंगे सबूत के तौर पे कि हाँ इनसे हमने पाँच हजार लिया है, और हम एक जीरो और बढ़ा देंगे, और आप फिर भी जो है अपना क्या करेंगे, अंगूठा का चिन्ह लगा देंगे। तो आपके पास देखिए आंख है, आंख है, फिर भी आप इसको नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है। तो बस वो आपका आंख किस काम का, बस नाम मात्र का है। लेकिन वहीं पे आप पढ़े लिखे हैं, आप विद्वान हैं, आप तुरंत कहेंगे कि सर आपने तो पाँच हज़ार रुपये दिए, यहाँ पे सर आपने पचास हज़ार क्यों लिख दिया? तो अब उसी आंख से देख के पता कर लिए कि नहीं, क्यों? क्योंकि आप विद्वान हैं, आप पढ़े लिखे हैं, ठीक है। तो यही कहा गया है कि जो विद्वान है उसी के पास आंख है, बाकी के पास तो ऐसे ही नाम मात्र के लिए है। अंग्रेजी हुकूमत क्या करती थी कि किसानों को दो हजार रुपये दी लोन और लिख और दस्तखत करा लिया कि हाँ भाई अंगूठा लगवा लिया, कितना पे, तो बीस हजार दिए हैं। तो क्या कि, किसानों के पास आंख नहीं होता था? आंख होता था, लेकिन बेचारे पढ़े लिखे विद्वान नहीं थे, इसलिए उनको ये दिक्कत होता था। इसीलिए कहा गया है कि पढ़ना लिखना जरूरी है, और जो पढ़े लिखे हैं लिखे उन्हीं के पास आंख है, बाकी बाद के पास ऐसे ही नाम मात्र के लिए है। चलिए स्टूडेंट, अब जो है स्टूडेंट हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और कराते हैं आपको क्वेश्चन एंड आंसर। तो के प्रकृतिर्ता, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, तो सर क्वेश्चन काट दीजिएगा, नहीं उतना मिस्टेक नहीं है, बस यहाँ पर छूटा है यही चक्षुष मंत, ये वाला जो है चक्षुष मंत जो है ये छूट चुका है, ये वाला, ठीक है। तो कह रहा है कि कौन चक्षुष मंत प्रकृतिर्ता, तो प्रकृतिर्ता का मतलब हुआ कहे गए हैं, चक्षुष मंत यानी आंख वाले, यानी कौन कहे गए हैं, तो जो विद्वान है वही कहे गए हैं। तो क्या हो जाएगा, विद्वान सा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पर आपको नो सर, ठीक। यहाँ पर ये विसर्ग लगाने का कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद है विद्वांस कथम प्रकृति अर्था, ठीक है। तो क्वेश्चन में विसर्ग लगा भी देगा, कभी नहीं भी लगाएगा तो घबराइएगा नहीं, श्लोक आपको ऊपर देगा, अगर श्लोक में लगा के दिया है तो आंसर में भी लगा दीजिएगा। तो मान लीजिए श्लोक में लगा के ही दिया है, तो विद्वांसा कथम प्रकृति अर्था, ठीक है। तो विद्वांसा कथम प्रकृति अर्था यानी विद्वान कैसे कैसे कहे गए हैं, ठीक है। तो कैसे कहे गए हैं, तो चक्षुष मंत्र मतलब कि जिनके पास आंख है वही कहे गए हैं, तो चक्षुष मंत्र हो जाएगा। कुत्र विद्वांसा चक्षुष मंत्र प्रकृति अर्था, कुत्र मतलब कहाँ विद्वान मतलब कहाँ, कुत्र विद्वांस चक्षुष्मंत प्रकृति अर्था, यानी कि कहाँ पर विद्वान आंख वाले कहे गए हैं। तो आपको क्या अभी श्लोक में बताया, लोकेस्मिन यानी कि इस संसार में, तो क्या हो जाएगा, अस्मिन लोके विद्वांस चक्षुष्मंत प्रकृति अर्था। लोक मतलब होता है संसार, ठीक है, तो अस्मिन काट के लिखिएगा लोके, यानी कि इस लोक में, इस संसार में। केसाम बदने युतु चे चक्षु नर्मानी मते, यानी किसके वदने मतलब मुख पे, बस नाम मात्र की आंखें हैं। तो जो अन्यसाम है, जो मतलब क्या है, तो जो बेचारे दूसरे हैं, मतलब कौन दूसरे, तो जो विद्यमान के अलावा अन्य शाम का मतलब होता है दूसरे के मुख पे क्या है, तो बस नाम मात्र की आंखें हैं। स्टूडेंट यहाँ अन्यसाम बदने ये तू, यानी अन्यसाम यानी कि जो दूसरे हैं उनके मुख पर कीम नमानी, नमानी का मतलब होता है नाम मात्र, और मते मतलब मानी गई है, क्या नाम मात्र मानी गई है, तो बस आपको पता है ना चक्षु यानी आंख, तो दोनों को मिलाकर क्या लिखा गया है, चक्षु नरमानी, हो गया, कोई दिक्कत है? नो सर। अब देखिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे भाषिक कार्य में और क्वेश्चन आंसर ठीक करने। चलिए भाषिक कार्य में क्या है, विद्वांस एवं चक्षुष्मंत प्रकृति अर्था अत्र क्रियापदम किम। तो इसका मतलब क्या हुआ, चक्षुष्मंत मतलब आंख वाले, विद्वांसा मतलब विद्वान, एवं मतलब ही, तो क्रियापद एकदम प्रकृति अर्था यानी कि माने गए हैं, तो यहाँ पे मानने का काम हुआ है। अगर पूछता अत्र अव्यय पदम किम, कभी कभी ये भी पूछ देता है कि बताओ तो यहाँ पे अव्यय क्या है, तो अव्यय में आपको पढ़ाए हैं कि एव का मतलब होता है ही, ये एक अव्यय है, तो आप एव लिखते। मुखे इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, मुख के जगह श्लोक में क्या यूज किया गया है, तो वदने का यूज किया गया है, ठीक है, वादने मतलब वो घटका वाला नहीं, ये बदने है। लोके अस्मिन अत्र विशेष्य पदम किम, ठीक है, लोके अस्मिन अत्र विशेष्य पदम किम, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, <coughs> लोके हो जाएगा, ठीक है, लोक विशेष्य है, यानी कि लोक की विशेषता होगी, <coughs> लोक मतलब संसार की विशेषता होगी कि संसार कैसा है, तो इस समय विशेष से आगे चल रहा है। नेत्रवंत इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो नेत्रवंत मतलब आंख वाले, तो चक्षुष्मंत मतलब आंख वाले, तो यहाँ पर इसका जो है चक्षुष्मंत यहाँ पर यूज किया गया है। उसके बाद है मूर्खा के जगह यहाँ पर विलोम क्या यूज किया गया है, तो मूर्खा के जगह एकदम क्या यूज किया गया है, तो विद्वान, विद्वान यूज किया गया है, तो इसका विद्वांस है, तो आप ये लिख दीजिए। श्लोक में विसर्ग नहीं लगा है तो यहाँ भी लगाने की कोई भी जरूरत नहीं। स्टूडेंट अब चलिए चलते हैं पांचवें नंबर श्लोक पे। तो यह है कि यत् प्रोक्तम येन केनापि तस्य त्वार्थ निर्णय कर्तुम शक्यो भवदेन सविवेक इति रीति। तो सबसे पहले देख लीजिए, येन केनापि का मतलब होता है, ठीक है, ये, ये येन केनापि का मतलब होता है जिस किसी के भी द्वारा, ठीक है, जिस किसी के भी द्वारा।
उसके बाद इरीति का मतलब होता है कहा गया, परिभूयते का मतलब होता है अपमानित किया जाता है, यत प्रोक्तम का मतलब होता है जो कुछ कहा गया हो, त्वार्थ का मतलब होता है वास्तविक अर्थ, इति का मतलब होता है इस प्रकार, इरीति का मतलब कहा गया आपको बताएं। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि यत प्रोक्तम, तो यत प्रोक्तम का मतलब क्या हुआ, जो कुछ कहा गया है, ठीक है। जैसे हम आपको बोले अभी पढ़ना है, तो यत प्रोक्तम यानी जो कुछ कहा गया है, येन के नापी यानी जिस किसी के द्वारा, तस्य मतलब उसका, त्वार्थ, त्वार्थ, त्वार्थ मतलब वास्तविक अर्थ, निर्णय कर्तुम शक्यो यानी कि जो निर्णय करते हैं, भवदेन स विवेक इति रीति, वह क्या है, तो एक क्या है, विवेक है। समझे? एक बार और सिंपल में समझिए, श्लोक इस बार आप लोग को तोड़ तोड़ के समझा रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा। अभी तोड़ तोड़ के समझाएंगे तो 50 आएगा, फिर लास्ट में कंपाइल करके अभी बताने वाले हैं तो आपको सब आएगा। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि योत प्रोक्तम यानी जो कुछ कहा गया है, येन के नापी यानी कि जिस किसी के भी द्वारा, तस्य त्वार्थ निर्णय अगर उसका आप डिसीजन लेते हैं, कर्तुम शक्यो भवदेन सविवेक इति रीति, और वो क्या है, एक प्रकार का विवेक है, ठीक है। तो यही कहा गया कि कोई भी कुछ भी कहे, जो किसी के द्वारा कुछ कहा जाए और उसका जो आप निर्णय करते हैं, मतलब उसका जो आप डिसीजन लेते हैं, वह क्या है, एक प्रकार का विवेक है, ठीक है। और उसका जो रियल अर्थ है, उसका जो रियलिटी है, वह, अ, मतलब जिस प्रोसेस के द्वारा किया जाता है उसे ही हम लोग विवेक कहते हैं। कहने का मतलब यह है कि जैसे अभी हमने आपको कहा कि पढ़ना है, अब आप लग गए पढ़ने में, तो आप <coughs> उसका वास्तविक अर्थ समझे ना कि हाँ सर बोल रहे हैं पढ़ना है, क्यों भाई, क्योंकि नंबर लाना है, मार्क्स लाना है, अच्छा पढ़ेंगे तभी ना अच्छा आदमी बनेंगे। तो रियल अर्थ भी आप समझ लिए। अब आपका दिमाग डिसीजन लिया कि भाई अब पढ़ना है, तो यही जो डिसीजन लिया गया ये किस पे लिया गया, तो विवेक पे लिया गया, यानी कि अपना एक आपका विवेक है, एक नेचर कह सकते हैं इसको, ठीक है। चलिए, तो कुल मिलाकर स्टूडेंट विवेक हम लोग किसको कहेंगे, तो वही आपके इसका भाव क्या निकला, तो यही निकला कि आप अच्छे बुरे का जो डिसीजन लेते हैं वह आप अपने विवेक यानी बुद्धि से ही लेते हैं। तो किम कर्तुम शक्य भवेत, तो सिंपल है, इसका क्या हो जाएगा, त्वार्थ निर्णय। उसके बाद है सह किम इति इरीति, तो सह किम इति इरीति, इरीति का मतलब क्या बताएं, क्या बताएं, कहा गया है, तो किसको इस प्रकार कहा गया है, तो विवेक को इस प्रकार कहा गया है। उसके बाद है विवेक इति कह इरीति, इरीति, तो इरीति का मतलब क्या है, कहा गया है, तो विवेक, विवेक को इस प्रकार क्या कहा गया है, तो विवेक को कहा गया है कि त्वार्थ निर्णय, उसका वास्तविक अर्थ किसी भी चीज का जानना और उसका निर्णय लेना ही विवेक कहा गया है। कस्य त्वार्थ निर्णय विवेकेन कर्तुम शक्यो भवति, अ, भवेत, यानी कैसा त्वार्थ निर्णय, कैसा डिसीजन, ठीक है, कैसा त्वार्थ, त्वार्थ का मतलब होता है वास्तविक अर्थ, रियल अर्थ। तो कैसा, तो भाई येन के नापी यत प्रोक्तम, यानी कि जो कुछ किसी के भी द्वारा कहा गया हो या किसी के द्वारा, जिस किसी के द्वारा या जो कुछ कहा गया हो, मतलब जिस किसी के भी द्वारा कुछ भी कहा गया है उसका जो डिसीजन, त्वार्थ निर्णय, मतलब उसका जो वास्तविक अर्थ आप जानते हैं और फिर फैसला लेते हैं, वही क्या है, तो विवेक है। तो वही हमने यहाँ पर लिखा। कर्तुम शक्यो भवदेन अत्र क्रियापदम किम, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, भवेत हो जाएगा। उसके बाद है कथित इति अर्थे क्रिया, अर्थे किम पदम प्रयुक्तम। कथित, कथित के जगह पर यहाँ पर क्या प्रयुक्त किया गया है, तो यहाँ पर प्रयुक्त किया गया है ईरित। ईरित का मतलब क्या हुआ, कहा गया है, और कथित मतलब क्या होता है, कहा गया है, दोनों का मतलब एक ही है। सविवेक अत्र विशेष पदम किम, तो आपको पता है विशेष से किसका होगा, तो विवेक का होगा, तो विशेष से क्या हो गया, विवेक हो गया। उसके बाद है अनुकतम का विलोम यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर अनुकतम का विलोम है प्रोक्तम, ठीक है, ऐसे भी विलोम मिलता है अनुकतम तो प्रोक्तम, तो ये स्टूडेंट हमने यहाँ पर लिख दिया। अब
यहाँ पर स्टूडेंट अगला चलते हैं छठे श्लोक में। तो छठे श्लोक में चलते हैं, तो ये तो पहला का ही दे दिया है पिछला श्लोक का, तो इसको हटा दीजिए। सबसे पहले वर्ड मीनिंग आपको बताते हैं। वाकपटु का मतलब होता है वाणी में कुशल, मतलब जो अच्छा बोलता हो। परिभूयते का मतलब होता है अपमानित किया जाता है। अकातरा का मतलब होता है निर्भीक, ठीक है। पैरे का मतलब होता है शत्रुओं द्वारा। मंत्री का मतलब होता है परामर्श देने वाला। तो आपको पता है कि राजा होता है, जैसे आजकल के राजा कौन है, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री है, और उनके जो मंत्री है वह परामर्श देते हैं, मतलब उनको सजेस्ट करते हैं। जैसे पहले वो जोधा अकबर सीरियल सब में वो सब मंत्री सब रहता था ना, बीरबल जी, अदगा साहब, कौन कौन सब, तो वो सब कैसे सजेशन देता था, तो मंत्री का असली मकसद वही होता है। तो इस श्लोक के माध्यम से कहा गया है स्टूडेंट कि वाकपटु धैर्यवान मंत्री सभायाम कात्रह। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है स्टूडेंट, पय के बाद अकात्रह अलग है, तो अकात्रह का मतलब क्या होता है, निर्भीक, यानी वाकपटु धैर्यवान, ठीक है, वाकपटु धैर्यवान। तो वाकपटु का मतलब क्या हुआ, वाणी में कुशल, यानी कि जो बोलने में क्या हो तो कुशल हो, यानी कि वाक्य पटु हो। धैर्यवान हो मतलब कि धैर्य, धैर्यशाली हो। कुछ लोगों के अंदर पेशेंस नहीं रहता है, लेकिन वैसा व्यक्ति जो बोलने में अच्छा हो, धैर्यशाली हो, ठीक है, धैर्यशाली हो मतलब कि उसके अंदर पेशेंस हो, ठीक। सभायाम, सभायाम पे यानी कि सभा में क्या, तो निर्भीक होकर, ठीक है, अकात्र यानी कि निर्भीक होकर, यानी किसी भी सभा में उसको खड़ा कर दिया जाए तो एकदम निडर होकर क्या दे, तो मंत्री यानी कि अपना परामर्श देने वाला होता है। सह के नापी प्राकृन, वह कभी भी, के नापी मतलब कभी भी, कभी भी कोई मामला में क्या हो सकता है, हारा नहीं जा सकता है, या वह कोई भी मामला में परिभूयते यानी कि अपमानित नहीं किया जा सकता है, या उसको कोई हरा नहीं सकता है, उसको कोई इंसल्ट नहीं कर सकता है। समझे? कहने का मतलब यह है स्टूडेंट इस श्लोक के माध्यम से कि कोई भी व्यक्ति जो बोलने में क्या हो तो कुशल हो, मतलब मंत्री की तारीफ की जा रही है कि मंत्री कैसा होना चाहिए राजा के दरबार में, तो ऐसा होना चाहिए जो बोलने में कुशल हो, पेशेंस हो, और किसी भी सभा में वह निर्भीक होकर निडर होकर कुछ परामर्श दे। परामर्श का मतलब हुआ मंत्री का काम ही होता है सजेशन देना। दरबार में आप राजा महाराजा वाला सीरियल में देखते हैं, दरबार में मंत्री सब उठ उठ के सजेशन देता था ना, जी सर, वो चंद्रगुप्त मौर्य का भी सीरियल चलता था, उसमें आप देखते थे <coughs> देखते थे कि सजेशन देते थे ना मंत्री सब, जी सर। तो वैसा मंत्री को कभी भी कोई हरा नहीं सकता है। देखते थे आचार्य चाणक्य को कभी कोई हरा देता था? नहीं। क्यों? क्योंकि आचार्य चाणक्य बोलने में कुशल थे, ठीक है, और उन वो पेशेंस था उनके अंदर, ठीक, और कहीं भी निडर होकर बोलते थे, उनको कोई भी अपमानित नहीं कर सकता है, कभी भी वो हार नहीं सकते। पैरे न परिभुवते, यानी कहने का मतलब यह है स्टूडेंट कि कौन पराजित, पैरे का मतलब हुआ शत्रुओं, तो कौन शत्रुओं के द्वारा तिरस्कृत, तिरस्कृत का मतलब हुआ इंसल्टेड या पराजित नहीं किया जा सकता है, तो वही जो, वही व्यक्ति जो कौन है तो मंत्री है, यानी कि जो परामर्श देने वाला है वो कभी भी पराजित नहीं किया जा सकता है। मंत्री के न परिभुवते, परिभुवते का मतलब क्या, पराजित होना या तिरस्कृत करना। तो मंत्री जो है के न परिभुवते तो पैरे, पैरे मतलब हुआ शत्रु, यानी मंत्री किसी से पराजित न न, न का मतलब हुआ नहीं, नहीं हो सकता है, किसी से अपमानित नहीं हो सकता है। तो किसी से, तो भाई किसी से बताएं, अभी बताएं आपको किसी से, पैरे यानी कि दुश्मन से। उसके बाद है वाक पटु धैर्यवान मंत्री कुत्र अकात्रः भवति, यानी कि जो मंत्री वाक्य पटु धैर्यवान यानी बोलने में कुशल हो, धैर्यशाली हो, वह कुत्र अकात्रः यानी कि निडर होकर कहाँ पे बोल सकता है, तो सभायाम यानी कि बीच सभा में। उसके बाद एक कीदृशी मंत्री पैरे न परिभूयते, कैसा मंत्री शत्रुओं से पराजित या इंसल्टेड नहीं हो सकता है, तो वाक पटु धैर्यवान ऐसा मंत्री जो बोलने में कुशल हो, सभायाम, सभायाम पर अकात्र यानी कि किसी भी सभा में अकात्र यानी कि निडर निर्भीक होकर बोले, च मंत्री पैरे न परिभूयते। तो आपको पता है च का मतलब होता है और, यानी कि वाक्य पटु धैर्यवान और सभायाम, तो आपको पता है कि संस्कृत में और में च बाद में लगता है, हम बताए भी हुए कितना बार, तो वह ध्यान, इसलिए च मंत्री पैरे न परिभूयते।
उसके बाद है स केनापि प्राकीर्ण पैरेन पैरेन परिभूयते अत्र क्रियापदम किम। तो क्रियापद का मतलब होना काम होना, तो यहाँ पर क्या काम हो रहा है, तो इंसल्ट होना, पराजित होना, तो परिभूयते क्या है ये। अन्य इते अर्थे किम श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, तो अन्य मतलब दुश्मन, पैरे परे मतलब भी यहाँ पर स्टूडेंट दुश्मन हुआ, यानी शत्रुओं के द्वारा। उसके बाद है धैर्यवान मंत्री अत्र विशेषण पदम किम, तो मंत्री, मंत्री की विशेषता क्या है, तो धैर्यवान है, तो धैर्यवान विशेषण और मंत्री विशेष्य, तो धैर्यवान हो गया। कातरा इति पदस्य विलोम पदम किम प्रयुक्तम, कातरा के जगह क्या यूज किया गया है, तो ये सब कॉमन है। आप में से कुछ स्टूडेंट पूछते रहते सर कैसे पता चलेगा, नहीं बुआ ये सब कॉमन दिमाग लगा दीजिएगा पता चल जाएगा। और सेम उसी में जितना क्वेश्चन आंसर 800 क्वेश्चन आंसर हम लोग कर लेंगे पूरा सब कुछ मिला के, ठीक है। तो कोई दिक्कत है, कातरा का, कातरा का क्या हो जाएगा, कातरा हो जाएगा, बन गया, कोई दिक्कत। अब चलिए सातवें पे चलते हैं। स्टूडेंट यहाँ पर देखिए शांति से, अब सात, आ, सातवां नंबर श्लोक आपको बताते हैं। देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले शब्दार्थ जान लीजिए। श्रेय का मतलब होता है कल्याण, परेभ्य का मतलब होता है दूसरों के लिए, अहितम का मतलब होता है बुरा अकल्याणकारक, कुर्यात का मतलब होता है करे, आत्मना मतलब अपने लिए, प्रभ-, प्रभीतानी का मतलब होता है अत्यादि। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि य इच्छात्या आत्मना श्रेय प्रभु, प्रभुतानि सुखानि च। कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि जो आत्मना का मतलब क्या हुआ, अपने लिए, श्रेय का मतलब क्या हुआ, कल्याण, प्रभुतानी का मतलब क्या हुआ, बहुत ज्यादा। यानी जो भी व्यक्ति अपने लिए क्या चाहता हो तो बहुत ज्यादा क्या चाहता हो तो सुखानी च, यानी कि बहुत अत्यधिक सुख चाहता हो। मतलब आप देखते हैं दुनिया में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनको अगर एक मोटरसाइकिल है तो चाहेंगे दो हो, दस हो, पचास गाड़ियां हो। तो कह रहा है कि यह इच्छत्या मन, यानी कि जो व्यक्ति जो अपने लिए क्या चाहता हो तो बहुत सारा श्रेय, श्रेय का मतलब है कल्याण चाहता हो, प्रभुतानी यानी बहुत ज्यादा सुख चाहता हो, न कुर्यादहितम कर्म स परेभ्य कदापि च, उसको सजेशन दिया गया है कि वह कभी भी परेभ्य यानी कि दूसरों के लिए क्या करे तो अहितम यानी कि बुरा, कदापि च यानी कि कभी न, न कदापि च यानी कि कभी भी न करे। तो इस पूरे श्लोक का मतलब हो गया कि जो भी व्यक्ति अपने लिए क्या चाहता है, आत्मना तोड़ के पढ़िए, जो अधिक श्रेय चाहता है यानी कल्याण चाहता है, प्रभुतानी यानी बहुत अधिक सुख चाहता है, उसको कभी भी कुर्यात का मतलब होता है यहाँ पर करें। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे टूटेगा ना संधि, तो प्रथम तृतीय का पढ़ाया है ना, तो ऐसे त वाला टूटेगा अब प्लस में अहितम, समझे, ये इस प्रकार से स्टूडेंट टूटेगा। देखिए कुर्यात, कुर्यात प्लस अहितम ऐसे टूटेगा, समझ गए। तो कुर्यात का मतलब हुआ करे और अहितम का मतलब हुआ किसी के हित में न हो। तो कहा गया है कि ऐसे व्यक्ति जो अपने लिए बहुत ज्यादा सुख चाहते हैं वह कभी भी कुर्यात मतलब ऐसा काम न करे जो क्या हो तो दूसरे के हित के लिए न हो, मतलब कि
ये नहीं कि अपना सुख और अपना समृद्धि पाने के लिए दूसरों के लिए हम क्या करें, तो परेभ्य यानी कि दूसरों के लिए हम क्या कर दे, तो अहित कर दे। अहितम का मतलब हुआ बुरा कर दे। तो अपना सुख चाह रहे हैं आप तो अच्छी बात है, अपना डेवलपमेंट कीजिए। अब ये नहीं कि अपना अगर 5 कट्ठा में मन है मकान का तो अगल बगल वाला के कब्जा कर लिए, तो आप, आप आपका तो कल्याण हो गया, लेकिन आप दूसरा का क्या कर दिए, अहित कर दिए। तो ये कहा गया है कि अपना सुख चाहते हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन कभी भी अपने सुख के लिए बुरा काम नहीं करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर स्टूडेंट है कि कीदृशम, देखिए क्या है, कीदृशम कर्म न कुर्यात। कीदृशम यानी कैसा कर्म नहीं करना चाहिए, तो कैसा कर्म, तो देखिए कुर्यात अहितम, आपको बता नहीं संधि टूटेगा, कुर्यात अहितम कर्म यानी कि अहितम कर्म, यानी कि तो सर कुर्यात अहितम नहीं लिखेंगे, नहीं, कुर्यात मतलब हुआ करना, अहितम कर्म, कर्म कैसा हो, नहीं होना चाहिए, तो अहितम नहीं होना चाहिए, यानी इसका क्या हो जाएगा, अहितम हो जाएगा, ठीक है। ये, ये काट दीजिए तो क्या हो जाएगा, अहितम हो जाएगा, यानी हमें कभी भी अहितम कर्म नहीं करना चाहिए। केभ्य न कुर्यात, तो इसका क्या हो जाएगा, परेभ्य, यानी केभ्य मतलब किसके लिए नहीं करना चाहिए, तो परेभ्य यानी कि दूसरों के लिए। अब एक वाक्य नहीं, एक वाक्य का मतलब हुआ हुआ पूर्ण वाक्यन, एक पदेन मतलब वन वर्ड, तो इसको पूर्ण वाक्यन भी कहते हैं। कहते क्या, आपसे पूर्ण वाक्य नहीं पूछेगा, ठीक है, तो आप घबराइए नहीं। पूछ रहा है क अहितम कर्म न कुर्यात, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, य आत्मन श्रेय प्रभुतानि सुखानि च इच्छति अहितम न कुर्यात। कहने का मतलब यह है कि कौन को अहितम कर्म नहीं करना चाहिए, ठीक है, कि किस लिए अहितम कर्म नहीं करना चाहिए, क का मतलब किस लिए नहीं करना चाहिए, तो अपने सुख के लिए नहीं करना चाहिए दूसरों का हित। मनुष्य की इच्छा थी, मनुष्य की क्या इच्छा होती है, तो मनुष्य का इच्छा क्या होता है कि बहुत ज्यादा प्रभुतानी सुखानी च इच्छति, यानी कि क्या हो उसको बहुत ज्यादा श्रेय, श्रेय मतलब उसका कल्याण हो, लेकिन उसका मेन मोटिव रहता है प्रभुतानी सुखानी, यानी कि प्रभुतानी मतलब अत्याधिक और सुखानी मतलब सुख हो। कस्य श्रेय इच्छति, कैसा <coughs> श्रेय इच्छति, तो आत्मन्य श्रेय इच्छति। क-, कस्य मतलब कैसे श्रेय इच्छति, मतलब कैसा श्रेय मतलब कल्याण, कैसा कल्याण चाहता है मनुष्य, तो ए, कैसा कल्याण चाहता है, तो आत्मन श्रेय, इसको तोड़ तोड़ के पढ़िएगा, आत्मन श्रेय मतलब कि अपना कल्याण चाहता है, ठीक है। उसके बाद है य इति कर्तृपद से क्रियापदम किम, य इति कर्तृपद से क्रियापदम किम, तो कह रहा है कि यह जो है एक कर-, कर्तृपद है, तो हाँ यह का मतलब हुआ जो, जो करता हुआ, तो उसका क्रियापद क्या है, तो इच्छति, यह का काम क्या है, तो यहाँ पर इच्छा डालता है, ठीक है।
कुर्यात इति क्रियापद से कर्तृपदम किम, क्या है देखिए, कुर्यात अहितम कर्म स, तो कुर्यात इति क्रियापद से कर्तृपदम किम अस्ति, तो कुर्यात अहितम कौन कर रहा है, तो उसको वह को नहीं करना चाहिए दूसरे के लिए, तो सह जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्तृपद हो जाएगा। उसके बाद है यहाँ पर बउआ, यहाँ पर सह में विसर्ग होना चाहिए वह, ठीक है। उसके बाद है अन्यभ्य इति अर्थे किम पदम अत्र प्रयुक्तम, अन्यभ्य के जगह यहाँ पर क्या यूज किया गया है, तो यहाँ पर परेभ्य यूज किया गया है, ठीक है। अन्यभ्य का मतलब होता है अन्य के लिए और परेभ्य का मतलब दूसरों के लिए, तो अन्य मतलब वही एक्स्ट्रा के लिए, परेभ्य का मतलब दूसरा के लिए, तो बात वही है। सुखानी इति पद से विशेषण पदम किम अस्ति, सुखानी का विशेषण क्या है, तो सुख यहाँ पर कैसा है, तो प्रभुतानी यानी कि अत्याधिक है, तो सुख, सुख सुखानी जो है ये विशेष हो गया। कैसे सर, तो सुखानी की विशेषता होगी कुछ ना कुछ, तो श्लोक में सुखानी की क्या विशेषता है कि प्रभुतानी यानी अत्याधिक सुख, अत्याधिक है यानी बहुत ज्यादा है, कम भी हो सकता है ज्यादा भी हो सकता है, तो प्रभुतानी कम ज्यादा ये क्या है, विशेषता होगी किसी की, तो विशेषण, और सुखानी क्या है, विशेष्य। तो यहाँ पर विशेषण पूछ रहा है तो आपको प्रभुतानी देना है, और क-, आप प्रभुतानी सुखानी दोनों साथ लिख दे तो लास्ट वाला विशेष है पहले वाला विशेषण। अहितम कर्मत्र विशेष पदम किम, तो अहितम कर्म, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्म हो जाएगा, ठीक है। कर्म की विशेषता क्या है, तो अहितम नहीं होना चाहिए। कर्म की विशेषता क्या है, किसी के हित में होना चाहिए, तो ये जो है विशेषण, ये तारीफ है, और किसके बारे में कहा गया, तो कर्म के बारे में, तो विशेष क्या हो जाएगा, कर्म हो जाएगा। दुखानी इति पद से विलोम पदम अत्र प्रयुक्तम, दुखानी के जगह यहाँ पर क्या विलोम पद यूज किया गया है, तो सुखानी यूज किया गया है, तो सुखानी हो जाएगा, बन गया। अब लास्ट श्लोक आपको पढ़ाते हैं। यहाँ पर स्टूडेंट है, आचारः प्रथमो धर्म इत्यतेद विदुषाम वच तस्माद् रक्षेत सदाचारम प्रणाभ्योपि विशेषतः। तो विदुषाम का मतलब हो गया विद्वानों का, आचारा का मतलब हो गया सदाचार यानी डिसिप्लिन, प्रथमा का मतलब पहला, वचा का मतलब वचन, प्राणभ्य अपि का मतलब प्राणों से भी, विशेषता का मतलब होता है विशेष रूप से। तो कहने का मतलब ये है स्टूडेंट कि आचारो प्रथमो धर्म, यानी कि आचारा का मतलब हुआ खाने वाला आचार नहीं, आचारा का मतलब हुआ सदाचार, डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन सबसे पहला धर्म है, ठीक है। इस श्लोक के थ्रू आपको बताया गया है कि जो डिसिप्लिन होता है वो सबसे पहला धर्म होता है, ठीक है। और इत्येतद, सॉरी <coughs> इत्येतद, इसका मतलब हुआ कि ऐसा विदुषाम वच, ऐसा विदुषाम यानी कि जो विद्वान है उनका कहना है, उनका वचन है। तो जो डिसिप्लिन है वो सबसे पहला धर्म है, ऐसा विद्वानों का कहना है। तस्माद रक्षे रक्षेत सदाचारम प्राणभयोपि विशेषतः, और तस्माद रक्षेत यानी कि तस्माद रक्षेत यानी तस्माद का मतलब हुआ क्या कि इसलिए रक्षेत सदाचारम, या इसलिए हमें क्या करना चाहिए, सदाचार का रक्षा करना चाहिए। प्राणेभ्योपि विशेषतः, प्राणों से भी बढ़कर, कहते हैं ना प्राण जाए पर वचन न जाए, वही बताया गया है कि आचार, आचार यानी कि डिसिप्लिन आपका सबसे पहला धर्म है और यह विद्वानों का वचन है और हमें डिसिप्लिन की रक्षा करनी चाहिए। ठीक है, किससे ज़्यादा, प्राण से भी ज़्यादा, प्राण से भी विशेषकर डिसिप्लिन की रक्षा करनी चाहिए। तो आप देखते हैं प्राण से तुलना किया गया तो सब अपना अपना प्राण बचाता है कि नहीं बचाता है? यस सर। तो प्राण से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है डिसिप्लिन। तो डिसिप्लिन आपके लाइफ में एकदम रहना ही चाहिए। ठीक है, अब चलिए लास्ट श्लोक है तो इससे क्वेश्चन आंसर कर देते हैं। यहाँ पर पूछ रहा है कह प्रथमो धर्म, यानी कि कौन प्रथम धर्म है, तो आपको पता है आचार, कह से है एक वचन में आचार है, यहाँ पे सीधा कह से है तो आचार हम लोगों ने दिया। तो क्या प्रथम धर्म है, तो आचार है। एतत् केशाम वच भक्ति, तो एतत् विदुषाम वच भक्ति, सॉरी अगर पूर्ण वाक्य में रहता पूरे वाक्य में तो आप विदुषाम केशाम के जगह विदुषाम वच भक्ति लिखते, लेकिन एक वाक्य में तो एक वाक्य में नहीं एक पद में है, वन वर्ड में, तो एतत् केशाम वच भक्ति यानी यह किसका वचन है, तो विदुषाम यानी कि विद्वानों का, केशाम से था विदुषाम। कम रक्षेत तो सदाचारम रक्षेत, यानी कम रक्षेत का मतलब क्या हुआ, किसकी रक्षा करनी चाहिए, तो सदाचार की, कम से था तो कम। सदाचारम केभ्योपि विशेषता संरक्षेत, तो आपको पता है प्राणिभ्य, क्यों भाई, क्योंकि सदाचार को किससे बढ़कर रक्षा करनी चाहिए, तो अपने प्राण से भी बढ़कर, केभ्योपि केभ्यो से था तो प्राणिभ्य था। उसके बाद एक वाक्यन है, इसी को पूर्ण वाक्यन कहते हैं, तो आप लोगों के एग्जाम में पूर्ण वाक्यन लिखा रहेगा यानी फुल सेंटेंस में, नहीं तो आप लोग समझ लीजिएगा एक वाक्य का मतलब वो एक गो वर्ड लिख दे, नहीं, एक पद, पद का मतलब हुआ वर्ड और वाक्य का मतलब हुआ सेंटेंस। विदु और जो भी संस्कृत का आप कहेंगे सर एक सेंटेंस हुआ, इसका मतलब हाँ एक ही लाइन दो लाइन का तो आंसर रहता है, उससे ज़्यादा बड़का थोड़ी रहता है। बोर्ड में तो कॉपी भी बहुत बड़ा रहता है, इस टाइप से रहता है घुमा के, क्या कहते हैं उसको, वर्टिकली कहते हैं कि हॉरिजॉन्टली, इस इस टाइप से रहता है कॉपी, दिखा देते हैं आपको, ठीक है। इस टाइप से नहीं रहेगा जैसे आपके स्कूल एग्जाम में रहता है, ऐसे नहीं रहेगा। बोर्ड में कॉपी इस तरीके से बत्तीस पन्ना मिलेगा, तो कभी भी गपला करके नहीं बनाइएगा, कंजेस्टेड करके, आराम आराम से फ्रेश फ्रेश आंसर लिखेगा। विदुषाम वच किम भक्ति, यानी विदुषा, विदुषाम यानी कि विदुषाम यानी कि कौन, एक मिनट रुकिए, कहने का है कि विदुषाम, हम्म, कहाँ गया क्वेश्चन, विदुषाम वच किम भक्ति यानी विदुषाम का वचन क्या है, तो यही है कि आचार को प्राण से भी बढ़कर क्या कर, सॉरी विदुषाम वचन, वचन यह है कि आचार यानी कि जो डिसिप्लिन है वो क्या है, हमारा प्रथम धर्म है। ठीक, अब आप में से कुछ स्टूडेंट अगर ये लिख देते हैं कि ये विदुषाम का वचन है, तो नहीं, विदुषाम यानी कि विद्वान यहाँ पर सिर्फ ये बोले हुए हैं कि आचार प्रथम धर्म है, यहाँ पे ये कवि कहे हैं कि भाई प्राण से भी बढ़कर रक्षा करनी चाहिए। आचार किम सॉरी आचार कथम रक्षेत, तो आचार प्राणाभ्य अपि विशेषता रक्षेत, यानी प्राणों से भी बढ़कर रक्षा करनी चाहिए। तस्माद रक्षेत सदाचारम अत्र क्रियापदम किम, तो सदाचारम मतलब हो गया डिसिप्लिन, तो डिसिप्लिन कहीं वो क्रिया है, कोई काम है नहीं, रक्षेत यानी रक्षा करना एक काम है। पंडिताम इति अर्थे किम पदम प्रयुक्तम, तो पंडिता नाम का मतलब होता है पंडित ज्ञानी, तो यहाँ पे विदुषाम यानी कि विदुषाम यहाँ पर यूज किया गया है। देखिए इति अर्थे श्लोके किम पदम प्रयुक्तम और अत्र किम पर्याय पदम प्रयुक्तम, तो दोनों का मतलब यही है। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे धर्म इति पदस्य विशेषण पदम किम अस्ति, तो धर्म कह रहा है, धर्म का विशेषण पूछ रहा है, तो धर्म की विशेषता होगी, तो धर्म जो है वो विशेषण नहीं है। क्यों सर? अरे बउआ धर्म की विशेषता होगी कि कैसा धर्म है, ठीक है, तो धर्म क्या है, विशेष से है, इसकी विशेषता यहाँ पर क्या है, तो प्रथम है, यहाँ पर प्रथम है, यहाँ पर सही हो गया, ठीक है। चलिए उसके बाद है एतत् वच अत्र विशेष्य पदम किम, तो विशेष यानी कि वाणी, तो वच यहाँ पर क्या हो गया, विशेष हो गया लास्ट वाला। दुराचारम का विलोम यहाँ पर क्या है, तो दुराचारम का विलोम यहाँ पर सदाचारम बन गया। चैप्टर समाप्त।
तो आज जो है मणिका बुक का लास्ट चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है नौमा चैप्टर, मतलब चैप्टर नंबर है नाइन, चैप्टर का नाम है सुस्वागतम भो अरुणाचले अस्मिन। तो आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि सर बुक में तो टोटल ग्यारह यानी कि इलेवन चैप्टर दिए हुए हैं, तो नाइन्थ चैप्टर ही लास्ट कैसे हुआ? तो आपका जो टेंथ नंबर चैप्टर है और एलेवेंथ नंबर चैप्टर है, यानी कि दसवां और ग्यारहवां जो चैप्टर है, वह आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि आपके सिलेबस में लिखा हुआ है कि केवलम आंतरिक मूल्यांकनाय, इसका मतलब होता है कि केवल इंटरनल एग्जाम के लिए। तो इंटरनल एग्जाम तो का मतलब ये हुआ कि जो स्कूल में एग्जाम होता है, अगर स्कूल वाले टीचर चाहे तो इस चैप्टर से वह स्कूल में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए करते हैं चैप्टर को स्टार्ट। अब जान लीजिए एक बात कि यह जो चैप्टर है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यह काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि आपका जो सिलेबस है बुक का, उसको तीन भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है आपका पद्यांश वाला चैप्टर, यानी कि जो भी ऐसे चैप्टर जो श्लोक बेस्ड है, जैसे वांग्मयम तपः है, यहाँ पर अभ्यास वशगम मन है, राष्ट्रम ही संरक्षण में भी, ये इसका मतलब हुआ कि निश्चित ही राष्ट्र संरक्षण के योग्य होता है, चैप्टर नंबर छठा आपको पढ़ा है वो है। उसके बाद यह जो सुकत्य नाम से पहले ये चैप्टर जाना जाता था, ठीक है, वह है आठवां नंबर चैप्टर। ये सब श्लोक वाले चैप्टर है, तो इसमें से श्लोक देके क्वेश्चन आंसर आपसे पूछा जाएगा। और उसके बाद एक स्टोरी वाले चैप्टर से, तो स्टोरी वाला जैसे हो गया नास्ति त्याग समम सुखम रमणीय ही सृष्टि ऐसा साधु वृतम समाचारेत आज्ञा गुरु नाम ही अविचारणीय।
और हाँ, ये रमणीय ही सृष्टि ऐसा ये नाटक के अंश वाला, यही बताने जा रहे हैं कि तीसरा जो पार्ट है वह है नाटक के अंश वाला, मतलब कि एक ऐसा चैप्टर जिसमें एक नाटक टाइप का आपको दिखेगा कि बार बार कैरेक्टर आ रहे हैं, कुछ कुछ बोल रहे हैं, समझ गए कि नहीं जी सर। तो उसमें ये तृतीय पाठ जो है रमणीय ही सृष्टि ऐसा और ये सुस्वागतम भो अरुणाचले अस्मिन, यही आता है, ठीक है, आपके सिलेबस में यही पढ़ना ही है दो चैप्टर। तो एकदम जो है क्वेश्चन आंसर 99.9% चांस है कि ये जो नौवां नंबर चैप्टर है सुस्वागतम भो अरुणाचले अस्मिन, इससे पूछा जाएगा इस बार, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए इसको थॉरली आप लोग अच्छे ढंग से पढ़ेंगे। अब इसका मतलब ये नहीं कि ये चैप्टर रमणीय ही सृष्टि ऐसा को छोड़ देंगे, लेकिन यह जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक। चलिए, अब पढ़ना सब है आपको, छोड़ना कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर उसमें भी इम्पोर्टेंट देखेंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इम्पोर्टेंट का मतलब हो गया कि इसका दो बार तीन बार हम प्रैक्टिस कर लेंगे। चलिए अब देखिए सुस्वागतम भो अरुणाचले अस्मिन का मतलब क्या हुआ, तो देखिए अस्मिन से आपको एक चीज़ पता चल रहा होगा, ठीक है। तो सर यहाँ पर तो सीमिन लिखा हुआ नहीं, उत्तम संधि ड वाला जो याद है जी सर, उस टाइप से भी आप कह सकते हैं, और एक संधि और तो आपको पढ़ना ही है। चलिए उतना डिटेल में मत जाइए, अभी दिमाग में बैठाइए कि अस्मिन का मतलब आपको चित्र लेखन में क्या बताया है, इस, यानी कि इस अरुणाचल में भो यानी कि आपका क्या है, तो सुस्वागतम यानी कि आपका स्वागत है। यानी पहले से ही पता चल रहा है कि अरुणाचल का मतलब क्या हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया। यानी कि इस चैप्टर में अरुणाचल प्रदेश के बारे में जानेंगे जो अपने देश का एक क्या है, महत्वपूर्ण राज्य है। तो इस चैप्टर की यानी कि नाटक की शुरुआत होती है। तो आप कहेंगे सर नाटक, नाटक वाला चैप्टर कहने का मतलब है कि आप देखेंगे कि इस चैप्टर में कोई कहानी तो रहेगा ही, नाटक है तो कहानी स्टोरी तो रहेगा ही, लेकिन बार बार कैरेक्टर आएंगे, जैसे प्रधानाचार्य, छात्रा, आगे आप देखेंगे पर्यटन अधिकारी, हिमांशु, सुधाकर। तो ये कैरेक्टर जितने आते रहते हैं तो ऐसे चैप्टर को हम लोग कैरेक्टर कहते हैं। नहीं, ऐसा चैप्टर का मतलब हो गया कि ये नाटक के अंश वाला चैप्टर है। अब ध्यान से, मोबाइल आपके पास है जी सर, बुक अगर मणिका बुक है तो निकाल लीजिए और उस पर मोबाइल रखिए और पेंसिल हाथ में पकड़ लीजिए और जैसे जैसे पढ़ा रहे हैं पढ़ते चलिए और जो जो चीज़ नहीं आए उसको लिखते चलिएगा। देखिए यहाँ पर क्या है कि कह रहा है कि अरुणाचल प्रदेशस्य यानी कि अरुणाचल प्रदेश के एकेस्मिन यानी कि एक विद्यालय यानी कि विद्यालय में अध यानी कि आज उत्सवस्य यानी कि उत्सव का वातावरणम यानी कि वातावरण है। इसका हिंदी क्या हुआ कि अरुणाचल प्रदेश के एक विद्यालय में आज उत्सव का वातावरण है। आप कहेंगे सर आपको कैसे पता चल जाता है कि अरुणाचल प्रदेश का होगा इसके बाद, तो यही देखिए विभक्ति लगा हुआ है प्रदेशस्य। तो ये आपको अभी अनुवाद इसीलिए बोले कि आप लोग एकदम मस्त पढ़िएगा, वाच्य शुद्धि भी बिना अनुवाद के नहीं बनेगा, ठीक है, कारक के नहीं बनेगा, कारक अनुवाद का ही टॉपिक है। तो उसमें आपको पढ़ाए थे कि जब भी ये प्रदेशस्य लिखा रहे, बालकस्य लिखा रहे, बालक शब्द रूप आपको याद होगा तो षष्ठी विभक्ति होता है। और षष्ठी विभक्ति कौन सा कारक होता है? कारक में आपको पढ़ा है अनुवाद इस सीरीज, इसीलिए बोले फॉलो एकदम करना है। आप क्वेश्चन नहीं बनाइए, लेकिन शुरुआत का जो कॉन्सेप्ट है चार वीडियो और एक वीडियो क्वेश्चन का, उसको कर ही लीजिए। तो आप देखिएगा कि उसमें संबंध कारक बताए थे और उसका हिंदी चिन्ह होता है का के की, तो यहाँ पे निश्चित का के की लगेगा। तो जो हमारा सूटेबल होगा वही हम बोलेंगे। तो अरुणाचल प्रदेश का एक विद्यालय या के एक विद्यालय अच्छा लग रहा है इसलिए बोले अरुणाचल प्रदेश के एक विद्यालय। विद्यालय शब्द रूप में आप जाएंगे तो सप्तमी है, तो सप्तमी का कौन, कौन सा कारक होता है? कारक में पढ़ा है अधिकरण कारक, उसमें कौन सा चिन्ह होता है? हिंदी चिन्ह में, इसीलिए बोले विद्यालय में, ऐसे पता चलता है। ठीक है, इसीलिए अनुवाद सीरीज जो है प्लेलिस्ट यूट्यूब पे बना दिए हैं, यूट्यूब पे ही वो वीडियो सब डाल दिए थे, बैच में भी दे दिए थे, तो उसको देखिएगा ज़रूर, तभी जाके आपका ये सब भी मजबूत होगा और आपका जो है ये अनुवाद और वाच्य भी, वाच्य और शुद्धि भी अच्छा हो जाएगा। तो अरुणाचल प्रदेश के एक विद्यालय में आज उत्सव का वातावरण है। सुसंजीते सुसज्जिते प्रवेश द्वारे सुंदर अक्षरे लिखितम स्वागतम कुर्मु। और सुसज्जिते का मतलब हो गया यहाँ पर कि एकदम अच्छे ढंग से, सजे हुए ढंग से प्रवेश द्वार पे यानी कि गेट पे सुंदर अक्षर में लिखितम क्या लिखा हुआ है तो स्वागतम कुर्मु, यानी कि स्वागत, और कुर्मु का मतलब हुआ क्या हुआ, करते हैं, यानी कि स्वागत करते हैं। तदैव छात्रा नाम एका दल तत्र प्रवस्ति। तदैव यानी तभी, छात्रा नाम छात्रों का एक दल यानी कि एक ग्रुप, तत्र मतलब कि वहाँ, प्रवविशति यानी कि प्रवेश करता है, प्रवेश करता है, क्या करता है, प्रवेश करता है। तेसाम स्वागताय, तेसाम का मतलब हो गया, बताइए आप सोचते सोचते रहिए, अब हमारे साथ चलिए, लास्ट चैप्टर चल रहा है कि तेसाम स्वागताय प्रवेश द्वारम उभयतः स्थित बाल समूह मधुर स्वरेण गायती। कहने का मतलब है तेसाम यानी कि छात्रों का दल प्रवेश कर रहा है, छात्रों का ग्रुप जो है वहाँ पे इंटर कर रहा है, तो तेसाम यानी कि उनके स्वागताय स्वागत के लिए प्रवेश द्वारम यानी कि प्रवेश द्वार यानी कि जो गेट था, उभयता का मतलब होता है दोनों तरफ स्थित, क्या स्थित, तो दोनों तरफ खड़े थे कौन, तो बाल समूह, बच्चों का एक ग्रुप खड़ा था जो मधुर स्वरेण गायती, मधुर स्वर में क्या कर रहा था, तो गायन कर रहा था। अब क्या वो गा रहा था वह यहाँ पर लिखा हुआ है। अब चलिए वो जो स्टूडेंट है वो क्या गाते हैं, बच्चे जो वहाँ पर पहले से अरुणाचल प्रदेश में जो वहाँ के निजी निवासी है वो क्या गाते हैं, वह स्वागत में गाते हैं कि यह सप्तराजेशु विभासमान। अब इसका मतलब क्या हो गया, तो यह का मतलब यह नहीं है, यह है, ये इसका मतलब हो गया जो सप्त राज्यों यानी कि सात राज्यों में विभासमान यानी कि सात राज्यों में सुशोभित है, यानी सात राज्यों में क्या है तो खास है। अब ये ऐसा क्यों बोलते हैं कि जो सात राज्यों में खास है वो आपको थोड़ी देर में बताएंगे। तरंगिनी यत्र च लोहित आख्या, यहाँ पर तरंगिनी, तरंगिनी का मतलब हुआ नदी, यत्र मतलब कि यहाँ क्या है तो लोहित नाम का नदी है। ईटा ही यस्यास्ति पूरी प्रधान, और ईटा, ईटा का मतलब हो गया ईटा नगर। तो आपको पता है अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है, ईटानगर है। वह क्या है तो प्रधान नगरी है। प्रधाना का मतलब हुआ मेन, मुख्य, इंपॉर्टेंट, और पुरी का मतलब होता है नगरी। संस्कृत में देखिए पुर का मतलब होता है सिटी, ठीक। तो जैसे है मुजफ्फरपुर, हाजीपुर, समस्तीपुर, तो पुर लगा हुआ है तो पुर का मतलब हो गया सिटी, समझे। और पूरी कर दे तो वही हो गया स्त्रीलिंग नगरी। तो पुर का मतलब क्या हो गया हिंदी में नगर, और पुरी का मतलब हो गया नगरी, ठीक है। चलिए अगर हम कहें कोई पुर लगा रहता है किसी जयपुर, तो इसका मतलब हो गया जय सिटी, ठीक। और पूरी लगा हुआ यानी कि वह स्त्रीलिंग में नगरी हुआ। तो यहीं पे वो जो गायक है वो कहता है कि ईटा जो है वो क्या है तो प्रधान पुरी है, यानी कि नगरी है। सुस्वागतम भो अरुणाचले अस्मिन, इस अरुणाचल में आपका क्या है, स्वागत है। तो वो अरुणाचल प्रदेश के तारीफ में ये लाइन गाता है, ठीक। पहले क्या बोलता है कि जो सात राज्यों में सुशोभित है, तो ऐसा वो क्यों बोलता है कि जो सात राज्यों में सुशोभित है? तो आप हिस्ट्री वगैरह पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा कि अरुणाचल प्रदेश किधर बसा हुआ है। तो ये देखिए नक्शा पे ऐसे ऐसे हाईलाइटर फेयर लवली का चला रहे हैं जी सर, तो यही जो है अरुणाचल प्रदेश है। और इधर जो भारत का ये है इसको सात राज्य कहते हैं, सेवन सिस्टर स्टेट कहते हैं, ठीक है। सेवन सिस्टर स्टेट, क्या सेवन सिस्टर स्टेट कहते हैं। जैसे आपका उसमें मिजोरम आता है, त्रिपुरा आता है, यानी कि सात बहन राज्य, यानी कहने का मतलब है कि ये सातों राज्य जो है छोटे-छोटे और अपने में एक दूसरे से सटे हुए हैं, ठीक। नागालैंड है, मणिपुर है, मिजोरम है, त्रिपुरा है, मेघालय, असम है और अरुणाचल प्रदेश है। ये सेवन सिस्टर स्टेट है। तो वही कहा कि जो सात राज्यों में सुशोभित है, यानी कि जो सात राज्यों में शामिल है, उस सात राज्यों में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे लोहित नाम का नदी है, ईटा जिसकी प्रमुख नगरी है। ईटा, ईटा मतलब हुआ, ईटा मतलब वो ईटा नहीं हुआ घर बनाने वाला, ईटा नगर, ईटा नगर यानी ईटा नगरी, तो वही सिर्फ ईटा यूज किया है, नगर तो जान ही रहे। ईटा नाम की जो पुरी है, नगर को यहाँ पर लिख दिया है। तो आपको पता होगा कि श्लोक और गा, ये गाना में तो इसी टाइप का लाइन होता है, ठीक। तो उस अरुणाचल प्रदेश में क्या है, आपका स्वागत है।
तदैव विद्यालयस्य प्रधानाचार्य तत्र आगच्छति। तदैव यानी कि तभी, विद्यालय से यानी कि विद्यालय के, ठीक यही बोले, अस्य लगा हुआ है, आधा स य बालकस्य षष्ठी विभक्ति है, संबंध कारक क्या अनुवाद में आपको बताए थे, संबंध कारक का हिंदी चिन्ह का के की, तो जो सुटेबल हो, विद्यालय, विद्यालय के बोले अच्छा लगे या विद्यालय का प्रिंसिपल, तो ये तो अच्छा नहीं लगेगा, विद्यालय के इसलिए यहाँ पर सुटेबल है। विद्यालय के प्रधानाचार्य तत्र आगच्छति, वहाँ पर क्या करते हैं, तत्र यानी वहाँ आगच्छति यानी कि आते हैं, तभी वहाँ पर आते हैं। प्रधानाचार्य बोलते हैं, अब बच्चों के साथ तो प्रिंसिपल भी जाएंगे, यस सर, अंकल जी जाएंगे। प्रधानाचार्य यानी कि प्रिंसिपल अंकल बोलते हैं कि अस्मिन मनोरमे अरुणाचल प्रदेशे भवताम सर्वेषाम हार्दिकम स्वागतम। यानी बच्चों को बोलते हैं कि अस्मिन मनोरमे यानी कि इस मनोरम, और मनोरम में मतलब हुआ कि एकदम सुंदर, मन को हरने वाला, एकदम सुंदर अरुणाचल प्रदेश में, भवताम, भवताम का मतलब यानी आपका, आप सभी का, आपका, और सर्वेषाम का मतलब हुआ सभी, यानी कि भवताम सर्वेषाम का मतलब हो गया आप सभी का क्या है, तो हार्दिकम स्वागतम यानी कि हार्दिक स्वागत है। ठीक, चलिए और एक चीज देखिए, प्रत्यय आप पढ़े थे तो उसमें यह क्वेश्चन लगभग स्टूडेंट गलत किए थे। स्वागतम के साथ क्वेश्चन था हार्द प्लस ठक, तो आप सब हार्दिक स्वागतम लिख दिए थे, नहीं, यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि स्वागतम का विशेषण है हार्दिक। विशेषण विशेष अभी तक पढ़ाए हैं ना बहुत बार, यस सर। क्या होता है विशेषण विशेष्य का मतलब आपको बताए हैं कि अगर हम लिखे अच्छा बच्चा, जैसे आप सभी अच्छा बच्चा हैं, जी सर हैं, तो यहाँ पे बच्चा हो गया क्या और अच्छा हो गया क्या, बताइए। तो ध्यान से देखिए, बच्चा की विशेषता क्या है, बच्चा के बारे में क्या कहा गया है, तो बच्चा अच्छा है, तो अच्छा होना ही क्या है, विशेषण है। यानी जो अगर कुछ तारीफ हो बुराई हो उससे मतलब नहीं, अगर लिखा जाए बुरा बच्चा तो बच्चा क्या है, बुरा है, शैतान है, नटखट है, जो भी हो, तो ये बुरा हो गया इस बच्चे की विशेषता, तो वो हो गया विशेषण। अच्छा सर, मतलब जो उसका गुण अवगुण रहेगा उसके बारे में रहेगा वो विशेषण हो गया, हाँ वो हो गया विशेषण, और जिसके बारे में रहेगा वो हो गया विशेष्य। अच्छा सर ये बात है, हाँ। तो आपसे पूछे कि हार्दिकम स्वागतम में विशेषण विशेष्य क्या है, तो आप कहेंगे कि सर विशेषण है हार्दिकम। क्यों? क्योंकि स्वागतम हो सकता है खराब भी करें, मान लीजिए आप किसी के घरे चले जाए, रिश्तेदार के घरे 90% लेके, तो, तो आपसे जल न जाएगा जी सर, तो आपका अच्छे से स्वागत करेगा नहीं, तो वहाँ पे स्वागत की विशेषता क्या हो गई, बुरा। यहाँ पर हार्दिक स्वागत है यानी कि अच्छा स्वागत हो रहा है बच्चों का, तो हार्दिक हो गया यानी सॉरी हार्दिकम हो गया आपका क्या विशेषण, और हार्दिकम किसकी विशेषता है, क्या हार्दिकम हो रहा है, हार्दिकम तो बहुत कुछ हो सकता है, ठीक, हार्दिक पांड्या भी हो सकता है, तो स्वागत हार्दिकम हो रहा है तो स्वागतम हो गया विशेष्य, ठीक। तो पहले वाला विशेषण बाद वाला विशेष्य। ध्यान रखना रहता है कि विशेषण और विशेष में एक ही विभक्ति रहता है। अगर यहाँ पर लिखा हुआ है हार्दिक सिर्फ, तो यहाँ पर बस स्वागत हो जाएगा। अगर यहाँ पर स्वागतम है तो यहाँ पर हार्दिकम होगा। अच्छा सर ये बात है। अगर स्वागतस्य है तो हार्दिकस्य होगा। तो इसीलिए प्रत्यय में विशेषण विशेष्य का विभक्ति सेम रहता है, अनुवाद इसीलिए बोलने आपको फॉलो कीजिएगा, इसीलिए प्रत्यय में स्वागतम के साथ हार्दिकम लगता है, ठीक। जैसे समाचार पत्रम है तो दैनिकम, तो इस टाइप के बहुत सारा क्वेश्चन प्रॉब्लम था, तो जो जो स्टूडेंट पूछे हम सबको बता दिए, तो कॉमन हम रखे हुए उतना मटेरियल, तो आप भी मैसेज कर दीजिएगा कि सर प्रत्यय का टेस्ट लिए थे उसमें हमको दिक्कत हुआ, तो आपको हम भेज देंगे, ठीक, क्योंकि बोर्ड में यही टाइप का कंफ्यूज आपको करेगा। अब आगे बढ़ते हैं, तो प्रधानाचार्य बोलते हैं कि अस्मिन मनोरमे अरुणाचल प्रदेशे भवताम सर्वेषाम हार्दिकम स्वागतम, यानी कि इस अरुणाचल प्रदेश में सबका हार्दिक स्वागत है। छात्र बोलते हैं कि अनुगृहीता वयम, यानी कि मतलब जैसे गुरुजी बोले कि आप सभी का स्वागत है, तो वही फॉर्मेलिटी में छात्रा जो है वो बोलती है, देखिए छात्रा ही लिखा हुआ है क्योंकि लड़के लोग तो यस सर समझ रहे हैं, छात्रा सभी टीचर का इज्जत करती है, लड़के लोग भी करते हैं, ठीक, लेकिन यहाँ पर छात्रा लिखा हुआ है कि छात्रा जो है, कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर ये कोई नहीं हुआ, छात्रा का मतलब हुआ सभी छात्र, ठीक है। कंफ्यूज आपको इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि अभी तक आपको शब्द रूप याद नहीं है, बालका याद कीजिए, यानी सभी छात्र जो है क्या करते हैं, अनुगृहीता वयम, यानी कि वयम मतलब हम लोग क्या है, अनुगृहित है, यानी गुरुजी इसके लिए क्या है, तो थैंकफुल हैं, आप सबको thank दे रहे हैं। अस्य मनोहर प्रदेशस्य विषय, इस मनोहर प्रदेश के विषय यानी कि बारे में ज्ञातुम यानी कि जानने के लिए क्या है, तो समूह उत्सुका सम, यानी कि हम सब क्या है, तो कुछ ज़्यादा ही क्या है, उत्सुक है, हम सब इसके बारे में जानना चाहते हैं। जो है प्रधानाचार्य बोलते हैं कि जानामि यानी कि मैं जानता हूँ, एतदर्थमेव सभा का सभागारे प्रदेशस्य मान्य पर्यटन अधिकारी युष्मान प्रत्यक्षयते। इसका मतलब क्या हो गया कि गुरुजी बोलते हैं कि इसीलिए मैं जानता हूँ कि तुम लोग उत्सुक हो, सभागारे मतलब कि अभी कहीं पे सभा होने वाला है, ठीक, जैसे असेंबली कैसे होता है, यस सर, तो अभी माननीय पर्यटन अधिकारी का क्या कर रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं, जैसे ही वो आते हैं तो बताएंगे। अब आपके मन में होगा कि सर ये पर्यटन अधिकारी क्या है, तो देखिए पर्यटनाधिकारी या पर्यटन अधिकारी एक ही शब्द है। जब हम अलग लिखते हैं, ध्यान से देखिएगा, पर्यटन ये हो गया और अधिकारी ये हो गया, ठीक है, यस सर।
और जब हम इसको साथ लिखेंगे तो न में का और अ का गुण ये दीर्घ संधि कर देते हैं, इसलिए बन जाता है पर्यटनाधिकारी। तो उसमें कोई भी कंफ्यूजन नहीं रखिएगा, दोनों एक ही चीज़ है। पर्यटन अधिकारी लिखेंगे तो आप हटा के लिखेंगे, पर्यटनाधिकारी लिखेंगे तो सटा के लिखेंगे। अब जो है सीन ये है, पर्यटन अधिकारी का मतलब हो गया टूरिज्म ऑफिसर, जो टूरिज्म के बारे में आपको बताएंगे। विद्यालय से सभागार यानी कि विद्यालय का क्या है तो सभागार है। सभागार का मतलब होता है असेंबली, यानी कि जो ग्राउंड जहाँ पे आप लोग प्रेयर करते हैं उसी को सभागार कहते हैं। मंच यानी कि मंच पे विद्यालय से प्रधानाचार्य यानी कि विद्यालय के क्या है तो प्रिंसिपल है। प्रदेशस्य पर्यटन अधिकारी यानी कि प्रदेश के पर्यटन अधिकारी है उस पर बैठे हुए। केचित अध्यापक कुछ शिक्षक है, च उपविष्टा संति मतलब वो कि वहाँ पर है। पर्यटन अधिकारी ध्वनि विस्तार यंत्रस्य समीपम आगत्य, पर्यटन अधिकारी ध्वनि विस्तार यंत्र के साथ कहाँ आते हैं, मतलब ध्वनि विस्तार यंत्र के समीप आते हैं। कहने का मतलब है कि पर्यटन अधिकारी जो है माइक अपने हाथों में ले लेते हैं, ठीक, वो वाला माइक कैमरामैन फोकस करो जो वाला जो अभी चलता है ट्रेंडिंग में, वो वाला माइक होता है ना, पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया है, वो वाला माइक ले लेते हैं। सर माइक क्यों लेते हैं, तो अब उनको इतना बच्चे को एड्रेस करना है तो माइक तो लेंगे जी सर। माइक ले लेते हैं और बोलते हैं प्रिय छात्र अभिनंदनम भवताम अस्मिन प्रदेशे, अभिनंदन है भवताम यानी कि आपका, अस्मिन प्रदेशे यानी कि इस प्रदेश में। उसके बाद वो बोलते हैं कि आ, क्या बोलते हैं, परिसीदामी यत भवंत अस्य रमस्य प्रदेशे विषय ज्ञातुम अति उत्सुका। और प्रसीदामी यानी कि खुशी हुई, यानी कि बहुत प्रसन्न हूँ, खुश हूँ कि यत, यत मतलब जो, क्यों खुश हूँ कि भवंत अस्य यानी कि भवंत यानी कि आप सभी अस्य रमस्य पर यानी कि इस रमणीय प्रदेश के विषय में जानने के लिए क्या है तो अति उत्सुक हैं। ठीक, तो सर इनको कैसे पता चला कि बच्चे जानना चाह रहे थे, तो प्रिंसिपल बताए होंगे ना कि सर जल्दी थोड़ा सा बताइए बच्चे जानना चाह रहे हैं। अच्छा सर ये बात है। उसके बाद है कि एतदर्थम स्थलानां दर्शनाय प्रबंध अपि वर्तते परंतु संप्रति प्रश्नोत्तर माध्यमेन भवतां जिज्ञासां शमयितुम इच्छामि। अब जो है वो कहते हैं कि एतदर्थम यानी कि इसलिए स्थलानाम दर्शनाय यानी कि स्थल के दर्शन का प्रबंध भी कर दिया हूँ। यानी पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि मुझे बहुत, फर्स्ट लाइन पे फोकस कीजिए, मुझे बहुत खुशी है कि आप सभी इस स्टेट के बारे में जानना चाहते हैं, इसलिए क्या किया हूँ तो आप घुमाऊंगा भी, मतलब आपको बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा भी, उसका पूरा प्रबंध है। लेकिन, लेकिन यहाँ पर अभी संप्रति का मतलब है अभी प्रश्न उत्तर माध्यम यानी कि प्रश्न उत्तर के माध्यम से क्वेश्चन आंसर के थ्रू भवताम यानी कि आपका जो जिज्ञासा है इस प्रदेश के बारे में, उसके बारे में थोड़ा सा क्वेश्चन आंसर के थ्रू आपसे पूछेंगे कि कितना आप लोग इस स्टेट के बारे में जानते हैं। प्रथमम तो यानी कि प्रथम तो अहम यानी कि मैं ही एक एक प्रश्न आपसे पूछता हूँ। यानी पर्यटन अधिकारी देखिए पूरा फिर से हिंदी समझिए, संस्कृत तोड़ तोड़ के समझा रहे हैं तो आपको दोनों समझना जरूरी है। तो इसमें ये पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोग इस प्रदेश के बारे में जानने के लिए उत्सुक हैं। स्थल का भी प्रबंध हो गया है जहां आपको घुमाऊंगा, ठीक। लेकिन सबसे पहले एक एक प्रश्न मैं पूछता हूं कि आप लोग इस प्रदेश के बारे में कितना जानते हैं, ठीक, क्वेश्चन आंसर के माध्यम से। अस्य प्रदेशस्य नाम अरुणाचल कथम जातम। अब ये जो है पर्यटन अधिकारी पूछते हैं कि अस्य प्रदेश से यानी कि इस प्रदेश का अरुणाचल यानी कि अरुणाचल कैसे हुआ, कैसे हुआ, जातम का मतलब हुआ। अनुमीयताम अनुमान लगाइए, गेस कीजिए। अब जैसे ही पर्यटन अधिकारी ये बोलते हैं, हिमांशु बोलता है कि अहम चिंत्यामि यत अरुण तू सूर्य से पर्याय, यानी कि हिमांशु नाम का लड़का जो है पर्यटन अधिकारी को बोलता है कि अहम चिंत्यामि यानी कि मैं सोचता हूँ, यत यानी कि कि अरुण तू, तू, तू का मतलब हुआ संस्कृत में, अभी तो छपरी भाषा में आ गया तू ता, लेकिन तू का मतलब होता है तो, यानी कि हिमांशु बोलता है कि अहम चिंत्यामि यानी मैं चिंता कर, चिंतन करता हूँ, यानी कि पर्यटन अधिकारी को बोलता हूँ कि मैं सोचता हूँ कि अरुण तो सूर्य से पर्याय, यानी अरुण जो है वो तो सूर्य का पर्यायवाची है, यानी कि सूर्य भगवान को ही हम लोग अरुण कहते हैं। अस्य प्रकाश सर्वप्रथमम इमं प्रदेशम अस्पृशति, यानी कि यहाँ पर बोला जाता है कि अरुण यानी कि सूर्य का प्रकाश जो है सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश पर ही गिरता है, अतः इसलिए अरुणस्य प्रदेशस्य अरुणस्य प्रदेश अरुणाचल या अरुणाचल यानी कि अरुण का यानी कि सूर्य का प्रदेश ये क्या है तो अरुणाचल है। यानी कि हिमांशु क्या बोलता है सोच के, हिमांशु बोलता है पर्यटन अधिकारी को कि सर मैं ये सोचता हूँ कि अरुण का मतलब तो सूर्य हुआ, यानी अरुण का पर्यायवाची सूर्य है, पर्यायवाची का मतलब हुआ कि साइनोनेम बोलते हैं, यस सर, कि एंटोनेम बताइएगा आप हमें व्हाट्सएप पे, यानी कि सेम टू सेम, ठीक। तो यहाँ पर अरुण का तो मतलब हो गया सूर्य, यानी कि इस प्रदेश में ही सबसे पहले सूर्य का प्रकाश आता है। अस्पृशति का मतलब हुआ स्पर्श करता है, सबसे पहले सूर्य इसी स्टेट को छूता है, इसीलिए इसका नाम क्या है तो अरुणाचल है, ठीक। कोई दिक्कत? No sir.
अब जो है हिमांशु जैसी ये अपना जो है विचार रखता है, पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि शोभनम यानी कि बहुत सुंदर, उचितम उक्तम यानी कि उचित आपने, उक्तम यानी कि बोला। अब जो है हिमान हिमान क्या लिखा हुआ है ध्यान से ये पढ़ना है क्योंकि ये जो है तीन वर्ड में टूटेगा। देखिए यहाँ पर हिमाद्री का मतलब होता है बाबू हिमालय, ठीक है, हिमालय जी सर। तुरंग मतलब हिमालय की ऊंची क्या, तो श्रृंग यानी कि चोटी, समझे बात को। हिमालय की ऊंची चोटी को सुशोभित, सुशोभित, सुशोभिता का मतलब हुआ सजी हुई, सूर्योदय भूमि यम, यानी ध्यान से सुनिए, पर्यटन अधिकारी इसमें और चीज जोड़ते हैं। पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि हिमालय की ऊंची चोटी से सजी हुई सूर्योदय की भूमि है ये, मतलब ये जो है पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि और बताता हूँ, यहाँ पर हिमालय की सबसे ऊंची चोटियों में से चोटी सब यहाँ पर है, ठीक है, ठीक, क्योंकि एक माँ ही बनाती है बेटी को स्ट्रांग, चोटी का क्लिनिक प्लस का व्हाइट ब्यूटी फार्मूला, यही ना प्रचार आता है जी सर। तो वही जो चोटी है हिमालय की सबसे मतलब जो ऊंची चोटी है वो भी जो है यहाँ पर सजी हुई है, वो भी है इस प्रदेश में, और सूर्योदय के भूमि ही है, इसीलिए इसका नाम है अरुणाचल प्रदेश। अतः अरुणाचल यानी कि यह क्या है, तो अरुणाचल है, यानी कि सूर्य का घर। तो आप कहेंगे सर यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश क्यों नहीं लिखा हुआ है, तो प्रदेश का मतलब क्या हो गया, राज्य हो गया। तो कहानी वगैरह में जो है उसको यूज नहीं करे तो उसमें एक भाव समझना है। जैसे हम कहें बिहार राज्य, तो राज्य लिखे या ना लिखे बिहार एक राज्य है, तो उसी तरह अरुणाचल प्रदेश पूरा नाम है, लेकिन अरुण किताबों में अरुणाचल ही जिक्र रहता है या अरुण का घर, ठीक, तो मतलब अरुणाचल प्रदेश ही हुआ। अस्मिन प्रदेश यानी कि इस प्रदेश में पंचाशधिका नद प्रवहंती, नद का मतलब हो गया नदी, ये बहुवचन में प्रवहंती। देखिए तीत अंति क्या सिखाए हैं, अंति मतलब बहुवचन, इसलिए बोले अनुवाद पढ़िए। पचास से अधिक नदी जो है इस प्रदेश में बहती है। अरे सर ये बात है, हाँ छोटी बड़ी नदी, देखिए ये फोटो आपके बुक में दिया होगा, देखिए कितनी छोटी बड़ी नदियां यहाँ लगातार फ्लो कर रही है। तो पचास से अधिक जो है यहाँ पर इस प्रदेश में नदी बहती है। उसके बाद आगे जो है पर्यटन अधिकारी कहते हैं कि विपुला च अत्र वन संपदा, यानी कि विपुला यानी कि बहुत अधिक है, अत्र यहाँ पर क्या वन संपदा। तो सर च का मतलब आपने बताया, च का मतलब हुआ और, तो इसी में रेफरेंस में बोले, संस्कृत में च जो है लगता है इसका मतलब होता है और, ठीक। तो एंड का यूज यहाँ पर कैसे बन रहा है, तो देखिए इस प्रदेश में पचास से अधिक नदी बह रही है और विपुला यानी कि बहुत अधिक है क्या, तो वन संपदा, यानी कि यहाँ पर वन संपत्ति भी बहुत है, जंगल भी बहुत है।
वन औषधि नाम तु अयम स्रोता एव, और वन औषधि नाम देखिए बहुवचन है, वन औषधि नाम हमेशा वन बहुवचन रहेगा, क्यों? औषधि नाम, वन में एक ही औषधि पाया जाएगा नहीं, बालका नाम बहुवचन, बहुत सारे औषधि पाए जाएंगे। तो वन औषधि नाम यानी कि बहुत सारी वन औषधि है। वन औषधि मतलब हुआ जंगल में जो जड़ी बूटी बूटी मिलती है। तू यानी कि तो, अयम यह, स्रोत यानी खजाना ही है, यानी कि यह वनों में औषधि का खजाना भी है। यानी कि अरुणाचल प्रदेश में जो जंगल है वहाँ पर क्या है, तो जड़ी बूटियों का खजाना है। पुष्पानाम समृद्धि सुगंधि च मनोहरा, और पुष्पा नाम फिर यूज किया गया। देखिए पुष्पा नाम, पुष्पा नाम का मतलब हो गया पुष्पा भाव नहीं, पुष्पा नाम का मतलब हो गया बहुत सारे पुष्प, फूलों की यहाँ पर क्या है तो काफ़ी ज़्यादा समृद्धि है, यानी कि बहुत बड़े पैमाने पे है। और सुगंधी यानी कि सुगंधित है और पूरे मन को क्या करती है, हर लेती है। सर्वत्र हरितिमा, और यह एक ऐसा स्टेट है बच्चों, पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि सर्वत्र हरितिमा यानी कि सभी जगह क्या है तो हरितिमा है, यानी कि सभी और सिर्फ और सिर्फ हरियाली है। शुद्ध पर्यावरण युक्तस्य अस्य प्रदेशस्य केवलं प्रकृति एव न विविधा मनोहरा च परेति संस्कृति अपि। और ये बोलते हैं पर्यटन अधिकारी कि शुद्ध पर्यावरण यानी कि शुद्ध पर्यावरण से युक्त, युक्त का मतलब हो गया कि क्लीन इन्वायरमेंट वाला यह प्रदेश केवल प्रकृति का ही क्लीन इन्वायरमेंट नहीं है, इसकी जो संस्कृति है यानी कि इसकी जो कल्चर है, ठीक है, इसका जो वातावरण है वो सब कुछ क्या है, क्लीन है, शुद्ध है और काफ़ी ज़्यादा क्या है तो मनोहरा यानी कि मन को हरने वाला है। ठीक, यानी पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि केवल यह माना ना जाए कि यहाँ पर हरियाली वगैरह है तो यहाँ का पर्यावरण शुद्ध है, यहाँ की संस्कृति भी काफ़ी ज़्यादा मन को हरती है। फिर स-, फिर सभी इस पे हाँ ना बात करते हैं, ठीक, बात नहीं मतलब हाँ सुनते हैं। फिर सुधाकर नाम का बच्चा पूछता है कि अस्य प्रदेशस्य राजधानी का, इस प्रदेश का राजधानी का मतलब क्या है, तो पर्यटन अधिकारी बोलते हैं ईटानगरम अस्य प्रदेशस्य राजधानी, यानी ईटानगरम। ठीक, तो ईटानगर हिंदी में, संस्कृत में ईटानगरम क्या है तो इस प्रदेश की राजधानी है। ठीक, चलिए उसके बाद श्यामा जो है पूछती है कि महोदय अत्र ते, अत्र मतलब कि यहाँ पर जनजाति नाम कानी प्रमुखानी आजीविका साधनानी। तो जनजाति नाम का मतलब हो गया शेड्यूल ट्राइब, जो मतलब आदिवासी टाइप के हैं, जंगल में जो रहते हैं, ठीक है, हमारे जो देश के कुछ हिस्सों में जंगल में लोग रहते हैं, ठीक है, तो उनको कहते हैं जनजाति हैं ये, ठीक, शेड्यूल ट्राइब से।
तो वही श्यामा पूछती है कि यहाँ के जो लोग हैं उनका मतलब यहाँ के लोग पूरे अरुणाचल के ही लोग ले लीजिए या जो जंगलों में बसे हुए हैं स्पेशली उनके लिए, यहाँ के लोग जो है वो कानी प्रमुखानी आजीविका साधनानी, उनका प्रमुख आजीविका क्या है। आजीविका का मतलब हो गया कि उनका रोजगार वगैरह क्या है, ठीक। आजीविका का मतलब हो गया ऐसा कार्य जो हमारे खाने पीने मतलब हमारे दिन, मतलब जैसे अगर हम आपके पिताजी कोई काम कर रहे हैं तो उनकी आजीविका हुई, आप अभी काम नहीं कर रहे तो आपकी कोई भी आजीविका नहीं है, तो क्या आजीविका का साधन है।
अब चलिए आगे चलते हैं। तो पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि बाबू यहाँ पर कृषि यानी कि किसानी, शिल्प कला, शिल्प कला का मतलब हो गया हस्तकला जो हाथ से बना हुआ चीज है, वन संपदा यानी कि वन का संपत्ति जो है उस पर भी इनका अधिकार है, मतलब राज्य का ही अधिकार है। ही जो है यहाँ का क्या है तो प्रमुख जो है आजीविका साधनानी यानी कि आजीविका का क्या है तो साधन है, यानी लोग कृषि पे निर्भर है, हस्तकला हाथों से जैसे मूर्तियां हो गया, बहुत सारे चीज़ बनाते हैं, जैसे आप देखते होंगे जो छठ पूजा में हम लोग के इधर जो सुपली वगैरह का यूज होता है वो सब भी क्या रहता है, शिल्प कला का एग्जाम्पल है, हाथ से वो सब बनता है, बनता है कि नहीं जी सर। तो उसी टाइप का, और उसका बांस उस कहाँ से लोग लाते हैं तो जंगल से लाते हैं, ठीक। और यहाँ तो अरुणाचल प्रदेश में जंगल ही जंगल है तो बहुत सारा औषधि हो गया, ठीक, तो वो सब ही इनका आजीविका का साधन है। उसके बाद रवि पूछता है कि मान्यवर यानी कि हे, हे मान्यवर का मतलब हो गया सर, जैसे इंग्लिश में क्या है एक है सर, आप बड़े को भी यू छोटे को भी यू और दोनों मिलकर करेंगे म्यू म्यू, ठीक। तो वैसा ही यहाँ नहीं है, हम लोग के यहाँ सम्मान वगैरह सब कुछ है, ठीक है। तो मान्यवर का मतलब हो गया यानी कि महानुभाव, बड़े आदमी को कहते हैं, बड़े आदमी मतलब ओहदे में बड़े नहीं, उम्र में बड़े, ठीक, ओहदे में भी आप कह सकते हैं। अस्य प्रदेश से प्रमुख उत्सवा के, और अस्य प्रदेश से यानी कि इस प्रदेश का प्रमुख उत्सव क्या है, तो इस पे पर्यटन अधिकारी बोलते हैं साधु पृष्ठम, यानी कि आपने सही पूछा, ठीक है, ठीक है। साधु पृष्ठम का मतलब हो गया सही पूछा। अब बताता हूँ, अत्र अनेके, हाँ ये एक क्वेश्चन था पढ़ाए थे, तो साधु पृष्ठम का मतलब यहाँ पर हो गया जैसे अगर आप ही किसी को कुछ कहे तो बोलेंगे ना गुड क्वेश्चन, तो उसी टाइप का है गुड क्वेश्चन। तो यहाँ पर गुड क्वेश्चन क्या है सो सुनिए, ठीक पूछा, इसका हिंदी हुआ साधु यानी कि ठीक, साधु का मतलब साधु मत समझिएगा, साधु हिंदी शब्द हुआ उसका मतलब हुआ साधु संत, यहाँ साधु मतलब हुआ ठीक अच्छा, जहाँ पे जो सूटेबल। अत्र अनेके प्रमुख उत्सव यानी कि यहाँ पर बहुत सारे प्रमुख उत्सव है। वांचो जनजाति नाम प्रमुख प्रमुखम पर्व ओडिया इति अस्ति, और बोलते हैं कि यहाँ पर एक वांचो नाम का जनजाति नाम यानी कि जनजाति रहता है, ठीक। तो सर ये वांचो क्या है, जैसे अपना क्या है सिस्टम में कि कास्ट में डिवीजन है, ठीक। तो जनजाति नाम के शेड्यूल जो है वहाँ पर मतलब कि शेड्यूल ट्राइब है, जो आदिवासी लोग है, उसमें एक वांचो नाम का समुदाय रहता है, उनका जो प्रमुख पर्व है वो क्या है, ओडिया है।
एतत् तो फरवरी इति मासे मान्यते, और यह जो है का कब मनाया जाता है, तो फरवरी के महीने में मनाया जाता है। अस्मिन अवसरे यानी कि इस अवसर पे कृषि भूमि पूजनम, ठीक, यहाँ पर ये ये क्वेश्चन आंसर भी बन सकता है जब अगर ये वाला लाइन दे दिया, ठीक है, तो वहाँ तो आपको पैसे देगा, इसलिए घबराइए नहीं। और सब हम छाट छाट के निकाल लिए, वो सब आपको करा रहे हैं और, और करा देंगे, बिल्कुल नहीं घबराना है। कृषि भूमि पूजनम यानी कि कृषि भूमि की पूजा करते हैं। सेतु निर्माणम यानी कि सेतु का निर्माण करते हैं, पुल बनाते हैं। च, च का मतलब भी आपको बताएं, और एंड क्या करते हैं तो सामाजिकम कार्यम। देखिए यहाँ पर भी सामाजिकम कार्यम है, अगर कार्यम के साथ प्रत्यय में समाज प्लस ठक दे तो सामाजिकम लिखिएगा, सामाजिक नहीं लिख दीजिएगा। क्यों? क्योंकि कार्य की विशेषता क्या है, तो यहाँ पर सामाजिक कार्य हो रहा है। हो सकता है कार्य पर्सनल हो तो निजी कार्य लिख दे, जी सर, लेकिन यहाँ पर सामाजिक है विशेषण। क्यों? कार्य हो गया विशेष से। कार्य की विशेषता क्या है, कार्य यहाँ पर कैसा है, काम कैसा है, तो सामाजिक है, पब्लिक वर्क है। यहाँ पर सामाजिकम क्या हो गया, विशेषण हो गया। तो विशेषण विशेष का विभक्ति सेम, सामाजिकम कार्यम, दैनिकम समाचार पत्रम, ध्यान रखिएगा प्रत्यय में। सामाजिक कार्य लोग करते हैं। मोपिन इति अपि कृषि पर्व अस्ति, और यहाँ पर एक मोपिन नाम का कृषि पर्व भी है। देवाना देवानामपि देव मोपिन इति कथ्यते, और यहाँ पर देवों के देव, देखिए देवानाम अपि देव, देवानाम यानी कि देवानाम, देवानाम, ध्यान से देखिए टूटेगा देवानाम अपि, अपि जो है इसी में संधि होके लिखा गया हुआ, जैसे ये देवानाम, जी सर एक मिनट रुकिए, देवानाम महलत नहीं, देवानाम और प्लस अपि, तो यहाँ पर म अ मिलके गुण संधियों के देवानाम पी, देवानाम पी बन गया। तो अपि का मतलब हुआ भी, और देवानाम का मतलब हुआ बालका नाम, यानी बहुत सारे बालक, बहुत सारे देव के भी देव, यानी देवों के देव, ठीक, महादेव, ठीक है। तो यहाँ पर देवों के देव जो है उनको मोपिन इति कथ्यते, मोपिन कहा गया है, ठीक है। चलिए, होली सदृशम एव परम पर्वम इदम, और यह होली सदृशम यानी होली के जैसा ही पर्व होता है। जना बहुवचन है, देखिए क्यों, क्योंकि त्योहार है तो एक लोग का होगा नहीं, सबका होगा, बहुत सारे लोग का। जना जो है परस्परम, यानी कि परस्परम क्या करते हैं, तो परस्परम का मतलब होगा आपस में एक दूसरे के मुखे यानी मुख पे, कपोल यानी कि गाल पे, च शालीन चूर्णम लिम्पंती, शालीन चूर्णम का मतलब हो गया यहाँ पर चावल का आटा जो है वह क्या करते हैं, लेपते हैं। इदम अप्रैल इति मासे मान्यते, और इसको अप्रैल में मनाया जाता है। ओनम पर्व पर्व समम साडकेन एकम अन्यत पर्वम अस्ति, और यहाँ पर पर्व अस्ति, पर्वम अस्ति भी देता है, कभी कभी पर्व अस्ति देता है, एक ही चीज है। कहते हैं कि ओनम जो पर्व मनता है साउथ में, उसी के पर्व समम, देखिए पर्व समम विद्याय समम पढ़ाए थे ना समास में जी सर, तो पर्व समम का मतलब क्या होगा, पर्व के समान, यानी ओनम पर्व के समान एक और पर्व है जिसका नाम साडकेन है।
लामा संप्रदायस्य लोसर इति प्रमुखम पर्व अपि फरवरी इति मासे संपद्यते। और एक लामा समुदाय होता है सर, लामा एक जाति हुआ, जैसे अपने यहाँ जाति चलता है वहाँ भी एक समुदाय है, समुदाय का मतलब हुआ जाति। लामा समुदाय का एक लोसर नाम का भी पर्व होता है, महत्वपूर्ण पर्व है, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो फरवरी में मनाया जाता है। और हमारा देश तो पर्वों का देश है, पर्वों का मतलब हुआ उड़ने वाला पर्वा नहीं, पर्व यानी कि त्योहारों का देश है, ठीक। और त्यौहार होना ही चाहिए किसी भी धर्म में, ठीक है। हर धर्म में हम लोग के देश में, चाहे हिंदू हो गया, मुस्लिम धर्म हो गया, आप देखेंगे त्यौहार हम लोग चलाते रहते हैं हर साल, क्योंकि त्यौहार है तभी तो जिंदगी में खुशहाली है, ठीक है, ठीक। इसलिए हम लोग का देश यूनिक देश है। चलिए, एक चीज, होली खत्म हुआ, दीपावली है, छठ है, दुर्गा पूजा है, ईद है, बकरीद है, ठीक, बहुत सारा त्यौहार है, ठीक है। तो खूब सब मजा करते हैं सब, ठीक, सब आजकल रील बनाता है, ठीक। चलिए अब आगे जो है पढ़ते हैं, ये देखिए नक्शा दिया हुआ है, इसको पढ़िएगा। उसके बाद हिमांशु कहता है कि अस्माभि हम लोगों ने, अस्माभि का मतलब हुआ हम लोगों ने, मतलब अपने पूरे दोस्तों के बारे में कहता है कि हम लोगों ने मिथुन इति विषय यानी कि मिथुन के बारे में भी अपि यानी भी किंचित श्रुतम कुछ सुना है, किम तत् क्या है वह। पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि मिथुन जो होता है गोमहिष सदृश एक विशिष्ट राज पशु अस्ति। मिथुन जो है वो क्या है, तो एक राज पशु है। किसके तरह, तो गो म, गो मतलब गो का मतलब हुआ यहाँ पर गाय, गाय और भैंस की तरह एक विशेष पशु होता है जिसका नाम है मिथुन, ठीक। शायद मिथुन राशि वाला आप लोग देखे होंगे, उसमें जो चिन्ह रहता है पशु का, जी सर वो इसी को कहते हैं, ठीक है। राज पशु है, विशेष राज पशु, राज पशु का मतलब राजकीय पशु है। शोभा कहती है कि वयम यानी कि हम सब अत्र अत्रत्ययानाम ऐतिहासिक स्थलानाम मतलब कि यहाँ के ऐतिहासिक स्थल के विषय यानी कि विषय यानी कि विषय में बारे में ज्ञातुम इच्छाम जानने के लिए क्या है तो इच्छुक है। उस पर पर्यटन अधिकारी बोलते हैं कि मया यानी कि मैं, पूर्वम यानी कि पहले, एव मतलब ही, उक्तम यानी कहा था, यत माने इस जो जो अस्य प्रदेशस्य दर्शन दर्शनीय स्थलानाम दर्शनाय विशेष प्रबंध अपि अस्ति, कि इस प्रदेश के दर्शनीय स्थल के, के दर्शन के लिए विशेष प्रबंध भी किया है। अधुना, अधुना, अधुना यानी कि अभी, अधुना का मतलब होता है अब, अबे में भी आप पढ़ेंगे। तू यानी कि तो, वयम यानी कि हम लोग,
अनेन प्रक्षेपकेन यंत्रेण केषाञ्चित् स्थलानां परिचयं प्राप्स्यामः। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे तो प्रोजेक्टर के माध्यम से, ठीक है, प्रेक्षेपक यंत्र, यंत्र का मतलब होता है प्रोजेक्टर, प्रोजेक्टर के माध्यम से उस स्थल का क्या करेंगे, परिचित करेंगे, ठीक। तो सर आप बोले कि शुरू में ये सब घूमेगा अरुणाचल प्रदेश, तो निश्चित तौर पर टूर पे गया तो घूमेगा ही, लेकिन आप दिल्ली घूमने जाएंगे तो पहले आपको थोड़ा लाल किला के बारे में प्रोजेक्टर प्रोजेक्टर चलाया जाएगा, जी सर कि ये लाल किला है, तब ना जाके वहाँ आप देखेंगे, वही चल रहा है। पश्यत एतत् चित्रम, चलो पश्य करो यानी कि देखो इस चित्र को, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब जो है राजीव का प्रश्न होता है, क्या प्रश्न होता है देखिएगा, और जो जो आप सभी को दिक्कत हो जाएगा, ठीक, जो चिंता करना नहीं, आप हमको बताइएगा कि क्या क्या है दिक्कत है, ठीक है। कोई दिक्कत तो है नहीं, क्योंकि यहाँ पर हम कोई क्लास करा के भाग नहीं रहे, सब आपके साथ जुड़े हुए हैं, तो आप एकदम पूछते हैं और सभी बच्चे पूछते हैं, आप भी पूछिएगा। और जितना वीडियो है उसको कंप्लीट करिए ग्रुप में, फिर सब सीरियल करके दे देंगे। किम एतत् कस्यचित् दुर्गस्य चित्रम, फिर पूछ राजीव पूछता है कि किम क्या यह किसी दुर्ग की, दुर्ग मतलब हुआ किले का चित्र है, दुर्गस्य षष्ठी विभक्ति इसलिए का के की, तो दुर्ग के चित्र नहीं बोलेंगे, दुर्ग का चित्रम यानी दुर्ग का चित्र है, किले का चित्र है। तो सर राजीव ऐसा क्यों पूछा, हो सकता है प्रोजेक्टर पे किसी किले का चित्र दिखाया गया हो इसलिए पूछा। अब जो है
राजीव जो ये बोलता है तो इस पे पर्यटन अधिकारी बोलते हैं, पर्यटन अधिकारी जो है वो बोलते हैं कि आम एतत् दिबांगक उपत्यका मंडले स्थितम भीष्मक नगर दुर्गम, यानी कि हाँ यह क्या है तो दिबांग, दिबांग उपत्यका मतलब घाटी, यानी दिबांग घाटी मंडले, तो मंडले का मतलब होता है पार्ट, जैसे इसको आप समझ सकते हैं जिला, ठीक है, दिव्या, दिव्या, दिबांग घाटी जिला जो है, जैसे हुआ ना रांची जिला, धनबाद जिला, या रांची मंडल के अंतर्गत दस जिला आया, दस नहीं मतलब दो तीन जिला आया, ठीक, तो वो भी मंडल यहाँ पर होता है। तो भीष्मक नगर, नगर क्या है, दुर्गम है, यानी भीष्मक नगर का क्या है तो दुर्गम है। तो दिबांग उपत्यका मंडले यानी कि वही जोन है, रीजनल है, जैसे मुजफ्फरपुर है उसके अंतर्गत छः जिला आता है, ठीक है, तो उसी के अंदर आता है भीष्मक नगर, उसी का दुर्गम यहाँ पर, यानी दुर्गम का मतलब हुआ किला दिखाया गया है। तो बुक में तो फोटो नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर यही जो है किला है, ठीक है। अब अवशेष बचा हुआ है, यानी कि बहुत पहले का ही, आर्य के ज़माने का ही है। हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आपको और डिटेल में पता चलेगा।
अस्य अवशेषा यानी कि अब इसका अवशेष यानी कि बचा हुआ पार्ट बच, बच गया हुआ है कुछ ही पार्ट। तू आर्य काला संस्कृति संपदा परिचायक अधुना इदम चित्रम पश्यते। और इस चित्र में तुम देख सकते हो कि आर्य काल के संस्कृति यानी आर्य काल का जो वैदिक पीरियड आप पढ़ते होंगे हिस्ट्री में, अभी तो नहीं पढ़ेंगे, जब यूपीएससी, बीपीएससी, जेपीएससी, यूपीपीसीएस की तैयारी करेंगे तब आप जानेंगे कोई भी <clears throat> सरकारी कंपटीशन की, एसएससी, सीजीएल, रेलवे वगैरह की, ठीक है। तो यहाँ पर हाँ बिहार पुलिस का एसआई वहाँ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। तो आर्यकाल का जो है यहाँ पर एसआई मतलब सब इंस्पेक्टर दारोगा, ठीक, इस चित्र में देख सकते हो। शैलेश बोलता है कि अहम जानामि इदम स्थानम इदम तु, अब फिर नया चित्र दिखाता है वहाँ प्रोजेक्टर पे, तो बोलता है कि इस स्थान को मैं जानता हूँ, यह तो तवांग का गोम्पा इति प्रसिद्ध बौद्ध मठ है, यह तो तवांग का बौद्ध मठ है, प्रसिद्ध बौद्ध मठ, ठीक, ये वाला चित्र, ठीक है, ये तवांग मठ है, बौद्धों का प्रसिद्ध मठ है, ठीक, बौद्ध भिक्षुओं का। यहाँ पर पंचशत का नाम बौद्ध भिक्षु नाम निवास योग्य स्थलीय, यहाँ पर 500 बौद्ध से ज़्यादा जो है मतलब लगभग 500 बौद्ध भिक्षु के निवास करने का स्थल है। लोहित जनपदे, हाँ देखिए जनपदे का मतलब हुआ गारंटेड जिला, ठीक, तो वही बताया दिबांग घाटी है, मंडल है, अनु प्रमंडल कहीं बोलते हैं, मंडल बोलते हैं, रीजनल बोलते हैं, ठीक, और उसके अंतर्गत दो तीन जिले आते हैं, अंतर्गत मतलब उसके नीचे। लोहित जनपद यानी लोहित जिले में अपि अनेक बौद्ध विहार सन्ति, लोहित जिले में बहुत सारे बौद्ध विहार यानी कि बौद्धों के रहने वाले इस तरीके के मठ मंदिर हैं। नीलावा बोलती है मान्यवर मया प्रदेशस्य परशुराम कुंडम इति दर्शनीय स्थल विषय अपि पठितम। नीलिमा बोलती है कि मान्यवर हे आ, मतलब सर मैं मैं इस प्रदेश के परशुराम कुंड के बारे में भी दर्शनीय स्थल के विषय में कुछ पढ़ी हूँ। किम इदम, यह क्या है? तो पर्यटन अधिकारी बोलते हैं हाँ। पर्यटन अधिकारी नीलिमा के सवाल पे बोलते हैं आम यानी हाँ, आम का मतलब हुआ आम खाने वाला आम नहीं, हाँ हाँ हुआ। एतत् कुंडम तु लोहित नदा किंचित दूरे अस्ति, एतद यानी यह कुंड तो लोहित नदी से कुछ दूर पे है। पूर्वम यानी कि पहले, इदम इसे ब्रह्मा कुंडम आसीत, इसे ब्रह्मा कुंडम के नाम से जाना जाता था। इदम लोहित नदी नदा उद्गम स्थलम इति मन्यते, और इदम इसे लोहित नदी का उद्गम स्थल भी माना जाता है। माना जाता है कि लोहित नदी यहीं से निकलती है, जैसे गंगोत्री से गंगा माना निकलती है गंगा नदी। अत्र अनेकानि, यहाँ पर बहुत सारे अनेकानि यानी अनेक प्रकार के अन्यानि दर्शनीय यानी यानी कि अन्य दर्शनीय स्थलानि अपि सन्ति, अन्य दर्शनीय स्थल हैं। अस्माकं पर्यटन विभागेन, हमारा जो पर्यटन विभाग है, प्रकाशिताम केचित प्रसिद्ध स्थलानाम सूची, हमारा पर्यटन विभाग कुछ प्रकाशिताम यानी पब्लिश किया है क्या, तो केशांचित यानी कुछ प्रसिद्ध स्थलानाम यानी प्रसिद्ध स्थलों की सूची यानी कि लिस्ट। पठित्वा पढ़ो और ज्ञातम यामानी पर्यटन स्थलानि पढ़ेंगे और आप इसके बारे में जानेंगे कि क्या-क्या पर्यटन स्थल अरुणाचल प्रदेश में है। तो ये लिस्ट दिया हुआ है, ठीक है स्टूडेंट। जैसे ईटानगरम में क्या है, तो ईटानगर दुर्गम है, ठीक है, यानी किला है। तो ये सब जो है आप पढ़ लीजिएगा, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट नहीं है, बस वही अरुणाचल प्रदेश में क्या-क्या दर्शनीय स्थल है उसके बारे में दिया गया है। फिर सर्वे बोलते हैं कि अधुना तु वैसे एतानी स्थलानि द्रष्टुम उत्सुका सम, ठीक, यानी कि अब तो यहाँ पर जो है अब ख़त्म हो रहा है चैप्टर, ये बात ध्यान में रखिए। तो हाँ, ये जो है आप एक बात ध्यान रखिएगा, इससे एग्जाम में नहीं कुछ आने वाला है, ठीक। ये इसी तरीके से दिया हुआ है कि इतने जो है दर्शनीय स्थल जो है कहाँ पर हैं, तो इतने दर्शनीय स्थल अरुणाचल प्रदेश में है। तो पहले पर्यटन स्थल दिया हुआ है और उसके बाद जो है उसका क्या दिया हुआ है, तो नाम दिया हुआ है, ठीक है। तो आप जो है यहाँ पर देखेंगे कि पहले पर्यटन स्थल का पूरा है नाम, उसके बाद वह किस स्थान पे है, तो आप कहेंगे कि सर वो तो अरुणाचल प्रदेश में है, तो अरुणाचल प्रदेश में तो है ही, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में भी पार्टिकुलर किस एरिया में है, किस जगह पे है, तो उसका यहाँ पर दे दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद सर्वे बोलते हैं कि अधुना यानी कि अब तू, अब तो वयम हम लोग एतानी स्थलानि यानी, यानी कि इन स्थलों को जो ऊपर दिया गया है द्रष्टुम उत्सुका सम देखने के लिए उत्सुक है। प्रधानाचार्य बोलते हैं, प्रधानाचार्य बोलते हैं कि शोभनम बहुत सुंदर, एतेषाम दर्शनाय संपूर्ण व्यवस्था वर्तते, इसके दर्शन की संपूर्ण व्यवस्था की गई है। कार्यक्रमस्तु सुनिश्चित जलपानाद अंतरम गमिष्यामः, अब जलपानाद यानी कि खा नाश्ते के बाद जो है हम लोग यहाँ पर बारी बारी से जाएंगे और यही जो है चैप्टर आपका ख़त्म हो गया। तो चैप्टर को अच्छे ढंग से पढ़िए, फिर क्वेश्चन इसका रेडी करके आप लोग को डीपीपी सॉल्यूशन वीडियो का साथ देंगे, उसको कर लीजिएगा, ये चैप्टर हो जाएगा आपका कंप्लीट। तो मिलते हैं अब अगले टॉपिक में। Thank you.